Hello what's up guys my name is Vinod Badu Thapa and welcome to world best JavaScript course part 2 Believe me guys, this part 2 is from start till end and only animated PPT के साथ साथ project scooper projects होने जा रहा है मैंने तो सोच भी नहीं था कि हमारा part 2 इतना ज्यादा awesome हने वाला है इससे पहले मैं already JavaScript part 1 upload कर चुका हूं जिसमें हमने complete basics JavaScript को cover किया था अब भी तक अगर आपने check out नहीं किया उसको जरू check out किजिए क्यूंकि जब तक आपका basic clear नहीं का काई आप advance पे काम नहीं कर सकते क्यूंकि basic clear होना बहुत ज्यादा जरूरी है एंड उसमें हमारा जो इंट्रो पार्ट ता मैंने यह का था कि हम 10 से ज्यादा projects देखेंगे बस मुझे एक चीस की कम ही यह लगी मेरे part 1 में कि मैं projects include नहीं कर पाए and I'm really sorry but in our part 2 कहते ना काई सबर का फल मिठा होता है या उपर वाला देता तो छपट फाड़ के देता है जावस्क्रिप works यह जो एक section होने वाला है इसमें इतना awesome तरीके से मैंने animated ppt के थुरू आपको explain कि आप कुछ बोलो के oh my god this is it यह है जावस्क्रिप बिलिब में guys आप जितना ज्यादा excited होना उससे ज्यादा excited मैं हो मेरे part 2 को लेके कि कि आपका reaction कैसे आता है कि मैंने अपना 110% दिया है पुरा 10 साल का experience इसमें add कि जितना मेरा end से में हो सकता था मैंने sub किया तो guys now it's up to you let me know in the comment section आपको यह मेरा part 2 कैसा लागा so guys बिदा किसी देरी कि अब हम वीडियो को start करते है and वीडियो को start करने से पहले guys here is the quick update सबसे पहले मैंने यह का था JavaScript का हमारा दो part होगा but जब आप देख सकते और भी कि इसमें मेरा जो mega project that is e-commerce website वो मैं part 3 में add करने वाला हूँ again because of our time limit so don't worry सिर्फ एक वो e-commerce website शोड़के यहां पर आपको सब मिलने वाला है and if you want that e-commerce website basically part 3 within 10 days के अंदर upload कर तो then guys मैं चाहूँगा please आप मेरी चैनल थाफा टेखनीकल को subscribe कीजिएगा video को like कीजिए comment कीजिए आपको जो भी लगता है आपको दिल से जो निकलता वो please comment कीजिएगा and guys हम हमारी इस वीडियो में से 5000 लाक्स का टागेट रखते है जो कि हम बहुत इजिली अचिब कर सकते हैं तो में विट्ती 10 देस हमारा जो पार्ट 3 है फाइनल मेगा प्रोजेक्ट e-commerce वह में अपलोड कर दूंगा आपका इवेंट्स फाइनली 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 इवेंट्स बहुत ही जादे इनपॉर्टन आपको बहुत ही जादा मजाएगा भी यहां पर ठीक है जहां से देखिए सो वी फाइवेंट्स तो सबसे पहले हम चलते हमारे इंडेक्स दॉट एस्टेमल पे लेकिन उससे पहले हमें थोड़ा सावर आगे जाना पड़ेगा देखना पड़ेगा कि हम क्या-क्या इसमें कबर करने वाले तो हमें सबसे बलते हैं कि events को हम किस-किस तरीके से लिख सकते और आपको अगर याद हो तो हम दो तरीके अल्डेडी देख चुके है एक तो है on click अगर directly button पर on click दूसरा जब हम simple to-do list बना रहे थे तब मैंने वहाँ पर आपको दिखाया था add event listener तो वो भी एक तरीका इसके अंदर आ जाता है what is event object वो to-do list में मैंने बता है एक power हमें मिलता है and that is nothing but your event object क्योंकि event.target event.ye event.target.wo तो इसके अंदर ऐसे बहुत सारी property जिसके मदद से आपको बहुत help मिलने वाली है तो वो क्या उसका हम समझेंगे then what is mouse event what is your keyboard event then what is your event I mean input events and ऐसे बरे पड़े यह है बट इतना is more than enough तो one by one अब हम इसको tackle करते है मुझे देखना है यहां पर क्या है ओल्राइट तीन तरीके events को लिखने के ठीक है जिसमें से एक mouse event है यह बट जो भी हो इतने सारी चीजे है हमारे जब हम mouse event पाएंगे तब तो पड़ेंगे बट फिर भी ही मैं आपको दिखा देता हूं जैसे on click अगर डिरेक्ली आप HTML के साथ खेल रहे हो डिरेक्ली एस्टेमल के code में ही आपको अगर event करना हो तो हम डिरेक्ली से भी कर सकते on click on double click माउस एंटर माउस लिब माउस यह माउस वो ठीक है एक आपको आईए आगे आप इसको थोड़ा सा पड़ लीजे अब हम चलते हमारे कोड़ पे तो हेरा दे थ्री कॉमन मेथेट्स ठीक है एंड बाइद वे मैं इसको इस तरह की से रख रहा हूं है ना सो मैं यहां पे चलता हूं कॉपी पाथ करता हूं कोड़ पे चलता हूं हमारे इस जगे पे एंड मैंने अल्रेड आपको दिखाए पावर एंड मैं इसको छोड़ देता हूं सो आप देख सकते हूं कि गाइस कितना ब्यूटिफुल यह दिखाए दे रहा है जस्ट बुकॉस ऑप से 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 स्कूर्स प्रीज देख लीजिएगा बहुत मैनत कि इसमें मैंने ठीक है तो तीन तरीके पहला है आपका इन-Line event दूसरा आपका Doors इवंट एंडल सॉर्प का Edu Eおっoup लिस्न तो यहां पर तो अगर इस पर में किलिक करता हूं तो उसमें होगा इस पर कुछ नहीं होगा इस पर कुछ नहीं और तो अब हमें वह टीहquoiंप यहांप आर्ड करना है कि जब मैंयस प्लिक रूए रिध pop-up होना चाहिए and आप बहुत अच्छे से जानते हो कि मैं already आपको दिखा चुका हूँ window.alert वाला पार ठीक है देखो कैसे so let's go over here see we have सबसे पहला inline event in line उससी line में in line basically यहाँ पे तो यहाँ पे directly on click एदो को आपके on double click कर सकते हूं कि दो बार क्लिक करने पर ठीक है एक बार यहाँ पर inline event मुझे दिखाना था आपको and that is यहाद है अगर आपको यहाँ पर मैंने दिखाए देखो on click मेंने बाता है आप on double click कर सकते हूं कि दो बार क्लिक करने पर ठीक है एक बार यह भी करके देख लेते हैं on double click जब आप इस पर double click करोगे तो सेम यही data मुझे दिखाना है welcome js course लिख देता हूं मैं ठीक है अब मैं यहाँ पर इसको refresh करूँगा तो single click पी होगा मैं single click करूँगा कुछ नियुका अब टक टक तक दो बार click की and boom guys single click double click से इतना ही नहीं एक काम करता हूं एक और on click के वालदे on mouse over जैसे ही हमारा mouse का cursor उसके उपर आएगा welcome अगेन है ना देखो different different event है एक आप click कर सकते हो आप double click कर सकते हो आप मैं कुछ नहीं करूँगा खाली mouse में लेके गया ए देखो फट से आ गया मतलब just mouse छूते ही आ गया क्योंकि mouse का यह जो cursor अगर इसके उपर गया तो यह आजाएगा तो यह different types of events है ठीक है बट किस तरीके से में इसको implement की with the help of inline event inline तरीका कि directly आप यहां पे ही इस तरीके से आप यह जो event है आप fire कर दीजिए ठीक है अब दूसरा तरीका है using dome event handler like we have this my button my button one क्या होता देखिए यहां पर script पर आपको चलना पड़ेगा यह बाकी के दोनों आपको वापस script tag के अंदर यूश करना है जहां पर let my button ठीक है equal to document एक काम कर सकते है इस तरीके से लिखने की भी नीड नहीं है देखो इसमें तो मुझे इतना लिखने से आपको मालू में क्या होगा इतना लिखने से मुझे इसका reference मिलेगा जब मुझे इजली हो गया राइट बट एक प्रॉब्लम है on click equal to में directly नहीं लिख सकता है मुझे आप यहां पर एक function बनाना पड़ेगा एक callback function तो इस तरीके से simple आपको एक function बनाना है and by the way मैं पास एक और तरीका है यह traditional है ठीक है either you can go with this traditional तरीका जो हम पहले कर रहे थे and then after fat arrow function आप ऐसे लिख सकते हो ठीक है so दोनों है आपके पास option आपको जो पसंदो बठा हम इस तरीके से भी कर सकते है अब अगर मैं यहां पर चलता हो तो जो डोम की मदद से जो है ठीक है इसको अगर मैं click करूंगा data आया नहीं वैसे so it's a my button it's a my button get element by id my button dot on click equal to I guess कहीं नहीं हम यह ना लिखे तो बैटर रहेगा फिलाल इस केस के लिए ठीक है इसके इसको क्योंकि वो कोई sense बना नहीं रहा हो वहापे उस तरीके से बढ़ हां यह हम कर सकते है ठीक है मैंने मैं refresh कर दी अब अगर मैं click करूंगा तो मुझे यह पार्ट आ गया वैसे तो इस पर भी आना चाहिए था है ना वैसे तो इस पर भी आना चाहिए था माई बटन माई बटन ओन क्लिक ओन क्लिक यह जो पार्ट है उसको हम कुछ इस तरीके से लिखते है राइट तो यहां पर आप आपको एक चीज ध्यान रखना है गाईस कि यह है कि जो में on click लिख रहा हूं एंड इहां पर जो मैंने यह on double click लिख है on mouse over लिखा है as per rule पता है क्या होता है रूल यह होता है कि जो second word होगा वो इस तरीके से on click होना चाहिए था सी कैपिटल वर्ट यहां पर नहीं है सब के सब स्मॉल में तो इस बात को आपको ध्यान रखना है कि सब के सब स्मॉल में है and that's the only reason क्यों मैंने आपको स्टार्टिंग में दो इट्स आ माउस इवेंट बता है कि नहीं यह ही आपकी इवेंट है इस देखो कहीं पर भी सी सब्सक्राइब तो मैंने माइब बटन वान का डेटा एक्सेस की इस सेकेंड वाला एक्चल में है ना इस वाले को जैसे उपर गया देखो आ गया तो यह हो गया आपके दो तरीके इन लाइन तरीका डौम इवेंट हैंडलर तरीका ना वाट इस दिस एड्ड इवेंट लिए यह अल्रडी हमने हमारे टूडू में देखा था अब इसको और बेटर तरीक से समझते हैं ठीक और बेटर तरीक से समझते हैं गेट अलिमेंट बाइडि by the way I guess my button 2 था वहाँ पर ठीक है तो simple dot add करूँगा जहां थुई देर पहले मैं on click कर रहा था मैं एक power add करूँ add event listener आप चाहो तो एक काम कर सकते थे and that is आप इतनो को ही एक variable पर assign करके वो variable का नाम dot add event listener यह भी कर सकते थे जब आप add event listener यूज़ करते हो तो सबसे पहले आपको उस event का type बताना है कौन सा event आपको fire करना है उसका type आपको लिखना है and then आपको callback function यहाँ पर pass करना पड़ेगा and आगे जाके और भी चीज़े बहता हूँगा कि यहाँ पर एक और power हमें मिलता है यह क्यों इतना useful है ठीक है तो सबसे पहले type क्या ठीक है देखो click अब यहाँ पर आके आपका फिर से दिमाग थोड़ा सा वो होगा and that is अब भी तक तो मैं क्या कर रहा था on click in line में भी मैंने क्या की on click but जैसे ही आप add event listener पर आगे वो आपका on click नहीं अब वो सिर्फ आपका click है सिर्फ वो आपका click है and इसका जो note से मैं guys share कर दूँगा जहाँ पर आपको add event listener अगर आप यूज करते हो तो वहाँ पर जो type of events उसको आपको कैसे लिख सकते हो ठीक है space यहाँ पर आप चाहो ना तो यह जो पार्ट है इसको डिट्टो आप कॉपी कीजिए यहाँ पर चिपका दीजिए अब यह कर सकते हो बहुत एज़ी आप यह कर सकते हो and इसकी यहाँ पर निटनी होती है ठीक है तो अगर आप यह करते हो and refresh करता हूं मैं इस जगेप अगर मैं चलता हूं देखो टू दी वर्ल्ड बेस्ट वेल्कम टू दी वर्ल्ड बेस्ट कोर्स है न इस तरह किसे यहाँ पर चल रहाँ रिफ्रेस कर रहा हूं क्लिक की देखो मेरा काम हो गया अब उसी तरह किसे अब अनुल दूं पर्वेशर से कौ और वाला जो पार्ट उसको दी मैं कॉपी कर सकता हूं पेस्ट नाव यह जो पार्ट के सकता हूं यह जो पार्ट moeten क्योंकि इस function का कोई नाम नहीं है राइड ऑफ सकते हैं आपको आगे पाता चलेगा बट इसको इस तरीकी से एंड इसको इस तरीकी से आप लिख सकते हो इन दोनों में एक this object का problem आता है एक basically this keyword होता है वो आपको बात में पता चलेगा बट हाँ दोनों सेम है थुरी देर पहले मैंने जो लिखा add event listener में कोई problem ने आएगा मैं click करूँगा data मेरा काम हो जाएगा and मैं most of the time यही prefer करता हूँ 99% में always यही add event listener के साथ जाता हूँ नहीं तो sometimes inline event में खेल देता हूँ बट यह वाला में को नहीं idea यह like में को idea तो है तभी आपको बता रहा हूँ बट मैंने इतना use नहीं की to be very frank है न and इसमें देखा नहीं एक powerful तो यह कि इसे माउस है ओबर है फंक्षन है की जावस्क्रिप्ट कोर्स करके से जो थर्ड वाला बटाने मेरा click इस पर आएगा जावस्क्रिप्ट कोर्स इस पर क्लिक करूंगा आएगा जावस्क्रिप्ट कोर्स यह देखो माउस ओबर क्लिक करने की नीडी निए खाली करसर मुझे वहां लेकर जाना यह अपने आप यह हो जाएगा इस तरीके से आप अपने इवेंट को एड कर सकते हो जावस्क्रिप्ट में ठीक है डिफेंट तरीके में आपको बता दी ओल्राइट ठीक है इवेंट में यह हो गया है वी हैब लेट्स बूब टूवर्ट्स आओ लेट्स को विट माउस इवेंट्स पर हम चलते अब ठीक है और बाइद वे आपको मजा आ जाएगा यहां पर भी क्योंकि इसको मैंने बहुत मस्त तरीके से किया हुआ है तो सबसे पहले तो यह जो जावस्क्रिप्ट का यह जो styling पार्ट उसका प्छोड़ दीजिए बस आप यहां पर कितना देखिए कि मेरे पास एक बटन है I mean मेरे पास एक div है इसको एक class दे रखा है मैंने rectangle मेरे पास एक button है जिसको एक id दे रखी my button मैंने क्या किया अभी तक आपको मैं जितना पाता चुका हूँ उससे आपको पाता चल चुका है कि ये बहुत easy है just मैंने इसका reference लिया with the help of query selector and rect डेप करके मैंने बना लिया basically इस variable में store कर दी then इस particular button का भी मैंने एक reference ले लिया ठीक है ये देखो ना इस तरह के से मैंने reference ले रखी है इनको फिलाल अभी मैं बाइद अभी मैं दिखा देता हूँ मैं करने क्या जा रहा हूँ यहाँ पे copy path so आप देख सेकते कुछ इस तरह किसी दिखाई दे रहे the moment मैं यहाँ पे जा तो just मैंने hover किया था click मैंने कुछ भी नहीं कि just mouse hover किया क्योंकि mouse event है तो वो इस side को आ गया अब the moment मैं छोड़ दूँगा mouse out मैंने mouse जो मेरा area था उसके मैं बाहर आ गया तो वो वहाँ चला गया राइट अब मैं mouse click कर रहा हूं click करके रखा है मैंने mouse down वाला event तो वह वहाँ चला गया अब मैं फिर से अंदर आया अब मैं फिर भाहर जाओंगा कुछ नहीं होगा बढ़ा अब अगर मैंने यहां पर mouse up रखा है मतलब मैं click करूंगा तो कुछ नहीं होगा बढ़ा moment मैं अगर इसको release कर दूँगा यह को release कर दी मैंने वहाँ चला गया तो यह different different events है यहां पर ठीक है जब मैं mouse पर करूंगा click so सबसे पहले तो मैंने दोनों का reference अल्रडी लिए ही रखा है अब जब भी कोई माइब बटन पर करेगा click basically my button ठीक है तो अब जब भी कोई इस माइब बटन पर करेगा click with the help of add event listener make function call करो जिसका नाम है handle mouse event आप directly इस्तिरगी से कर सकते हो एल्स आप क्या कर सकते थे इसको एक callback function बनाके फिर इस function को आप इस्तिरगी से call कर सकते थे दोनों से में दोनों में कोई difference नहीं है बोत आर से ठीक है यह दोनों से में अब यहां पर बस एक दोनों की बीच में कब difference आता है पाता है जब आपको यह मालूम है कि मुझे यहां पर कुछ data पास करना हुआ ठीक है तो event.target कुछ आप इस तरह किसे पास कर सकते हो बट आप यहां पर data पास ही नहीं कर सकते हैं तो जब भी अगर आपको कुछ parameter या बेसिकली यहां पर function को call करें तो it's your argument तो जब भी अगर आपको argument पास करना रहा तो आप यह approach के साथ जा सकते हो अगर आपको simple function कॉली करना है डार्टल आप यह भी कर सकते हो फिल्याल मेरे केस में मुझे कुछ ऐसा हाइफाइ करना नहीं है तो मैंने function को call की इस function को मैं यहां पर define कर रहा हूं जहां पर console पे तो click आएगा लेकिन मैंने क्या किया मेरा जो rectangle basically यह जो मेरा rectangle है उसका reference मैंने यहां पर लिया तो देखो उसका reference मैंने लिए उसके बाद मैंने क्या किया उसी reference में मैंने देखो this is the power of your dome जहां पर जावस्क्रिप्ट अब dome की मदद से HTML के content को change कर सकता है यहां पर देखा है यादे starting में मैंने आपको दिखा यह बॉम dom dom अपने website में dollar zero dot style अच्छा मैं अभी करके बताता हूँ उससा में मैं भूल गया बट अभी दिखाता हूँ मैं वह कर सकता हूँ तो वही है style dot background color change करना था तो मैंने यह कर दी तो अब मैं बहुत इची लिए क्या कर रहा हूँ कि एक मैंने class add कर दें यह भी बहुत इंट्रेस्टिंग आप लोगों के कुछ नया सिखनी मिलेगा आपको and that is कि अब मैं HTML में जो मैं class add कर रहा था खुच से याद तब से classes and then id अब मैं जावा स्क्रिप्ट की मदद से भी class add कर सकता हूं with the help of जो भी आपका रेफरेंस है जो आपने ले रखा है राइक डेव हमारा पर्टिकुलर डब्बे का उसमें अगर आप class list.add करोगे तो यह जो पर्टिकुलर class है वो उसमें add हो चुका है अब यह class अगर add हो गया तो obviously मैंने css apply कर रखा यहां पर that is add transition देखो फिर मैंने उस पर यह css add कर दी मैंने क्या बोला border radius कर दो 50% that's why वो circle बना उसके बाद उसका background color change करो इसलिए उसका color from black to yellow हो गया और फिर मैंने बोला translate यह css का एक latest feature है जो कि 2024 में जाके support I mean 2023 में जाके थोड़ा वह support होने लगा था बट I guess अभी तो अब वह support हो रहा है जहां पर मैंने translate की मदद से उसको translate कर दिया उसका जो exposition है उसको मैंने 30% आप कह सकते हूं कि 30% मैं उसको right side की और धकेल दे रहा हूं this is it समझ गया ना किस तरीके से मैंने सेस का class add की and यहाँ पर मैंने property set कर दी पहले 50% circle बनेगा फिर color change करेगा फिर वह move करेगा refresh देखो अभी कुछ नहीं है पहले click था कुई problem नहीं है right क्योंकि अभी भी मैंने single click पर अगर मैं दो बर क्लिक करता हूं फटफट कैसे लगा आपको थाना ओसम यहाँ आप देख सकते हूं किसमें सायद वो translate वाला काम नहीं कर रहा है प्रॉपर ली यह सी इट्स ओनली लाइक यहीं है खाली border radius था एक्च्वल में ठीक है आपको आपको अल्रेडी पाता चल चुका है करने के टाइम खा रहा है ज्यादा बट अगर मैं माउस ओबर करता हूं तो मैंने माउस इवेंट 3 किया जिसमें मैंने वापस एक ट्रांजिशन एड कर दिया है एड्ट ट्रांजिशन 3 जिसमें मैंने वापस वही चीज अब translate minus 3 50% हो जाएगा background color change कर देगा and negative side move करेगा ठीक है तो यह देखो negative side move किया ठीक है फिर उसी तरीके से we have a mouse out जैसे ही mouse out हो जाएगा मेरे उस particular parts जैसे out होगा तो यह पार्ट है जिस पर फिर मैंने एक और CSS set कर दी है जिस पर मैंने बोला है वापस देखो जब मैं first time कर रहा हो तो negative 30 जाएगा फिर जब मैं वापस अपना mouse को भाल लेके आओंगा वह वापस positive 30 फिर वापस उधर चला जाएगा ए इस पर फिर मैंने एक और class add कर दी transition 5 जिस पर जिस पर वापस बाइदवे इसकी मुझे कोई नीड नहीं थी यहां पर क्योंकि सेम चीज़े अप्लाई हो जाता है वह ठीक है इसका अटा दो तो वापस वह left side को आ जाएगा simple है पहली बार क्या होगा ठीक है जैसी mouse जाएगा पर वह left side को जाएगा फिर जैसी मैं mouse out करूंगा वह बापस इधर आएगा फिर जैसे ही मैं mouse down करूंगा वह बापस इधर आएगा फिर जैसे ही मैं mouse up करूंगा अपने original position पर आएगा simple यह मैंने रखा है इसमें JavaScript का तो कुछ काम ही नहीं है I mean काम है बट पूरा खेल यहां प बट आपको यह तो आइडे आ गया देखो यह वा जैसे छोड़ूंगा वहां चला जाएगा अभी जैसी मैंने mouse click की वह बहां चला गया अभी जैसी फिर मैं mouse up कर दूंगा अपने original position पर आए खत्म यह है आपका mouse event ठीक है तो इसके लिए guys देखो बस कुछ नहीं कर रहा हर पर एक click पर मैंने क्या कर रखा एक class add कर रखा एंड उसको मैंने CSS दे रखी एंड I highly recommend I know में अब भी लगातार बोड़ते जा रहा हूं बट मुझे मालूम है कि मैंने जो course बनाया है world best course आप इसको एक बार देखिए आपका पूरा doubt clear हो जाएगा इतने सारे 10 plus animated project बना रहा है मैंने यहां पर आप उसको देख लिए ठीक है all right so हम next चलते है so guys अब आपको keyboard event पर आना यह तो बहुत ही जाती easy है like कुछ भी नहीं अगर आप ध्यान से देखोगे we have one input field ठीक है एक input field है उस input field में मैंने एक deep बनाया है and जिसमें मैंने particular चार अलग-अलग paragraph यूज कर रखा ह हर एक को मैंने class के दे रखा key pressed, key code, character code and then event का type अब जब भी कोई भी मेरे इस input field पे यह मेरा keyboard है अब देख सकते है this is my keyboard अगर मैं कुछ भी प्रेस करूंगा तो उसका मुझे बताएगा कि मैंने कौन सा key को प्रेस की मेरा उस key का code क्या है याद है हमारा string में character code है मैंने आपको अब A से लेकि Z तक पूरा ABCD लेकर आने बोला था तब वहाँ पर मैंने बताया था कि उनका अपना खुद के character code होता है तो वह अब मुझे free में यहाँ पर पता चलने वाला है देखो code at code and then event type वह सब कुछ मुझे यहाँ पर पता चल जाएगा लेकिन वह कैसे पता चलेगा ह है ना वह मैं आपको बताता हूं तो अब आपको क्या करना होगा डिप पर आना है और अबसली यू निए तो राइट यूरी स्क्रिप टैग नो मेंटर वाट मुझे सबसे पहले इसका reference लगेगा तो मैं यहाँ पर चलता हूं तो गाइस यहाँ पर मैं चलके मैंने देखो क करना है यह आप यह कह सकते हो कि मुझे उसमें अब एक फंक्शन कॉल करना है जिसमें मुझे सारे डेटा चाहिए होगी ठीक है सो माई इन्पूट डॉट एड इवेंट लिस्नर जिसमें क्या कॉन सा इवेंट है जब भी बात आती क्यूबड की तो मोस्ली दो एक तो की डा करता हूं मैंने दबगे रखा है दभनमिंट में छोड़ दूंगा यह की अपना एप उपर आया तो एक जब में दबा के रख रहा हूं और एक जब मैंने दबाने के बाद ऐसको छोड़ दिया समझगे तो यही की डाउन की अप अठीक है लेट्स को विट की डाउन सबसे कि क्या दाउँ करता हूं मैं यहाँ पर जा रहा हूं हज इस एक अ आप notice करना कि यहां पर आप event जो object उसको get कर सकते हो यहां पर आप जो event object उसको get कर सकते हो and जो मैंने आपको बता है था event object हम समझेंगे वो इसी में ही included है कि आप जब भी कुछ इस तरीके से function call करते हो तो by default आपको event object प्रोवाइड करता है कौन आपका window global object तो जब आप इस तरह के से console.log and then जब आप event लिखते हो ठीक है जो हमने simple to-do list में की थी अब मैं यहाँ पर आपको समझाता हूँ copy कीजिए यहाँ पर आईए paste कीजिए and कुछ आपको data वो इस तरह की से दिखाई दे रहा है यहाँ पर हमें लिखना है यह सब CSS का खेले इंस्पेक्ट में चलता हूँ console पर ठीक है अब ध्यान से देखना the moment मैंने a type की and this is it देख रहे हो this is my event तो अब क्या क्या हो रहा है यहाँ पर पहले दो बता रहा है की a ठीक है यहाँ पर इस ट्रस्टेट ऑल्ट की bubbles vaules cancel bubble Code मुझे code मिल रहा है की मैंने a press की है कि मुझे पता चल रहा है कि कौनöstव की press की है मुझे की का code पता चल छाँ 65 मुझे और कहांक हुआ है यहाँ पर टाइब पाता चल रहा है एंगो टाइप में बहुत के लिए चलत चलु रहा टागेट किया है किस कौन टागेट होता है सब यहां पर मुझे पाता चलता है ठीक है तो उसी तरीके से इंस्पेक्ट मैं यहां पर चलता हूं अब यह जो पार्ट है इसको कॉपी कर रहा हूं सो गैस आप देख सेकते हूं कि मैंने event.key event.code and then event.type को अड़ कर दिया है इसको रिफ्रेस अब अगर मैं यहां पर प्रेस करता हूं तो मुझे एक तो यह मिलेगा किस की को मैंने प्रेस किया उसका कोड क्या था and event कौन सा था की डाउन ठीक है तो इस तरीके से मुझे इसका data यहां पर मिल जाता है अब बस मुझे कुछ नहीं करना है मुझे एक एक paragraph का जो reference है उसको get करना है उसमें inner HTML या inner text लिखके यह जो पर्टिकुलर data है event.key, event.code, event.type वहां पर add कर देना है बस इतना ही करना है इसका reference मैंने लिया reference मैंने लिए text content में यह data मैंने add कर दिया simple यह data मैंने यहां पर add कि with the help of template literal simple ठीक न नॉर्मल एक दम अब अगर मैं यहां पर चलूंगा इसको मैं refresh करूंगा देहां से देखना अगर मैं A लिखता हूं तो at least इसका डेट इसका डेट इसका data update हो रहा है मैं अगर यहां पर B लिखता हूं B, C लिखता हूं C, D लिखता हूं D, E लिखता हूं E तो उसी तरीके से काई साब मुझे क्या करना है मुझे बाकी remaining का भी references को get करना है और बस उस event को मुझे वहां पर add कर देना है देखो event.key at character code at 0 if you remember यही code हमने वहां पर लिखा था मुझे अगर उसका character code चाहिए होगा तो event.key.car code at 0 हमें लिखना पड़ता है हमें data आता है तो मैंने इसको इस तरीके से refresh कर दिया ठीक है अब मैं यहां पर चलता हूं इसको refresh करता हूं देखो A लिखते ही देखो उसका कौन सा key मैंने प्रेस की उसका key का code क्या है character code क्या है and then कौन सा type मैं यूज कर रहा हूं key up यूज की या मैंने key down तो यह key down मुझे से किसे दिखा रहा है so yeah guys this is it यह था आपका keyboard event है न अब यहां पर यह जो key down के बदले मैं key up करना चाहूंगा क्या करना चाहूंगा key up ctrl s save मैं यहां पर चलता हूं refresh तो थ्वी दिर पहले देखो मैं a press करके रख रहा हूं कुछ होगा ने लेकिन जैसे मैं a release कर दूंगा तब यह key up हुआ and देखो a key a and then event type आपका change हो जाएगा बस यह अब आपका पहले key down था now it's your key up so I have guys आप समझगे होंगे कि like कितना easy था right simple है यह ना just हमें यह देखना था कि key up पे क्या हो रहा है and then key down पे क्या हो रहा है like पहले key up था it just key down one more time आप देख लिजए यहां पर the moment में a press करके रहा हूं चलता जाएगा जब तक मैं इसको release ना कर दो the moment मैंने release कर दी हमें हमारा event fire हो गया that is on key up यहां पर आप देख सकते हो दिखा रहा है character का code जो इनिसली मैंने आपको बाता है कि कितना ज्यादा useful होता है and उसका basically आप key code देख सकते हो की कौन सा मेरे प्रेस के character code this is it यह था आपका keyboard का simple जो आप keyboard के थुरू कुछ event अगर fire करना चाहते हो तो then we have input event अब input event का क्या मतलब होता है कि यादे मैंने आपसे एक चीछ का था that is कि कल की दिन अगर मैं यहां पर कुछ भी लिखता होना तो मेरे एक एक लिखने पे भी मेरे कुछ type करने पे भी वह एक इवेंट जो फायर होगा तो वह भी हम कर सकते अब वह उसकी finally बार यह आच चुकी है so for that what we need to do कि हमें अब चलना होगा हमारे input event पे हमारे input event को सबसे पहले तो अगर मैं रन करके आपको दिखाता हो कि यह दिक कैसा रहा है तो कुछ वह इस तरह की से दिख रहा है अब यहां पर होगा यह कल की दिन अगर मैंने एक लेटर भी लिखा लेट से ए ठीक है एंड ओके यहां पर कुछ हो नहीं रहा है और इसकी पीछे का रीजन यह है क्योंकि वह तो मैं आपको बताऊंगा ना कि वह कैसे हो रहा है पूरा डेटा मुझे मिलेगा इन्पूट का वैल्यू इन्पूट का नाम उसका टाइप और वह तो अब मुझे वह यहां पर चाहिए ठीक है तो हम कैसे कर सकते देखिए विहाब बॉडी बॉडी में विहाब वन सेक्षिन सेक्षिन के अंदर एक इन्पूट फिल्ड है दुसरा मेरे पास एक डीवे जिसमें आप वो डेटा देख रहे हो ठीक है तो अब सबसे पहले आप एक चीज़ देख लिजे कि हर बार की तरह अगर मुझे डेटा चाहिए अब इन्पूट फिल्ड का लैक्वे अब इस यहाँ पर लाएक सिंपल आईड है हमारे पास तो हम यहाँ पर चलते है ठीक है हम यहाँ पर चलते है इंपूट अलम लिग देता हूं अबर दॉक्मेंट डॉट गेट इलिमेंट रहा था किन वह मुझे मिला नहीं तो इसको म पेस्टिक तो अब मुझे वो पतीकली स्टिकली इंपट रैफरेंश मुझे मिल चुका राइट और यहाएंब में काम कर सकता हो कि जब भी मेरे Input Element पे है ना कोई भी अगर एक Character या एक Letter या एक डिजित भी अगर प्रेस करता है या टाइप करता है प्रेस में वह उस नहीं करूँगा दैन माउस ओबर है जैसे की आपके की डाउन है वैसी Input Event है इंपूट इवेंट तब तब चलेगा जब तक आप या मादब जब जब आप कुछ भी की प्रेस कर रहे हो लेट से मैं यहाँ पे एक Handle Input लिग देता हूँ मैं Handle Input यह एक function है जो मैं Call कर रहा हूँ यहाँ पे Handle Input ठीक है अब यह चलेगा नहीं यह कुछ होगा नहीं लेकिन जब तक आप इसको define नहीं करोगे function declaration so const आपका यह इस तरीके से fat arrow function या this is it ठीक है अब यहाँ पे we have a event object मैंने आपको बता दी थी कि event object पहुत ही ज्यात हूँ इस फूल है यहाँ पे मैं चलता हूँ so simple controller save करते है या I guess यह है यहाँ पे inspect चलता हूँ console सब अटाओ देखने मैं यहाँ पे सिप एप्रेस कर रहा हूँ तो मुझे इतना सारा data आ गिया है न अब इतने सारे data में अगर आप देखो गे तो सबसे पहला data ही देख लिजी ए दिखा रहा है data में भी मैंने एप्रेस की तो मुझे यहाँ पे यह दिखा रहा है ठीक है और हम देखते है टाइप यह देख लिजे मेरा जो input का टाइप बेसिकली मेरा जो event का टाइप कौन सा है वह input है आप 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 देख पा रहे हो बहुत अच्छी तरह किसे here we have this type ठीक है आप यहाँ पे देख सकते हो कि कौन सा मेरा source element है वो है मेरा input field जिसमें एक id है my input तो आप देख रहे हो गाई सब कुछ even we have this target यह देखो target अब याद आया है देखो अब मैंने उससा में target लिखा था event.target current target यादे मैंने जब कहा था हम parent पे अगर event fire करते तो children automatic उसको access कर सकता है and all तो वह यहाँ पे event.target क क्यों मैं अल्रेडी दिखा चुक हूं तो बस यही है अब यहाँ पर हमारे पास मेरे पास कुछ console से उसके data मैं आपको दिखाना चाहूंगा वह यह स्तिर्गी से event.target.value याद यही मैंने आपको लिखा था event.target.name event.input का type कौन सा है and then normal type कौन सा है ठीक है मैं यहाँ पे चल इंपूट का value कौन सा है इंपूट का यह देखो क्या है आपका इंपूट का नाम नेम पता है क्या है यह यह बिसिकली आपका एक attribute कैसे attribute देखो name attribute इंपूट फिल्ड में जोगे name attribute है उसका नाम है username so that's the reason why मुझे यहाँ पे आया username insert text यह क्या है यह आपका input type जहां पे मैं एक text को insert करो and then उसका general type जो की है एक event तो अब यह एक ऐसा event input फिल में जब भी आप कुछ भी प्रेस करोगे यह call होता रहेगा and input.value में मुझे मेरा value जो है मिलता रहेगा simple अब यही जो चार values थी मुझे one by one यहाँ पे add करना है and यह बच्चो वाला काम है अब यह अब आपको आँख बंद करके पता चलना चाहिए I mean कहने का अनलब यह था आप समझ गये ना कि अब आपको सोचना नहीं कि यह कैसे होगा मैं यहाँ पर जो भी टाइप कर रहा हूं उसका type उसका input का value उसका नाम क्या है वो यहाँ पर कैसे आगए यह तो आपको सोच नहीं नहीं है इसलिए मैं directly यहाँ पर चलता हूं इसको करता हूं copy यहाँ पर करता हूं paste देखो वह हर बार वही है कि मैंने एक पर्टिकुलर परग्राफ या कोई भी एक element का मैंने reference ली dot text content मैं जाके मेरा यह जो actual content वह मैंने वहाँ पर add कर दी इतना मैं अगर करता हूं अब मैं अगर refresh करता हूं ए पर देखो इंपूट की वैल्यू ए उसका नाम यूजर नेम टाइप था इंसर टेक्स्ट इवेंट था आपका इंपूट ए बी सी अब देख सकते हूं डी ए एफ जी एच एना आई जे के ल मन ओ पी क्यू आरस्ट आप इस तरी किसे लिख सकते हूं रस्ट यू यू वी डबलू एक्स वाई जड तो आप देखो आपको अब देखो मैं अगर बैक स्लाइस करते हैं देखो यहां पे इंपूट का कि आ यहां पर डिलेट कर रहा हो है अगर मिया यहाला करें थेखो फॉर्वड अबमें फॉर्वर्ट डिलिट कर रहा हूं ज हमकर सकते थे यहां जो कि react में बहुत useful होता है एक और है हमारे पास मैं आपको बता आता हूँ and that is एक second हाँ मेरे पास एक और है यह we have a change जो मैं बोलने जा रहा था वही निकला है reality में तो change में क्या होता है कि input it means the moment मैंने एक input दी change मतलब होगा यह कि अब मैं वापस refresh कर रहा हूँ मैंने लिखा A मैंने लिखा B मैंने लिखा C मैंने लिखा D A, B, C, D मैंने लिखा लेकिन मुझे कहीं कुछ भी नहीं मिला क्यूंकि मैंने क्या बोला है change मतलब मेरा जो current input फिल था वो totally empty थी but now मैंने A, B, C, D उस पे लिख दिया अब जब मैंने यह लिखा तो कहीं न कहीं मेरा जो actual input फिल था वो था totally empty but now मैंने उसमें 4 letters लिख दिये ठीक है तो data तो change हुआ है लेकिन अभी तक हमने ऐसा कोई move नहीं की जिससे हमें हमारे browser को यह पता चले कि हाँ data अब change करने की बार ही आ गई है ठीक है तो the moment मेरा यह जो focus है input field के बाहर गया and यह देखो ओके अगर मैं tap press करता हूँ यह enter hit करता हूँ by the way guys let me tell you one thing यह change हो जाना चाहिए तो change क्यों नहीं हुआ है oh okay sorry it's a handle input event but हमारा actual event का नाम वह थोड़ी है हमारा event का नाम कुछ और है but अभी जो मैं आपको दिखाने जा रहा था वही है reality reality यह है the moment इसको मैं refresh करता हूँ फिर से देखना a b c d कुछ नहीं होगा क्योंकि अभी तक actual में यहाँ पे जो एक यह एक जो आपको line दिख रहा है इस line का मतलब यह कि अभी भी मैं मेरे input field के अंदर हूँ browser को ऐसा लग रहा कि साथ user अभी कुछ type करेगा इसलिए उसने कुछ नहीं कि but the moment मैं भाहर click कर दूँगा यह देखो मेरा value यहाँ पे update हो गया username input type undefined है हाँ but this time input event अब change हो गई है आप देख सकते हो its change समझे दा moment में यहाँ पर आके फिर V लिखूँगा फिर F लिखूँगा फिर में भाहर जाऊँगा फिर वो देखो यहाँ पर update हो गया तो input event में अगर आप जाते हो तो input event आपका the moment आपने एक letter लिखा input change हुआ but change मतलब क्या कि जब तक आप लिख रहे हो its fine the moment आपका out focus input field से गया आपका वो data update हो गया let's say आप जब type press करते हो enter या जब आप बहार आके कहीं click कर देते हो तो आप वो आपका change है and I guess वो better है right जब भी आपको search करना हो जब user पूरा data लिखके उसके बात search then up change उसकर सकते हो else आपको लगे कि the moment आपने आई लिखा data filter हो जाना चाहिए तो वहाँ पर आप input उसकर सकते हो इन दोनों का use case यह बस ठीक है yeah this is your input event and now we have one project and that is your gradient तो यह project दिखता कैसे मैं आपको वो दिखाना चाहूंगा दिख लीजए and by the way मैं बताना चाहूंगा कि यह जो है मैंने inspiration ली है इस particular website से अलाकि मैं gradient बना रहा था मैंने सोचा कि इसको और मैं कैसे useful बना सकता हूं then I realized I guess it's a mycolor.space तो मैंने कोई इनका code कुछीदों से copy नहीं कि खुद का सब कुछ किया है it just मैंने इसको clone करने के खोशिस किया यहां पर बस मैंने एक problem में देखा है कि guys यह करो प्रेस करो फिट generate करो तब जाके वो change होता फिर हम इसको copy कर सकते है and कहीं पे भी извuse का data होगा मैं इहांपर ऐसे close कर सकता अंशारी इसको मुझे आई फेसे copy करना है एक सेचे न इसको मैं घ्मकेंट करना चाहता हूँ copy paste एक सेचेंड मैं इहांपर चलता हूं इसको मै ने copy की नहWhy में चलके पेस्ट कर रहा हूँ ठीक है अब में वापस यहां रीफ्रेस्ट कर रहा हूं इसको मैंने copy की नहींगा इसहां पर यहां पर यहां यहां पर यहां copy नहीं होता है यह सिर्फ select हो रहा है बट अगर आप मेरे पर आऊगे सो अलमूस्ट दोनों same है इसको मैं कुछ कर भी नहीं सकता है इहां पर पूरा यह करो वो करो तब जाके जनरेट करो बट मेरे केस में क्या है एडवांस है इस पर क्लिक करूँगा चेंज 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 इस इतना ब्यूटिफुल कलर आपको दे र हो गया एंड यहां पर गाइस हमने एक plugin यूज की है एक API यूज की जो कि जावस्क्रिप्ट बाइड डिफॉल्ट हमें देती है जावस्क्रिप्ट हमें बाइड देता है जिसके मदद से आप बहुत आपको यहां पर बाता दूंगा अब इसके अलावा अपने बहुत सारे वेबसाइट पर देखा हो कि जब आप क्लिक करते हो और टूमेटिक कॉपी हो जाती है तो इस तरी किसे आता ठीक है अब इसको मैंने देखो कॉपीड देखा अपने इदेखो कॉपीड हो गया यहां पर तो मैं आगा यहां चलूंगा पेस्ट तो यह बहुत सारी जगे पर यहां बहुत ही बहुत ही बैटर है बट हाँ अच्छा है कि आपको जो पसंदो कलर चेंज करो जो आपको पसंदो कलर चेंज करो एंड वाव यह ऑसम है वाव यह देखिए इतना ब्यूटिफुल ग्रेडियन कलर मुझे मिल रहा है कि होता नहीं सम्टाइम से चलो देखते बट अपना खुद का इग्रेडियन वेबसाइट बनाना यह बहुत बड़ी बात है और उपर से कॉपेड भी हो रही है मैं यहां पर पेस्ट भी कर पा रहा हूं अब हम इसको क्रेट करना है ठीक है तो सबसे पहले बात तो यह है कि अगर हम मोटा मोटी देखे कि हमें कितन कोड लगने वाले HTML का तो मैं आपको बताना चाहता हूं यहां पर अगर आप ध्यान से देखोगे एक काम करता हूं सबसे पहले तो एक इसका जो कलर है यह ठीक रहे हैं यहां पर मैं आपको दिखा सकता हूं रेड कलर अच्छे से निकल के आएगा यहां ठीक है तो वी हव वन बटन वी हव अनदर बटन तो दो बटन मुझे लगने वाले हैं दैन वी हव वन टेक्स्ट सिंपल सा कॉपी यॉर कोड ही यह या क्लिक टु कॉपी यॉर कोड कुछ ऐसा लिखना चाहिए था बट जो भी हो एंड दैन वी है वन इस पर्टुकलर पार्ट ठी बट तरह से क्यूं ते रहे है यह टेक्स्ट सन्तर में कैसे चला गया यह एक का POLर यह है तो दूसरे का POLर कैसे हो रहे है फिर यह थैनना अच्छा सा इतना बेान उन्द फेक्ट ंहां किसे मिल रही एंड साती साती जो color यूज हो रहा है और यह सब कुछ यह सब कुछ आपका CSS का कमाल है so HTML and CSS की मदद से इतना beautiful आप यह मनलब बीना JavaScript के भी आप यह कर लोग इतना बट हाँ अब इसमें JavaScript का क्या काम है JavaScript का काम यह है यहाँ पर अगर आपने नोटिस किया होगा यह नहीं बट यह जो text दिख रहा है आपको ध्यान से देखना जैसे मैं क्लिक करूंगा देखा आपने क्या होँआ text चेंज हो रहा है सिर्फ मैं background color change नहीं कर रहा हूं यहां पर मैं उसका text चेंज कर रहा हूं मैं अगर इस पर क्लिक करता हूं ध्यान दी आपने इसका देखो इसका भी color चेंज हो रहा है एंड सिर्फ पुति नहीं इसको अगर मैं change करता हूं ठीक है एंड मैं क्लिक करता हूं तो यह तो चेंज होगा होगा साथ में यहां पर आपका जो ग्रेडेंट का color है वो भी update होता है तो इतिना सब कुछ functionality है हमारे इस website पे एंड इसको आप अपने resume में भी add कर सकते हो एंड इस पर क्लिक करेंगे तो copy भी कॉपी भी हो रहा है यहां पर पेश कर पारे हो ठीक है तो यह आपको आइडे आगे हम क्या project करने वाले बहुत ही ज्यादा मजा आएगा एंड इसमें आपको ना एक logic है कि भाई मुझे यह रेंड़म नंबर मिल कहां से रहे यह अब्री टाइम कहां से मुझे रेंड़म नंबर मिल रहा और मिल भी रहे तो background में कैसे र appliance好 यह अपर का रहा है यहाँ पर कैसे अपडेट हो रहा है तो वह इसमें कला ऑन कर दोता थ сх window बीगिनर के लिए टो इक दरा Alice रोजडर्यक्त हो गाई क्या तो सबसे पहले मैं काम करता है यह जुछ स्रीशना levons कर लिए ये आबी कुछ निकर यह लिए क्योंकि वह एकदम बेस्ट आपका सब क्लियर हो जाएगा मैं अभी आपका टाइम इस नहीं करना चाहते इसमें CSS बता कि हाँ बट मैं आपको एक्स्पेंड जरू कर दूंगा आपको टैंसर नहीं लेना है CSS मैं आपको एक्सप्लें कर दूंगा ठीक है और राइट सो मैं यहां पर चलता हूं और गाइस तो देख लिजे यहां पर सबसे पहले लेट सो बित वान सेक्षन ठीक है अल्री हम देख चुकि हमें क्या क्या लगने वाला है उसके अंदर लेट सो बित वान डीव जिसके अंदर वी विल हैव और बटन एक और बटन दो बटन लगेंगे इनको एक एक आईडी दे दिया हुआ है और डाट इस माई बटन इसको देता हूं आईडी माई बटन टू करके ठीक है यहां पर आप कोई भी कलर देंगे अभी हम बाद में उसका थोड़ा सा टाइम है दैन वाट वी हैव वन एच्टू स एक है जो मैं पेस्ट करना चाहूंगा एंड सिम्पल सा हमारे पास एक डी बैस के नीचे जिस पर मैंने वह कलर कोड बाइड पहले से लिख रखाए ठीक है अब अगर इतना मैं करता हूं यहां पर चलता हूं इसको रिफ्रेस करता हूं तो आप देख सकते हो मुझे कुछ अब यहां पर मुझे क्या लगेगा यह पर्टिकुलर कोड लगने वाले 051937 ठीक है तो इतना मेरा गाम होगे सब एकदम सेट है अब अब हमें इसमें लॉजिक लगाना है हमें समझना है कि अब हम इसके साथ कैसे खेल सकते है ठीक है तो क्या-क्या हो रहा था वह तो मैं अल्रीडी आपको यहां पर दिखा चुका हूं जब मैं इसका डेटा चेंज होता है बेग्राउंड का ग्रेडिंट कलर जाता है इवन यह पर्टिकुलर राइट साइट वाला भी वह तो हम बात में देख इबन इस पर क्लिक करूंगा तो सेम होई पार्ट हो रहा है यहां पर इसको क्लिक करने पर मेरे पास एक event है यह बैग्राउंड इमेज वाला ठेक है इट सिर्फ बैग्राउंड इमेज यह एक प्रॉपर्टी है CSS की जिसको मैं बस update कर रहा हूं जिसमें ये एक RGB value है ये दूसरी मेरी RGB value है तो इसके लिए ये RGB value responsible है और इसके लिए ये वाली जो RGB value ये responsible है ठीक है इस पर क्लिक करने पर ये जो पार्ट आपको यहां पर है hex code में दिखाई दे रहा है उसी का ही अगर मैं RGB में convert करता हूं तो वह मुझे यहां पर इस तरीक से दिखाई देता है समझ गये बस इस button को click करने पर आपको एक random hash code generate करना है और उस जो हैस code आपने generate की उसको बस किसी तरीके से ये जो एक प्रॉपर्टी है background image उसमें यह एक जो value है यहां पर मुझे उसको update कर देना है ठीक है तो सबसे पहले हम एक काम करते हैं सबसे पहले हम इन दोनों button का reference get कर लेते हैं सबसे पहले हम जल्दी से यह कर लेते हैं ठीक है जो की बहुत ही ज्याद है जी इस a my button and then my button two all right ठीक है तो हम यहां चलते हैं एकदम body के नीचे आपको मालू हम यहां पर हम इस script tag लिखना पड़ेगा let मैंने क्या लिख रहा का यहां पर button one लिख रहा का ठीक है button one will be equal to document.it's a get element by id let's go with get element by id my button चलो ठीक है let btn2 my btn okay it's a btn2 only so it's a document.get element by id d and my button and then yeah मेरा इस तरी किसे ठीक है and it's a my button चलो ठीक है मुझे ना इन दोनों का क्या मिल चुका है इन दोनों का मुझे reference मिल चुका है इन दोनों बटन को मुझे click करना है और एक function को call करना है जिस पे मुझे एक छे digit का छे digit तो आप बोल सकते हो लेकिन मुझे hex code लगने वाला है जिसमें basically 6 digit होते है जब भी आप color के साथ खेलते हो तो मैं आगा यह देखी यह मैं आपको दिखाना चाहता था that is यह यह चोटी-चोटी चीजे है जावस्क्रिप्ट का का में logic बिल करना देखो in a hexadecimal system digits are represented using a standard symbol such as 0 से लेके 9 तक for the corresponding values and the first six letters of alphabet that is a,b,c,d,e and then f for the 10 to 15 तो मतलब क्या होता न है hexa code में 0,1,2,3,4,5,6,7,8,9 अब 10 को तो हम नहीं लिख सकते the moment में 1010 लिख दूंगा वो तो क्या है वो तो एक 0 है एक 1 है उनका combination हो गया वो राइट तो हम 10 नहीं लिख सकते बट hexa decimal में हमें 16 digit तो लगेगा तो जो 10,11,12,13,14,15 एक से कितने है टोटल a,b,c,d,e,f 10,11,12,13,14,15 यह छेही था बाता नहीं कैसे वो हो गया बट जो भी हो तो a,b,c,d,e, and then f समझे रो जीरो से लिखे 9 उसके बात 10 नहीं लिखना है उसके बात हमें a,b,c,d,e, and then f लिखना है यह जीरो से लिखे 15 यह आपका टोटल 16 हो गया that is your hexadecimal और इसी के ही combination में आपका कोई 6 digit बनता है समझे रो यह 0 से लिखे 15 के बीच का ही जो भी होगा उसमें से कोई 6 डिजिट बनेगा जो कि आपका एक random hexadecimal color बनने वाला है ठीक है और वो कैसे बनता है वो बनता है आपका इस तरीके से आर आर जी जी बी बी रेड रेड ग्रीन ग्रीन ब्ली ब्ली अर जी बी ठीक है तो अब एक चीज देखने वाली बात है कि दो दो आर है दो जी है एंड दन दो बी है टोटल कितने होए छे होए ना तो हमारे पस यह 15 लेटर्स है जिसमें से 0 से 9 अंदन ए से लेके एप तक इसमें से मुझे एबरी टाइम यूजर चाहे वो लेट वाले बटन या चाहे वो राइट वाले बटन को क्लिक करें मुझे रेंडम 6 डिजिट के एक हैक्स कोड को जनरेट करना पड़ेगा एंड सिर्फ 6 डिजिट हैक्स कोड जनरेट नहीं करना है मुझे प्रिफिक्स में वो hashtag को भी add करना है तो यहाँ पर आपको अपना दिमाख लगाना होगा कि मैं कैसे button के click करने पर इस तरीके का random six digit आगे prefix में hashtag में generate कर सकता हूँ हर एक click पर एक मुझे एक separate लगने वाला है ठीके चलो आपको पाता चल गया है यह hex code क्या होता है ठीके जब भी कोई इस पर करेगा click तो एक function कॉल करना है handle button 1 ठीके आप कुछ भी लिख सकते हैं वापस इसको copy paste बस अब यहाँ पर handle button 2 और यहाँ पर भी button 2 लगने वाला है अब अगर एक button के थुरू मिल गया तो दूसरा तो आटो आटोमेटिक होई जाएगा और यहां पर चलता हूं द्यान से देखना यहां पर हम एक जादू करेंगे एंड logic कैसे हो सकता है मैं आपको बाता हूं आपको छे डिजिट चाहिए ठीक है आपको 6 डिजिट चाहिए लेकिन एक कंडिशन एक और है कि वह जो छे डिजिट मुझे चाहिए वह कहां से चाहिए होगा 23456789 एक सेगिन मैंने सोचा मैं लिख रहा हूं बट नहीं हुआ जिरो वान टो थ्री पोर फाइफ शिक सेवन एट नाइन ए बीसी डी ए अन देन एफ मुझे इस में से वह छे डिजिट लगेगा तो मैं इसको कर लेता हूं अब आपको मालूम है एक चीज एंड़ इसकी मदद से मैं बहुत इजीली लूप कर लगा सकता हूं तो आप ध्यान से देखिए मैं यहां पर जा रहा हूं ठीक है यह जो पार्ट इसको मैं यहां पर इसके अंदर रग दे रहा हूं तो अब मुझे छे डिजिट लगेंगे समझ रहे हूं अब यहां पर एक चीज दिखाता हूं console.log ठीक है यह जो माई hexa values है square bracket के अंदर लेट से मैंने लिख दिया 5 मुझे नहीं मालू मैंने 5 लिख दिए बस ठीक है मैं यहां पर चल रहा हूं यह अपना ही है यह अपना ही है ठीक है मैं यहां पर चलता हूं ध्या लिख देता हूं control save की मैं इसको refresh कर रहा हूं ठीक है इस पर मैं क्लिक करता हूं तो देखो मुझे बी आ रहा है अब जब जब मैं क्लिक करूंगा मुझे बी ही आएगा कहने का मतलब यह है कि हम हमारे जो string है उसको भी array की तरह हम access कर सकते हैं जैसे हम array में element को access करते 16 डिजिट दिखाए दे रहा ना इसमें से कोई तो भी रेंडम ली एक नंबर मुझे चाहिए समझो लेट से मेरे को एक रेंडम नंबर मिला टू राइट मैं यहां पर चलता हूं रिप्रेश की मुझे एक टू आ गया ठीक है अब फिर से मुझे लेट से एक रेंडम नंब एक राइडक है एक connectorsmbre teacher और मिला 6 मैं यहां पर छलता हूं रिपरेश करता हूं मैंने क्लिक की मुझे आया चैकल अशच तो मुझे करना होगा है मुझे 2 यह तो नॉर्मली हो जाएगा पहले आया मुझे 2 दूसरी बार आया मुझे 6 तीसरी बार आयेगा let's say मुझे A sorry मैंने C लिख दिया then fit 6 fit then A fit then 4 इस तरी किसे तब आप देखो न एक दो तीन चार पांचे हो गया यह मेरा X hex code बन चुका है समझ रहे हो यह मेरा जाए और एकव्या बन गया उन्हों यह मुझे चाहिए अब यह कैसे हो रहा है मुझे 6 बार लूप चलाने है 6 बार मुझे लूप चलाना है हर एक बार मुझे बस किसी तरीके से यह वाला जो कोड़ इसको मुझे 6 भी बार बस रिपीट करना है अब एक चीज छे बार रिपीट करना है तो गाइस वह तो वह तो नॉर्मल है i is equal to 6 sorry 6 कैसे लिख सकता हूं 0 then i should be less than 6 जैसे भी होई गया वो and your up ब्योंक्ता है इसक मैं आपश् सकता हूं यहाँ पेस्ट करों ठीक है अभ में अगर यह जनलता हो referred करता हूं अब अगर इसके में क्लिक करोंगा क्या आप देख.. आप क्लिक हूँ अ अब मैं अगर इस पर क्लिक करूंगा देखो 0 1 2 3 4 5 by the way by the way यह जो 0 1 2 3 4 5 है वो लूप वाली वैल्यू नहीं है वो हमारा बेसिकली यह जो हेक्सा वाला जो अब भी सपोज एक सेकंड कंडूले सेव ठीक है त्यांसे देखना रिफ्रेश इसको हटा रहा हूं मैं क्लिक कर रहा हूं यह क्यों क्योंकि कि A S D F G H यह टोटर 6 हो गए आप आइडिया समझ रहो कहीं न कहीं मैं यह कर सकता हूं बट बस प्रॉब्लम यह ना कि हर बार मुझे यह स्टार्टिंग के 6 ही मिलने वाले मुझे क्या चाहिए किसी तरीके से यह 16 में से कोई भी रेंडम नंबर मिलता जाए 6 बार और उसका लिख सकते है we have a math याद है आपको dot we have a random number and मैं काम कर सकता हूं इसको हटा के i के बदले मैं math.random लिख देता हूं अब यह करूंगा तो कहीं से i guess यह साथ काम ना करें अगर refresh करता हूं यह undefined पाता है क्यों क्यों कि math.random आपको क्या value देती है 0 के और 1 के बीच में value देती है it means 0 तो inclusive है आपको maybe say 0 मिल सकता है लेकिन कभी एक नहीं मिलेगा वह always 0.3 या 0.2 या 0.55 या 0.65 ये data देता है तो मुझे क्या चाहिए मुझे random number चाहिए कहां से लेके एक से लेके 16 तक ठीक है एक से लेके 16 क्योंकि अगर एक से लेके 16 की बीच में कुछ भी data आ जाए तो मुझे इन में से एक नहीं data मिलने वाला तो basically मुझे 16 डिजिट का random number चाहिए एक से लेके 16 के बीच कुछ भी random एक बार मुझे 2 आ गया दूसरी बार में 5 दूसरी बार में 1 चौती बार मे के बीच मुझे यहां पर number मिलने वाला है अब अगर इतना में करता हूं और रिफ्रेस करता हूं इसको मैं हटाता हूं इस पर में क्लिक करता हूं अगेन मुझे undefined आ रहा है एंड यहां पर undefined आने का reason यह है मैं आपको बताता हूं सबसे पहले तो यह जो value है इसको मैं copy क मुझे undefined क्यों है अब आपको पता चला क्यों क्योंकि मुझे एक से लेकर 16 के बीच में आ रहा है देखो 14 13 15 10 11 4 3 यह देखो मुझे perfect जो मुझे चाहिए था वो हो गया बट एक problem है जब हम इस तरीके से access कर रहे है यह आपटर decimal इतने सारे जो point आ रहे हो मुझे नहीं चाह right तो मैं क्या करूंगा एक सेकेंड इसको मैं wrap कर दूंगा wrap करके मैं क्या बोलूंगा math.floor जो lower value वो दे दो बस decimal के जो भी इसका lower value समझ गये न हम अल्रेदी मैं डॉट फ्लो मैं डॉट रॉंड और मैं डॉट सील पड़ चुके है ट्रंग भी हमने पड़ा था ठीक है यह अगर मैं कर दूंगा अब जादू देखना अब आप जादू देखना मजा आज आएगा ठीक है और बूम गाइसी पांच दो चार एक एफ हो माइगाट यही तो मुझे चाहिए था कि हर बार हां हर बार अलग value आने वाल है देखो हर बार मुझे 6 डिजिट के अलग value आने चार एक दो तीन लास्ट में एक दो बार आ गया तो हर बार मुझे एक new value आ रही है तो अब समझ रहे हो क्या और actual में अब यह जो पार्ट है ना लेट से जब मैंने स्कोर रन किया समझ रहे हो लेट से यह जब रन वी for the very first time suppose पांच वैलिव आ गया तो अब हैक्जा वैल्यू सफाइब क्या होगा जीरो बान ट्री फोर फाइब तो मुझे फोर आ गया अब यह आई की वैल्यू जब जीरो भी तो ठीक है चलो कोई नेक्स लूप पे अब क्या होगा वापा से चलेगा तो जीरो एंडेन वान आगया तो इस तरीके से आपका क्या होता है यह आपका टोटल छे बार चलेगा छे के छे बार मुझे कोई ना कोई एक रेंडम वैल्यू आईगी बिट्वीन जीरो आप यह कहलो लेके हमारा जीरो से लेके 15 के बीच में तो यह मुझे यहां पर वैल आप सो अब में क्या कर सकता हूं यहां पर लेट कलर विल फील फेल टू हैस्टैक ठीक है यह हैस्टैक में रखा यहां पर ईशिरो ऑप इस तरीकी से नहीं रख सकता है स्ट्रिंग लगेगा and मैं बस क्या करूँगा खाली यह जो मेरा colors है equal to colors plus यह color ठीक है and कहीं ने कि यह guard word क्यों दिखा रहे है इस तरी किसे hex एक काम करते है इसको हम खाली hex रखते या तो my hex values ठीक है ठीक है अब आपका काम होगी है अब मैं खाली क्या करूँगा console.log colors एक काम करता हूँ मैं bottom पे कर देता हूँ अब आप देखना जा दूँ ठीक है अब मैं अगर इसको refresh करता हूँ अटाता हूँ इसको पे click करता हूँ देखो देखा आपने मुझे जो चाहिए था वो तो मुझे मिल गए अब हर बार मुझे 6 digit का different hex code मिल रहा है अब किसी तरकिस इस hex code को मुझे मेरा ये जो background color दिख रहा है वहाँ पे add करना है चलो ठीकी ये कर लेते है कैसे करेंगे मुझे मेरा hex code मिल गया ये जो part था मैं पाता है क्या करूँगा ये जो part है ये से मुझे handle button 2 पे भी लगेगा तो क्यों न इसी को में कह सेकते न इसको में एक अलगी function के अंदर रख सकता हूँ गेट और या hex code या कुछ इस तरीके से सो में एक function बनाता हूँ get hex values will be equal to fat arrow function है ना and मैं काम करता हूँ इसको हटाता हूँ यहाँ पे मैं paste कर देता हूँ ठीक है and यहाँ पे बस मुझे क्या करना होगा मुझे इसको return करना होगा colors को क्योंकि मुझे colors चाहिए अब यहाँ पे let rgb1 will be equal to यह जो basically यह जो function hex values इसको मैं यहाँ पे इस तरीके से call कर देता हूँ this is it यह मेरा काम होगी है अब मुझे बस यह देखना है कि यह बराबर चल रहा है या नहीं so console.log rgb1 ठीक है इसको मैं हटाता हूँ इसको मैं refresh करता हूँ इसको मैं अब क्लिक करता हूँ all right see मेरा काम कर रहा है बट अब देखने वाली बात है कि कि कितना neat and clean यह लग रहा है से में जो handle button 2 है const handle button 2 fat arrow function उसपे से में copy करूंगा क्या हो गया यहां पर paste कर दूंगा ठीक है इस तरीके से मैंने इसको कर दी paste अब यहां पर बस मुझे इसको एक अलग value देनी है 2 देनी है तो अब होगा यह कि एक ही code मैंने लिखी and उसको मैंने एक function बना दिया this is your function function मतलब reusable code जो भी code आपको लगता है कि यह हर जगे use हो सकता है आप उसको एक function बना दो देखो मुझे वो button क्लिक करने पर चाहिए चाहिए वो left वाला हो चाहिए वो right वाला हो तो मैंने notice की कि जब मुझे मिल गया तो मैंने देखो इस पर क्लिक करने पर भी वो hex value हमेंसा random value ही देने वाला है उसको एक अलग जगे पर store कर दी इसको अलग जगे पर ठीक है अब मैं refresh कर रहा हूँ अब चाहओ मैं इसको click कर रहूँ हर बार मुझे random value मिलने वाली हर बार ठीक है all right मैं इतना गाम हो गया अब मेरा जो random value मुझे मिला उसके बदले में आप यह जो मेरा background का image उसको यू चुटकी में change कर सकता हूँ चुटकी में ठीक है मैं आपको बताता हूँ कैसे यहाँ पर आप देख सेकते हूँ यह मेरा background image है and by the way यह मेरा actual background image नहीं है मैं बताता हूँ वह आपको style पर मिलेगा अब ध्यान से देखने यह मेरा body है we have a style we have a body तो आप देखोगे this is it यह है मेरा background image जो फिलाल current आपको कुछ स्थरी किसी दिखाई दे रहा है है ना तो मुझे इसकी need है तो कैसे कर सकते यहां पर चलते है ठीक है guys believe me मज़ा आप देख रहा है आप किस तरीके से जारी step by step button one ठीक है जब मैं button one पर click करूंगा तो यह data मुझे आ रहा है ठीक है एक चीज़ आप ध्यान से रखना html dot मैं html क्यों लिख रहा हूँ let's go with the document.body style dot we have a background image this is it एक काम करता हूँ मुझे बस आप लोगों को यह दिखाना है अगर यह मैं करता हूँ ठीक है यह तो हमने अल्रेडी देख लिया कि हम CSS को भी style कर सकते DOM की मदद से ना तो button one पर अगर मैं क्लिक करता हूँ अगर क्लिक करता हूँ तो यहां पर कुछ ने कुछ है देखो इस जगे पर यहां पर मुझे empty data आ रहा है तो हमें उसका कोई tension नहीं है मैं पता है बट एक चीज़ कर सकता हूँ यहां पर मैं आपको बताता हूँ यह जो part है यहां पर अगर मैं चलता हूँ obviously मुझे यहां पर linear gradient लगेगा तो यह से कोई मैं copy कर रहा हूँ मैं यहां पर paste कर देता हूँ इसकी मुझे need नहीं है क्योंकि background image मैंने set कर लिया है अब यहां पर मैं काम कर सकता हूँ तो यहां पर तो RGB value है यहां पर काम करता हूँ 0000 और यहां पर काम करता हूँ hashtag FFF ठीक हम यह करके एक बार देख लेते क्या होता है यहां पर चलता हूँ इसको मैं एक बार रिफ्रेस करता हूँ बटन वान पर क्लिक करती देखा किस तरीके से मैंने background color change की देखा आपने बस हो गया मेरा काम बस मुझे यह करना है कि यह जो value मैंने खुछ से यहां पर लिखा इसके बदले user ने जो I mean user ने जब क्लिक किया होगा तो यह जो random value मुझे जो मेल रही है उसको मुझे मुझे वहां पर आट करना है and believe me वह बहुत easy है मैं तो already get कर रहा हूँ na RGB one तो मैं आपको मालूम है मैं क्या करूंगा back tick use करूंगा template literals की मदद से हम बहुत easily इसको change कर सकते है यह वाला जो part है dollar hashtag यह आप यहां पे नहीं इसके अंदर pass this is it अब आप ध्यान से देखने क्या होता है मैं यहां पर जाओंगा refresh करूंगा जब जब एक सेकेंड यहां पर चल रहा हूँ यह क्या होगी अब ओके कहीं तो कुछ गड़बड हो रहा है back tick और ओमाई गॉट यहां पर मुझे back tick लगेगा this is it तो मैं यहां पर चलता हूँ refresh कर तो द्यांसे देखना boom guys see यह देखिए every time मैं इस पर click कर रहा हूँ तो मेरा background color change हो रहा है ठीक है अब बहुत easy है कि मुझे अब इसका भी text change करना पड़ेगा and साथी साथ इसका text को भी change करना पड़ेगा ठीक है तो वो तो बहुत easy है फिर है ना क्यों क्योंकि अगर मैं आपको बताओ मेरे section के अंदर we have this copy code यह आप देख पारे हो copy code यह तो देखो नो copy code के अंदर बस एक simple text है मैं इसकी reference ले सकता हूँ .innerHTML या .innerText के मादद से इसका text as it is रखूंगा बस इस वाली value को जो अभी मैंने change की वो मैं कर दूंगा let copy div will be equal to document.get element by id and e करने वाला यहाँ पर मैं query selector करूंगा क्योंकि वो class है and .copy ठीक है this is it मुझे इसका reference मिल चुका है मुझे इसका reference मिल चुका है copy div यहाँ पर है दिख रहा है so it's a copy div .innerHTML कर दो कि अब आपको क्या करना होगा वो जो code है यह जो code है इसको मैंने copy की यहाँ पर मैं paste कर रहा हूँ अब मैं इस तरीके से paste नहीं कर सकता क्योंकि मुझे वहाँ पर value update करना रहता है तो यह वाला जो part है $RGB1 इसको मैं copy करूंगा यहाँ पर मैं update कर दूंगा अब आप देख रहे हो कितनी easily मैं body को भी update कर रहा हूँ इसको भी update कर रहा हूँ अब अगर मैं यहाँ पर चलूंगा अब मैं अगर click कर रहा हूँ आप notice कर रहे हो कि मेरा यह color भी change हो रहा है यह देखो न यह देखो D13 जो भी है यहाँ पर भी D13 जो भी है तो कितनी easy लिए अब same हो मुझे इसके साथ करना है same यह जो part मैंने किया यहाँ पर copy कीजिए यहाँ पर आईए एंड ठीक इस पर जाके paste कर देजिए लेकिन कहीं न कहीं आपको ऐसा नहीं लग रहा कि यह जो part है यह repeat हो रहा है आप चाहो तो इसको भी function में convert कर सकते हो नाव बस मुझे करना क्या होगा RGB 2 जो है इसके बदले यह RGB 2 को add कर दूंगा अब इस त्रीक कोई में करूंगा copy इसके बदले इसको में paste कर दूंगा है ना सो गाइस simply control and save कीजिए यहाँ पर चलते है इंस्पेक्ट पर चलते है है ना ओके और गाइस error आरा बता रहा है कि RGB 1 is not defined तो कहां हो रहा है RGB 1 is not defined इस जेगे पर इस जेगे पर हो रहा है problem and हां हम एक चीज़ कर सकते कि अब देखो RGB 1 यहाँ पर हमें मिलनी रहा है not defined का always मतलब होता है कि हमने कहीं ने कि इसकी value अब तक assign नहीं किये तो एक काम करते है let RGB 1 equal to कोई तो एक random color चिपका देते है 000 एक काम करते है अगर कोई color नहीं मिला तो यह default value वही आप ले लो ठीक है इसको मैं refresh कर देता हूं अब undefined मतलब वही होता और क्या कर सकते है इसको oh my god see देखो मेरा काम हो गया यह देखिए oh my god यह देखो इसका color यह आया इसका color यह आया ओके ना यहां पर problem हो रहा है इसका problem ही हो रहा है कि मैं इस पर click करता हूं तो subset है बट जब मैं second वाले पर click करता हूं तो by default मेरा जो first वाले value वो zero हो जा रहा है तो वैसा actual में होना नहीं चाहिए है ना okay okay by the way यहां पर भी तो same problem है यहां पर भी तो मुझे यह change करना होगा यहां पर भी मुझे इसको change करना होगा ठीक है this is it तो अब दोनों जगे पर change हो रहा है refresh click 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 so guys अब आप खुद बता हम इसमें क्या कर सकते हैं क्योंकि जब भी मैं कुछ click करता हूँ तो अगर इस पर मैं click कर रहा हूँ तो मेरा second value जो वो triple F हो जा रहा है इस पर अगर मैं click कर रहा हूँ तो मेरा जो first value 000 हो जा रहा है तो यहां पर पता एक problem हो रहा है यहां पर and that problem is जो हमारा actual value था वो उसको मिली नहीं रहा है कहने का मतलब यह है कि अगर आप notice करोगे मैंने इहां पर let लिख दिया मैंने इहां पर let लिख दी जब भी हम let लिखते है कभी भी तो उसका जो scope होता है वो always always बढ़ हां कहीं नहीं यह गलत भी है कि अगर मैं well लिखता तो उसको कहीं पर access कर सकता था तो मैं क्या करूंगा इसको मैं let को हटा दूंगा this is it for the very first time मेरी जो RGB 1 & 2 की value तो यह हो जाएगी but the moment मैंने एक button पर click की तो RGB 1 की value में update कर दे रहा हूं वहां से perfect color oh my god see कितना beautiful color इसने मुझे लाके दे दिया and बराबर यह मेरा update हो रहा है अब जस्ट मुझे यह जो मेरा button का text है उसको update करना है तो मेरा button क्या है button तो मेरा simple सा है that is my btn1 btn1 & then btn2 मैं यहां पर कर दूंगा btn1 dot inner text will be equal to यही RGB 1 और किया खत्म इसी को मैं copy करूंगा यहां पर paste यह btn2 will be equal to RGB 2 खत्म कितनी easily देखो आप देख सकते हो यहां पर मेरा काम हो गया यह तो मैं इसको refresh करता हूँ click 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 देखो इसकी value change हो रही है आप देख रही है आपको लगे तो यह यह जो बटन है आप उसका color भी change कर सकती उसके करने पर यह देखे कितना beautiful color यहां पर यह देखे यह color कितना जाता ब्यूटिफुल है यह भी मेरा change हो रहा है यह भी मेरा change हो रहा है सब कुछ change हो गया साथ हमने कितना कुछ इसमें देखा अब एक चीज रह गया है and that is जब मैं इस पर क्लिक करूंगा ना तो गाइस यह आपका कॉपी हो जाना चाहिए तो मैं आपको एक चीज बताता हूं I guess clipboard करके कुछ तो भी बोलते क्लिप ऐसे भरे पड़े हो ऐसे तो यह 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 सबसे बेस्ट है यहाँ पर आप आते तो लिमिटेट अबिलिटी बता रहे देजन मैटर तो यहाँ पर अगर आप आते हो तो आपको करना है कुछ इस तरीके का टेक्स्ट जो कि थोड़ा वेड है हां बाइद वेई यह जो है आपका काइस प्रॉमिसेस के साथ खेलता है अभी तक हमने प्रॉमिसेस देखा भी नहीं है तो मेबी आपको प्रॉब्लम आ सकता है इसको समझने में बट अगर आप देखोगे तो इस जस्ट लाइक की नैविगेटर.klipboard.writeText बस आपको इतना ही करना है आपको बस यह जो एक particular code दिखा दे रहा बस आपको इतना ही चाहिए बस समझ रहो इस पर ही मैं आपको एक बाद रन करके दिखाता हूं इस पर जैसे कोई क्लिक करेगा किस पर काम कर रहा है वैसे ही है इंपूर टाइप इकल टो text value hello world function my function copy text my input okay my input पे है .select यह जो भी है इसका range ओके तो मैं जो copy text ठीक है सो बेसिकली ओमाइगाट सो अन क्लिक बटन पे ठीक है थोड़ा सा समय लग्मन ध्यान दिया उस पर बट जब भी कुछ बटन पर क्लिक करेगा तो यह चलने वाला है जिसमें क्या कर रहे हैं इंपूर्ट का रेफरेंस हम ले रहे हैं राइट रेफरेंस लेने के बाद काईस इसे जस टेक्स फिल्ड के बारे में है उसको सेलेक्ट करो यह जो भी है मुवल्ड वैसे के लिए एंड यह जो नेविगेटर वाला जो पार्ट दिख रहा है आपको इस इस इंपॉर्टन क्योंकि बाइड डिफॉल्ट हमें यह जावस्क्रिप प्रोवाइड करता है इतना कोड को जुट कॉपी एंड पेस्ट करना है तो उससे होगा यह कि आपका यह जो आटोमेटिक आपका कॉपी हो चुका होगा बिहाइंड देसिंद बस आपको यह एक लाइन लिखना रहता है एंड दा मोमेंट अब मैं इस पर देख नहां इस पर हेलो वाल हटा के विनोद लिख रहा हूं और मैंने इस पर क्लिक की देखो कॉपी दटेक्स्ट बिनोध थापा कैसे पता चला विद्धी हल पॉपी टेक्स्ट वाल्यू में आपको क्या बता था इंपूट फिल्ड का अगर कुछ भी डेटा कभी भी लगता तो आपको वैल्यूस करना पड़ता है ठीक इन तीनों में से कोई एक ही हो गया राइट बट इनर स्टेमल की भी मुझे नेड नहीं है तो मैं आपको बताता हूं अब इस बट इस पर ऑबिसली कॉपी डिप के अंदर ही हमारा डेटा है राइट मैं यहां पर चलता हूं तो जब भी कोई इस पर करेगा क्लिक जब भी क फंक्षन चला रहा हूं ठीक है उस फंक्षन पर पता है मुझे क्या करना है उस फंक्षन पर मुझे एक चीज करना है डैट इस यह वाले वो नेविगेटर के अंदर क्लिप बोर्ड मिलता है बाइद वे आप इस तरह की से भी कर सकते थे यार मैं अगर आपको बता हूं तो अगर मैं यहां पर चलता हूं था copy the text inside the text field बोलके हम देखो इस तरह की से right text लिख रहे हैं तो हमें यह method call करना है तो अभी मैंने आपको दिखा दिया देखो नहीं यहां पर navigator.clipboard.righttext उसके अंदर हमें वो देखो right text खाली हमें वो data pass करना है उसके अंदर ठीक है so it's a navigator dot देखो सब अपने आप आता है यहां पर clipboard.rightrighttext एंड यहां पर पता है मुझे क्या चाहिए यहां पर मुझे लगेगा इसकी value समझे मुझे इसकी value लगीगी इसके अंदर जो data है let's go with inner text खाली उसका inner text this is it सिफ अगर मैं इतना करता हूँ है न एक काम करते है let's see kya होता है अगर मैं यह करता हूँ इसको मैं एक रिफ्रेस कर रहा हूँ and मैंने copy की एक सेकंड एक सेकंड मुझे बस इसको रिफ्रेस करना है इसको मुझे हटाना है ठीक है मैं एक बार color change करना चाहता हूँ all right now this one is looking good ठीक है मैं कुछ नहीं कर रहा मैंने बस एक बार click की यहां पर मैं आता हूँ control V तो 672 6725 हो गया मेरा काम देखो कितनी हमारा काम हो गया complete राइट बट हाँ आगे जाके मैं आपको बताऊंगा जब आप promises के साथ खेलोगे तब इसको आप और कैसे बैटर कर सकते क्योंकि promises के साथ भी यह बहुत अच्छी तरीके से काम करता है बट फिलाल अभी के लिए बस आपको इतना लिखना था एंड यह मेरा काम हो गया में को एक और बाट देखना है इट सफोर नाइन एट फोर नाइन बी देखो मेरा काम हो गया देखो मुझे मिल रहे है आपर कितना एजी था राइट इजी तो नहीं था बट हमने बहुत कुछ सीखा समझा जाना पर मैं क्लिक करता है सब सेट बट एक प्रॉब्लम है जब मैं फर्स्ट टाइम क्लिक कर रहा है तो मेरा यह जो राइट साइट का बैक्रांड वह लाइट ग्रीन एंड येलो कलर का कुछ तो भी कॉंबिनेशन है बट दा मोमेंट में इस पर एक बाद क्लिक कर देता हूं त तो पाता हम क्या कर सकते हैं तो उसके लिए हमसे लिए हमारा यह जो डिफॉल्ट कलर है न गाईस वहां पर हमार जो ओरिजिनल कलर हम जो उहां पर दे रहे थे वही मैं यहां पर अप्लाइ करना चाहूंगा लाइक फ़ोट इस वन जो मैं यह वैल्यू दे रहा था मैं अब चलता हूं इसको मैं एक बार रिफ्रेस्ट करना चाहूंगा अब अगर इस पर मैं क्लिक करता हूं तो देखो यह काम कर रहा है राइट बट प्रॉब्लम इसकी मैंने जो कलर रैट किया गाई सुद कुछ अलगी कलर निकला वह तो एक काम करते फिलाल इसको मैं वापस से करता हूं यह मुझे लगेगा हैस्टेग ठीक हैां पें चलता हूं यह जो कलर मुझे दिख रहा है तो यह को मैं कॉपी करता हूं मैं यहां पे चलता हूं एंड इस पर्टिक्लर पोजिस्टन के साज़े उस पडलर को में प्रेश्ट 8.00 या this is it तो यह मैंने अभी कैसे किया guys let me know in the comment section में एक separate videos के पर बनाना चाहूंगा अब मैं अगर click करूंगा boom guys see you देखिए जो मुझे चाहिए तो at least it's much better than previous right अब at least पहले से better it's looking awesome and the moment इस पर मैं click करता तो by the way यह हमारा already copy हो चुका है तो अगर मैं इहां पर चलता हूँ इस जेगे पहना इस तरह किसे देखो मुझे ओ color भी आ गया so yeah guys यह था आपका gradient project and I really hope आपको बहुत ज्यादा पसंद आओगा आपने एक चिस notice की थी कि यह जो original website यह already कहीं पर host किया गया है and हमने जो अभी just website create की यह हमारे local system पर कल की दिन अगर मैं अपने दोस्तों कोई share करना चाहूं मैं उनके साथ share नहीं कर सकता क्यूं क्यूंकि यह मेरे system पर है हमने इसको online host नहीं किया so guys if you wanted to share website with your friends या अगर आप अपने resume में add करना चाते हो या company वालों को share करना चाहते हो कि यह मेरे projects है then I highly recommend to check out hosting क्यूंकि यहां पर आपको servers मिलते है चाहे वह आपके web hosting हो चाहे वह आपके VPS hosting हो चाहे वह WordPress hosting हो मजा जाएगा क्यूंकि इनकी जो service है बहुत ही ज्यादा awesome है 24x7 का है मैं तो पिछले चार सालों से यूज़ कर रहा हूँ तो मैं चाहता हूँ कि आप इसको जरू check out कीज़ेगा link में आपको नीचे description and comment section में दे दूंगा and do you know what is the best part मेरे पास already awesome coupon है आप लोगों के लिए जहां पर आगर आप टाइप करते हो था पास 7 then you will get extra 10% discount on existing discount तो guys और आपको क्या चाहिए एक और awesome news तो यह कि already hostinger में server कैसे buy करना है website कैसे uploads करने है SSL certificate VPS server को कैसे manage करना है या दूसरे के website को यहां पर hostinger में कैसे transfer करना है उन सभी की उपर में already video upload कर चुका हूँ तो वह जो playlist है आप उसको भी check out कर सकते हो और हमारा जो final mega project that is our e-commerce website उसमें तो मैं आपको live host hostinger में आप कैसे कर सकते हो भी मैं आपको बताऊंगा ठीक है अब बहुत के लिए लिए देख सकते हो गाई लोकाल स्टोरेज ऑबजेक्ट एलाव यू तो आप जो आपका ब्राउजर है वहां पर डायर्कली आप की वैली पेर में डेटा करके रख सकते हो समझ रहे हो यही तरह कॉंसेट है कि आपके ब्राउजर में वह डेटा सेप रहेगा ताकि कल की दिन अगर आप वापस उस ब्राउजर में आते तो आपको वापस से कुछ एडवैट करनी की नीड नी डिरेक्ली आप वहां से उसको गेट कर सकते हो क्योंकि ब्राउजर में अगर आप लोकल स्टोरेज में डेटा को एड करते हो ब्राउजर में तो उसका कोई एक्सपारेशन डेटी नहीं होता लाइक वह आज अगर आपने लोकल स्टोरेज पे डेटा एड कर दे एंधी फॉर्म आपकी वैल्यू पे वह जिंदगी बर वहीं रहेगा वह जब तक अगर आप लोकल स्टोरेज पे जाओगे तो वो ही डेटा को आप अपने अपने प्रूजेक पे दिखा सकता हो बहुत है देटा कभी डिलीटी नहीं होगा इससे पहले जो हमने सिंपल तूडू की थी वहां पे डेटा दा मुमेंट में रिफ्रेश्च करता था वह गाइप हो जाता था क्यूंकि वह हमारे नॉर्मल ब्राउजर का जो डॉम ट्रिये उस पे ही वह एक्जिस्ट करता था बट आब वह दो हम get यह retrieve कैसे कर सकते है उसकी वैल्यो या उसका data है उसको रिट कैसे कर सकते है एं साथि साथ एक बार ठीक है मैंने क्या बोला इसकी इसका कोई expiration date नहीं होता है है तो हम उसको डिलीट कैसे कर सकते है उसको basically remove कैसे कर सकते है यह सब कुछ हम पढ़एं कि हम इसमें JSON भी ज like local storage plus your json ठीक है तो देखो में आपको बताता हूं यहां पे बहुत clearly देख सकते हो कि localstorage.js आपकी startup file में आपको यह मिल जाएगा तो यहां पर अगर आप देखोगे so we have this simple part we have this set item अगर आपको अपने local storage पे अगर कोई भी data add करना हो तो local storage by default हमें मिलता है याद मैंने आपको क्या का था ब्राउजर रिलेटेड कोई भी टास्क अगर हो ठीक है अब वहां पर आप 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 आओगे let's say window window.we have a local storage and this is it तो आप देख सकते हो कि मेरे local storage पर अल्रेड इतने सारे data that's why यहाँ पर apple and banana आपको दिख रहा है वो because मुझे यहाँ से मिल रहा है देखो इस वाली जगे से and यह आप कहां देख सकते हो memory है ना आप देख सकते हो आपको जाना होगा इस जगे पर basically inspect पे यह जो application दिख रहाए आपको इस पर आपको क्लिक करना है जब आप इस पर आओगे तो here we have a local storage आप बहुत क्लियरी देख सकते हो आप बहुत क्लियरी देख सकते हो यह वही data है जो यहाँ पर आभी देखना में अगर बनाना को डिलेट कर दूंगा यहां से देखो मेरा अभी थुई देर पहले बनाना थ गया तो यह बहुत important है यहां पर जो भी data है अगर में local storage का data यहां पर रख दो तो वह कभी refresh करने पर भी जाए गाई नहीं है ना तो इस तरीके से आपका काम करता है जो भी data आप add करोगे तो इस जगे पर आके आपका वह store हो चुका होगा अब उसी तरीके से अब भी मैंने आपको बता है कि अगर आपको local storage में कोई भी data add करना हो तो local storage हमें by default मिलता ही है एक object हमार पास पहले से उसके अंदर कुछ method है जिसमें से सबसे पहले है set item जिसमें आपको उस item का नाम लिखना है let's say youtube.js course ठीक है यह मैंने लिखा youtube.js course मैंने लिख दी यहां पर तो यह वो item क नाम है जो आपको as a key this is my key and then value pair में उसको store करके रख सकते देखो ना by default मिल भी रही है तो यह जो local to do लिख रहा होना basically this is your key and this is your value यह है आपका key यह है आपका value इस तिरगी से तो इसको मैं अगर copy कर दूँ console पर चलू ठीक है अभी देखना भी तो सिर्फ दो है बट मैं directly local storage लिख सकता हूं क्योंकि window के अंदर जो भी methods है properties है basically mostly methods उनको मैं without window को refer करे लिख सकता हूं the moment में यह add कर दूँगा तो मेरे local storage पे एक और नया data add हो जाएगा with key youtube js course and value will be adding data and भूंगा ऐसी अब मैं वापस यहां पे जाओंगा enter hit करूंगा तब आप देखना कि जो थोड़ देर पहले सिर्फ 2 थे now it's like total 3 youtube js course सिर्फ इतिना नहीं अगर मैं यहां पे application पे चलता हूं य यह वारा जो data भी just आपके सामने में आप चाहो तो आप अपने वीडियो को pause करके खुद देख लीजे यह जो मैंने एक line लिखा बस इतना आप एक line लिखो अपने console open करो यह एक line लिख दो and just application में जाके check करो आपका data वहां पे आपको मिल चुका होगा ठीक है अब दूसरा ह यह तो आपको पाता चल गया कि हम data कैसे add कर सकते हैं अब मुझे इसको read करना है कि मेरे local storage में जो data है मुझे इसको read करना है तो वह मैं कैसे कर सकता हूँ है जब आप get item बोलते हो तो आपको वह key जो है as a value यहां पर pass करना पड़ता है दैन आप उस data को rate कर सकते हो अब इसको में copy कर रहा हूँ ठीक है मैं अब clean कर रहा हूँ oh sorry मैं यहां पर ऐसे clean नहीं कर सकता बठा यहां पर आप चल रहा हूँ and this is यह वाला part है इसको मैं copy कर रहा हूँ simple मैंने इस तरी किसी की copy and by the way मैं आपको पता यहां पर रन नहीं कर रहा हूँ क्यों कि यह तो मेरा base code editor है इसको क्या मावलों भाई यह local stories क्या चीज़ होती है समझें that's why आपको browser में ही आना पड़ेगा enter hit करता हूँ तो इसकी value adding data and by the way I have like this to do data भी है तो मैं यहां पर चलता हूँ तो इसको भी मैं यहां पर एक second इसको पूरा हटा के paste करता हूँ तो मुझे उसका भी data आ जाएगा देखो आप इस तरी किसे data को rate कर सकते हो रही बात एक चीज़ हम आप उसको remove कैसे करें क्योंकि उसकी तो कोई expiration date नहीं होती है तो उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है ए यहां यहां पर दिखाता हूं तो आप यहां पर दिखाता हूं तो आप देखे गाइप हो गया गाइप नहीं हो और डिलीट हो गया तो set item, get item, remove item, this is your local storage, ठीक है और और बी चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूं like local storage can only store set strings, only strings add करता है, so when you want to store a complex data structure like अगर कोई array हो, या let's say कोई object हो, you need to convert it to a string using a json.stringify, तो अब यहां पर आप जैसन का concept आगया, and json में भी आप समझ लीजे, key value pair होता है, mostly हम data को, you know, जब भी API की बात करते है, तो basically उसमें json का काम आता है, don't worry हम आगे और tackle करेंगे, बह method है, json.stringify, json.parse, local storage में set item, get item, remove item, json की जब बात करेंगे, json.stringify, json.parse यही दो है, जिसमें से होता है, जब आप json.stringify लिखते हो, तो कोई भी चाहे आपका वो array हो, तो कोई भी चाहे वो आपका object हो, तो उसको वो json.string में convert कर देता है, and एक बार वो string में convert हो गया, तो मैं local storage में बहुत इज़ली add कर सकता हूँ, है न, क्योंकि local storage को तो खाली string चाहिए, अब क्या होगा, कि जो आपने array या object को string में convert की, with the help of json.stringify, basically json में convert करके, जो आपने add के local storage में, जब हम उसको get करेंगे, तो भी तो मुझे json format में ही मिलेगा, लेकिन मुझे तो json format में नहीं चाहिए data, मुझे तो मेरा जो original data है, let's say वो पहले साइध array था कि object था कि, तो मुझे तो मेरे original data को ही read करना है, right, तब उस समय क्या करना होता है, जब आप get करते हो, तब फिर आपको use करना होता json.parse, देखो, json.parse क्या करेगा, आपका जो भी string का data था, उसको original, जो उसका format है, या type है, data type उसमें convert कर देगा, let's say आपने object को json.stringify करके, json में convert करके, local storage में add कर दी, तो अब आप जब वहां से get करोगे, तो वो जो json data को अगर आप json.parse लिखोगे, तो वो वापस original that is your object उसमें convert हो जाएगा, and बहुत इसली हम data को get and rate कर सकते हैं, तो यहाँ पर कुछ examples है, आप logo के लिए जो मेंने रखा है, प्लीज आप इसको check out कर लीजेगा, but don't worry, मैंने एक अलग सा folder भी बनाया है, जिसमें index.html करके मैंने बनाया थाकि मैं यहाँ पर और बैटर तरीके से दिखा सकूँ कि in real life अगर यह html के साथ काम करता है, तो वो कैसे करता है, क्योंकि इसको समझना बहुत ही ज्यादा जरूरी है, जैसे कि मैंने कहा कि हमारा यह कोर्स मेन है, पूरा फोकस करेगा, जितना हो सकता उतना डेप्थ में हम जा सके तो इसके लिए, तो इसको मैं कॉपी करता हूँ, मैं यहाँ पर चलता हूँ, और पेश कर देता हूँ तो आप देख सकते हूँ, एड डेटा तो लोकल स्टोरीज, तो इसको मैं क्लिक करूँगा, मेरा एक डेटा लोकल स्टोरीज पैड होगा, and you know how to add data in लोकल स्टोरीज, then get data from लोकल स्टोरीज, जो मैंने एक को मैं यहाँ पर गेट करूँगा, and साथ ही साथ उसको मैं अब ड अब्जेक्ट कवर नहीं किया है, वो मेरे पार्ट 2 में आएगा, but फिर भी मैंना इहाँ पर रग दिया, and मैं आपको बाता चुका हूँ, कि अगर आप इसको एक ब्रैकेट स्टोरीज करते हो, वो आपका एक अब्जेक्ट कहलाता है, and in JavaScript, everything is an object, तो यह object ऐसा दिखता है, simple and ठीक है, आगे हम पढ़ेंगे, don't worry, but हाँ मेरे पास एक object है, ठीक है, मुझे इसको ने क्या करना है, local storage पर एड करना है, मैंने क्या का था, अभी हमने बच्चा वाला एड क्या आपको भी लगा, इतना easy, but देखो, आप मैं ये data आड कर रहा हूँ, मैं आपको बताता हूँ जो json.stringify वाला फंडा किया है, let's say, सबसे पहले add to do list, एना मैं यहाँ पर चलता हूँ, ठीक है, तो इसको मैं copy करता हूँ, यहाँ पर मैं आके paste कर रहा हूँ, ठीक है, and इसको मैंने close कर दी, this is it, तो मुझे add करना है, अब मैं कैसे add करूँगा, देखो, this is my object, जिसको मैंने student bio data नाम में add करके रखा हुआ है, ठीक है, आपको इतना tension नहीं लेना, हम आगी जब object आएगा part 2 video, तब हम इसको अच्छे से देखेंगे, तो local storage.setItem, मुझे इसको एक नाम देना, that is your key, मैं लिख देता हूँ, object data, हाँ ठीक, object data ही कर देता हूँ, comma, and इसको मैं pass कर देता तो क्या होता है, ठीक है, यहाँ पर मैं चलता हूँ, application है, ए देखो, data add होगा, data add होगा, but there is a problem कि बाकी जगे तो set है, बड़ इहाँ पर यह object object क्या कर रहा है, यह object object क्या कर रहा है, यहाँ ठीक है, आप समझ तो कि अगर इसको अगर आप double course कर देते गलती से, तो अब अग को पता चला ना, हमें क्यों convert करना पड़ता है, json.stringify की मदद से, ठीक है, तो इसको मैं copy करता हूँ, copy, paste, इसको मैं हटा रहा हूँ, यहाँ पर यह जो data है, इसको मैं convert कर दूँगा, string में, basically json, आप बोल सकते हूँ, json.stringify, this is it, तो मैं json मैं convert कर रहा हूँ, अब इसको मै रिफ्रेश करूँगा, अब देखना, जो थुई दे पर इसको मैं, इसको मैं पूरा मेरा data आ गया, कैसा लागर आपको यह देखिए, मुझे पूरा मेरा data आ गया, तो यह है फाइदा, local storage में, अगर आपको object या array आड़ करना हो, तो आपको json.stringify आड़ करना जरूर ही है, क्योंकि वो convert कर देता है, और local storage को खाली string ही समझता है, simple, तो यह है, आपको पता चल गया, यह json.stringify की उसकी, ओके ठीक है, now we need to delete, जब मैं second button पे click करूँ, तो मुझे data को delete करना है, oh my god, I am really sorry, data delete नहीं करना है, data मुझे actual में read करना है, तो guys, वो तो simple है, है न, get to do list आप retrieve student data बोलके कुछ नहीं किया, just एक काम करता हूँ, यहां पी भी मैं parse नहीं करता हूँ, मैं parse नहीं करता हूँ, as it is, इसको मैं करता हूँ retrieve, and let's see मुझे कौन सा data मिलता है, console ठीक है, तो already यह तो आपको पता चल गया, बाराबर json format में है, इसको एक बार मैं refresh कर देता हूँ, अब get data from local storage करूँगा, तो retrieve data from local storage नल आ रहा है मुझे, उसको क्या data आ रहा है, नल आ रहा है, and by the way, null पता क्यों आ रहा है, इसलिए आ रहा है, क्योंकि मेरा key का नाम है, वो है object data, ठीक है, तो मैं object data कर देता हूँ, फिर से एक और बार refresh करता हूँ, get data from local storage, तो यह देखो गा एक बार मुझे देखना, type of operator यह है, क्या actual में, ठीक है, control है, save करता हूँ, यहाँ पर refresh करता हूँ, and click करता हूँ, तो यह दो मुझे string मिल रहा है, but in reality वो तो मेरा एक object था, है न, तो मुझे तो object चाहिए, तो आब आपको पता चला न, object जो था, उसको मैंने JSON में convert की, with the help of JSON dot stringify, local storage में डाला, आप local storage में तो वो JSON format है, जब मैं उसको read करूँगा, तो मुझे original format चाहिए, तो इसके लिए हम JSON dot pass उसकरते है, तो that's why मैं यहाँ पे, मेरा यह जो object data है, ठीक है, या object data जो है, इसको मुझे complete convert करना पड़ेगा, into JSON dot stringify, sorry, JSON dot pass, ताकि वो original data में उसको convert कर दे अब अगर मैं refresh करूँगा, click करूँगा, तो मुझे object आ गया, यहाँ पे, and यह type of में अगर हटा दू, and फिर से refresh करूँ, and इस पे hit करूँ, तो देखो, बराबर मुझे object मिल रहा है, simple, इस तरगी से guys, यह आपका काम करता है, ठीक है, and वही last one is your guys, remove वाला, तो वो तो क्या ह यह आपको remove item रिखना है, and आपको बस क्या करना होगा, यह देखो, simple, localstories.remove item उसका नाम दे देना है, ठीक है, and by the way, मैंने यहाँ पे क्यो लिखा मुझे याद नहीं आ रहा है, remove data, एक काम करते हैं, तो, I guess something, कुछ तो mistake हुआ है, यहाँ पे, इसको हटा के यहाँ रख दे अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, refresh करता हूँ, पहले तो data gate करने पर आ रहा है, अब मैंने उसको कर दी, delete, अब मैं वापस click करूँगा, मुझे नल आया, क्यों, क्योंकि मैंने उसको delete कर दिया है, मेरे local storage से, या guys, so this is your local storage, so finally guys, are you excited, मैं तो बहुत ही जादे button over here, इस तरगे से, simple, and then यहाँ पे यह जो part आपको दिखाए दे रहा है, यह interesting है कि यहाँ पे आप यह totally आपको पर क्या चाहिए यहाँ पे, आप लगे तो आप एक list बना दो, लगे तो आप एक paragraph यूज करो, जहाँ पे एक इस तरगे से data होगा, and एक button होगा यहाँ पे ठी उसके नीचे add हो जाता है, यह as it is रहता है, and साथ ही साथ अगर आप देखो कि हमारे inspect element पे, तो यहाँ तो यहाँ तो आप देख सकते हो, यह जो मेरा section है, इसके अंदर देखो, यह add हो गया, यह add हो गया, मैं एक और banana लिखता हूँ, देखना फिलाल अभी यहाँ पे total दो ह है, but the moment में add करता हूँ, एक और यहाँ पे extra add होगी है, and that is your, देखो, इस तरह के से, we have this banana, तो यहाँ पे आप देख सकते हो, कि guys, यह जो data आपको दिख रहे है, यह particular data, यह complete, यह हम dynamically, with the help of JavaScript, हमारे HTML में add कर रहे है, so guys, this is the beauty of your dome की, जिसकी मतद से, अब JavaScript जो है, HTML के साथ interact य यहाँ सिखने मिलने वाला है, हमारे जो फाइनल प्रोजेक्ट होगा है, part 1, don't worry, part 1 है, part 2 तो, super duper धमाका होने वाला, जहाँ पर पुरा e-commerce बता हूँगा, चाहाँ आप Amazon बोलो, Flipkart बोलो, Mindra बोलो, कुछ भी आप कर सकते हो, ठीके, so yeah, this is it, आपको idea आगे, हम यह किस तर strings में, जब मैंने आपको बताया था, कि हमें pangram check करना है, तब वहाँ पर मैंने आपको set बताया था, तो मैंने यहाँ पर आप लोगों के लिए set versus array, पूरा complete रखा हुआ, कब किसको use करना है, आप यहाँ पर check out कर सकते हो, and साथी साथ मैंने markdown भी आइड करके रखा है, जिसक सको, यहाँ पर क्या हो रहा है, ठीक है, all right, तो सबसे पहले बोला है कि HTML का structure create करना, with input field होना चीए, जिसमें एक button होगा, और एक container होगा, to hold the to-do item, चलो, ठीक है, add a class to the container to-do list element, चलो, ठीक है, काम करते हैं, फिर, यहाँ पर हम चलते है, हमारा to-do project.html, by the way, आप देख सकते ह इक body है, and already CSS में इसमें पहले से ही add कर चुका हूँ, ठीक है, don't worry, यह source code तो free मिली रहा, आप देख लीजेगा उसको, and मैं इहाँ पर चलता हूँ, and मैं फिर से बोलूँगा, अगर CSS एकदम अच्छे से जानना हो, अगर आपके mind में अभी भी doubt आता है, कि basically पता क्या है, मैं आपको reality बताता हूँ, आज के time में लोग अब ऐसे हो चुके है, इतने सारे बच्चे ऐसे हो चुके, पैसा मिल रहा है, तो वो काम करूँगा, बनना नहीं करूँगा, and बहुत सभी लोग जान वचके सिर्प उतना ही पढ़ते हूँ, उनको यह मालू है कि इतना मैंने पढ अब मुझे job मिल जाएगी, फिर बात गात देखा जाएगा, अरे भाई, आप खाली पैसे के पीछे भागे, अगर उतना ही सिखोगे, तो फिर मुझ के लिए, मैं पहले बता रहा हूँ, इसलिए अगर आपको यह simple सा, इसमें कुछ भी नहीं है CSS, बहुत बच्चो वाला CSS ह अगर यह styling आप खुछ से नहीं कर पाते, then I am sorry आपको पढ़ना पड़ेगा, मैं फैक्ट आपको बता रहा हूँ, आप खाली वीडियो देखते जाओगा, लेकिन खुछ से तो कुछ करनी पाओगे, तो फिर क्या फाइदा उसका, मैंने इतनी मैनत करके हैं पर 17 घंटे बता पर जिसमें आपका HTML, CSS, JavaScript, Tailwind, React, Next, इतना सब कुछ आता है, अगर 20 दिन तो आपका खाली CSS पढ़ाएगा, बाकि 10 दिन में कि आपका JavaScript, React, Next सब हो जाएगा, नहीं होगा ना, तो कुस तो होगा ना इस वीडियो में, और मैं इसलिए बोल रहा हूँ, तो एक बार इस वीडिय अगर आप देख रहे हो, तो आपको टैंसर ना भाई, नहीं चीए code, नहीं दे रहा हूँ, ठीक है, मैं खुछ से बनाऊँगा, क्योंकि जो में जावस्क्रिप्ट का logic हम अभी हम पढ़ रहे हो तो मैं बता रहा हूँ, तो इसलिए मैं बता रहा हूँ, इस चीजे को अब थोड़ा सा seriously लेना जरूरी है, मुझे मालू में जहां difficult होगा, मैं बताँगा बट इसमें कुछ इतना difficult नहीं है, और मैं इसलिए चाहता हूँ, इस वीडियो को बहुत, उतने मैंने जो सोचे थे उतने views नहीं आए, that's why मैं चाहता हूँ, आप इसको जरू चकाउट आप एक बार देखे तो सही आपको पता चल जाएगा, लाइब का कुछ समय दीजिए मेरे लिए, मेरे लिए भी ने, आप अपने लिए ही कर रहे हो, वह आपके लिए ही है, वह वीडियो देखोगा, आप ही को ही knowledge आप ही को ही extra confidence आएगा, जिससे आपकी salary high होगी, simple है, वह आपी के लिए ये जो हो रहा है, तो that's why simple है, आप इसको खुद से एक बार ट्राइ कीजिए, खुद से बनाने के लिए, अगर नहीं बना पा रहे हो, आप ये वीडियो देख लिए फिर, कोई दूसा चारा नहीं है, simple, ठीक है, and I'm really sorry, अगर मेरी बात है आपको थोड़ी ब अगर मच्छे से समझते, and at the end of this part 1 वीडियो, आप खुद से मजबूर हो जाओगे, आप कमेंट करने में कि यार ये सबसे बेस्ट है, ठीक है, all right guys, देखिए, best मालब जितना मेंने सिखा है, वो सबसे बेस्ट है, all right, तो देख लिजे, सबसे पहले, यहां पे इनोंने बोल कि एक सिंपल सा एक मार्कडाउन होगा, जिसमें आपको एक इन्पूट फिल्ड चाहिए, बटन चाहिए, कंटेनर ची, जिसमें आम वो डेटा को होड़ कर सके, जिसका नाम आपको ये देना है, ठीक है, तो हम बॉड़ी पे चलते है, we are tag के अंदर, we have one form, ठीक है, by the way हमें action की कोई need नहीं है, इसके अंदर मैं चलता हूँ, एक deep लेता हूँ, आप लोगों के लिए इसको मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ, ठीक है, या थोड़ा सा इसको मैंने जूम कर दी, deep के अंदर we need one input field, ठीक है, उसको मैंने कुछ ID दे रखी है, that is your input value, ठीक है, उसके बा ठीक है, अब मैं चाहूँ तो form के बाहर भी जा सकता हूँ, या form के अंदर भी रह सकता हूँ, it's totally up to us, है ना, तो मैं यहाँ पे आप एक section create कर लेता हूँ, ठीक है, उस section को एक में नाम दे देता हूँ, and युन्होंने क्या बोला है, क्या नाम देना है मुझे, to do list element, या मैं the necessary DOM element and store reference, main to do element and input value, कहने का मतलब यह है, कि मैंने जो input value बनाई, and मैंने जो button बनाई, आपको बहुत अच्छे से मालूम होना चाहिए, कि इसमें user क्या value लिख रहा है, वो मुझे चाहिए, and button पे जब मैं क्लिक करूँ, तो वो add to do वाला event फायर होना चाहिए, तो मुझे इसक if you want, like, हम एक दूसरे page में भी इसको create कर सकते थे, but it's fine हो, जब हम mega project e-commerce website करेंगे part 2 में, तो आपको दीखी जाएगा तब तो, ठीके, so let's go with const, तो simple यहाँ पे यह आ गया हमारा, and we have a document.let's go with query selector, यह क्या है, आपका एक class है, तो class को जब भी आपको represent करना हो, तो आपको dot use क करना पड़ेगा, ठीके, पहला reference हमने ले ली, const, अब हमें यहाँ पे दूसरा reference लेना होगा, copy कर लेता हूं इसको, input value, will be equal to, मुझे अब इसकी, जो है, basically, input field, उसका मुझे reference लगेगा, so it's a document.getElementById, and मैं यहाँ पे वो जो part है, input value, इसको में paste कर देता हूं, this is it, अब हमार जो third step होगा, उसमें क्या बोला गया है, कि add a click event listener to the add to do button, obviously, उसमें एक event listener add करना है, and in the event listener, call a function add to do list, मुझे इस function को call करना है, ठीके, अभी फिला इतना करना है, ताकि हम handle कर से कि उस to do element को, समझे रो, so we have a button, and by the way, अभी तक हमने button का reference लिया नहीं, तो मैं क्यों नहीं लिया है, मैं आपको बताता हो, directly देखना, document.week class है, so let's go with query selector, dot, it's a button, ठीक है, dot, we have a add event listener, एक second, yeah, sorry, देखो नहीं, यहाँ पर गडवर्ड हो, इसलिए मुझे suggestion नहीं आया, बना अब क्या होगा, अगर मैं e-week करूंगा, automatic suggestion आएगा, मुझे क्या करना है, जब भी हमारे button पर function का नाम क्या होगा, function का नाम होगा, add to do, तो इसको copy करता हो, paste कर देता हो, this is it, so by the way, इतना है रखना, जब भी आप form के साथ deal करते हो, तो उसका एक default behavior है, हाँ, उसको हमें tackle करना रहता है, चलो, ठीक है, यह हमारा step 2 complete, all right, this is how step 2, यह complete हो गया, वैसे तो step 3 है, ठीक है, तो म यहाँ पर चलता हूँ, I hope आपको बहुत मजा रहा, क्योंकि step by step जा रहा, देखो, add to do function, अब हमें वो to do function add करना है, जिसमें in the add to do list function, सबसे पहले तो हमें जो एक default behavior है, form submission का, उसको prevent करना होगा, उसके बाद हमें एक new element create करना है, basically deep, उसको एक class देना होगा, main to do deep, then उसके बाद हमें उसी के अंदर ही एक input value add करनी होगी, और एक delete button create करना होगा, then जो भी हमने create की, उसको append करना है, हमारा जो main container है, उसके साथ, and what we need to do, store the to do data in an array, and update local storage using ये वाला पार्ट, oh my god, ये एक जो fourth step है, ये बहुत ही ज्यादा है, तो इसको हम one by one समझते, don't worry, मैं आपको य अच्छे से समझेगा, like we have this add to do list, है ना, सबसे पहले तो एक, मैं आपको बताता हूँ, अगर मैं console.log testing, ठीक है, अगर मैं स्री पितना लिखता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ, by the way ये काम नहीं करेगा, क्योंकि वो ये project है, यहाँ पे मैं चल रहा हूँ, इसको अटा के paste कर कर दिया, देखा, थोड़ी देर के लिए आया था, थोड़ी देर के लिए आता है, फिर चला जाता है, पता है क्यों, क्योंकि जब भी आप form के साथ काम करते हैं, उनका default behavior है, कि वो form को submit कर देता है, देखो नहीं, यहाँ पर टॉप में question mark आ चुका है, जो की good word है, कभी भी यह problem, जब भी आप form के साथ करते हैं, always e, आपको event object, अल्रेडी हम देख चुके है, dot prevent default, एक method जो हमें provide करता है, जिसकी हमें use है, ठीक है, अब यह part तो सबसल तो question mark खटा के वापस refresh करो, अब अगर मैं जितना भी click करू, मुझे बराबर testing आ रहा है, मेरा form अब submit नहीं हो रह है कि मुझे user ने जो भी data लिखा, उसको मुझे get करना है, है ना, उसको मुझे एक deep के अंदर add करके, one by one display कराना है, तो यह हम कैसे कर सकते है, देखो, इसको मैं अटा रहा हूँ, ठीक है, सबसे पहले हमें यहाँ पर देखना, इस जगे पर, ठीक है, क्या हो रहा है in reality, मैं आपको बताता हूँ, हमने जो dome पढ़ा था ना, आप देखना मजा आएगा, आपको, so here we have a form, here we have a section, तो देखो, हमारे पास तो सी भी section है, but उपर से यह एक deep नया बना है, उस deep के अंदर एक class add हुई है, उसके अंदर एक list add हुआ है, एक button add हुआ, उस button में भी class है, तो यह जो partner यह dynamically javascript add कर रहा है, with the help of dome, तो मुझे आप इसको create करना है, सबसे पहले मुझे एक deep element create करना है, उसमें class add करना है, main to do deep, हम कैसे create कर सकते है, यादे जब हमने simple card operation बना था, तब मैंने बताया था, let's const, एक deep बनाओ, जिसमें we have a document.create element, and उस पर आप एक नाम दे दिजे, this is it, तो मेरा एक deep create हो गया, ठीक है, इतना मेरा काम हो गया, right, अब मुझे क्या करना है, उसमें यह जो class है, वो मुझे add करना है, इसको मैं कर लेता हूँ, copy, ठीक है, तो अब हम कैसे कर सकते, देखो, एक काम करते है, यह मेरा deep element में लिख देता हूँ, ठीक है, फिक है, फिक इसके अंदर एक method है, add आप कर सकते हो, आप remove कर सकते हो class इसको, तो add, and then आपको उसका नाम देना है, this is it, तो अब इसने क्या कर दिया होगा, एक class वहाँ पर add कर दी है, अब उसके अंदर मुझे एक li create करना है, जिसमें वो value होगा, जो user enter कर रहा है, उसके ठीक, नीचे आप classes कैसे add कर सकते हो, दुसरा तरीका में बताऊंगा, यह जो ally और button को तो आप चुट की में add कर सकते हो, बहुत easily, वो भी किसके अंदर यह जो main deep element है, उसके अंदर, हम already देख चुके है, already मैं आपको बता चुका हम, कोई भी element के अंदर अगर आपको data add करना हो, याद है, म HTML, या तो inner text, या तो text content, खत्म, इन तिनों में से एक करना होता है, अब उसमें भी मुझे तो क्या लगने वाला, मुझे ally भी लगेगा, मुझे button भी लगेगा, अब यह ally जो है, tag वाला, वो तो मैं inner text में करी नहीं सकता, क्योंकि उता खली अंदर का text देता है, अब मुझे तो पूरा HTML code चाहिए न, तो यहां पर क्या काम आएगा आपका, dot inner HTML, यहां पर पता मैं कैसे लिखूंगा, already मैं आपको template liter दिखा चुका हूँ, तो मैं यहां पर simple इस तरके से li एक काम करता हूँ, इसी कोई copy कर लेता, छोड़ो रहने दो, इस तरके से li, by the way guys एक काम करता ह हूँ मैं, मैं यहीं पर ही उपर ही चलता हूँ जल्दी से, आप समझ लो कुछ हो ऐसा दिखने वाले आपको, एक li होगा, ठीक है, जिसके अंदर जो भी value होगी, so होगी, and then we have one button, जिसमे class होगा, जिसका नाम है, delete button, जिसकी एक value होगी, delete, इस तरके से, ठीक है, यहां यहां मुझे चाहिए, तो मैं पते क्या करूंगा, इसको यहां हटा रहा है, इसको मैं कॉफी कर रहा हूँ, हटाया है मैंने वहां से, यहां पर मैं आता हूँ, and simple इसके अंदर जाके मैं paste कर देता, this is it, मेरा काम होगी, तो मैंने यहां पर जो लिखा, as it is, मुझे वहां पर मिल रहा होगा, simple, कितनी easily हो गया, right, अब बस इसके अंदर, dollar calibrations, and मुझे तो मालू मैं मेरा input value है, input value के अंदर जो मेरी value होगी, वो add करना है, खत्त, यह मेरा काम होगी, अब मुझे क्या करना है, जो development मैंने बना तो लिया, लेकिन मुझे दिखेगा नहीं, जब तक मैं इसको append करना है, जब तक मैं इसको मेरा जो main section है, to-do list element, इसके अंदर उसको मैं add नहीं करता हूँ, and add करने के लिए तो मैंने बताया था, append, append child, समझे रहो, मतलब इस तरीके से आपका यह काम चल रहा है, यहाँ पर, append करेंगे, बहुत इसले हो जाएगा, and इसमें बस इस div element आपको and this, यहाँ पर चलता हूँ, we have a style.css, यहाँ अगर आप देखोगे, तो यह button का style है, आप pause करो, आप देख लिजे, यह button का एक और style है, यह मेरा h1 है, by the way, यह उपर नीचे मैंने का नहीं, css पर मैंने इतना focus नहीं के, उपर नीचे मैं क्या हूँ, and this is actual वाला, यह है आपक main to do deep, जो मैंने create की है, जहाँ पर आप देख सकते हूँ, width, display, grid, and यह जो एक grid template columns मैंने लिखा, that's why दोनों side by side आ रहे है, and align item center लिख दे, जिसलिए दोनों एकदम बराबर side by side आ रहे, अगर यह नहीं होता, अगर मैं refresh करता, तो एक second वैसे तो चला जाएगा, बढ़ देखो यह मेरे li है, यह मेरा body कुछ तर किसे है, and यह मेरा simple एक font है, और बाकी कुछ भी, देखो ना, कुछ भी नहीं है, मैंने आपसे क्या काता है, एक input value कुछ तर किसे कर रखा है, देखा आपने, कुछ भी नहीं है यहाँ पे, समझ रहे हो, अगर आपको घबराट हो गई थी, यार यह design कैसे बनाओगा, तो guys, then आपको पढ़ना पड़ेगा, आपको CSS सिखना पड़ेगा, प्रैक्टिस करना पड़ेगा, hard work, यही है, rule यही है दुनिया का भई, 100 लोग है, जो best होगा, वही select होगा, simple, इसलिल आपको best बनना ही पड़ेगा, at least इतना, जितना मतलब एक क मैनत करना पड़ेगा, और मैनत मतलब घदो वाला नहीं, smart वाला, तो yeah, this is it, इतना मेरा काम हो गया, अब ही देखना, अब क्या गन्या मुझे, अब इस मेना problem बहुत सारी है, जैसे कि मैं अगर एक और data लिखूँगा, अगर मैं anti-hit करूँगा, तो आई जाएगा, no problem, अब let's say मैं वापस mango लिखूँगा, तो भी आजाएगा, वो तो हम हम tackle करेंगे, but main problem यह हो रहा है, कि जो भी data मैंने add कर लिया, वो मुझे मेरे local storage पर add करना है, ताकि कल की दिन local storage से वो data मैं यहाँ पर get कर सकूँ, इससे होगा क्या, कि जब भी मैं refresh करूँगा, तो data फिर मुझे next step पे, and by the way next step कहां चला गया, over here, ठीक है, देख लिजे, तो यह to do function हमने कर ली, बस एक चीज रह गया, that is to store the to do data in an array, ठीक है, and update local storage using this part, okay, मुझे और देखना है, कि और कुछ है यहाँ पर, नहीं है, ठीक है, यह वाला part हम कैसे कर सकते, देखो अब भी थोई देर पहले मै देख लिजेगा, सबसे पहले काम करते हैं, ठीक मैं उपर चल रहा हूँ, जो हमने create की उपर चलेंगे, क्योंकि पहले मुझे store करना है, उसके बाद मुझे data दिखाना है, simple, इसलिए मैं उपर गया, यहाँ पर मैं क्या करूंगा, मुझे मालूम है, so we have a const to do list value will be equal to, यह जो पूरा white space हटा के बराबर मेरा data यहाँ पर मुझे मिल रहा है, अब इस जो data को मुझे मिला, मैं क्या करूंगा, मुझे new array create करना है, उस array में यह जो data है, उसको add करूंगा, और वो जो array है, है ना, उसमें duplicate data हटा के, उसको मैं local storage पर एड करूंगा, क्योंकि अगर array के format data मैंने add कर दी, तो हमने array पढ़ा है, हमने string पढ़ी, जिसमें map method, for each, for of loop, मनलब कितनी easily मैं पूरा data दिखा सकता हूं, one by one, जैसा मैं चाहूं वैसा है, तो मुझे array में चाहिए data, तो मैं क्या करता हूं, यहाँ पर let local लिखता हूं, to-do list, will be equal to empty array में रख देता हूं, फिलाल मैंने आप मुझे कोई data को add करना हो, तो हम क्या करेंगे, बताओ guys साब मुझे, array के अंदर अगर मुझे कोई data करना हो, ज्यादा सोचू ही मत, आप लगे तो मैंने आपके साथ notes सेर किया, वहाँ पर जाएए वापस आप देखिए, या तो पूस करोगे, या तो shift करोगे, shift या उन and that will be my to-do list value है, उसको, this is it, ठीक है, अब ये data जो है array में add हो गई है, अब मैं अगर console.log करता हूँ and local to-do list आपको दिखाता हूँ, तब आप देखना कैसे होता है ये, ठीक है, console.log मैं गया, मैंने लिखा apple, ठीक है, अब मैं यहाँ पर चलता हूँ mango and मैं अगर add to-do करता हू okay mango, by the way मुझे यहाँ पर data मिलने रहा है, तो मैं console.log कर लेता हूँ and local to-do list, by the way दिखना तो चाहिए, दिखेगा अब जरूर दिखेगा, मैं रिफ्रेस्स करूंगा, सारा data चला जाएगा, apple and add to-do list, this is it, apple आया है ना, मैं वापस करूंगा, वापस apple आएगा and oh my god, ये हमारा ही project है ये, ये हमारा ही है and the thing is apple एक बार click किया तो वा नहीं, मैं फिर से mango जाता हूँ and add कर देता हूँ, so now there is a problem, there is a problem and problem is कि देखो ना, मैं जो भी data add करता हूँ, उसको वो replace कर देता है, समझ रहो मुझे तो क्या चाहिए था, apple फिर comma, फिर apple फिर comma, फिर mango, basically एक एरे के but problem क्या हो रहा कि यहां पर ना, जब मैं again इस button पर click करूंगा, ठीक है, तो क्या problem होता मैं आपको बता तो यहां पर, the moment मैंने button पर click की, मेरा ये जो let local to-do list था, ये वापस एक empty area में बन गया, है ना, एक वापस एक empty area बन गया, फिर वापस जब empty area बना तो हमने फिर से value get की input field की, वापस इसको push कर दी, तो इसका एक solution ये है, कि जब भी मैं add to-do list पर click करूं, तो वो वापस से empty नहीं होना चाहिए, जो data था, तो वो वहां रहेगा, उसके बाद वो add होना चाहिए, तो मैं इस तरगे से इसको add कर दे रहा हूं, this is it, इसको मैंने उपर ले गया, अब इसका जो scope है, मानलब जब भी मैं add to-do list क्लिक करूंगा, तो इसका कुछ लेना देना नहीं होगा, इसमें basically, अब ये global scope के अंदर ये आ चुका है variable, जिससे, first time जो भी मैं क्लिक करूंगा, इसमें वो add हो जाएगा, because of this part, है न, जब मैं वापस क्लिक करूंगा, और ये तो update हो चुका एक value के साथ, वापस एक और value अब add हो जाएगा, तो अब आपको इसको add to-do cart function की बाहर define करना है, simple, ठीक है, so, refresh sub-gap हो जाएगा, apple, apple, हटा रहो, we have a mango, we have a mango, हटा रहो, we have a banana, we have a banana, see, मुझे data आ गया, now there is a problem, and that problem is, कि apple दो बार आ गया, मतलब अगर आप घर से निकलते हो, आपकी ममी बोलती है, या बेटा एक लिटर दूद लिया ना, है ना, अगर आपकी ममी एक लिटर दूद लिया ना, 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 मतलब इन्फिनिट लूप में चलता जाएगा, बूल कितने बार एक अच्छा काम करूं मैं समझे रहो तो कुछ वो प्रॉब्लम आ सकता तो हमें इसको डिलीट करना है अच्छा के साथ काम कर रहे थे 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 पहले मैं आपको बताया भी मैंने यहां पर आपके लिए नोट्स रखा है आप पढ़ लिजे अरे अंदेन सेट में देखो न यहां पर लिखा इनोंने अड़ इसकी देख सकते हो यहां पर सेट में यूस के सेशा यूसफुल वेन यू और फिल्ट्रिंग और फिल्ट्रिंग आउट डूप्लिकेट्स फॉम एन एरे आपने देखा ना हर एक चीज का अपना एक इन्होंने और अल्रेडी मैं प्रॉपर्टिस दे रखा है आपको बस सही समय पे सही मैं प्रॉपर्टिस यूस करना है डॉक्टर के पास जाओगे अगर हड़ी में प्रॉपर्वलम में तो और ओट के पास जाओगे। खील आपको काडियोस्ट के पास ने जा सकते क्योंकि उसका काम ही नहीं है हड़ी देखना आगधों में कोई प्रॉपलम है तो आप एन ठीके पास जाओगे ना कि आप अगेन ओस और आँ hm अप् northeast के प यहां पर तवी देर पहले मैंने दिखा कैसे डूपल डेटा आ रहा था नाओ यह जो मेरा लोकल टूडू लिस्ट हो गा वह इकवल टू new set and उसके अंदर मुझे यह जो local to-do list है उसको pass करना है अगर मैं यह करता हूँ and मैं वापस इसको refresh करता हूँ apple फिर से मैं apple click करूँगा देखो to-do list.push is not a function मैं अब आपको बता था फिर एक problem आगया यहाँ पर problem यह आगया कि first time जब मैंने click की हमारा यह जो local to-do list था वो कौन था वो एक आपका एक empty array था एन array में हम push method उसकर सकते हो इसलिए वो first time तो चल गया लेकिन जब first time चला data add हुआ उसके बाद मैंने उसको क्या कर दिया new set बोलके एक set में convert कर दी अभी जो हमारा set है वो तो array नहीं है वो तो एक set है और set में push करके कोई method है ही नहीं set में push करके कोई method है ही नहीं समझ रहे है that's why यह आपको बता रहा है कि push is not a function तो हम क्या करेंगे एक काम करते है जो हमारा यह set है उसको मैं array में convert कर देता हूँ है ना at least चलो यह मैं करके देखता हूँ क्या होता है है ना तो apple फिर से मैं चलता हूँ apple set 2 मुझे 2 आ गए है ना यह देखो apple यहां पे भी मुझे apple आ रहा है by the way अब आप सोचू कि यह क्या हो गया अब देखो at least यह काम तो कर रहा है यह एरे के अंदर एक और एरे बनाते जा रहा है ठीक है जो कि मुझे निची है तो इस टाइप की प्रॉब्लम को solve करने के लिए dot dot and then dot spread operator हमें यूज़ करना पड़ता है अब इससे क्या होगा मैं आपको बता आता हूँ ध्यान से देखना apple जानव इसके फिलाल अभी मैं mango लिखूंगा and एक और मैं लिखूंगा यहाँ पर बनाना तो यह तीन बराबर आगे but do you know what is the best part अब मैं बनाना वापस से क्लिक करूंगा यह देखो यह function call होगा local host पे मुझे data मिलेगा लेकिन मेरे इस particular array पे आप वो element add नहीं होगा वो to do list add नहीं होगा अब यही data को मुझे local storage पे क्या करना है stored करना है ठीक है? all right and by the way यहाँ पे हमें data आ रहा है क्योंकि वो हमने कुछ ऐसा तो किया ही नहीं यहाँ पे ऐसा कोई filtration हमने की ही नहीं है कि duplicate अगर होगा तो मत add करना ऐसा तो कुछ किया नहीं हो हम बाद में देखेंगे बट at least जो data मुझे चाहिए था local storage के लिए वो तो मुझे मिल गया right तो finally अब मैं यहाँ पे क्या बोलूँगा local storage local storage dot we need to write this set item यहाँ पे मैं चलता हूँ टूडू कर देता हूँ है YouTube to-do list चलो ठीक है comma यह जो data मुझे मिला इसको मुझे copy करना है यहाँ पे pass करना है अब by the way यह जो data वो क्या है एक array है मैंने आपको क्या बाता है था कि local storage पे आप जो भी data बेज होगे आपको string में ही बेजना होगा तो इसको मैं इस तरह किसी क्या करूँगा json.stringify करके मैं database दूँगा this is it यह मेरा काम हो गया तो इतना अगर मैं करता हूँ ध्यान से देखना आप मैं आपकर यहाँ पे चल रहा हूँ ठीक है so this is our application this is file यहाँ पर आप देख सकते हूँ सिब दो ही है refresh we have apple and boom यही YouTube to-do list and then apple आप देख सकते हूँ मुझे मिल गया मैं यहाँ पर चलता हूँ mango and yeah this is it देखो ना कितनी easily मेरा जो data है local storage पर आड़ रहा है अब पता है मुझे क्या करना है इसको मैं refresh करूँगा यहाँ से तो data चला जाएगा बट जो data है मुझे यहाँ पर वो मिल रहा है यह data मुझे यहाँ पर मिल रहा है अब मुझे क्या करना है कि यह जो data मुझे मिल रहा है इस data को मुझे यहाँ पर यह जो पता हम कैसे करेंगे मैं आपको बाता हूं लेकिन यहाँ सेप्स देख लेते है तो नाओ प्रेट फंक्शन गेट तो लिस्ट फ्रम लोकल तो रिट्रिव तो डेटा फ्रम लोकल स्टोरेज उसे इस पर्टिकलर फंक्शन यह हम अलड़ी देख चुके अब हमने लोकल स्टोरेज को अलड़ी पहले ही समझा था अब हमारे लिए कितना इजी हो गया उसको समझने में कि इस तरीके से लोकल स्टोरेज आपका काम करता है बनना आपको थोड़ा मुस्किल होता है यह गेट आइटम क्या कर रहा है अगर मैंने आपको लोकल स्टोरेज बताया ही नहीं होता एंड यह जेसन.parse हम क्यों यूज कर रहे है जेसन.stringify हमने क्यों यूज की राइट तो लेट्स क्रेट इस फंक्शन get to do list from local ठीक है तो मैं यहाँ पे चलता हूँ अब मैं यहाँ पे हम टॉप पे रखते है इसको ठीक है यहाँ इस जगे पे. const get to do list इस तरह के से एक fat arrow function एंड इसका काम है लोकल स्टोरेज का डेटा को गेट करना एंड लोकल स्टोरेज के अब बाइद वे हमने जो डेटा स्टोर किया था वो था हमारा बेसिकली ओरिजिनल डेटा हमारा एरे था वाट हमने इसको कनवर्ट की इंटो जेसं स्ट्रीग बट नाव जब हम वापस get करेंगे तो मुझे इसी जेसं फॉर्मेट में मिल रहा होगा मुझे तो मेरे ओरिजिनल फॉर्मेट में चाहिए 2 ये जो मेरा डेटा है इसको कॉम्प्रीटली मेंरए प्रियमिगा एंड यहाँ पर मैं लिख दूंगा json.parts तो अब मेरा जो ओरिजिनल डेटा है उस पर मुझे मेरा डेटा मिल रहा है इसको मैं return कर रहा हूँ ठीक है this is it तो अब मैं क्या करूँगा यह जो मेरा part scheme मुझे यहां पर need नहीं है मैं क्या करूँगा कि मेरा यह जो particular code आपको दिख रहा है local to-do list मैं यहां पर चलूँगा यहां पर मेरा यह जो local to-do list है will be equal to this is it and by the way मैं एक empty array भी रख दे रहा हूँ यहां पर इस तर्किसे ताकि कल की दिन अगर यहां से कोई भी data इसको नहीं मिला एक empty array तो दे दो empty array रहेगा तो at least push method filter method हम हो जब यूज़ करेंगे तो यहां थे थी दिर पहले आया था न local to-do list.push is not a function वह वाला error नहीं आएगा क्योंकि मेरे दो data अगर नहीं भी है तो at least एक empty array रहेगा तो इतना करने से अब क्या होगा पता यह जो local to-do list था अब समझ चुकी हो कि अब जो मेरा data मुझे वहां से आ रहा है कहने का मानलब मेरे local storage तो जो data आ रहा है उस पे आब वो one by one उसको push कर देगा simple ठीक है now let's check out I mean check it out our next step and that is show to-do's मैं आपको बाता आता फाइनली local storage का data तो हमने गेट कर ली जो data हमें मिला है उसकी मतब से हमें जब भी कोई first time page refresh करता है या add to-do पे वापस click करता है तो वो data मुझे always वहां पे दिखाना है and वो data अगर मैं local storage का data ला के दिखा हूं तो वो always वहां पे रहेगा तो वह ही देखो now we need to create a function show to-do list to display the to-do's on a page load now retrieve to-do data from the local storage using ये वाला particular function get to-do list from local जो कि अभी थुरी देर पहले मैं आपको दिखाया हम कैसे get कर रहे and then iterate through the array and dynamically add to-dos to-dos to the container this is the power of your javascript and ये पावर कौन दे रहा है आपको dome tree दे रहा है simple ठीक है so let's do it show to-do list पे हम चलते है ठीक है take इस के उपर आ रहा हूं मैं show to-do list पे मैं गया this is it अब एक काम करते है ना इस ही के उपर मैं चलता हूं first time जब भी page load करेगा तो मुझे वो data चाहिए वहां पर show to-do list will be equal to इस तरीके से अब यहां पर वो data मुझे दिखाना वो में कैसे कर सकता हूं बोलने से अगर आपको याद हो so here we have a local to-do list है ना मैं already यहां पर उसको call कर चुका हूं तो local to-do list का जो मेरा data होगा मैं यहां पर get करूंगा राइट तो एक काम करते हैं मुझे जस्ट एक बार make sure करना है कि हमारे एक second हमारे इस data में क्या यह जो local to-do list है उस पर वो data आ रहा है या नहीं ठीक है एक second कहां गया यहां पर हम चलते है inspect console let's go with apple and click so we are getting an apple and by the way जब मैं first time page refresh करूंगा तो मुझे एक empty array आ रहा है मुझे एक empty array आ रहा है मतलब data get नहीं हुआ है तो यहां पर आप क्या कर सकते थे कि guys यह जो data है यह वाला जो particular data इसको अब आप directly यहां पर यूज कर सकते हो इस तरी के से है न तो अब यह globally हर जेगे present हो गया right अब यह globally हर जेगे present हो गई है अब अगर मैं यहां पर चलता हूं refresh करता हूं cannot access get to do list from local get to do list from local get to do list from local oh my god I am really sorry क्योंकि जब आफ देखो यह बहुत important है जब यह fat arrow function यूज करते हो तो always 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 आपको जो function का जो call आप कर रहे हो ना वो नीचे होना चाहिए उसके उपर आपको function को define करना है अब यह जो get to do list है तेखो ना इसके उपर मैंने define की अब problem नहीं आएगा ठीक है इसलिए बता रहे है कि cannot access basically wasting fat arrow function में wasting काम नहीं करता हम आगे पढ़ेंगे but see मुझे आगया अगर मैं console पर जाता हूं तो मैं first time refresh करूंगा यह जो data आपको दिख रहे है to do 46 नमबर पे so to do list के अंदर का data है वो by the way तो हो गया ना मेरा काम कितनी easily अब मैं क्या कर सकता हूं यह जो data है तो array में है मुझे इसको लूप चलाना है लूप के अंदर में टक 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 एक यह जो data वो दिखा दूँगा देखो कैसे local to do list dot not filter for each के साथ हम चलते क्योंकि मुझे new array नहीं चाहिए यहा पे जो data है बस उसी कोई update करके दिखाना है तो यहां पर आप आप for each यूज कर सकते हो for each and obviously यह आपका एक fat arrow function होता है यहां पर हमारा जो भी current element या current to do आप कुछ भी लिख सकते हो मैं यहां पर एक function कॉल कर रहा हूं and वो function का नाम होगा add to do यह थोड़ा सा लंबान नाम ता इसलिए मैं कॉपी कर रहा हूं it's add to do dynamic element और वो current element मैंने पास कर दी इसको मैं कॉपी करूंगा एकदम top पे चलूंगा मैं ठीक है इसके नीचे इसके नीचे में चलूंगा यहां पर मैं लिख देता हूं इस तरीके से मैंने रख दी है ना यहां पर मेरे पास अल्रेड़ी वो data मुझे मिल रहा होता है current element जो भी है अब एक चीज़ यह है ना इसके अंदर मैं पाता क्या करूंगा यह वाला जो code दिख रहा है इस आपको यह वाला पाट इसको डिक्टो में copy करूंगा क्योंकि यही तो चाहिए मुझे राइट इसके अंदर इसको मैंने पेस्ट कर दी अब यह जो current element है मैं यहां पर उसको पास कर दूंगा simple जब भी first time इसको मैं call करूं तो मुझे वापस से एक नया डिप create करना है उसके अंदर class करनी है एक list add करनी है जिसमें dynamic value add करके एक button create करना है जिसमे class add करना delete button एंद उसको append कर देना इतना अगर आप कर दोगे first time and boom guys see this is it अब मैं जितना भी refresh करूं जो भी करूं यह data always इदर रहेगा अब मैं अगर यहां पर चलके grapes या इस तरके से grapes लिख देता हूं यह data यहां रहेगा आप मैं जितना भी refresh करूं data मुझे यही रहेगा क्यों क्यों कि मैं यह local storage से ले क्या रहो इतना मेरा काम हो गया है अब all right ठीक है अब एक चीज़ आपने notice की कि यह जो data है यह डिट्टो वही data है जो मैंने यहां पर ल में सिर्फ एक चीज है जो dependent है वो है आपका यह li का element उसके अंदर user क्या value लिख रहा है खाली मुझे इसको पास करना है तो यह जो function था मैं copy करूंगा जब भी कोई add to do पे click करेगा तो इसको मैं हटाओंगा इसको मैं paste कर दूंग अभी current element के बदले यहां पर आप देख सकते तो कि मैंने जो input value ता इसको मैंने trim करने के बाद to do list value जो थी वो मैंने pass कर दी this is it wow see हो गया ना मेरा काम कितना easily right this is it अब मैं आगर इहां चलता हूं refresh करता कोई problem नी होगा even मैं आगर inspect भी करता हूं console भी आपको दिखाता हूं we have area with total 4 elements मैं यहां पर लिख देता हूं orange and add करता हो तो औरेंज भी add होगे औरेंज इस्तिर की से add हो गई all right ठीक है इतना मेरा काम हो गया अब हम एक problem कर सकते है and that is कि जब मैं वापस औरेंज पर क्लिक करूंगा duplicate data यहां पर आ रहा है दो वो data यहां पर नहीं आएगा even अगर मैं refresh करूंगा तो duplicate data चला जाएगा लेकिन मैं जाता हूं कास जब मैं first time यहीं पर ही अगर कुछ data लिख रहा हूं उससी समय on the spot to duplicate data वहां पर भी मुझे add नहीं कराना है तो पताब हम क्या करेंगे हम देखो मैं आपको बताता हूं हमारा यह जो लोकल टूडू लिस्ट है राइट वह एक एरय है विच कंटेंस दी लोकल स कर रहे है यहां पर इस जगे पर राइट या तो हम टोटली सी की ही बात कर अगर हम चाओ तो लाइक डारेक्ट लिसको में एक इप कंडिशन गंदर रख सकता हूं completely इसको इफ अगर मेरा लोकल टूडू लिस्ट के अंदर basically हमारा जो एरय है उसके अंदर कोई data already present है या नह आपके मन में आ सकता है कि index swap करना है या find method use करना है या last index swap करना है या include करना है मतलब confusion थोड़ा सा होगा कि find आएगा की search आएगा की क्योंकि search भी हमने पढ़ाता लेकिन search हमने किसमें पढ़ाता इस ट्रिंग में पढ़ाता यह तो array है एरय में लेकिन एक चीज हमने जरूर प जो यह value लिखा है और अगर वह present नहीं है तो ही यह पूरा आप अंदर चले जाना तो मुझे एक इस्तर किसे लगेगा यह आप देख रहे हो काईस कैसे काम कर रहे है या this is it simple अब मेरा यह to do list के अंदर अगर वह data present हो गया देखो ना अगर includes होता है मतलब not वह अंदर मत जा करता हूं refresh करता हूं देखने अब अगर मैं एप लिखूंगा तो यह एड नहीं होगा this is it add हो गाई नहीं बाट इस्टिल एक प्रॉब्लम है वह एड नहीं वा तो लिकिन भाई मतलब एमटी चाहिए न मुझे एपल मतलब क्लियर चाहिए मुझे मेरा input field उसके लिए तो ब value होगी नल कर दो डेटा देखो ना हम कब नल कर रहे डेटा तो मैंने यहां पर गेट कर चुक है टूडू लिस्ट वैल्यू में यूजर ने जो भी डेटा लिखा होगा एड टूडू लिस्ट उस बटन पर क्लिक करेगा तो उसका पूरा white space from starting and then beginning मैं मैं पूरा उसको रिम इंपूर्ट फिल्ट का उसको मैंने एंप्टी कर दिया इंपूर्ट वैल्यू डॉट वैल्यू कंडूल सेब करता हूं यहां पर इसको में एक बार रिफ्रेस कर देता हूं एपल एंड यह सिए इस वोकिग बनाना चला चला गया ठीक है एंड सिप इतना ही नहीं अगर मैं थापा लिखता हूं एंड करूंगा तो वह एड भी होगा एंड वहां से चला भी जाएगा इतना भी मेरा काम इजीली होगा बट इस्टिल एक प्रॉब्लम में पता है अगर मैं जितना भी स्पेस दूंगा वो देखो एम्टी एड हो जाएगा बट हां अभी सेकंड टाइ यह जो टूडू लिस्ट वैल्यू है इफ इतीज नॉट इकवल टू एम्टी स्ट्रिंग एंड मतलब एम्टी भी नहीं होना चाहिए और इंक्लूडेट भी नहीं होना चाहिए तो ही राइट अब इसको मैं एक बार रिफ्रेस करता हूं अब बाइद अब मुझे एक काम क तो देखो मैंने तो वहां से हटा दिया तो क्या होता है यह देखो कुछ नहीं है एपल इसकी नेट नहीं है we have a mango है ना we have a banana बट हाँ अब अगर स्पेस होगा यह देखो अब एड नहीं हो रहा हो क्यों क्योंकि मैंने अल्डेडी कंडिशन लगा दी तो अल्मोस्ट हमारा सब कुछ हो चुका है एक चीज़ बचा है डाट इस डिलीट बटन जब मैं डिलीट पर क्लिक करूं और बाइदावए एक चीज़ नोटिस कि आपने दा मोमेंट मैंने डिलीट पर की पेज मेरा सबमिट हो गया यह एक डिफॉल्ट भीएवियर है कि अगर आप फॉर्म एल सब्सक्राइब के अंदर आता है जिसको अभी तक हमने टैकल नहीं की है बट फिर भी मैं आपको बता हूंगा जिससे आपको यह आईडिया आएगा कि जो मेरा पार्ट तू आने वाला है वो कितना ऑसम होने वाला है आप मानते हो कि नहीं गाईज देखो अभी तक आपने चितना भी सिक आपको मालू है आपने बहुत कुछ सिख लिया है एंड यह प्रोजेक्ट को भी हम एकदम इंडेफ्थ में समझ रहे है ठीक है अभी खाली मुझे डिलेट के साथ काम करना है तो इवेंट डेलिगेशन मोटा मोटी मैं आपको बता देता होता क्या है आप मेर ने किसको क्लिक की है बैसे कौन से चिल्रेन ने क्लिक की है एंड में उस चिल्रेन का डेटा आइमें उस चिल्रेन को में टागेट करके उसको में रिमोब कर सकता हूं अगर आप पैरेंट को ही डिरेक्ली क्लिक फंक्शन देते हो तो चिल्रेन का आप एक्सेस कर सकते हो वह इस function को use कर सकते हैं बैसिकलि इवेंट को use कर सकते हैं एंड हम उसका reference get कर सकते हैं कि किसने click की एंड हम उसको delete कर देंगे यह funda है simple सा ठीक है कैसे काम करता देख लिजे हमारा जो भी data जा रहा आपको मालूम है कि वो to do list element के अंदर add हो रहा है जिसको मैं already reference करके get कर चुका हूँ तो मैं यहाँ पर चलता हूँ dot add event listener जिसमें जब भी कोई बटन पर करेगा click तो एक function मुझे चलाना है एंड by the way यहाँ पर भी आपको एक चीज़ करना ही पड़ेगा and that is dot prevent default ठीक है एंड आपको एक function कॉल करना है remove to do element एंड आप यह पास कर दीजिए हाला कि ना करो कि तो भी चलेगा बट यह करना जरूरी है मैंने पास कर दिया अब मैं क्या करूंगा इसको मैं नीचे रगता हूँ ठीक है इस तरके से so to do list के उपर चलते है है या आप चाहो तो data हम पहले दिखा रहे फिर remove कर रहे इस ठीक इसके नीचे चलते फिर ठीक है यहाँ पर remove मैं आप यहाँ पर चलता हूँ इस तरके से गाई से बहुत इजी है मैं आपको बताता हूँ देखो लिस्ट स्टेप जाने की भी नीट नीए रिमूब करने के लिए हमें एक फंक्शन क्रेट करना होगा इवेंट डैलिगेसे यूज करनी है एंड चेक इप्दी पर चलता हूँ रिफेर्स करता हूँ अब मैं मैं में एंगोफे में क्लिक करता Hier क्या हूं सब्सक्राइज बीक डेटा सेम है मुझे किसी तरीके से मेरे एरे के अंदर मेरे लोकल स्टोरिज में जो डेटा है उस डेटा को मुझे इस पर्टिकुलर डेटा से मैच कराना होगा तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा जिस भी बटन को मैं क्लिक कर रहा हूं उस बटन के क्लोजेस्ट मे जो ally है या उसका जो sibling है उसका जो भाई है ally उसका data मुझे चाहिए अब यहां पर आपका dome काम आएगा देखो मैं बाता हूं कैसे मेरे पास लिखा हुआ है सबसे पहले यह data simple सा एकदम simple सा कोई बड़ी बात नहीं है यहां पर and let to do list content में let's go equal to e.target है आपने देखा ना e.target लिखता हो तो मुझे बाता है मैंने क्या बोला मेरा जो to do remove वाला होगा उस पे मेरा previous element sibling चाहिए simple ठीक है and by the way आपको कुछ मिलेगा नहीं आप आपको इसके लिए यह console यहां पर add करना पड़ेगा तो इस तरीके से देखा किस तरीके से काम आ रहा है डोम नविगेशन आपने जो पड़ी थी तो मैं क्लिक करता हूं देखो मुझे प्रेजेंट है या नहीं फिर से वही प्रेजेंट है या नहीं देखो नहीं इतना easy compare करना है फिर से या तो आप फिल्टर करो या तो include करो दोन में से करना फिर है तो उसी के लिए dot कोई भी element के अंदर जो data है उसको अगर मुझे पाना हो देटा पाना हो तो देखो इनर एस्टिमल तो आपने देखा पूरा का पूरा आ जाता है हां कहीं न कहीं आप वह भी उस कर सकते हो यहां पर बचा दो चीज या तो inner text या तो text content यहां पर चलता हूं रिफ्रेस यह देखो एपल मैंगो बनाना कितनी easily मुझे मेरा यह डेटा आगया है ना कितना ज्यादा ओस हम यह राइट सो गाइस अब पता हमें क्या करना अब बस मुझे इस वैल्यू को इस एरे से कंपेर करना है और जो वैल्यू मैच हो गया उसको म यह मेरा पूरा डेटा है डॉट फिल्टर में यूज करूंगा फैट यह फंक्शन जिसके अंदर में सिंपल मेरा जो भी करेंट एलिमेंट या करेंट टू लिखना आए गया इस इधर बैटर रहेगा करेंट टू जो भी होगा है ना मैं बस पता क्या करूंगा रिटर्न मे अगर मैं console.log this is मेरा काम हो गया इतने में रिफ्रेश कर रहा हूं ध्यान से दिखना अभी तीन है बट दा मोमेंट में मैंगो पर क्लिक कर दूंगा मुझे मैंगो आया एक सेकेंड यहां पर डिलिट नहीं हो रहा है एक काम करते है उसको वापस मुझे स्टूर तो करना फिर से हां एपल ओके सो इन रियालिटी बाइदोए गाइस हमारा वो चेंज नहीं हो रहा है तो हमें चेक करना होगा कि करेंट टूडू करेंट टूडू तो यह है टूडू लिस्ट कंटेंट भी हमारे पास है मैं आप मैं मैं आल्रेडी मुझे पता चल चुका का मैं राए ठीक है उस त्रीकर से एपल मैंगो बनाना मैंगो एपल के पहले वाला डेटा रहता है इस तिर्च mix तो अब हांप मैंभी प्रोबल्च फॉ क्ता ऑन्स ? विजफ जो है मेरा वो ितल बट हैरा है भी होorb लुए पत्व उसक्ता कि पडूरू कर्छ Jake- की वां चांड नहीं है आत-least यह कर के देखते हैं कि यहां पर प्रॉब्लम नहीं था अगर में बनाना पे stick करता हूँ बूम गा चुका है ठीक है तो आप मुझे क्या करना है कि जो मेरा यह updated local to-do list है इसको अब मुझे local storage पर add करना है and वो हम कैसे कर सकते है उसके लिए मैं एक function create करता हूँ मैंने क्या रखा यहां पर नाम उसका simple सा रखा है don't worry that is add to-do list local storage के अंदर यह जो to-do list है वो मैंने create नहीं की है तो जहां मैं data get कर रहा हूँ उससे पहले मैं data को add कर लेता हूँ const local to-do list इस तरीके से ठीक है and यहां पर मैं return obviously आपको मालूमे local storage.setItem and यहां पर आपको data मिल रहा होता है and यहां पर मैंने कौन सा data रखा है local to-do list करके तो इस data को मैं copy कर लेता हूँ paste oh my god क्या हो गया तो तो इतरे के लिए एक काम कर तो खुद ही लिख लेता हूँ local to-do list है न and इसी data को मैं copy करूँगा and यहां पर comma paste and यह वाला जो data होगा यहां पर तो मुझे यही देना पड़ेगा यूटूबर to-do list तो आप देख रहो क्या कर रहो हर एक remove button पर मैं बापस local storage पर data add कर रहा with that updated array जिसमें से वह एक array जिस भी element को मैंने click किया तो वह निकल चुका होगा इस तरह से and by the way यह जो data है ना again आपको string format में देना पड़ेगा so json.stringify this is it है ना तो इस तरह किसे मेरा काम हो गया कितनी easily अब वह at least मेरे local storage से वह data remove हो जाएगा by the way देखना बनाना ठीक है apple mango यहां पर कुछ नहीं होगा बढ़ हाँ जब मैं इसको refresh करूंगा वह चला गया क्यों क्योंकि first time जब मैं इसको refresh करता तो local storage का data यहां पर आता इससे यह साबित हुआ कि data delete हो गया अब मुझे in reality में भी जब मैं इस पर क्लिक करूं तो मुझे on the spot यह भी डिलेट चाहिए पाता हूं मैं बहुत इसली कर सकता है हम अल्रेडी देख चुके हो तो अब यहां पर गाईस देखो हमने previous element sibling लिखा था क्या करना पड़ेगा रिमूब करना पड़ेगा कैस से ऐसे देखो एक बार रिफ्रेस्ट कर रहा हूं यहां पर ध्यान से देखना यह मेरा डेटा है जो अभी फिलाल में को यह एलाई का मुझे access आगया राइट यह जो एलाई है इसका access मेरे पास है क्योंकि मेरे को इसका टागेट अगर यह बेसिकली इसका जब भी मैं क्लिक कैसे देखो पैरेंट एलम विल इकोल टू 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 रिमॉट डॉट वी हवा पैरेंट एलम नहीं टू डू पैरेंट एलिमेंट आइगेस इट्स अ पैरेंट एलिमेंट मुझे देखना है इस अ पैरेंट या इट्स अ पैरेंट अलिमेंट अभी जो मेरा पैरेंट अलिमे हो गे मेरा काम अब मैं अगर यहां पर चलता हूं इसको refresh करता हूं इसको refresh करता हूं it's a mango its banana but delete delete मेरा काम हो गया यहां पर अपको बताता हूँ एक और problem है बस जल्दी से हाँ हमारा almost complete हो गाभ यह अब बहुत ही जाता मज़ा होगा थोड़ी जब मिए project start कर आ Tha कुछ harsh word बोले होंगे आपको जब मैंने css के बारे में बात करा था और that is the reality उसके लिए हम really sorry but main focus हम JavaScript कर रहे है न है न तो मैं चाहता था कि complete A to Z आप मैं आपको JavaScript पर फोकस कर दो क्योंकि कि अगर मैं css भी बताने गया video बहुत लंबा हो जाएगा आपको बोर होगा इसलिए मैंने लाइक वैसे सब्द बोले थे हैना sentences but yeah I hope मजाएगो बट एक प्रॉब्लम में पता है अगर मैं गलती से कहीं पे भी सब बेच में क्लिक कर दोंगा कि सब बबने ऑठ कि मैंने इवेंट ऐड किया है मेरे पैरेंट को सबजय इसको तो अब मैं कहीं पी विंगश्च करें कहीं सब करेंब तो बइस एर्या के अंदर तो वह कnewक्र हो नहीं अइं लेकिन अब पताम मुझे का चाहना हूं कि specific अगर delete button पे ही click हुआ है तो ही यह fire होना चाहिए समझे देखो ना इस तरह की प्रॉब्लम आता है अब specific इसी पे ही click वा तो होना चाहिए ना कि फालतु में कहीं पे भी बीच में करने भी gap हो जाता है ठीक है तो उसके लिए हम पाता क्या टागेट कर सकते हैं अब देखो एक चीज में आपको बताता हो गाइस मैंने तो लगातार आपको बता दिया क्योंकि मैं तो यह अलड़ी कर चुका हूं है ना बट जब मैं इसको कर रहा था तो मुझे समय लगा था है ना दो एक दिन में हो जाता आराम से यह लेकिन हां यह क्लास वाला जो पार्ट है क्लास एकल टू डिलीट बटन यह मैंने बाद में एड़ किया था मेरा यह हो जाने के बाद में एड़ किया क्योंकि मुझे रिलाइज वह यह प्रावलम आ रहा है तो इस तरह किसे एक चीज आप करते हो एंड मैंने पहली एड कर दिया ताकि आप कॉल कीजिए सिंपल तो हम यहाँ पर चलते है इसके अंदर हां इफ इवेंट डॉट एक काम करता हूं अ यह पर देखो गाईस इसम्पल है मैं यहाँ पर चल रहा हूं मैं लेट्स आ इसको क्लिक कर देता हूं देखो मुझे बाइदवे यह वाला कंसूल हुआ रिट नहीं हो, I guess, but जो भी है, जब हम e.target करते, तो मुझे पूरा और डिलिट का आता, याद है हमने starting में दिखा था, तब ही तो previous element से link parent के, तो dot, अब एक और बहुत आसम चीज है, that is class list, याद है मैंने आपको dynamic class add करना हो, तो बता था class list.add, but क्या आपको suggestion नहीं आ रहा है, contains and उसमें बस आब आपको क्या करना होगा, ये जो part है, delete button, इसको copy करना है, यहाँ पर पेश कर देना, this is it, तो अब हम क्या कर रहे है, कि if अगर, अगर जिसको भी हमने click किया, उसके अंदर, अगर ये class present है, तो ही वो delete वाला functionality, oh I'm really sorry, actual मैं वो यहाँ पर थोड़ी करना था, ये जो part है, वो तो मुझे, यहाँ पर करना था, है ना, मैं वो ही सोचू, वो data क्यों नहीं आया मुझे वहाँ पर, ये, बट कोई नहीं एक काम करता हूँ, फिर से दिखा रहता हूँ, refresh, refresh, बनाना पर मैं क्लिक करता हूँ, ये देखो, ये जो दिख रहे आपको, ये मुझे आया, button class list, class equal to delete button, तो मैंने क्या बोला, की भाई, ये काम करना, class list, dot contain delete button, अगर होगा, तो ये function call करना, वरना, मत करना, simple, this is it, मेरा काम हो गया, है ना, वस इतना ही है, simple, इतना मेरा काम होगा, अब मेरा काम होगा, अब यहाँ पर चलता हूँ, अब चाहूँ, मैं जहाँ पर भी क्लिक करूँ, कुछ मतलब नहीं है, कुछ नहीं होगा, जब तक मैं delete button पर क्लिक ना कारूँ, this is it, so guys, ये था आपका में प्रोजेक्ट इन आवर वर्ल्ड बेस्ट कोर्स का पार्ट वन, वालर गास, तो हमारा फाइनली ये जो टू-डू अप्लिकेशन था, ये भी कंप्लिक होगा, लेट में टेल यू वान तीक, इसको मैंने पार्ट वान के लिए बनाया था, बट जस्ट प्रोजेक्ट में वहां पे इसको अप्लोड नहीं कर पाया, बट इस इस इट, हमारा ये जो पार्ट टू है, मैंने कहा था, स्टार्टिंग में, हर एक सेक्सर में आपको प्रोजेक्ट मिलने वाला, तो guys, कैसा लगा है, ये बहुत ही वासम था ना, हाला कि मैं already react series पहले भी upload कर चुका हूँ, react complete course in 3 hours, उसके उपर भी video upload कर चुका हूँ, so guys, अभी तक अगर आपने check out नहीं के तो please check out कीजिएगा, उस पर मैंने projects भी add के ता आप उसको भी practice कर सकते हूँ, and साथे-साथ guys, if you want to explore advanced projects, या अगर आपको advanced project कुट से create करना है, या guys, आप चाहते हो admin dashboard create करना, या अगर आप यह चाहते हो कि company, basically big tech companies में कोई भी advanced project जो होता है, उसको किस तरीके से code करता है, then I highly recommend you to check out reppixel, जिया guys, तो आप देख सेकते हूँ कि reppixel में JavaScript की जितनी भी library and then frameworks है, उन सब languages की मदद से admin dashboard create किया गया है, आपको जो admin dashboard free and then premium दोनों में देखने मिलेगा, तो मैं यह चाहता हो कि guys, आप यहाँ से inspiration लीजिए, कि हम dashboard कैसे create कर सकते हैं, साथे साथ जो भी free मिलता है, आप उसको download करके explore कीजे, चेक कीजे कि वो जो dashboard उसको बनाने के लिए कि एक big tech companies में जो developers होते हैं, वो किस तरीके से code करते हैं, तो इससे आपको idea आएगा कि आप जिसतर किसे code करो हैं वहाँ जिसतर किसे code हो रहा है, दोनों में कितनी similarity है या कितनी differences है, तो वो जो code है guys, आप उसको भी explore कर सकते हो, तो जैसे बहुत ही awesome website आप इसको जरू check out कीजेगा, और साथे साथ guys, अगर आप एक professional हो, या अगर आप एक freelancer हो, आपके पास समय की कमी है, बट आपके पास projects बहुत आते हैं, और वहाँ आपको admin dashboard लगता है, अगर आप एक ऐसा website देख एते हैं, जहांसा अगर आपको admin dashboard की regarding support मिले, या जहांसा आप उसको purchase कर सको, then again I highly recommend you to check out premium dashboards, यहां guys, आपको मजा आजाएगा, सारे JavaScript के languages की आपको मिलने वाले हैं, और इनका customer support 24x7 है, तो आप उनकी help जरूर ले सकते हो, So now guys, if you are feeling excited, then let me tell you, कि इसका link भी मैं आपको नीचे description and comment section में दे दूँगा, तो जरूर check out कीजिएगा, All right guys, तो अब हम बिना किसी देर की video को start करते हैं, All right guys, तो आप देख सकते हैं कि हम हमारे computer screen पर आचुके है, and हमारे part 2 का यह पहला computer screen है, तो I am super excited, hope आप भी बहुत ज़्यादा excited हो, तो सबसे पहले हम देखेंगे date and then time ठीक है, Part 2 में हमने बहुत कुछ देख चुका लेकिन हमने date and time को cover नहीं गया था, तो अब हम यह से start करते हैं, And यहां पर clearly लिखा कि जब हम इसको as an function call करेंगे, Then it returns a string representing the current time, So guys, अगर आपको date and then time के साथ खेलना हो in JavaScript, We have a date object and this date object की मदद से आपको जो current date and then time हो आपको मिल जाएगा, And और भी बहुत सारी चीज़े जो आप इसके साथ कर सकते हो, And अगर मैं आपको syntax बता हूँ तो we have this first syntax, Just आपको यह जो date constructor यहां पर देखा है, यह है आपका date constructor, अगर आप इसको call करते हो तो आपको basically एक string format में आपको एक date and then time आपको मिल जाएगा with the time zone, And then एक और तरीका है with the date string, तो करने के बहुत साथ तरीक है but यह यह वाला जो एक syntax है, This is the world, I mean world क्या बोनला mostly used syntax है new with date constructor, This is it, ठीक है, तो अब मैं आपको बताता हूं कि there are total 9 ways to create a date in our JavaScript, तो जिसमें से सबसे पहला तो आप देख सकते हो guys, तो थोड़ी देर पहले आपने जो previous slides में देखा था वो ही यह है, ठीक है, अब हम दूसरा देख लेते है, And that is your new date and उसके अंदर आप एक argument pass कर सकते हो, That is your date string, यह parameter कहा लिजे, simple, जिसमें आप एक date string pass कर सकते हो, Don't worry, यह जो 9 तरीके है, 9 के 9 तरीके अभी मैं आपको बताऊंगा, But हाँ, अगर इस तरीके से मैं आपको बता दू वह 9 तरीके क्या है, And जिस तरीके से मैंने animation रखा आपके लिए बहुत easy हो जाएगा, And then month, new date, and then year and then month चाहिए तो आप इस तरीके से लिख सकते हो, अब आप देखे अगर आपको अब let's say day भी चाहिए, तो आप इस तरीकिसी year, month, and then day लिखके भी get कर सकते हो, अब let's say आप आपको hours भी चाहिए तो आप देखो इस तरीके से hours आ जाएगा, अब आप यहाँ पे देखिए आपका minutes add हो जाएगा अब आप यहाँ पे देखिए आपके seconds add हो जाएगे अब आप यहाँ देखिए आपके milliseconds add हो जाएगे अब आप यहाँ पे देखिए सिर्फ milliseconds pass करना हो date पाने के लिए तो आप कुछ इस तरगे से लिख सकते हो So guys, these are the total 9 ways to create your date objects Obviously, आपके माइन में आ रहा हो, चलो, new date मुझे क्या रिटन कर रहा है यह date string क्या चीज है यह मैं year, month लिखे मुझे क्या मिलेगा और यह तो भई, यह क्या चीज है यह कहां, किस दुनिया का code है भई, यहां पर year है, month है, day है, hours है, minutes, seconds, milliseconds यह क्या चीज है, and यह milliseconds सिर्फ में क्यों लिख रहा हूँ यहां पर, तो यह सभी का जवाब मैं अभी आपको कर देता हूँ, ठीक है complete source code इदर है, we have a startup file, we have my visual studio, आप देख सकते हो, over here, अब जो भी extension है, then we have this notes, ppt वाले, आपके startup file, source code, सब आपको इहां मिल जाएगा, and एक और चीज है, क्योंकि बहुत सभी लोग इसको access नहीं कर पारे, 502, gateway server, something, error, error, load के कारण, I'm really sorry, so उसी को tackle करने के लिए भी मैंने यहा पे देखो, यहाँ पे आप देख सकते हो, JavaScript full course tutorial, इसका भी link मैं आपको नीचे description, I mean दे दूँगा, in case अगर यह वाला जो link काम नहीं करता है, open नहीं होता है, इसको अगर आप download नहीं कर पाते हो, don't worry, don't worry, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हो, मैंने सब कुछ बताया and यह जो है, part 2 जो अब यहाँ पे आएगा, ठीक इसके नीचे, same उसमें आपको, यह जो part 2 related, जो भी notes, codes, जो होंगे, सब आपको मिल जाएंगे, and one more time बता रहा हूँ, ठीक है, फिर से मैं इसको एक बार open करता हूँ, इस तरीगे से, जब आपको यह भी video मेरा इस तरीगे से and अगर यह काम नहीं आता, तो access, देखो, दोनों का link मेंने दिया हूँ, इस से नीवा, तो इस से दोनों में से एक तो चलेगा, ही चलेगा, same मेरा जो pin comment है, यह जो pin कर रखा है, क्या कर रखा है, यहाँ पे pin कर रखा by Thapa Technical, इसमें आप आप देख सकते हो, सब कुछ आपको यहाँ पे मिल जाएगा, देखो, same में दोनों link यहाँ पे भी है, तो same यह part 2 की वीडियो में भी इसी तरिके से आपको check out करना है, ठीक है, I know यह थोड़ा सा मैंने extra बोला, बट यह बहुत जरूरी है, किसी भी course को start करने से पहले, alright, so we have this date and then time, तो आप यहाँ पे बहुत क् date objects, जिसमें से syntax यह रहे, तो let's see 9 ways one by one हा, तो सबसे पहले है, with the help of new date, यह क्या करता है, it creates a date object representing the current date and then time, let's check it out, alright, finally, excitement है, तो मैं चंट्रोला से ब कर देता हूं, इसको मैं run करता हूं, तब आप देख सकते हूं कि आपको कुछ वो इस तर्की से दिखाई दे रहा है, यही है यही है आपका date and time, देखो, that is 2024-20, basically as 20 थारीक है, and basically आप समझ जाए कौन सा महिना चल रहा है, February 20, and after T, यह आपको time बता रहा है, and by the way, यहाँ पर यह जो time आपको दिखा रहा है, थोड़ा सा अलग दिखाएगा, ठीक है, but हाँ, इसको ही अगर मैं copy करता हूं, यहाँ आप तो आप सा जूम कर देता आप लोगों के लिए, and enter hit कर देता, तो यह देखो, मुझे बाराबर Tuesday है, आज, February 20 थारीक, 2024, बारा बचके बारा मिनिट हो रहा है, and this is your Greenwich, main time, I hope आपने बच्पन में जेोग्राफिय में, इंडिया का जो timing है, वो साइड़ पांस घंडा आगे है संतिंग कुछ इस तरीके से, हाँ, साइड़ पांस घंडा आगे है, नेपाल का timing जो है, guys, इससे 15 मिनिट और आगे है, समझ रहे है, इसलिए आप होता है, कि अलग-अलग country में अलग-अलग timing है, तो इससे सबसे यह आपको बता रहा है, Indian Standard Time, बट हाँ, अगर जब मैं इसको अगेन यहाँ पर रन करता हूं, तब आप देखोगे, कि मुझे यहाँ पर कुछ अलगी format आ रहा है, यह जो एक अलग format आ रहा है, that is, देखो ना, लास्ट में आपको एक Z दिखाई दे रहा है, तो यह क्या है, guys, यह आपका कहलाता है, ISO 8601 format, which is a standard for representing date and times, यह एक standard format है, and इ ISO 8601, and by the way, यहाँ पर एक और चीज़ देख सकते हूं, in this format, the date and the time are represented together, separated by a letter T, यहाँ पर आपको T का फंडा पाता चल गया, and यह जो लास्ट में Z है, indicates that the time is in UTC, Coordinated Universal Time format, तो जैसे यहाँ पर यह आपको Indian Standard Time दिखाया, यह है आपका Coordinated Universal Time, ठीक है, आपको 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 आ दिखा देंगे, एक है न, यह कौन सा time है, है न, क्योंकि मैंने same code पे एक तो मुझे यह आता है, दूसरा मुझे फिर यह वाला आ रहा है, यहाँ पर इस तरीके से, तब आप बता दो, यह तो एक Indian Standard Time है, दूसरा आपका Coordinated Universal Time है, जिसका format ISO 8601 format, simple इस तरीके से है, and yeah, this is it, यह हो गया आपका, इसको मैं side करता हूं, इसको मैं talk कम कर देता, अब इसको मैं वापस comment कर दे रहा हूं, थोड़ा नीचे आते, अब दूसरा तरीका, आपकी मन में obviously आया होगा जब हमने यह PPT देखाता है, यहाँ पर, यह क्या चीज है, यह जो एक चीज दिख रहा है, य यह date string क्या चीज होती है, आपके मन में आया होगा, तो देख लिजे, यहाँ पर यह देखो, यह है आपका date string, मतलब थोड़ी देर पहले new date के मदद से, मुझे कुछ यही इस तरीके का data आया था, right, that is your, यहाँ पर देखो, फिर से, थोड़ी देर उपर यह देखो, coordinated universal time, य यह है, आपका coordinated universal time, यह आपका एक string है, हमने part 1 में पढ़ रहा था, कोई भी data को अगर आप single quote, double quotes के अंदर लिखते हो, वो आपके string data type कहलाते है, so this is your string, आपने उसको simply उसके अंदर pass कर दी, now let's check it out, हमें क्या output आता है, we are getting, आप देख सकते हो कि मुझे कुछ हो इस तरीके स करना चाहूंगा, again मुझे देखो क्या दिखाई दे रहा है, basically कल का समय मुझे यह दिखाई दे रहा है, कल साम को मैंने इसको practice करने के लिए, obviously आपको अगर मैं सिखा रहा हूं, मेरा 18-10 सल का experience and उसको बताने से पहले मुझे practice करना जरूरी ता कि मैं आप लोगों एकदम flawless ए तो यह basically उसका time था यह, ठीक है, बट यह जो भी हो आपको पता चला कि इस तिरके से हमें यह मिल रहा है, and finally आपको पता चलिए होगा कि strings अगर हम pass करते हैं, तो हमें क्या मिलता है, basically जो format है उसी format में ही हमें data मिल रहा है, अब यह वाला जो एक example है, यह एक बार आपको पता चल गया, then बाकी यह जितने भी आपके लिए बहुत easy हो जाएंगे, क्यों? मैं आपको बताता हूँ, the moment इसको मैं run करता हूँ, second इसको मैं clean करता हूँ, and then मैं run करता हूँ, यह देखो मुझे कुछ इस्तिरके से time आ रहा है, जहां पे, 2024, 01, and then 31, खत्म, 2024, and then 01, simple आपने क्या दिया था का, इस date, and then आपने यहां पर आपका जो month, अगर आपसे दो ही value pass करते, वो आपका पहला कहलाता है year, दुसरा आपका कहलाता है month, simple, यह देखो मुझे वो इस्तिरके से आगे, वही 2024 नी चलो, let's say मैं 2025 कर देता हूँ, इसको मैं हटाता हूँ, and then इसको मैं run करता हू तब आप देखिए, आपको return में वो ही data मिलने वाला है, जो आप new date constructor की मदद से get कर रहे है, बट हाँ, अगर आप उस new date जो आपका value है, basically parameter अगर आप सिर्फ एक pass करते तो वो आपका year कहलाता है, अगर आप दो pass करते तो आपका year and then month में वो इस्तिरके से update कर देता है, simple, ठी है, चलो एक काम करता हूँ, इसको मैं 12 कर देता हूँ, for December, control S, save कर रहा हूँ, मैं यहाँ पर चलता हूँ, यह देखिए, मुझे कुछ हो इस्तिरके से data आ गया, simple, ठीक है, all right, I hope आपको पता चल गया होगा, and then मैं यहाँ पर चलता हूँ, new date with year, month and day, creates a date object with the specified year, month and day, again यह आ वो दे रहा था, but अब मैंने यहाँ पर 19 लिख दी है, मैं इसको हटाता हूँ, इसको मैं रन करता हूँ, तो जो थोड़ी देर पहले आप देख सकते हो, 19 था, 1 second 18 दिख रहा है मुझे यहाँ पर, 2024, 1 and then 19, okay, so guys आप देख सकते हूँ कि हमें कुछ वो इस तरीके का data दे रह यहाँ पर, and मैंने तो लिखा था, 19 तो मुझे यहाँ पर वो 18 क्यों दिखा रहा है, आप समझ रहो में क्या कहना चाहरा हूँ, अगर आप ध्यान से देखते हो, so yeah, we have this 1, तो यह जो 1 है, यहाँ पर 2 कैसे हो यह मतलब यह जो 1 है, यहाँ पर 2 क्यों हो रहा है, and वसी तर कि यह जो 19 है, guys, यहाँ पर वो 18 कैसे हो रहा है, ठीक है, तो यह सच में इंटरेस्टिंग है, आपको एक बहुत मस्त वाला एक जो रूल है, मैं बताता हूँ, see, so guys, यहाँ पर आप बहुत क्लियली रियालिटी देख सकते हो, and that is, in JavaScript, when it comes to your date, और उसमें भी जब बात आती है मन्त की, so यह 2024 क्या है, guys, यह तो आपका एक year हो गया, यह तो आपका साल हो गया, यह जो 1 लिखा नहीं, यह आपका, guys, क्या है, मन्त, January, February, March, April, मैं, इस तरह की से जो होता, ठीक है, जिसमें से January is like number 1, February number 2, यह हमें मालू में, but in JavaScript, January starts with 0, January का जो value दिया गया है, वो है, आपक 0, उसी तरीके से, यहां पे January is your 0, and then February is 1, तो इस तरीके से जो 12 महिना होना चीए, यहां पे वो 11 महिना है, including 1, 0, तो टो टो 12 होता है, but it's from 0 to 11, so the moment मैंने 1 लिखा, it means 0 represent your January, 1 represent your February, so वही रिजन से बाराबर मुझे यहां पे Monday है, आज, sorry, आज सायद Monday नहीं है, या, guys, आज Tuesday, जो भी हो, but canning मालब यह है, आप समझ गई यहां पे, and time by default आपको 0, 0, 0 दिखाई दे रहा है, तो यह चीज़ बिल्कुल मत भूलना, that is, in JavaScript, month जो है, वो 0 से start होता, यह interview में पूछ सकते है, ठीक है, so या, यह आपको पता चल गया, अब उसी तरीके से, guys, थो तो जो थोड़ी देर पहले यहां पे 0, 0, 0 था, now just because मैंने एक extra value पास कर दी, यहां पे, and that is your 10th, तो now 10 गंटा, basically time आपको दिखा रहा है, so यह इस तरीके से, आप देख सकते है, आपको difference दे रहा होता है, कि अगर आप कहां कहां क्या क्या आइड करते हो, तो आप उसी तरीक देर पहले कुछ आपका वो इस तरीकी से 10 hours, and like exactly 10 hours, so अब आप देख सकते हो, it's a 10 hours, and then आप यहां पे देख सकते हो, बहुत किलिर ली, that is your 44 minutes, तो यह आप समझ सकते हो, कितिनी easily, अब हमने देखा कि ठीक है, 10 पास करता हो, तो 10 की value आ जाती, इसमें अगर मैंने 44 लिग दि अब आप वहां पे seconds को भी add कर सकते हो, and then जब आप ऐसा करते हो, तो क्या output आता है, guys, यह तो आप मुझे बोलने की needy नहीं है, अब आप देखो, आपको बराबर इस तरीके से 10 hours, 44 minutes, and 09 seconds, अब उसी तरीके से, we have a millisecond also, तो इसको भी मैं कमेंट कर देता हो, यहां पे मैं चल कर देता हो, so finally, एक चीज देखने वाली बात यह है, कि जो milliseconds होता है, वो आपको यहां पे दिखता नहीं है, but हाँ आप add कर सकते हो, ठीक है, yeah, this is it, so यहां तक तो आपको पाता चल गया है, अब यहां पे एक चीज है, मैं आपको बाता आता हो, and that is, सबसे पहले, अगर आप कभी भी इस तरी के से, like, new date and then milliseconds लिखते हो, it creates a date object, representing the number of milliseconds, number of milliseconds आपको देगा, since the January 1, 1970, this is it, तो जब भी आप यह वाला करते हो, ठीक है, मैं आपको एक command बाता हो, यहां पे, simple थेखना, the moment में new date हो, तो आपको मालू मैं, चलो, इतना अगर मैं लिखता हूं, current milliseconds पे अगर मैं चलता हूं, we have current milliseconds, तो आपको मालू मैं, आपको इस तरी के से, जो Indian standard time है, उसकी format, basically उस format पे मुझे पूरा data आता है, right, but वहीं, अब, यह जो new date जो लिखा गया था, dot, ठीक है, अगर मैं सिब get time कर देता हूं, and यह सा functions होते है, and enter hit करता हूं, अब अगर मैं current milliseconds पे चलता हूं तो आप देख सकता हूं, यहाँ पर data मुझे कुछ हो इस तरी किसे आ रहा है, जो कि सही नहीं है, मुझे एक और बार देखने कि अगर मैं current milliseconds पे चलता हूं, yeah, this is it, अब मुझे बाराबर time आ रहा है, तो अब यहाँ पर जो मुझे data आ रहा है, यह क्या है, यह एक number है, basically number data type and यह कौन सा number है, यह आपका number है in milliseconds, यह आपके milliseconds है, and अब आप बोलो कि my god, यह किस तरी के अध्यान से देखना, so it's enter hit करता हूं, as per rule, मैं आपको बता तो, होना यह चाहिए, कि यह जो milliseconds है, it keeps increasing, and उसके लिए मैं यह वाला code लिख देता हूं, तब आपको मलब मजा जाएगा and यह जो part है, enter hit करता हूं, तो अब अगर मैं current milliseconds पे चलता हूं, it's 313, ठीक है, मैं फिर से इसको run करता हूं, फिर मैं current milliseconds पे चलता हूं, so देख लिजे, आप खुद difference देख सकते हूं, कि यह जो starting के यह जो numbers है, 17084, 274, है ना, उसके बाद बट यह वाले जो value से देखो, यह पे increase हो गए, it's something like 75,313, it's now 81,785, तो यह जो number है, यह always बढ़ता ही जाएगा, यह always बढ़ता ही जाएगा, जब आप खुद इस value को enter करोगे, जो अभी मैंने type की है, आपका यह value बहुत आगे दिखा चुका होगा, क्यों, क्योंकि every seconds, every millisecond, यह जो value है, यह update हो रहा है, every millisecond से जो value है, वो update हो रहा है, फिर से, यह देखो, अब देखो यह जा रहा, 52 तक पहुझ गया, 48 से 52,000 तक पहुझ गया, आप देखोगे तो ना जाने वो 27 भी नी कुछ और ही दिख रहा होगा, यह जो millisecond मुझे मिल रहा है, वो कहां से मिल रहा है, वो मुझे मिल रहा है, वो मुझे मिल रहा है, तो अगर आप कल की दिन इसको चेक करोगे, आज पूरा 24 घंटा था, वो 24 घंटे में कितने millisecond से होते होंगे, वो उसमें add हो जाएगा, तो आपको इसलिए always updated value मिलने वाला है, यह interview में पूछा जा सकते है, पहला तो वो month start from zero, then जो भी value आपको मिलती है in इस तरगी से यहां पर रखना चाहूंगा आप लोगों के समक्स है न, तो फिलाल तो एक तो directly आप इस तरगी से milliseconds निकाल सकते हो, by default, इसको में लेकिन हटा रहा हूं, मैंने खुद का current milliseconds निकाला, उसको मैं यहां पर paste कर रहा हूं, and if you remember कि हम हमारे milliseconds है, उसको अगर हम pass कर द गया, तो उस milliseconds की मदद से भी, मैं हमारा यह जो time है, उसको get कर सकता हूं, all right, यह बहुत जाद important था, कि milliseconds की मदद से भी, आप अपना time get कर सकते हूं, and यहां पर, yeah, this is it, so इसको as it is रहने देते है, मैं यहां पर चलता हूं, so इसको आप में कर देता हूं, comment, hope guys, आपको 9 तरी इसको अठाते है, all right, यह देखो, JavaScript का जो counts होता है, from months, जो की start होता है, from 0 to 11, JavaScript stores dates as milliseconds, JavaScript stores dates as number of milliseconds since January 1st, 1970, यह आपको ध्यान में रखना है, now, date string format, यह एक चीज़ है, मैं आपको बता आता हूं, ठीक है, now, if the date string is in a recognizable format, the date object will be created accordingly, इसका क्या मतलब होता है, मैं आपको बताता हूं यहां पर मैं चल रहा हूं, पहली बात तो यह, let's say यह वाला part, ठीक है, मैंने date 1 को copy की, मैं यहां पर चलता हूं, and don't worry, अगर आपको यह लग रहा है, कि part 2 में तो मैं तबसे खाली copy कर रहा हूं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, part 2 में तो ऐसा-ऐसे projects आएंगे, आप खुद बोल गो, oh my god, यह तो क्या, यह तो simple सा है, यह तो आपको like, यह तो w3 school करोगा, अब भी मिल जाए गई आपको, इसमें कुछ ऐसा है नहीं कि मैं को type करना पड़े, उल्टा आपका time host होगा, इसलिए है, लेकिन हम जल्दी-जल्दी करेंगे, लेकिन एकदम in-depth समझ के, तो इसको मैं हटाता हूँ, अब मैं let's say date 1 करता हूँ, तो यह देखो काईस मुझे कुछ, एक सेकंड, यह तरी किसे मजा नहीं आएगा आपको, इसको मैं complete हटाता हूँ, ठीक है, मैं यहाँ पर चलता हूँ, इसको भी हटाता हूँ, enter, hit करता हूँ, देखिए, see, तो यहाँ प करता हूँ, तो यहाँ पर भी आप देख सकते हूँ, कि मुझे वही आ रहा है, क्यों न हम एक काम कर रहा है, अगर आपको याद हो, हमने कहा था कि हमारे पास node भी है, तो मैं CLS कर देता हूँ, world best js course के अंदर हूँ, मैं node 9 type कर रहा है, and enter, hit कर रहा हूँ, तो यहाँ पर भी सकते हूँ, कि आप जिस तरीके से भी लिखोगे, आपको डेटा वो कुछ इस तरीके से मिलने वाला है, बाराबर year, month and then day, ठीक है, month, day and then year, आप जब भी ऐसे भी लिखोगे, तो भी आपको देखो, बाराबर डेटा आने ही वाला है, बस आपको एक चीज ध्यान में रखना है, and that is की बाहर, basically, इंडिया में तो क्या होता है, like, 5 January, basically, 5 January को मेरा बड़े था, इसलिए साथ यहाँ पर बनाया था, इसको, but, कहने को लगी की 5 January 2024, हम ऐसे बोलते, but, in reality, बाहर देख में थोड़ा सा अलाग है, month पहले आता है, and then date, and then year, तो चाहे आप ऐसे लिखो, चाहे object will be created accordingly, इसका simple मतलब यही है, alright, now, अब एक चीज़ में बताना चाहूंगा, in JavaScript, there are multiple get methods, and also, we have a set method, get का मतलब यह की, अब, obviously, आपके मन में तप से हार हो गए, यह जो data मुझे मिल रहा है, कास कोई ऐसा method है, जिसके चलते में खाली Friday को get कर सकूं, जिसके चलते में मुझे पता आपको extract कर सकूं, तो वसी को ही हम बोलते है, JavaScript get method in date object, कहने का मतलब यह आपको बताता हूं, we have this current date, ठीक है, now, in a date object, the time is static, यह जो date का object होता है, इसमें time क्या होता है, static होता है, इसका कहने का मतलब यह कि जब आप इसको first time run कर दोगे न, तो आपको जो, the moment अपने enter hit के वह आ आपको output आने वाला, basically, वो time आएगा, बस वो रूख जाएगा, वो जैसे हमारा normal clock चलता रहते है, यहापे वो चलने वाला निया, बढ़ हाँ, इसके next slide में आपको बताऊंगा, with the help of timing based event, so now, see, alright, now we have this const, and for some reason, do I have the console नहीं है, चलो कोई नहीं, so console.lock पे मैं चलता हूं, and यह यहाँ पर आप में year कर देता हूं, ठीक है, तो सबसे पहले हमने क्या कर रहे है, guys, यह आपको मालूम है हमें कौन सा डेटा आने वाला है, अगर आप यहाँ पर चलते हो, तो आपको वो कौन सा देने वाला है, guys, UTC, and वहीं, अगर आप normal browser पर चलते हो, तो Indian standard time मिलने वाला ह Let's see, अगर मैं यहाँ पर रन करता हूं, and boom guys, चाय जो भी हो, finally मुझे मेरा year आ गया, get full year करते हो, तो आपको year आ जाता है, ठीक है, all right, now, अब get month, अब मुझे बताओ, guys, यहाँ पर देखो कौन सा महिना मुझे आने वाला, मुझे जल्दी से बताओ, एक काम करता हूं, मैं य current date, तो अब आप मुझे बताओ, अगर मैं get month करता हूं, तो मुझे कौन सा महिना आने वाला है, बताओ, obviously महिना तो यही होगा, right, तो क्या मुझे 0-2 आएगा, let's see, है न, क्या होता है, so month को मैं करता हूं, copy, paste, इसको मैं clean करो, and यहाँ पर paste, and see, नहीं, मुझे guys, 0-2 नहीं आया, instead मुझे आया 1, तो आप में से कितनों ने गाई 0-2 काता है, कितनों ने 1 काता है, let me know in the comment section, या तो आप लाइक बटन क्लिक कर सकते हो, अगर आपने 1 का था, ठीक है, मुझे बहुत कुछी होगी, या अगर आपने 0-2 भी काता, फिर भी आप लाइक बटन क्लिक कर सकते हो, right, and यह, I hope मुझे बताने की ने नहीं कि यहाँ पर 1 क्यू आया, 1 इसलिए आप क्यों कि February का महिना है, and in JavaScript, आपका जो month start होता होता है, from 0 to February is your 1, this is it, then get date, तो अब आपको date अगर चाहिए, then obviously आज का date जो भी आपको मिल जाएगा, and that is 2020 तारिक, उसी तरीके से we have a get day, obviously इतना कुछ हो है नहीं, just get date, get day, get month, get year, get time, get hours, get minutes, get milliseconds, बस यह, set year, set month, set date, बस यह, ठीक है, yeah, I hope आपको मजा आगा होगा यह, but जो भी वो बहुत इसलिए, all right, even Sunday, Monday का भी same fund है, okay, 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 1 second, यह भी जरूरी है, आप लोगो को दिखाना, just a minute, यहाँ पर मैं चलता हूँ, वापस इसको मैं set करता हूँ, ठीक, इसको मैं clean करता हूँ, मैं इसको run करता हूँ, and let's see what I am getting, it's two, so मुझे दो कैसे आ रहा है, in reality ना, मैं एक चीज़ बाताता हूँ, यहाँ पर हो यह रहा है कि reality में तो यह सही है, but अगर आज का दिन, यहाँ अगर Tuesday now कि अगर Sunday होता ना, तब आप चौक जाते, and वो क्यों चौक ते मैं आपको बताता हूँ, ठीक है, इसके बाद जो set time आएगा, basically set वाली जो methods आएगे, तब मैं आपको बताता हूँ, फिलाल आभी आप समझ लो कि जो भी यह day होता है, basically week, जो भी है यह, अपना Sunday Monday, हम यहाँ पर 0 से 6 है, जिसमें Sunday is 0, Saturday is the last, that is your 6, इंडिया में mostly Saturday Sunday छुट्टी होती है, right, but in Nepal, Saturday आखरी दे होता है हमारे हपतों का, Sunday मतलब वहाँ पर Monday के बराबर है, Sunday को वापस सब स्कूल जाने स्टार्ट करते, यहाँ पर इंडिया में क्या होता है, Monday जाते है, तो कही ने कही यह नेपाल के टाइमिंग से मैच खा रहा है, ठीक है, मैं जस्ट आपको बता रहा हूँ, एक जनरल नॉलेज की, नेपाल में जो है, Sunday, as a Monday बराबर है, क्योंकि वहाँ पर Saturday को ही छुट्टी होती है, and then Sunday को सब स्कूल जाते है, जो की हपते का पहला दिन होता है, वहाँ पर करते हैं, इसको मैं रख रहा हूँ, and साथी साथ यहाँ पर, console log date, ठीक है, so मैं क्या करता हूँ, यह जो date को पहले मैं उपर रखता हूँ, ठीक है, then उसका जो year है, उसको मैं change करता हूँ, फिर मैं वापस date को console कर रहाता हूँ, let's see कि हमें क्या difference आता है, जब हम यह extra one line add कर द जर्चे से जहां पर वो 2024 अब वो 2025 हो गया है, इस जगे पर, समझ रहो 2025, तो अब अगर कभी भी आपको year change करना रहा, then use this set full year method, कितना है easy, get मतलब पाना, set मतलब set करना, है न, तो यह उस तर्चे से काई सापका यह काम करता है, all right, इसको मैं as it is रखे रहता हूं, then set month, obviously अब आप महिने को भी set कर सकते हो, इसमें like कोई बड़ी बात नहीं है, so now you can set the month, and देखो आपने यहां पे, क्या value लिखी है, 5, but यहां पे मुझे क्या value आ रही है, 6, क्यों, क्योंकि यहां पे वो actual value दे रहा है, तो यहां पे यह ज यहां इसको हटाते है, let's go over here, set and then date, let's say आपको date अगर set करना हो, it's simple, set date, and आज क्या तारिक, आज 20 है, तो अब वो 20 का क्या date हो जाएगा, यहां पे 15 date हो गया, देख लीजे, आप देख सकते हो, जो पहले 20 था, अब वो यहां पे आपका हो गया है, 15, इस तरीक से, तो guys यह आपके date method, हमने जो get and set दोनों देख लिए, अब हम चलते है, with time methods, ठीक है, क्योंकि time भी बहुत जाद ही, जरूरी है, and मैं आप लोगों को यहां पिस तरीक से, देखो guys, बहुत easy, get hours, get minutes, get seconds, then get time, तो सबसे पहले मैं आप seconds कर देता हो, यहां पे, क्योंकि यह सब तो आपको आप बहुत clearly देख सकते हो, फिलाल तो नहीं देख सकते हो, नहीं देख पा रहे आप, and इसको मैं clear कर देता हूं, yeah, so guys, आप यहां पे time नहीं देख पा रहे हो, but कोई नहीं, it's fine, yeah, but actual मैं अभी 4.56 PM हो रहा है, मैं वापस इसको run कर देता हूं, फिर, तब आपको पता चले नहीं देखा हो, यहां पर आपको 4 वैल्यू नहीं देखा हो, यहां पर जो 24 आवर फॉर्मेट होता है, उसके हिसाब से अगर हम देखते है, तो 4 रिप्रेजेंट और 16, तो आपको 16 वैल्यू आ रहा है, हाँ, अगर मैं यह get time करता हूं, तब क्या वैल्यू आता है, देखो जाएं फिर से ना वी है, अब ही थुरी तर पहले हमने get देख, अब हम set देखेंगे, लेट से आपको यह जो hour से उसको set करना है, अब मैं अगर enter हीट करता हूं, तो देखो यहां पर 10 आपने लिखा है, बट आपको वो कुछ इस्तिर किसे दिखाई दे रहा है, set date, 1 second, इसक perfect, क्योंकि अभी 4 बच कि 56 मिनेट हुआ था, obviously 1 मिनेट हो चुका है, और जो 4 के बदले, अब मुझे यहां पर दिखाई दे रहा है, 10, ठीक है, उसी तरीके से guys, you can change minutes, उसी तरीके से you can change your seconds, it's not a big deal, simple, ठीक है, बट हाँ, milliseconds को भी अगर आप चाहो, तो change कर सकते हो, बट यहा यहां पर क्या होता है, मैं आपको बताता हूं, ठीक है, so let's go over here, इसको मैं हटा रहा हूं, and यह जो part है, इसको मैं copy करके comment कर देता हूं, ठीक है, क्योंकि थोड़ा ओपर चला जा रहा है वो, and यहां पर आके paste कर देता हूं, all right, yeah, perfect, so let's go over here, and अब अगर मैं यहां पर चलता ही नहीं है, and जिसका कोई जगे ही नहीं है, तो वो क्यों दिखेगा, but हां फिर भी आप यह अपडेट कर सकते हो, ठीक है, and yeah, दो-तिन चीज़े जो मैं आपको बताई, बहुत important था, उसको ध्यान में रखना, उसको note जरू कर लीजेगा, तो यह थाए आपके कुछ get and set, both date and and then time के, you can even like set time, इस तरके से भी set time मुझो है, उसको कर सकते हो, इससे क्या होता है मैं आपको बताता हूँ, ठीक है, चलो इसको भी देखी लेते है, uncomment कर रहा हूँ, and then again we have यह वाला part, यहां पर हम चल लेते हैं, ठीक है, so यह अगर मैं लिखता हूँ, तो गैस मुझे क्या आता है, मुझे complete एक Indian standard time format आता है, और उसी मही में क्या करूँ, set time, ठीक है, अगर आप ध्यान से देखोगे, तो बहुत उपर मैंने एक बाद set time लिखा था, so guys इसको enter hit करते हो, आप देख सकते हूँ, Friday January 21, 2018, 2008 तो आया भी नहीं है, बट यह मुझे 2028 की value देखा है, क्योंक करते हैं, तो वो यह निकलता है, तो आप आपको पता चल गया कि आप milliseconds को कैसे find कर सकते हो, milliseconds आपको कोई देता है, तो इसकी मदद से आप कैसे date को find out कर सकते हो, तो यह सारी चीज़े, I hope आपको पता चल गया होगा, है ना, तो इसको मैं comment कर देता हूँ, all right guys, now we have some few useful methods, जैस कि टू लोकल स्ट्रिंग, यह बहुत इंपोर्टेंट है, आपको मदद आपको मजा आ जाएगा, यहां पे, ठीक है, कैसे मैं बोलता हो, देखो, obviously आपके महने बहुत बार आए होगा, जो इंडियन स्टेंडर्ड टाइम आपको आ रहा था, कास, इसके बहुत अच्छा सा म एकदम जो ओरिजिनल डेट होता है, वो मुझे मिले, तो मैंने कहा लिखा, टू लोकल स्ट्रिंग, टू लोकल स्ट्रिंग में आपको डेट अंडन टाम एकदम पॉफेक्ट तरिके से मिलेगा, जो आपको चाहिए, यहां गाइस, इस इस इट, आप बहुत के लिए लिए जो तुछ दिर पहले कुछ इतना लंबा चोड़ा था, अब आप कितना पॉफेक्ट हो गया ना, यह देखो, यह आज का डेट, यह आभी फिलाल अभी जो टाइम चल रहा है उसका, एक चीज़ नोटिस करना, यहां पर यह जो टू लिखा है, वो आपका दो तारिक नहीं ह होगा, इनकेस अगर यह 10 तारिक के अंदर होता तो आप कन्फूज हो जाते, अगर लेट से यह 10 होता तो आप बोलते हैं, दो तारिक दसवा महीना, रॉंग, वैसा नहीं होता, अब उसी तरीके से आपके मन में एक और चीज़ आ रहोगा, यार मुझे डेट भी मिल गया, म पॉमेट में लेके आ सकता हूँ, अब इसली अपला सकती है, क्यों नहीं ला सकती है, यह न, यहाँ पर मैं चलता हूँ, हटाता हूँ, कॉपी करता हूँ, यहाँ पर चलता हूँ, रिमॉब, पेस्ट, एंड बॉम, गैसी, देख लीजे, कितने ओसम तरीके से से पितना, हा आपको डेट मिल जाता है, अब, आपके माइन में आ रहोगा कास, मुझे टाइम भी मिल जाता हूँ, उसी तरीके से, अबिसली, नो प्रॉल्लम, तो उसके लिए भी, we have a method, and that is the same, two locally, basically, मैं तो local पढ़ता हूँ, टाइम लिखना है, बस, यहाँ पर था देट, so here we have a time, इस यह तो यह आपका seconds है, after every one second value update होनी चाहिए, like 10, 11, 12 यह नहीं हो रहा है, तो it's static, and one more thing, parse आप कर सकते हो, क्या होता है, parse मैं आपको बताता हूँ, parse is a string representation of a date, and returns the number of the milliseconds, मतलब यह की, again यह भी तरीका है, जिसमें जो भी आप यह UTC format, यह आपका Indian standard format अगर पास करते हो, and then अग अगर आप उसको date, जो basically object है, उसमें, we have this method called parse, and then अगर आप वो value put कर देते हो, तो यह जो भी आपका date होगा, उसमें वो आपका millisecond value value दे देगा, and कहां से देगा millisecond की value, obviously, I hope मुझा आप बोलने की नहीं है, वो, तो इस तरीके से आपको value दे देता है, ठीके, चाहे कुछ भ method की मदद से भी, आप देखो, कोई भी अगर इस तरीके का format होता है, UTC format, उसकी मदद से आप milliseconds get कर सकते हो, ठीके, yeah, this is it, यह थे आपके dates, so now we have few bonus points, and that is, मैं आपको बताता हो, देखो, एक तरीका तो यह था, get time अगर हम करते हैं, ठीके, मैं आपको बताता हो, जहान से था, and then copy करनी थी, and then, यहाँ पर मुझे सको clean, अब मैं नहीं कर सकता, yeah, so, अब मैं यहाँ चल दा हूँ, so, यह date, अगर, यह अगर मैं new date आपको बता हो, तो new date में मुझे क्या मिलेगा, मुझे पूरा वो UTC format, उसमें अगर मैं get time करता हो, तो मुझे क्या मिलता है, milliseconds, but, अगर को यह date na, अब जास्कुत का by default दिया हुआ है, एक window object है, यह एक object है, that is date.now, and then new date.get time, यह जो new date है, वो मुझे यहाँ से मिल रहा है, see, I am getting same output, क्यों, क्योंकि यह method को call करना, यह इस वाले function को call करना, दोनों आपका same output देता है, हाँ, यह जो second वाले में आपको का इस द दो लाइन का code लिखना पड़ रहा, but date.now, खत्म, आपको millisecond मिल गया, अब भी, क्या time हो रहा है, in millisecond, date.now, तो यह guys, आपका इस तरह की से काम करता है, ठीक है, इसको ध्यान में रखना है, and by the way, दोनों आपकी static है, यहाँ पे कुछ लिख के रखा हुए मैंने, आप ज़रू उनको अच्छे से rate कर सकते हो, ठीक है, time stamp है, and बता है कि कब आपको यूज करना है, कब आपको यूज नहीं करना, basically, यह कब काम आता आपका, यह वाला, यह बहुत बार काम आता है, जब आपके पास कोई existing date already दी होई है, तब आप उसकी मदद से get time कर सकते हो, but date.now, तो always जो add a specified number of days to a given date, okay, तो इसको मैं uncomment कर देता हूँ, तो कहने का मदलब यह है, कि मेरे पास एक date है, ठीक है, this is my date, and basically, यह जो भी date है, इस date पे मुझे 7 दिन add करना है, इस तरह के का मुझे एक interview question है, कि आपके पास जो भी, या तो आज का date हो, या जो भी date हो, उसमें आपको 7 दिन और extra add करके, तो वो जो after 7 days, वो कौन सा date होने वाला है, या कौन सा दिन होने वाला है, उसका data मुझे चाहिए, अभी तक हम जो भी secret आपको लगा, अबे, क्या बच्चो वाला है, तो get set, get set, get set, go, अब भागना है भब हम हैं यहाँ पे, अब हम कैसे करेंगे, तो yeah, let's check it out, तो देखो, already उन्होंने एक date दी हुई है, एक functions दिया हुआ है, and मैं यहाँ पे उसको local date string कर रहा हूँ, तो वो देखा जाएगा, क्यों हमने वो ऐसा किया, ठीक है, तो मैं यहाँ पे चलता, const, तो यहाँ पे we have a date, and then एक extra day लिख देता हूँ मैं, ठीक है, yeah, by the way हम fat arrow use कर र बिद नहीं हो, तो 7 होने वाला है, मुझे यह बस इतना देखना है, कि यहाँ मुझे क्या मिल रहा है, by the way मुझे error मिल रहा है, and that is यह वाला part, क्योंकि हम कुछ return करने रहे, तो वो कुछ दिखा भी नहीं सकते, yeah, अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, by the way मैं इसको clean करके कि दिर पहले हमने देखा था, set method in date object, that is your set, full year, set, month, set, day, and then set, date, तो क्यों न, एक काम करूँ मैं यहाँ पे, अगर, फिलाल मैं एक चीज़ करता हूँ, जल्दी से मैं console.log, we have a date, dot, get, date, अगर यह method अगर मैं use करता हूँ, control s, save करता हूँ, तो मुझे क्या मिलता है, मुझे date दिखाई दे रहा है, 29, obviously, 29 पाता है क्यों मिल रहा है, क्योंकि हमने यहाँ पे 29 यह जो है, वो pass कर रहा है, ठीक है, मुझे 29 आ गया, क्या हो, अगर यह set, I mean, get date, के बतले, अगर मैं set, date, and then मैं 5 लिख दू, set, date, अगर मैं करता हूँ, तो मैं अपना खुद का date, वहाँ पे अगर अच्छे से मालूम है, कि अगर कोई भी time आगर आपको दिखाई दे रहा है, then उसको अगर हम new date के अंदर यह milliseconds अगर हम pass कर देते हैं, ठीक है, by the way, आई यह string pass कर ना होगा, इस तरी किसे, so guys, controlless से यहाँ पे चलिए, and, wow, invalid date आ रहा है, so, आपको string pass नहीं करना है, यहा वापस इसको clean कर रहा हूँ, इसको मैं run कर रहा हूँ, and yeah, this is it, see, यह देखिए, पहले तो वो था आपका 29, क्योंकि हमने वो pass की, उसके बाद मैंने क्या क्या है, set date के मतलब से मैंने 5 लिखा, तो मुझे milliseconds में date आया, उस milliseconds को वापस, I mean, वापस मैंने date में convert करना चाहा, तो यहाँ पर आप बहुत के लिए लिए देख सकते हो, कि मुझे यहाँ पर क्या आ रहा है, value, यह देख लिजे, 05, तो यहाँ पर आपको idea आजाना चाहिए, यहाँ पर आपको idea आजाना चाहिए, that is, set date में, obviously date.get, जो भी आपका date है, plus आपका यह जो extra day, खत्म, extra, we have a day, this is it, मलय कोई इतना easy यह, कि अब इसको को में हुटा रहे हूँ, जो मैं clean करता हूँ, and मैं run करता हूँ, तो मुझे not a number a बाइदे वे, and not a number क्यों आ रहे है, क्योंकि यह पका अपका a function है, jsat, बाइद बापका analytics, as, how I am answering a data. लेट आएगा and that is 2024 तीन and then 7 तो अगर आज यह जो 29 का जो डे है 29 ना 29 तो एक काम करते हैं February का जो महिना है वो कितना है देखो obviously यह लीपियर है हमने पार्ट और में देखा था कि February का यह जो 2024 में February लीपियर के अंदर आता है तो it means 29 डेज इसमें 29 डेज के बाद अगर मैं साथ दिन और एक्स्टा जोड़ दो तो मार्च का मैने स्टार्ट होता है एक दो तीन चार पांच छेस साथ मार्च मेरा काम हो गया मेरा काम हो गया जो मुझे चाहिए मिल यहां पर बस इसको मुझे थोड़ा प्रॉपर तरीकी से रखना होगा कैसे मैं बताता हूं यह फंड है ठीक है तो क्यों ना हम एक वेरेवल क्रेट करें लेट अपडेटेट डे या सौरी इट्सट डेट यह विल विक्वल टू यह जो भी है ठीक है यह आपको आईए आगे आगे देखो ना काईस मैं आपको चाहूं तो मैं पहले ही यह कर सकता था लेकिन मैं जान अब करन आपको दिखा रहा है हम इसको सकता है और अबिसलिन अब यह फिला पार्ट मुझे हां पर लगेगा वाक कै Damn अब updated date will be equal to यह जो भी है इसे को copy करना है pass करना and obviously this time मुझे इसको copy करके यहां पे इस तरह किसे paste कर देना है इसके भी मुझे कोई नीड नहीं अब यह वाला जो date होगा इसको मुझे return करना है updated date इस तरह किसे ठीक है अब यह जो updated date मुझे आ रहा है क्या मिलता है हमें लेट सी हां इसको मैं console.log करता हूं and we have a new it's a date चलो ठीक है मैं यहां पे चलता हूं and आप बहुत क्लियली देख सकते हो कि मुझे बाराबर date आ गया यह देखिए मुझे बाराबर यहां पे date आ गया and इसको अगर आपको एकदम प्रॉपर तरीके से देखना हो तो आप उसको simply local date string कर दोगे तो आपको सिर्फ और सिर्फ और date दे दे गया देखिए आज का यह जो भी डेट है उसमें अगर साथ दिन बात कौन सा डेट आता है बोलने से वह यह देट आता है तो इस तरीके से हमने जो डेट में सिखा भी कुछ आप उसको इस तरीकिस इंप्लिमेंट कर सकते थे और यहां पर डिरेक्ली भी यह जो दो पार्ट इसकी लिखनी की नीट भी नहीं थी आपको यह जो रिटरन है आप चाहो तो डिरेक्ली यह पर इस तरीकिस इसको रिटरन कर सकते थे में में आपका पता चल गया कि कैसे हम डेट add कर सकते हैं, perfect, so yeah, and by the way guys, आपको बिल्कुल डरना नहीं, आप चाहो हो, तो आपको लगे, नहीं, इसको तो हम दुस्रे तरीके से भी कर सकते हैं, obviously कर सकते हैं, आप उसको जरू ट्राय कर सकते हो, now, we have one last question from our date section, and that is, write a function to calculate the difference in days between two given dates, okay, so we have one date, जो की है, दो हजार चौविस दो, and then 19, यह कौन सा है, यह है, दो हजार चौविस तीन, and then, okay, February 19 तारिक, and March एक तारिक के बीच में कितने दिन आते हैं, अब मुझे उसको find out करना है, output आना चाहिए, 11, ठीक है, and function कुछ इस्तिरकी से बनाना है, get, days, difference, date 1, and then date 2, तो अब इनकी मतसिदे को कैसी, यह easy है, by the way, मुझे इनकी बीच में difference चाहिए, मैं यह जो date वाली जो value है, उसको तो पहुत easily में get करी सकता हूं, but क्यों न, मैं directly इनको on the spot minus करके देखो, क्या होता है, let's here, guys, वो करके देखते हैं, मुझे भी देखना है, so मैं यहाँ पर चलता हूं, it's d1 कर देता है, कौन उतना लंब sd1 ही लिखेंगे, so मैं यहाँ पर चलता हूं, so guys, आप देख सेकते हूं कि कुछ हम इस्तिरगी से value आ रहा है, by the way, यह जो मुझे value आ रहा है, obviously, आपको मालूमें कि आपको milliseconds में आ रहा है, तो कहने का मतलब यह है कि d2 से and then यह जो d1 है, इनकी बीच में जो gap है न, वो इतन milliseconds का gap है, but मुझे यह कैसे पता चलेगा कि यह कितने दिन है, समझे रहो, like, यह तो milliseconds में आगे लेकिन हमें तो पता लगाना है कि कितने दिन का gap है, तो अब हम एक चीज़ कर सकते हैं, सबसे पहले तो यह कि एक दिन में कितने milliseconds होते है, तो उसको अगर हम इस से divide कर देंगे, तो जो भी value आएगा उतने total day हमें पता चल जाएगा simple right तो सबसे पहले हमें एक काम कर लेते हैं let one day m लिख देता हूं one day millisecond millisecond will be equal to and by the way मैंने इहां पर कहा लिखा one day ही लिखा तो millisecond लिखने की निए निए फिर one day लिख देता हूं तो देखना क्या होता है 24 घंटा 24 घंटे होते है जिसमें से कितना कह सकते है like 60 minutes and 60 seconds and obviously अब millisecond कितने millisecond to 1000 होगा तो कहीं न कहीं ये कितना total आता है I guess 86,400 होता है कुछ तो भी I am really sorry मैं भूल गया है क्या था वो but हाँ आपको मालूम है ये like console में directly कर सकते है into 60 into 60 okay 86,400 seconds okay इतना तो मुझे याद था कि लेकिन ओके अगर इसको आप मैं multiply करता हूँ 86,400 into खाली मुझे वो 0 ही तो add करना है इसको मैंने किए copy ठीक है मैं यहाँ पे चलता हूँ let's do one thing यहाँ पे let div will be equal to आप console की मुझे कोई need नहीं है okay and return let's do हमें return तो obviously करना है div divided by one day this is it या अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ इसको हटाता हूँ मैं run करता हूँ boom guys see it's 11 days but फिर भी मैं कुछ चीज़े है आपको बताना चाहूँगा कि यह जो seconds में अगर आप कभी भी divide करने जाते हो इस जगे पे याद है हमने maths पढ़ा था कि कुछ ना कुछ हो जाएगा fraction में कुछ ना कुछ गड़बड हो सकता है तो इस वाले पार्ट को आप एक काम कर सकते हो कि इसको आप round कर सकते हो या फ्लोर पे जा सकते हो बेसिकली वह round up हो कि हमें मिलने वाला है एंड एक और चीज में आपको बताता हूं गलती से अगर d2 के बदले किसी ने day 1 लिए आप यह समझ लो कि हाला कि यह होता निये वैसे बट जो भी हो माइनस 11 आ रहा है कहने का मतलब है कि माइनस 11 भी आ रहा है जो कि अच्छी बात है बट यहां पर हम क्या कर सकते कि कभी भी अगर आपको नेगेटिव में वैल्यू नहीं चाहिए समझ रहे हो दैन हम इसको एक काम कर सकते हैं डैट इस कि आप इसको मैथ.absolute इस तरी किसे लिख सकते हो और मैं चाहिए जो भी आपकी वैल्यू ऑल्वेस पॉजिटी भी आने वाली है समझ रहे हो तो इस तरीके से आप देख सकते हो खेल सकते हो इसको कोशिस कीजिए ठीक है यहां तो मैंने इनके बीचे में दिया था आप दूसरा और डेट दीजिए देखे क्या आपको बहुत मजा आने वाला क्योंकि इसमें हमारे दो प्रोजेक्स आएंगे तो मजा आ ज आपको प्रोजेक्स मिलने वाले है तो वाव संथ हो का जारा जो कि अच्छी बात है अलिस्ट आप इमिंग बेस्ट इवेंट तो विह बशेट आप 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 आपका सारा डाउट जाएगा ठीक है से टाम आउट का मतलब यह कैसा फंक्शन है यूज तो एक्जिक्यूट अफंक्शन और कोड ब्लॉक आप्टर इस्पिसफाइड डिले इन मिली सेकंड जैसे अगर आप स्कूल में जाते हो एंड बेसिकली टीचर आपसे बोलती ठीक 10 मिनिट के अंदर अंदर आपका यह होमक्क कॉम्पिट होगे मेरे डाक के smith हो चाहिए हमक्क क्यों के यह जो जो अबने हो म сп कर देनके आपको डाक स dropped क्रक शुक्र और अ क्या हुडई मतलब क्या हूब कि अपने जितना भी कंप्लेट किया होगाा इससे मतलब नहीं लेकिन 10 मिनिट होते ही आपको आपना जो फाइले सब्मिट करना होगा सिंपल ना एक पर्टिकुलर समय के बाद आपको एक टास्क पॉफर्म करना वह आपका से टाम आउट के थुरू कर सकते हो यहां पर एक सिंपल फंडा यह है कि लेट से आपको एक ऐसा गेम खेल जहां पर अप्टर एवरी 5 सेकंड्स आपको यह नो हम बच्पम ने खेलते हैं यहाद है लाइक आपको काउंट करना होता था एंड दो मिनिट का टामर दे दिया जहां पर आपको एक लाइन ऐसे क्लिक क करना ऐसे खीचने ठीक है फिर आप फिर आपने एक लाइन की चाहिए तो चौत पांच वेस्ट इस्थर के से कार्ट को बस आप्टर एवरी 5 सेकंड्स आपको एक लाइन किचना तो यहां पर हम क्या कर रहें यहां पर एक टाम इंटरबल दी गई है डाट इस 5 सेकंड्स एं काम हो जाना चाहिए सेट इंटरबल में आपटर अपर पर्टिकुलर टाइम वह काम होगा फिर वह लिकिन ओ लूप पे चलता जाएगा ठीक उसके कुछ देर बात फिर से वह काम चलेगा तो लाइक को काम इसमें चलता जाएगा जैसे आपका टाइम यहनो हमारा जो टाइम खकार थिर उसके थे द्वराट शया चैक अल्राइगम फ्रस देख लेते के मिस को डिक कैसे सकते है सिंपल हम कोई फंशन को जब को अलगारे था फंच्शन का नम इंदर we cool कर थे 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 इसमपल हमें यह सुआ फंसाना आपको लिखर रहा है तो बैसिकल यह फंच seconds मदलब कि 2 seconds after 2 seconds मुझे इस function को call करना है simple तो यह इस तरीके से आप यहां पर कर सकते हैं यह हो रहा है with the help of set timeout जहां पर आपको function का नाम and then आपको एक time देना होता है in milliseconds तो बस यह आपका function after this milliseconds को call हो जाएगा basically run हो जाएगा वही अगर हम से बेसिकली देखो function calling and यह है आपका time in milliseconds all right then we have a set interval सेम हो यह देखो अपने अगर एक चिस नोटिस किया होगा just change हुआ है तो आपका यह जो set timeout के बतले हो गया है set interval तो आपने देखा कि कि सिर्फ हमारा यह जो set interval है वो चेंज हुआ बाकी सब कुछ सेम है तो ठीक है हम इसको लाइब ट्रेक्टिकल करके देख लेते हैं और अल्रेडी में बता चुका हूँ कि आपको जो है आपका जो source code मिल जाएगा है ना basically startup files part 2 का भी यहां पर बहुत इजली आके get कर सकते हैं simple files में आपको मिल जाएंगे आप simply download लीजेगा अपना थापर technical.com भी है वहां पर भी आपको मिल जाएगा तो आपको टेंशन नहीं है तो देख लिजे फिर we have this index.js सबसे पहले हम यहां पर चलते हैं तो यहां पर देख लेते हैं वाट इस अगर simply यह जो मेरा function है उसको normally अगर मैं call करता हूं तो वो कुछ आपका इस्तिरगी से रन हो जाता है simple ठीक है बट वहीं क्या हो कि मुझे यह आपको टू सेकंड्स कॉल करना रहा तो मैं क्या करूँ तब वहां पर आपका यहां पर आपको यह जो फंक्शन आपको सेट टाम आट के अंदर लिखना होगा and simply आपका जो फर्स्ट परामिटर वह आपको फंक्शन पास करना है दरन वहींद घ्राएं पर आपको एक टाम मेंशन करना पर हाउट को अपक्ट हो मेंली सेकंड्स तो आप इसको अपर इसको रण करता हूं आपका यह आपके अपका यह आपटर वींक्ट सेकंड्स फंक्शन कॉल होगया ये करने का इसका एक और तरीका ये था कि फिलाल तो आप directly function को इस तरह की से call कर रहे हैं अगर कल की दिन आगर आपको कुछ extra data data pass करना रहा यहाँ पर let's say अब let's say एक x pass कर रहे हो ठीक है and let's say यहाँ पर आपने comma and यहाँ पर वो x भी इस तरह की से लिख दी अब यहां पर अगर मैं चलता हूँ and control एक सेप करता हूँ इसको अगर मैं रन करना चाहूँ तो guys after 2 seconds देखना क्या output आता है देखो मुझे output आया but value मुझे undefined आ रहा है तो आप खुद देख सेकते हूँ कि यहां पर आपको क्या आता है undefined right क्योंकि आप एक parameter expect कर रहे हो बर्ट हम कोई argument पास नहीं कर रहे तो इस case में क्या होता ना let's say आपको अगर इस तरह किसे argument and then parameter के साथ खेलना रहा है you know then आपको मालूम है कि हम यहां पर जो fat arrow function और normal function उस तरह किसे पास कर सकते and यहां पर आप में लिख देता हूँ let's say 5 कि यह जो x की value वह 5 होगी इसको मैं हटाता हूँ and then again अगर इसको मैं run करता हूँ so 3,2,1 and bomb गा इससी आप बहुत क्लिए लिए देख सकते हूँ कि यह जो first वाला है उसमें मुझे undefined आता है बट वहीं अगर कर मैं आपको दिखा हूँ यहां पर you know तो आप बहुत क्लिए लिए देख सकते हूँ कि second time में मुझे एक value आ रही that is your 5 तो इस तरीके से आई होप आपको पता चल गया कि कब आपको कौन सा तरीका यूज करना है set timeout के साथ ठीक है यह तो यह था आपका set timeout after a particular time वो function call करेगा set interval बहुत ही ज्यादा simple है let's imagine we have to play a mind game of counting seconds on mind and after every 5 seconds we need to draw a straight line जो मैं आपको से कहा था ठीक है so इसको हम कैसे कर सकते देख आप देख सकते हूँ यहां पर we have this function simple like this function will repeated every 1000 milliseconds ठीक है आप उसके लिए देखो अगर मैं फिर से set timeout कर देता यहां पर मैं चलता यह जो repeated function है उसको मैं call करता and 1000 लिग देता तो इससे क्या होता कि यह जो मेरा particular function है वो after one second एक बार के लिए ही चलेगा and then stop but अगर आपको यह repeatedly after every one second output आते रहना चीए then instead of set timeout we'll go set interval control as save इसको मैं हटाता हूँ and then मैं अगर simply refresh करता हूँ like after every one second वो data आते रहेगा आता ही रहेगा जब तक आप इसको stop नहीं करते वो data आता ही रहेगा ठीक है तो इसको मैं कर देता हूँ stop so yeah यह था आपका set timeout and then यह था आपका set interval set interval बहुत काम आता है let's say कोई API अगर आपको fetch करना रहा data you know जैसे कोबिट के सामें corona हुआ था राइट तो like after every one minute cases आ रहे थे तो हमें यही इस तरीके से हम function call कर सकते थे कि after every one second वो function call करो ताकि updated data मुझे मिलता जाए तो वहां पर यह बहुत ही ज्यादा काम आता है else क्या होगा कि आपने एक बर से set timeout कि थुरू अगर कर देते तो आपको let's say सुभे 9 बजे आपने रन किया 9 बजे का data आया कोई इंसा न अगर 2 फेर के 2 बजे देख रहा फिर भी उसको 9 बजे का ही data देखेगा जो कि गलत है right सो कैसे अब हम चलते हमारे 3rd point पे जो कि है आपका clear timeout तो जैसे set timeout था you know set timeout में हम जो भी function को call करते है let's say after 5 seconds मुझे function call करना था तो वहां पर clear timeout में क्या होता है कि वह function को कभी executed ना हो को बोल के आप clear timeout कर दोगे नहीं वह function नहीं चला basically set timeout को रोकना हो तो हम clear timeout का यूज करते है बस इसका इतना ही है ठीक है ध्यान से देखने जो global clear timeout method cancels a timeout previously established by the calling set timeout क्या होता मैं बताता हो ध्यान से देखना इस तरीके से and syntax अगर मैं आपको दिखा हो so here is the syntax जहाँ पे आपको clear timeout लिखने है then timeout की id लिखनी अब यहाँ पे बस एक चीज़ difference आ जाएगा जो मैं पहले क्या कर रहा था let's say मुझे function को call करना है तो मैं यह function को define करूंगा and then मैं यहाँ पे set timeout की मदर से इसको call करूंगा तो अब यहाँ पे मेरे पास कोई option ही नहीं था कि मैं इस set timeout को किसी तरकी से रोक सकूं stop कर सकूं लेकिन हाँ अगर क्या हो यह जो मेरा set timeout हो इसको अगर मैं किसी variable को assign करा दू let's say my work करके एक variable मैंने वहाँ पे इसको assign करा दी अब मेरे पास इसका एक reference आ चुका है that is my work तो अब मैं क्या कर सकता हूं let's say here we have this clear timeout तो मैं clear timeout में जा कि यह जो इसकी value होगी जहां basically जिसी variable के अंदर हमने इसको assign करा रखा है उसको मैं यहाँ पे paste कर दूंगा तो अब इससे होगा यह कि यह वाला जो particular function है क्या होता है मैं आपको बता तो let's do one thing इसको मैं फिलाल basically मैंने हटा के रखा हुआ इसको मैं और let's see after two seconds मुझे data आ गया this function was delayed by two thousand milliseconds but यह मुझे data आ गया अब ध्यान से देखना अब मैं यह clear timeout के अंदर मेरा यह जो my work जो variable है वो मैंने pass कर दी and इसको मैं run करता हूँ and see within a second फर्ट से वो execute हो गया लिकिन मुझे data नहीं आया तो guys यह था आपका clear timeout जहां पर आपने देख लिया कि जो भी function आप create करते हो with the help of set timeout अब उसको stop कर सकते हो तो आपने इसस notice कि आपको पता चल गया like कुछ हुआ ही नहीं यहां पर तो जब कुछ होना ही नहीं था तो इतना code लिखनी की भी क्या निर्थ थी I mean अगर बीना कुछ लिखे ही में कर देता फिर भी like चल जाता ना तो कहना मलता है कि ठीक है बस आपको इतना आपको यह यूज करना पड़ता है चलो ठीक है इसको मैं भटा रहा हूं उसी तरीके से जो सेट इंटर्बल था उसके लिए वी अब क्लियर इंटर्बल बट हाँ उसको explain करने के लिए आप देख सकते हो इसको मैं हटा रहा हूं see clear interval simple set so if you want to cancel a schedule interval before it occurs you can use the clear interval function simple so here we have this particular part and यह पर भी सेम होई चीज है अगर मैं ब्रॉमल एक set interval उसकरता तो मैं कुछ वो इस तरहीं से उसकरता right simple इस तरहीं से and यह मेरा after every one second यह जो console.log यह हो मुझे console पर दिख रहा होता बट हाँ अगर इसको मुझे अगर stop करना है क्योंकि इसको मैं आपने देखा था मुझे इसको manually stop करना पड़ा था रोकना पड़ा था बट क्या हो कि यह एक ऐसा टास्क जहां पर आपको एक मिनेट तक after every five second एक line draw करना है लेकिन एक मिनेट तक ही and एक मिनेट होते ही stop रुख जाना है आपको तो वो एक गेम हम बच्पर में खेलते थे हैं कौन कितना accurately वो ड्रो कर लेता है क्लियर इंडबल एंदन आप में के अंदर बैसिकली इसके अंदर आपको वो वैल्यू जो है वेरियबल उसको पास कर देना बैसिकली आप मुस्टले हम इसको आईडी बोलते है इसको पास कर देना है अब अब अगर इसको में यहां पर simply run करूंगा तो आप देख सकते हूं कि cannot access इंडबल यहां पर आप देख सकते हो बिसिकली आपको कुछ इस तिरिगे का रहा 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 ठीक आप यहां पे एक चीज आप मुझे बता हो ना कि आप्टर वान मिनिट आपको इसको रोकना है लेकिन आपने कहीं पर भी ऐसे वान मिनिट करके तो कुछ जिकर ही नहीं किया तो मतलब यह काम नहीं करने वाला बाइदर वे ठीक है तो इसको मैं आपको बता तो यह कैसे काम करेंगा तो फॉर दिस वी हब दिस चैलेंज जहां पर आप ध्यां से देख सकते हो कि आपको ए इस तिरके का मैसेश को लॉक करने वाला है कंसोल में ठीक है तो ठीक है यह मैंने कर दी एंड यहां पर मुझे डबल कोट लगेगा इस तिरके से चलो ठीक है इतना हो गया ना देन सेट अपन इंटर्वल उजिंग सेट इंटर्वल तो कॉल रिपीटेटेट फंक्शन अप् इस ने ने अप्रवल यह पीजिए अप्रव अप्र आप अप्र इसको में रन करोंगा तो आपको मालूमिक एक अप्र एब्री 1 अधिख वो आता ही जाएगा यह जब तक इसको में स्टॉप निगर देता हूं ठीक है तो इतना चलो मेरा काम हो गया है ना अडिशनली अप् 5 seconds have elapsed use set timeout to clear the interval previously setup now after 5 seconds हमें हमारा ये जो set interval वाला ये जो function था हमें इसको guys क्या करना है हटाना है clear करना है ठीक है and अब हम कैसे कर सकते देखिए after 5 seconds अगर हम फिर से पहली कितरा अगर इस तरह किसे clear interval and then obviously मुझे अब इसको एक वेरेबल में पास करना पड़ेगा let's say const interval id है na equal to कर देता हूं तो guys अगर यहां प्याकर में interval id करूंगा तो मुझे फिर से वही same problem आने वाला है जो थोड़ी देर पहले आयता माला कुछ भी नहीं आएगा यहां पर क्योंकि वह stop हो चुका है ठीक है बट हाँ अब इसको मुझे after like 5 seconds के बाद मुझे इसको stop करना है तो उसके लिए we have you know set time out and I guess guys मेरा background noise जो inverter का थोड़ा तेज आ रहागा तो I'm really sorry थोड़ी देर के लिए रहेगा बट आप टेंसर मत लीजिए ठीक है अब जस्ट मेरे voice फोकस कीजिएगा कि उसके लिए हमें क्या करना है कि after every millisecond अगर आपको कुछ कॉल करना हो तो इसके लिए हमारे पास already method है and that is your set timeout तो set timeout के अंदर में चलता हूँ इस तरह किसे and then मैं यहां पे लिखता हूँ after 5 seconds ठीक है तो अब यह वाला जो funda है इसको में हटाता हूँ and इसके अंदर में paste कर देता हूँ इसको अब मेरा यह काम हो गया like after every one second यह वाला function call होता रहेगा and ठीक 5000 milliseconds होते ही हम clear interval करके इसको हम stop कर देंगे तो यह है actual funda आपका यह तीनों आपका कैसे काम करता है basically एक दो तीन चार and yeah see this is it देखो अभी यहां पर आपको चार बाट दिखाई देगा क्यों क्योंकि देखो दोनों एक साथ run हो रहा है न यह 5 second के बाद इसको बंद होना था and इसको after every one second तो पहले के second में कुछ data है नहीं एक second के बाद जाके हमें पहला data आता है तो आप चाहते हो कि मुझे मेरे console पे 5 ही बार I mean वो यह data दिखाई दे तो उसके लिए आपको क्या करना होगा कि आपका यह जो interval है repeated function हम चाहेंगे the moment इसपे में click करूँ सबसे पहले यह एक run हो जाना चाहिए and like 5 seconds के अंदर अगर आप after every one second करते हो 5 second के timing में एक second के बाद उसको run करना है तो यह वाला देखो यह वाला एक second तो चलेगा नहीं क्योंकि एक second जब होगा तब जाके पहला आए है कि यह जो मेरा repeated function है इसको मैं by default पहले ही call कर दे रहा हूं तो अब इससे क्या होगा कि the moment में page refresh करूंगा यह automatic इसको call कर देगा and after every one second यह set interval इसको call कर रहा होगा तो यह एक and then इसका total 5 हो गया and obviously यहां तो मैं बंद करी रहा हूं तो आप मैं इसको clean कर देता हूं and then मैं set interval आपका यह clear interval इस तरह किसे काम करता है and believe me यह बहुत important है so yeah I hope आपको पता चल गया होगा and मजा होगा क्योंकि बहुत important था यह अब हम चलते हमारे index पे यहां पर आप देख सकते हूं कि finally अब हम हमारा वह watch create करने जा रहे ठीक है तो मैं जल्दे से यहां पर चल देता हूं इसको मैं copy कर लेता हूं आप लोगों के लिए and मैं यहां पर चल के आप लोगों को इस तरी किसे दिखाना चाहता हूं तो आप आप देख सकते हूं कि आपको कुछ हो इस तरी किसे दिखाई दे रहा है तो मुझे आप इसको create करना है guys मैं चाहूंगा please आप यहां पर थोड इक वैल्यू देता है मतलब एक बार आप रिफ्रेश करोगे तो आपको वैल्यू रूख जाएगा लेकिन यह चल रहा है टाइम बराबर तो वह चल रहा है टाइम यह जो है मुझे मिल जाएगा बहुत इजिली स्टाटिक लेकिन उस टाइम को मुझे आप टर एबरी वान स चल करना है ताकि मुझे इस तरीके का डेटा दिखाई दे अब आपको पता चला थुई देर पहले मैंने जो आपको डेट पढ़ाया था तो दोनों का काम अभी हाँ यहां पर एक साथ मिलने वाला है तो इस तरीके से जो जो चीज अभी तक हम पड़ चुके है उसको आपक को मालूम है मुझे बारवा बतान की नीट नहीं हमारे कोर्स पर आप जाओगे तो वी है बाइस्टेमल एंड वर्ल्ड बैसे स्कूर्स अल्रीड अपलोड कर चुका हूं तो आप अगर वह देखके आचुके तो आपके लिए बहुत इजी है ठीक है तो आप देख सकते हुए आपको में फंडा देना है इस पर यह सब तो ऐसे पस डिजाइन के लिए था कि थोड़ा हम अच्छा दिखा सके यहां पर आप आप आओगे तो यह है आपके लिए सबसे जादे इंपोर्टन डैट इस डिप यह जो एक परग्राफ दिखाई दे रहा है यहां पर मुझे मे इस में डिप के अंदर एक लॉक और तो मैं हमारा यह जो प्रोजेक्ट इसको अगर में कॉपी करता हूं और यहां पर चलता हूं और पेश कर देता हूं तो कुछ जो इस तरह की से बाइडिफॉल दिखाई दे रहा है इट जस्ट मुझे यह वाला जो पार्ट है वो मुझ करेंट टाइम लिख देता हूं इक्वल टू गाइस कैसे पाना है ताइम सिंपल इस तरह किसे है ना पार में यहां वहाला ओं अल्रीडो मेने बहुत डीटेल में आपको से ने ताथा यए यह अ के डूमेंट.кт-प्राइमें लॉक्त कर से में कशिए क्ये अ ड़य का कि टीछ दे रहा था हमимо इस पाने पास थार पहर हूं कुछ एके औवार मैं करता हूं refresh तब आप देखोगी कि मुझे मेरा डेट आ रहा है वेनस डे फेवरी 21 यह लंबा चौड़ा इतना है ना जो कि एकदम सही भी है लेकिन मुझे तो सिर्फ टाइम चाहिए यहां पर तो इसके लिए यादे मैंने आपको बताया तो ही है बाट टू लोकेल टाइम स्क्राइब कर दो पर एक हम यहां पर देख फा डेताहूं कि मुझे कितना पॉट अरै कि हैं इसको मेरा तुले कर देता हूं कि यह जो particular function after every one second call करते रहना है, simple कितना ज्यादा, right, कैसे we have a set interval यहाँ पे, all right, ठीक है अगर इस तर किसे आगया कोई नहीं, यहाँ पे मैं paste कर देता हूँ and यहाँ पे आप इसको इस तर किसे call कर सकते हो फिर, यह इसकी एक beauty है and after every one thousand milliseconds अब अगर इसको मैं refresh करूंगा कैसा लगा, अब गाइस like बनता है, comment बनता है share बनता है, कि हमने time बना लिया, अगर आप अपने website पर आपको timing दिखाना हो current time जो भी user का चल रहा हूँ खत्तम हो गया, अब यह जिंदगी बाद lifetime में चलता ही जाएगा लेकिन मुझे क्या करना है मुझे like after 5 seconds या after 10 seconds मुझे इसको stop करना है ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे तो उसके लिए guys, second आपको मालूम है set time out will be, directly will be equal to नहीं होता, इस तरी किसे, and let's say after 5 seconds, यहाँ पे मुझे एक function call करना होगा ठीक है, तो मैं इसर किसे चलता हूँ and यहाँ पे, अब मैं क्या करूँगे, जो मेरा set interval था इसको मुझे एक variable में assign करना ही पड़ेगा तो interval id लिखते है mostly इसको prefer करते है, मैं इसर किसे लिखना and यहाँ पे यह जो मेरा clear interval होगा ठीक है, उसको मैं call करके यह पास कर दूँगा, this is it तो यह जो मेरा timing है basically वो 5 second तक चलेगा मेरा यह घड़ी 5 second तक काम करेगा उसके बाद रूख जाएगा, बैटरी खतम हो जाएगा ठीक है, तो ध्यान से देखना 35, 36, 37, 38 यह खतम 5 second तक चला यह stop होगा अगर आपको stop नहीं करना हो तो guys आपको इस वाले particular line की need नहीं है यह lifetime आपका चलता जाएगा so this is how you can create this awesome timer कैसे लगा, था ना बहुत ही ज़्यादा awesome है आपको पुरा idea आगया, कि timing कैसे बनाना है उसको stop करना हो, तो क्या करना है उसके लिए देखो just because of date and then set time out basically timing events आपने इतना awesome एक घड़ी बना ली जो कि बहुत awesome है आप इसको कहीं पे भी add करके रख सकते हो ठीक है, और गैस तो यह हमारा काम हो चुका है अब हम चलते हमारे next slide पे basically next and that is again one project तो मैं आपको दिखा तो कि हमारा यह जो project तो मैं यहां पर लेकर चलता हो आप लोगों को and यहां पर आप में पेश कर देता हो तो आप देख सेकते कुछ वह आपको ऐसा दिखता है जहां पर जब मैं इस पर click करूंगा तो basically आम एक timer add कर रहे है आप में इसे बहुत होने timer देखा होगा तो यह timer बन गया आपका लेट से आपको क्या करना है कि time चाहिए कि किस particular समय पर मैं इस पर click की let's say देखो the stop time is 12 होता नहीं गेम आप खेल सकते हो या जब भी sprint होता है तो जो आपके coach होते है टक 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 इस तरह किसे timer को वो get time करते है ताकि यह पता चले कि लोगों ने कितने ठीक आप एक बंदे ने इतने में racing को finish की दूसरे ने इतने में की ठीक है आप चाहो तो इसको stop कर सकते हो and then again आप अगर start पर click करते हो तो फिर से आपका वहीं से वह start होता है and stop कर सकते हो फिर से अब देखो यह बहार जाने वाला तो यहां पर clear time कर सकते हो and then आप इसको अगर आपको start से करना हो then आप इसको reset कर सकते हो start कर सकते हो reset कर सकते हो get time कर सकते हो आप इसको stop कर सकते हो तो पांचो के पांचो बटन किस तरीके से काम कर रहे है यह टाइमर कैसे हो रहा है data हम क्योंकि यह चीज इंट्रेस्टिंग है कि यहां पर देखो यह जो टाइमर में वैलुज चल रहा है ठीक है तो क्या होता है ऐसे कि जब में गेट टाइम पर क्लिक करता तो वह आप देखो न यहां पर नाव इस फोर और देन इस नाइन तो यह कैसे हो रहा क्योंकि यह वाला data तो चलता जा रहा है stop and then reset इस तरह के से हैं हमें clear कर देता हूं तो यहां गाइस बहुत कुछ आपको सिखने मिलने वाला है इसमें मैं तो चाहूंगा कि आप इसको खुछ से जरूर ट्राइए कीजिए ताकि आपको आइडिया आजाए इसको आपको बहुत ही ज्यादा मजा आगा एंड़ आप सर्प्राइज हो जाओगे अरे यह तो मैने कर लिया समझे रहे क्या है अलड़ी कर चुके अब आपको सबको मिला के एक प्रोजेक्ट बनाना है सिंपल प्रोजेक्ट सो आप देख सकते हो कि कुछ मेरे पास एक बटन है पी जिसमें मेरा ये काउंडाउन हो रहा है दैन वी हब वन ग्रूप बटन्स जिसके अंदर वी हब टोटल फाइब बटन्स सबको मैने के क्लास दे रही विट दिफरेंट नेम्स ताकि उनका जो र इड़े आगया कि हमारा HTML कुछ इस्तरगी से दिखने वाला है सिसस का पार तो अल्रडी मैं सोर्स को सेर करी रहा हूं तो आपको टेंशन है नहीं वर्ल्ड बैस से स्कोर्स आप एक बार जरूर देख लिजेगा तो आपको इस सारे चीजे बहुत ईजी लगने लगेगी फि यहां पर क्लिक करता तो मुझे जो वैल्यू मिलती है उसको मैं बेसिकली इसके अंदर स्टोर कर रहा हूं सिंपल तो इन दोनों की मैंने रेफरेंस ले लिए चलो ठीक है उसके बाद गाईस आपको मालूम है कि हर एक बटन को मुझे क्लिक करने पर एक नेक फंक्शन को कॉ स्ट मैंने क्या कर रखा है जितने भी हमारे बटन से उन सब का मैंने स्टरके से रेफरेंस लिए है सिंपल ठीक है कोई बड़ी बात निया बहुत बेसिक है सब मैं एड़िवेंट लिस्टनर की मतब्से क्लिक इवेंट मैंने अड़ कर दिया वस खत्म तो सबसे पहले हमें यह देखना है स्टार्ट टाइम इसको मैं कॉपी करता हूं यह जो फंक्शन है सबसे पहले मुझे इसको डिफाइन करना होगा चो कॉंस्ट स्टार्ट टाइमर में यहां पर चलता हूं इस तरिके से एंड आयनू स्पेलिंग थोड़ी सी गड़बर हो गई यहां पर करूंगा जब भी कोई स्टार्ट काउंट है उसको में प्लस प्लस कर दूंगा ठीके लेकिन मुझे वह से प्लस प्लस निकाना मेरा यह जो वैल्यू दिखाई दे रहा है रेफरेंस काउंट डाउन तो इसको मैं कॉपी करता हूं डॉट इनर टेक्स्ट विल बीकॉल टू यह जो मेरा स्टार्ट काउंट है प्लस प्लस हमने अल्रेडी इंक्रिमेंट देखा यह प्लस प्लस करोगे तो वह एक से इंक्रिमेंट हो जाता है अगर आप सिंपल इतना भी कर देते हूं और फिलाल आपको इसका रेफरेंस लगा आई मीन कॉपी करना पड़ेगा इसको यहां पर हम चलते हां किको सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करते हो कि ने की दिचने की reel नीटम टॉसांकी कि अगर उस में सब को क्रोंड तो इसके प davonक्षा नहीं टी इसलिए मुझे वो error आने वाला है वाट हाँ आप मैं इसको refresh कर देता हूँ and then मैं अगर start पर click कर देता हूँ तो अब अगर मैं console पर चलता हूँ तो आप देख सकते हो कि ये जो particular part है वो guys देखो मेरे जब जब मैं click करूँगा तब तक ही वो चलेगा है देखो मेरे click करने पर चल रहा है लेकिन मुझे click नहीं करने after every one second मैं चाहता हूँ कि ये अपने आप after one second वो increment होता रहे तो हो गया आपका काम कितना easy after every seconds increment होता रहना चाहिए मतलब कि set interval के अंदर एक function call करो जिसके अंदर हम एक second लिक्या हो गया इसको मुझे call करना है after every one second तो ये जो part दिख रहा है इसको मैं हटाता हूँ इसके अंदर paste कर देता हूँ this is it हो गया मेरा काम खतम set interval के अंदर मैंने जब भी कोई button को click करेगा ये set interval trigger हो जाएगा after every one second ये जो value है वो count होता जाएगा and that's why मैं start count को एकदम top पे रखा क्यूंकि अगर इसको न मैं इस तरगी से अंदर रख देता तो guys I guess ये काम करता फिर भी इसको start पे click करता तो ठीक एक second के बाद देखो एक दो तीन यह काम कर रहा देखो इस तरगी से perfectly है न बट फिर भी हम इसको like top पे रखे तो ज्यादा better रहेगा तो यह मेरा काम हो गया बट हाँ अब इसके बाद next step होगा कि मुझे इसको stop करना है and stop करने के लिए हमारा जो set interval है उसका id हमें लगता है तो हम क्या करेंगे let interval id को इस तरह किसी में कर देता हूं ठीक है this is it अब यहां पर आप देख सकते हूं stop करने के लिए function तो है so stop value clear time value so timer over here तो यह वाला जो एक function है आप में इसको define करता हूं जहां पर कोई भी stop button को करेगा click तो यह वाला जो function है वो call हो जाएगा and अगर यह function call होता है then तो हम इसको जल्दी से कर लेते है है define है ना देखो मुझे क्या करना है is stop करना है ठीक है मुझे क्या करना है इसको stop करना है जहां पर भी यह है बस मुझे वहां पर रोक देना है उसको कितना easy अगर सेट इंटेवल को अगर आपको रोकना रहा हम क्या करेंगे हम सिम्पल है इसकी जो यह क्लियर इंटेवल करके जो एक मैथट था उसको मैं कॉल कर दूंगा खत्म हो गया काम तो अब अगर मैं यहां पर वैसे तो मुझे एक बार रिफ्रेस्ट करना पड़ेगा अब अगर स्टार्ट में करता हूं तो यह चलता जाएगा दा मोमेंट में अगर स्टॉप पे क्लिक कर दूंगा एक सेकेंड इंटेवल आइड इस नौट दिफाइन तो कुछ में इस्तिर के सिकाता अभी यह जो है ना लेट हमने पड़ा कि इसका जो स्कोप है वो इस फंक्शन स्कोप तक ही सिमित है इसको अब में बाहर एक्सिस नहीं कर सकता तो लेट डू वान तिंग इसको मैं यहां से हटा के अगे नहीं पर रग देता हूं एंड इसको फ अब मैं यहां पर चलता हूं अब मैं फिर से स्टार्ट बटन पर क्लिक कर रहा हूं तो एक दो एंड अब अगर मैं स्टॉप पर क्लिक करूंगा और अभी स्टॉप हो गया यह अब हमारा स्टॉप हो चुका है मैं वापस स्टॉप पर क्लिक करूंगा यह फिर से स्टॉप हो जाएगा मैं वापस टॉप पे क्लिक करूंगा यह फिर से स्टॉप हो जाएगा ठीक है यह त McMरा काम होगा लेट्स डू ओन ठीक टाइमर को हम रिसेट कर देते ठीक है टाइमर को क्या कर देते उसको बस मुझे 0 कर देना है थोड़ा सा आप दिमाख लागा होगे ना तो यह बहुत इजी है and that is की यह वाला जो पार्ट आपको दिख रहा है start count है ना यहां पर मैं क्या कर रहा हूं मेरा जो भी वैल्यू होगा उसको मैं continuously increment कर रहा था क्यों ना जब भी कोई इस बटन पर क्लिक करें मैं इसकी वैल्यू डारेक्ली जीरो कर दूंगा यह हम कर सकते राइट अगर यह एक बार होता है अगर मैं refresh करता हूं start पर अगर मैं click कर देता हूं तो वान टू अगर अगर मैं reset पर click कर दू तो वह zero हो गया बट problem देख आपने क्या हो रहा है the moment फिर से मैं reset कर दूंगा zero लेकिन फिर वो चलेगा तो फिर से मैं click करूंगा zero and then फिर वो चलेगा until and unless जब तक मैं stop नहीं करने वाला and then reset नहीं करने वाला अब मैं वाप start करूंगा तो फिर से वही problem कि मतलब वहीं से start हो रहा भाई अब रुख जा रुख जा कैसे रुख इसको मैं तो यहां पर आपको एक चीज़ समझना पड़ेगा and that is and देखो guys अब तो यह stop भी काम नही problem ही हो रहा है कि आप खाली यह जो value जो बाहर से दिख रहा है सिर्फ उसको stop कर रहे हो आप but in reality मुझे मेरा यह start count है you know जो की यह वाला part है इसको मुझे copy करना होगा and जब भी मैं reset पर click करूंग तो वो जो मेरा actual variable है उसकी value को मुझे 0 करना है and यह start count है वो मुझे यहां पर print क करना है and साथी साथ जब मैं start count पर click करके उसको 0 कर दूंगा basically reset button पर click करने के वाद जब हमारे value 0 हो जाएगा यह फिर भी वो चल जाता है तो वो ना चले मेरा interval नहीं चलना चीसले मैं फिर से उसको reset पर भी मेरा यह जो interval है उसको में clear करना चाहता हूं भाई बंद अब तो र मैं start करूंगा after every one second ही चलने वाला है अगर में stop कर दूंगा तो guys रुख जाएगा है ना मैं फिर से start करूंगा तो मैंने stop के समय कभी यह नहीं का कि भाई start की value को अल्टर करो start की value basically start count की value को मैं यहां पर छेड भी नहीं रहा हूं मैंने खाली उसको रोका हुआ है but the moment मैं फि है तो आप मैं वापस start क्लिक करूंगा तो वह वान से start होगा फिर से reset तो आपका start हो गया अपका stop हो गया अपका reset हो गया now let's go with the get time get time का मतलब यह होगा कि the moment इस पर आप क्लिक करोगे तो value मुझे यहां पर मिलना ची जो भी current value है start count का तो यह भी तो easy है अगर हम सोचते है देखो यहां पर यह एक fund आपको idea आ चुका है ठीक है यह वाला एक fund आपको idea आ चुका है कि start count की value अगर आप inner text को दे देते यह वो जो भी particular आपका element है वो value वहां पर आपको so हो जाता है वसी तरीके से बस मुझे यहां पर नीचे value so कराना है तो कैसे होगा देखो so so stop value okay तो इसको मैं इस तरीके से like uncomment करता हूं so stop value पर मैं चलता हूं so stop value कर देता हूं यहां ठीक है yeah this is it so इस तरीके से हम चलते है pat arrow function के साथ and अब हम हो कैसे कर सकते ठीक है तो सबसे पहले तो we have one day over here that is यह वाला part ठीक है मैं क्या करता हूं कि मेरा यह जो parent element है इसके अंदर every time जब कोई भी उस button पर करेगा click एक नया paragraph मुझे print कराना है with updated value एक new paragraph with updated value after every time जब भी को इस पर click कर रहा होगा ठीक है तो हम क्या करें तो मैं यहाँ पर चलूँगा सबसे पहले मैं एक new paragraph क्रेट करना चाहता हूँ const new para and यहाँ पर लिख सकते हो document.create element ठीक है यह दिस इस इट यहाँ पर आप एक paragraph क्रेट कर लो ठीक है paragraph मैंने क्रेट कर लिए इस paragraph के अंदर जो आपको data है वो पास करना है and वो हम कैसे कर सकते है simple है तो यहाँ पर यह जो भी data मैंने लिखा होगा तो इसको copy कर लिजी पेस्ट यह वाली जो value होगी यह आपको updated चाहिए dynamic चाहिए Android dynamic data ऐसे free में तो आएगा नहीं तो we have a start count yeah this is it and अब यह हो गया अब आपका यह जो value है main parent कहां पर आपको इसको add करना है reset value element reset value element basically यहाँ पर आपको इसके नीचे एक paragraph बन जाएगा फिर उसके नीचे एक और paragraph इस तरकी सब बनता जाएगा तो dot append and यहाँ पर आपको यह जो new para है उसको pass करना है ठीक है and by the way new para लिखना पड़ेगा सिर पीसे काम नहीं चलेगा यहाँ पर yeah this is it so यह मेरा काम हो गया अब अगर मैं यहाँ पर चलता हूँ यह है अपना actual वाला तो यह start पर after every one second वो तब जाकी start होता है अब अगर मैं get time पर click करता हूँ 5 अब अगर मैं click करता हूँ 6 है 7 8 9 लेकिन मुझे 10 आए गये देखो मैंने 9 बोला लेकिन मुझे यहाँ पर क्या आया value 10 आया तो इसके पीछे का रीजन है कि यह जो मेरा time रहे न वो after one second के बाद चल रहा है तो इहाँ पर बस आप एक काम कर दी जागा current time चाहिए तो आप minus one कर दीजे बस तो करने के different different तरीक है लेकिन यह simplest तरीका है कि जो exactly आपको screen पर दिखाई दे रहा अगर वही time चाहिए जैसे तीन चार पांच यह देखो अब मुझे पांच आया बराबर ठीक आप बस आपको clear time करना है clear time तो इतना easy है हम already देख चुके थे की to do list में कुछ भी अगर आपको clear करना हो तो आप कैसे कर सकते हो राइट तो यहां पर मैं चलता हूं देखो गाइस यहां पर अब कितना perfect combination डॉम पड़ा फिर हमने date पड़ी और फिर हमने यह timing event पड़े तो date and timing के मझे से मैंने date बना के दिखाया हमने जो डूम पड़ा था अब डूम और यह जो timing function दोनों का blend करके मैं दिखा रहा हूं कि क const clear time value will be equal to ठीक है अब यहां पर देखो गाइस यह वाली जो particular part है यह जो भी आपने basically एक काम करो ना यह वाली जो value होगी करने के अलग-अलग तरीक है लेकिन हम एक काम कर सकते हैं यहां पर जो इसका inner html होगा inner html मतलब जो भी उसके अंदर html थे उसका आप नल कर दो ख stop again start अब मैं reset नहीं करूंगा क्योंकि 0 हो जाएगा फिर ठीक है फिर से get time है ना मैं अब reset पर click कर दूंगा तो देखो चला गया बट हाँ अब अगर मैं clear time पर click करता हूं and boom guys see वो gap हो गया this is it तो इतना easy easy तो मैं नहीं बोलूंगा हाँ अगर आप समझ जाते हो तो यह easy the awesome and I just realized कि एक और चीज़ हम यहाँ पर कर सकते थे यह जो stop value है यह जब हम button को stop करते ना तब भी मैं उसको तब भी मैं चलाना चाहूंगा ताकि जब जब मैं उसको stop कर रहा हूं तो मुझे पता चले कि मैंने कब इसको stop कि लेट से stop ओके यह काम करते मुझे इसको उपर call करन है ठीक है इस तरह किसी चलते इसको मैं refresh करता हूं start and stop yeah perfect देखो मुझे पता चले कि मैंने इसको दो पर रोखा हुआ था and get time करूंगा तो मुझे same value ऐगी and clear interval and then reset या मेरा काम complete तो यह थे गाइस आपका timing based events और गाइस तो अब हम चलते हमारे PPT पे next and let's check it out कि क्या है ठीक है so now we have objects awesome यह बहुत ही ज्यादा important है आपको object समझना बहुत ही ज्यादा जरूरी है so क्या होता है यह object objects are fundamental parts of a javascript providing a way to group related data and functions together array का क्या काम था array का काम था to group together किसका similar elements का but object एक label उपर है जहां पे आप group कर सकते हो कोई भी data type को एक साथ तो अगर आपको similar data type को group करना हो go with array अगर आपके पास अलग-अलग data type आपके पास let's say number भी है strings भी है functions भी है even एक और object ही है तो वो different different data types को अगर करना हो and manage करना हो then उसके लिए we have an object तो object उसके लिए एक दम perfect example है आप देख सकते हैं जास्कित an object is a collection of a key value pairs where each key is a string and each value can be any data type ठीक है including other objects even objects को भी हम objects के अंदर store करके रख सकते हैं now object can have properties and then methods making them versatile for various use cases awesome है अभी मैं इसको पुरा in-depth में ले जाओंगा आपको but इतना आपको idea आगया कि multiple data types के data को एक साथ store करना हो then go with object simple similar data type हो then go with array इतना एक simple basic से आपको difference दोनों में add रखना है बस objects को अगर create करना हो तो आप देख ही सकते हो guys it's super handy and that is यह आपको curly braces अगर square bracket basically इस्तर किसे आपका parenthesis होता sorry square brackets होते इस्तर किसे तो यह आपका array हो जाता लेकिन वहीं अगर आप curly braces इस्तर किसे उसकरते हो तो यह आपका object हो जाता है simple अगर आप double quote यह single quote इसकर तो यह आपका string हो जाता था true या false लिखते हो आपका boolean हो जाता था null undefined तो हार एक का अपना एक identity है जिसको देखते है आप समझ आप अच्छा यह तो object है यार calibrations के अंदर है मतलब object है ठीक है and let's see what we have oh my god we have a pass by value versus pass by reference यह मजा आजाएगा आपको यह बहुत important है यह एक ऐसा concept है जो हर programming languages में already है object हर एक programming languages में सेम होगा तो आपको मजा आजाएगा ठीक है all right so let's go over here हम चलते हैं हमारे objects पे we have our index.js बहुत महनत लगी है इस वाले पार्ट पे भी तो यह तो आएगे सब आपको पढ़ने की नीड नहीं like already आप समझ चुके हम अभी जस्त हुई दिर पहले देखे थे सबसे पहले हम एक काम कर लेते हैं एक objects बना के देख लेते हैं so there are several ways to create objects in JavaScript JavaScript में objects को create करने के बहुत सारे तरीके हैं the most common one is using object literals कैसे मैं बताता हूं let's go with the const let's go with the product ठीक है will be equal to इस तरी किसे let's say product का ये एक key है ये उसकी एक value है and then आपको एक कॉमा देना है ठीक है product P name कर देता हूं will be equal to मैं इहां पर चलता हूं मैं लेप्टॉप लिख रहा हूं मैं लेप्टॉप लिख देता हूं yeah this is it तो फिलाल मैंने एक simple सा object बनाया ठीक है आप देख सकते हैं here we have this opening curly braces and then closing curly braces तो यह आपका object का एक scope है जिसके अंदर हम क्या pass करते हैं key value pair में data को pass करते हैं so यह जो भी आपको left hand side पे दिखाई दे रहा है यह आपका का इस key कहलाता है and then जो भी value है वो आपका एक value कहलाता है and this is your key and then this is your value जो value वो आपका value कहलाता है क्या बात है भाई and again this is your key this is your values and एक चीज़ यहा तक ना कभी भी आपको id है ना हम बहुत जगे पर क्या करते हैं इस तरके से id लिखा and then हम equal to देते हैं इस तरके से and then one लिखते है हमें इहां पर equal to निए देना हमें इहां पर इस तरके से एक basically column देना vertical double dots एक की निचे एक ठीक है तो इस तरीके से अगर आप करते हो तो यह आपका बन जाता है guys what यह आपका कहलाता है एक object so this is how you can create objects in JavaScript simple and मेरे पास एक और example भी है वो भी मैं रखना चाहूंगा and this is a person का example जहां पर name is Vinod age is 30 is student को मैंने false का रखा है grid के अंदर मैंने एक function को define कर दिया यहां पर तो आप देख सकते हो कि यह जो एक particular part आपको दिख रहा है यह आपका कहलाता है what method यह क्या है guys आपका एक method कहलाता है मैंने क्या कहा था आपसे कि object एक ऐसा versatile variable आप इसको कह सकते हो तो जहां पर आप देख सकते हो कि आपने string को store की आप एक number को store कर रहे हो आप एक boolean value को store कर रहे इवेन आप एक function को ही store कर दिया आपने तो यहां पर चलता हूं and here we have one more person वाला object अब यहां पर अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहां पर यह वाला एक condition जो आपको दिख रहे है यह देखो थोड़ा सा weird नहीं लग रहा आपको यह जहां पर is and then आपको एक single quote and then we have this student तो यह हम कर सकते है बट जब हम इस तरीके से अगर value pass कर देना basically value नहीं यह आपका key कहलाता है तो इस तरीके के data को हमें अगर access करना रहा तो हम कैसे कर सकते हो थोई दिर में देखते बट हाँ आप इस तरीके से कर सकते हो and already मैंने आपको बता था अगर आपको single quote use करना है तो आप यहां पे भी single and then यहां पे आप single इस तरीके से नहीं लिख सकते हो फिर यह आपको error आता है तो अगर आपको यहां पे single चीए तो आपको guys यहां पर double quote इस तरीके से करना ही पड़ेगा and else अगर यहां पे double quote चीए तो फिर हो काम नहीं करेगा तो आप forward slash इस तरीके से add कर सकते हो तो यह सारी चीजे है जो हम already पढ़ चुके है तो वह देखो आप यहां पे देदेरे काम आ रहा है अगर मैं यहां पे grid कर देता इस तरीके से है ना तब आपको लगता है यह यह तो बहुत simple सा function हम already देख चुके इसको मैंने हटा दी now it becomes your anonymous function and उसको मैंने एक variable में assign कर दी so now यह जो ग्रीट है वो मेरे एक variable ना मेरा अब वो एक method बन चुका है so कहिनके आप यह कह सकते हो अगर normal आप function निउस करते हो तब हम उसको क्या बोलेंगे function but अगर आप object उस कर तो वही function आपका method कहलाता है I hope आप समझ गये so now यह जो ग्रीट है यह आपका एक method है simple object की दुनिया में function को आप method कहो तो यह ज्यादा बेटर रहेगा ठीक है yeah this is it alright तो अब हम यहाँ पर चलते हो तो access the properties obviously यह आपकी key value pair है ना let's say मुझे name से यह person का तो उसको मैं कैसे get कर सकता हूं and we can access properties by using the dot notation or by using the square brackets notation so square brackets की पीछे का क्या reason है मैं आपको बताता हूं and let's say we have a console dot log so person dot automatic a यह जाते है copy यह पर मैं चलता हूं person dot let's go with the name control s save में यह पर चलता हूं इसको clean करता हूं फिर से run करता हूं तो आप देखो 30 and then Vinod मुझे बारा बारा है हां क्या हो अगर मैं फिर से इसको copy करो and we have is student right तो मैं यहां पर चलता हूं तो यह मेरा काम करेगा perfectly अगर आप ध्यान से देखोगे तो यह मुझे बराबर false value दे रहा है but वहीं अगर यह वाला object को मैं अगर comment out कर दूं and इस वाले objects को अगर मैं आपके समक्स रख दूं तो यहां पर तो कुछ data इस तरीकी से दिखाई दे रहा है यह जिसके अंदर special characters add हो गया तो वह अगर मैं ऐसे करने जाँगा तो देखो मुझे error आ रहा है मुझे error आ गया तो उसके लिए ही आप देख सकते हैं we have one more तरीका and that is your square bracket notation तो अब हम क्या करेंगे instead of this dot we will use square bracket and हाँ एतना याद रखना कि square bracket के अंदर आपको इसको as a string यह as a string pass करना पड़ेगा यह काम करते हैं चलो पहले इसको run करके दिखा तो यह आपका काम करेगा ठीक है इसको कोई बड़ी बात नहीं है यह आपका मज़े से चलेगा and false value आ रहा है क्यों क्योंकि हमने और फॉल्स वैल्यू दी है लेकिन क्या हो कि अकर यहां पर भी मैं अकर single coat use कर दू तो नहीं यह काम नहीं करेगा देखो error आ रहा है ठीक है क्या हो अगर मैं back tick use करूं ठीक है मैं यहां पर clean करता हूं चलो तो यह भी काम कर रहा है तो I think guys you can go with back tick जिससे आपको जंजट नहीं होगा कि अगर single coat है तो बाहर में double coat use कर लेता हूं अगर double coat है तो बाहर में single coat use कर लेता हूं उस जंजर से बच जाओगा अगर आप simple इस तरगे से back tick use करते हो template literal समने पड़ी थी right and I hope आपको बहुत अच्छा example मिल गया जिससे आप आपको यह पता चल चुका कि square bracket बहुत ज्यादा handy है by the way यह जो name होला पार्ट था ना इसको भी आप square bracket की मदद से कर सकते थे बट हाँ अब यहाँ पे problem आएगा and that is कि आपको error आने वाला क्योंकि name is not defined बोलेगा आपको यहाँ पे कुछ भी करके वह ना एक as a string के अंदर पास करना पड़ता है तो कहीने के ऐसा लग रहा है कि मैं सिर्फ name की नेम पास कर रहा हूं बट यहाँ पर आप देखो कि नहीं वह काम ही नहीं कर रहा है like name is not defined एक काम करते क्यों ना अगर मैं फिर से यहाँ पर यह भी उस करूं तो आप देख सकते हो कि आपको special characters मिलता हो तो एक अलग बात लेकिन हाँ अगर आप यह यूज कर रहे हो तो आपको data आ रहा है आप एक काम करता हूं आपका काम होना चाहिए था कि आप देख रहे हो कि नहीं में एक बाइस double code देख लेता हूं एक बार मैं back tick के थुरू भी देख लेता आप मैं अगर यह करता हूं तो भी मुझे आ रहा है तो फिर एक सेकंड गाइस बाइदा वे मुझे आ रहा है यह data for some reason उससे में कुछ हुआ होगा बट यह चाहिए double code ओ, single code ओ यह back tick को आपको data आता है this is it तो इसको मैं हटाता हूं now adding and modifying of properties अब आपको add करना है and then आपको modify करना है तो हम कैसे कर सकते है so guys यहाँ पे भी आपको person.notation use करना है and अब देख सकते हूं यहाँ पे job करके कोई भी property नहीं करके कोई भी key वाली जो key है या value तो आप कहाँ से होगा but वो property नहीं है इसके अंदर जो job करके property नहीं let's say we have this name we have this age we have this grid लेकिन job इसके अंदर नहीं है अब मुझे let's say job add करना है इसके अंदर तो वो object का नाम dot operator आपको यूज्स करना होगा and then यहाँ पर अब यहाँ पर ना आपको इस तर्गी से नहीं करना है यहाँ पर बाहर कर हो ना अब इक्वल्टी उसकर सकते हो and मैं लिख देता हूं month stack developer लिख वेब डेवल लिख देता हूं and फिर से आप person.age हाला कि 30 हुँ है लेकिन 18 साल लिख देता हूं क्या जा रहे है ना यहाँ सो मैं यहाँ पर चलता हूं console.log and then मैं आप objects नहीं मेरा जो यह person है उसको को मैं call कर देता हूं तो इसको मैं हटा रहा हूं सी आप बहुत क्लिए लिए देख सकते हो कि एज जो है मेरा आप 18 हो गई अभी थ्वी देर पहले मैंने modify कर दिया and job मेरे पास पहले property नहीं थी बट वो भी अब यहां पे add हो गया at the end में तो इस तरीके से है guys आप basically manipulate कर सकते हो objects के साथ and साथी साथ यह जो पार्ट है इसको एक और तरीके से लिख सकते थे इसी कोई में copy करता हूं paste instead of this dot you can use square bracket notation here also अगर आप यह भी करते हो इसको मैं comment कर देता हूं एक काम करता हूं मैं आप यहां पर i think 20 better रहेगा तो इस तरीके से में कर देता हूं and अब मैं इसको रन करता हूं तो अब आप देखोगे कि यहां पर मुझे कुछ तो इस तरीके से दिखाई दे रहा है कि नहीं कुछ तो गड़वड हुआ हैं आप एंड आपको मालूम है कि क्या गड़वड हुआ है वह राइट जब हम square bracket यूज करते हैं डारेक्ली हम वेरेवल पास नहीं कर सकते हैं आपको double quote single quote के अंदर रखना ही पड़ेगा इन्धी आपका वो जो objective वो तो मिली गया लेकिन साथ इसाथ जो age की value थी from 18 अबो 20 में convert हो गई है तो मतलब आप इधर dot notation का use कर सकते हो और else you can go with square brackets and don't forget to add double quote single quote या जो भी आपका वो back tick था ठीक है या this is it and one more thing इसमें भी आप इस तरीके से इसको भी कर सकते थे बाइद वे ठीक है इ क्या हो अगर यह मैं हटा दूँ क्या फिर से काम करेगा नहीं error रहेगा ठीक है या जो भी हो तो आप देख रहे हो गाइस even में जब आपको सिखा रहा हूं मैं खुद से भी उसको like करने अटपटा साथ करने की कोशिस करों ताकि हाँ ठीक है यह करता तो यह होता तो यह नह आ रहा हूं आपने एक चीस नोटिस किया या नहीं पाता नहीं बट अगर आप ध्यान से देखोगे here we have this grid method जिसके अंदर मुझे value आई ही नहीं रहा है तब से आपने notice कि नहीं लेकिन हमें एक बार भी grid के अंदर जो हमने function पास की उसकी value हमें मिली नहीं रही है तो उसकी पीछे का भी एक region है and अब हम वही देखेंगे कि methods object के अंदर जो methods होते है अगर उनको आपको access करना हो तो हम कैसे करेंगे देखो object को अगर access करना तो directly मैं person लिख दूँगा मुझे सारा data आ जाएगा लेकिन अगर इस function को मुझे call करना है basically method को अगर मुझे call करना है then आपका जो object होगा dot obviously आपको मालूम है and then आपको उस method को call करना है object name dot उस function का नाम so what you can do is console.log वो जो भी आपका person dot आपका great method ठीक है अब by the way function को जब हम call करते है तो हम कुछ वो इस तरीके से call करते है but क्या हो अगर मैं directly greet as it is लिख दूँ and then मैं इसको call करो तो देखो मुझे क्या आ रहा guys function है ये बोलके मुझे बस message आ गया तो इसका मादलब ये कि ये आपका आपको पता चला दो it's a method but ये आपका एक function ही है and function को call करने के लिए we need to add this parenthesis ठीक है अब इसको मैं clean करता हूं I mean run करता हूं and boom guys see अब आप देख सकते हो welcome to world best एक second मैंने css course क्यों लिखा हुआ है यहां पर welcome to world best I mean ये भी चाहता है कि css video आप देखो अभी तक अगर आपने नहीं देखा है तो है ना so it's a javascript course and okay one more thing by default तो मैं console करी रहा हूं and that's why मैं कुछ return नहीं कर रहा हूं पर तो इसलिए मुझे यहां पर undefined आगिया ठीक है तो इसका simple मतलब है इदर आप यहां का console हटा के return करो या तो आप एक काम कर सकते हो कि इसको console से अटाओ फिर ताकि आपको वह undefined वाली value ना आए तो मैं यहां पर चलता हूं run करता हूं तो आप मुझे बराबर welcome to world-based javascript course आगिया तो object के अंदर अगर कोई method हो तो उसको अगर आपको call करना हो या access करना हो then we can go with this style yeah this is it now we can add a dynamic कहां गया keys in an object ठीक है वह हम कैसे कर सकते देखों so we have one more property over here property बोल रहा हूं एक object student object ठीक है so एक id type है we have this name age student है या नहीं and then again we have this particular method जिसके अंदर अगर आप धियान से देखोगे so hey my id type basically यह वाली जो value है sorry my id type तो फिलाल अभी ही आएगा is student and then आप देख सकते हूं यहां पर square bracket वाला जो notation है उसको मैंने use की हुई है तो यहां पर आपना थोड़ी देर के लिए ठंडे दिमाग से सोचिए कि क्या output आ सकता है so I hope guys आपने सोच लिया होगा ठीक है मैं एक काम करता हूं so student dot we have this great method obviously method को ऐसे को तो call करेंगे तो अगर मैं यहां पर चलता हूं ओ आप देख सकते हूं कि student dot s name । id type is not defined बता रहा है id type is not defined तो यहां पर क्या होड़ा मैं आपको बता तो basically हम ना dynamic keys को आड़ कर सकते तो यहां पर यह जो id type इसका क्या मतलब होता है I mean dynamic key का क्या मतलब होता है इसका मतलब होता है कि यह student as name basically student name vinod होसकता है की इसका यह जो आईड की जो वैल्यू है वो सेम है बत यह जो आईड का टाइप लना वो डिष An easy अउ eleAY होसकता है यह उसका छाए यह सकता है उसका द्राइविग लैसेंस Hoe सकते है इसकाрий राध काा यह कंपटी का आईडी हो सकता तो मेभी उसके different different id है उसके पास different different id के type हो but value same हो and मुझे वो different different id के type को यहाँ पे एक अलग सा key value pair में मुझे store ना करके रखना हो तब नहीं हम यह dynamic वाला जो funda है उसको अपना सकते है believe me यह react में तो बहुत काम आता है जहाँ पे same property का नाम हो लेकिन different different values हो तो वहाँ पे भी बहुत ही ज्यादा काम आता है कैसे मैं आपको बताता हूं let यह जो id type जो दिख रहा है मैं बोल देता हूं कि मेरा यह जो student object है फिलाल यह जो मेरा id type है वो है student id वो क्या student id है ठीक है this is it अब यह जो id type student id है मैंने बोल तो दिया मुझे इसको string बनाना पड़ेगा अब मुझे किसी तरी किसी यह id type में यह जो भी value है वो मुझे यहाँ पर पास करना है तो कहीं न कहीं आप यह समझ लो कि मैं यह लिखने की कोशिश कर रहा हूं मैं directly अगर यह लिखता हूं तो भी मेरा यह काम करता बट यह dynamic नहीं है कल के दिन लेट से सेम इसी object को मुझे call करना है लेकिन as a college id के लिए तो college id के लिए मुझे फिर से क्या करना पड़ेगा इसको हटा के मुझे college id बनाना पड़ेगा नहीं मुझे फिर students ही है तो आप समझ रहें कि एक ऐसी field है मेरे पास एक ऐसी property है या एक ऐसी key है जिसकी different different value है I mean different different नाम है बट उसकी value same है फिलाल इस case में तो वहां पे आप यह dynamic की यूश कर सकते हो तो अब भी मुझे अब इसको अगर dynamic बनाना हो तो यह interview में आपसे पूछ सकते है object के अंदर किसी भी key को अगर आपको dynamic बनाना हो then go with square bracket notation this is it now just because of this square bracket यह आपका dynamic की बन चुका है तो अब यहाँ पे यह आई-टाइप का basically आपका यह जो student ID वो यहाँ पी उसकी value आ चुका होता है ठीक है this is it तो इसलिए अब अगर मैं यह जो ID type इस तरह की से call कर रहा हो तो मुझे यह वाली जो value student ID वो मिलने वाली है student के अंदर यह जो डिट्टो मैंने IJTS copy paste कर दी so my ID type is student का यह जो भी value होगा यह यह जो इतना है वो मुझे मिलने वाला है समझ रहे हो student मैं अगर इसको मैं call करता हूँ obviously call कर गो तो आपको वो उसकी value आएगी न तो यह आपका इस तरह की से काम करता है and मैं इसको clean कर देता हूँ अब आप बहुत किलिए लिए देख सकते हो तो आप देखो कि ऊपर तो आपको student idea बठाँ आपको यहाँ पर college idea आगे तो यह है आपकी dynamic key जो कि आगे बहुत काम आएगा ठीक है yeah this is it so I hope आपको यह पता चल गया कि अगर आप इस तरह किसी square bracket use करते हो तो वह आपका dynamic key का भी काम कर रहा है तो object में यह जो square bracket notation यह बहुत useful है by the way yeah so यह मेरा काम हो गया है and use case तो आप देख सेकते हों कि we have a use case that is when we want to get the user name and values in react जब भी आपको यह registration form यह login form पे काम कर रहे हो तो name एक ऐसा attribute होता है हमारे input element में जहां पे name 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 हर जगे होता है तो अगर name को में dynamic बना दो तो उसका different values मुझे automatic आता रहेगा उसके लिए आपको react देखना बड़ेगा by the way इसके बाद देख लिजे आराम से so we have this data modeling में भी यह आपका object काम आता है obviously object data modeling में काम आएगा data modeling का क्या मतलब होता है कि कोई भी एक ऐसा object है जिसको आप visual representation के थुरू दिखाना चाहते हो including उसकी जितनी भी properties है उसकी जितनी भी होते है जो good points है या जो negative points है उन सब को अगर आपको दिखाना हो एक ही जगे पे तो महां पे हम object का उसका यूज कर सकते हैं यह ऐसा process है अप रिटिग विजुल रप्रेजेंटेशन आप इधर अ whole information system और a parts of its communicate connection between data points and then structure the goal is to illustrate the types of data used and stored within the system the relationship among this data types the ways the data can be grouped and organized and its format अचोड़ो उसको जो भी हो but at least आप समझ गए कहने के मतलब है कि लेट से हम एक अगर कार की बात करते है लेट सब्सक्राइब करते हैं ठीक है मुझे अगर उसके बारे में एक object बनाना हो basically data modeling करना हो तो में एक car object बनाऊंगा जिसमें उसका brand यह है model उसका Camry year 2022 start function इस तरीकी से stop आप समझ रहो जहां पे आप उस car की जो properties और जो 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 उसके function से start break कर सकते है accelerate and all या maybe automatic हो या self start हो तो वो सारे चीजों को आप यहां पर define करके एक object के अंदर दिखा रहे हो कि यह उसका प्लस पॉइंट या negative पॉइंट तो data modeling का मतलब यही है कोई एक real world entities को आपका उसका properties दिखाना एकदम अच्छी तरीके से तो भी आप object का use कर सकते हो ठीक है या now we have this interview question and believe me यह बहुत ही ज्याद important is the difference between pass by value and then pass by reference तो क्या होता है ठीक है मैं आपको बताता हो देखिए मेरे पास एक simple सा example है that is कि let's say we have this a की value is 10 मैं एक function call कर रहा हूं modify value जिसके अंदर मैंने argument pass कर दिए that is a and that a is nothing but यह वाला आपका a का variable तो कहीं है कहीं मैं अब a के मैं क्या value pass कर रहा हूं 10 की value pass कर दे रहा हूं मैंने यहां पर function को क्या की मैंने यहां पर function को किया defined जहां पर मैंने as a parameter उसको access की and मैंने यह बोला कि भाई तेरी यह जो x है उसकी value को मैं 20 करना चाहूंगा तो मैं basically वो जो value उसको modify कर रहा हूं मैं ठीक है तो अब अगर मैं इस function को call करता हूं जो कि मैं कर रहा हूं and मैं console करता हूं तो मुझे क्या value आईगी and अब यह जो a की value थी उसमें मुझे क्या मिलेगा ठीक है इसको मैं clean करता हूं इसको मैं hit करता हूं तो आप बहुत clearly देख सकते हो guys कि यहाँ पर अगर मैं आपको दिखा हूं तो यह वाला जो part दिख रहा है यह जो 20 वो मुझे इसके through मिल रहा है that is इस function को मैंने call की जिसमें मैंने यह a की value pass की थी जिसकी value 10 थी बट मैंने update करके उसको 20 कर दिया तो यहाँ पर 10 आया मुझे अब यह देखना था कि मैंने यह a की value को 20 बना दी थी क्या मेरा यह जो original a की value थी वो भी कहीं change तो नहीं हो गया जो करना कर मेरा जो original copy तो मेरे पास ही है कुछ नहीं बिगने बिगने वाला मेरा तो this is called your pass by value जहां पर आपसे value pass कर रहे हो copy वाली खत्म देखो ना when passing by value a copy of the primitive value primitive data types हमने पड़ी थी राइट आपका यह number string boolean and all is created and passed to the function or assign to a variable and any changes made to the copy do not affect the original value simple हम क्या करे copy of primitive value pass करें simple ठीक है यह आपको पता चलिए चलो ठीक है बट हम क्या पढ़ रहे हम पढ़ रहे है object and जब हम object को copy करते so is it gonna be a pass by value और a pass by reference यादे मैं हर बार कितनी बार बोलता हूँ कि हम reference pass कर रहे हम reference pass कर रहे हम reference pass कर रहे मुझे reference चाहिए उसका मैंने जब भी मैं home का get करने जाता हूँ क्योंकि reference का मतलब ही यह होता है कि जो मेरा original data है मैं directly उसको get कर रहा हूँ तब ही तो मैं अगर delete या remove या dot inner text लिखता हूँ तो मेरा original data ही change हो जाता है समझे रहे हो that's why pass by reference में क्या होता है कि when passing by reference a reference to the memory locations of the object is passed to the function or assign to a variable any changes made to the object through this reference will affect the original object कहने का मतलब यह है कि जब भी आप object को अगर किसी को assign करते हो चाहिए कोई variable को करो या कोई function को करो तब आपना कोई copy या directly उसकी value आप पास नहीं करो आप क्या करें उसका जो actual reference है basically उसका जो address है जो memory में जहां पे भी stored हो है उसका जो actual address है वही आप directly उसको pass कर दे रहे हो मतलब मैं आपको बताता हूं मतलब क्या होता है यहां पिसले मेरे पास एक animation है ध्यान से देखना यह देख रहे हो यह एक ऐसा room है जिसको किसी एक बंदे ने बनाया लेकिन सबने बोला क्या मुझे इसका access मिल सकता है क्या मैं इसको यूज कर सकता हूं तो वह बंदे ने क्या गया कि गाइस उसका copy देने के बंदे जो घर का address जो main key है वही दे दिया तो बंदा आप क्या कर रहा है डारेक घर के अंदर आपका actual location है memory में वह आप pass कर दे रहे हो एक simple example मैंने दिखाया है कि एक रूम मतलब अब एक ही रूम में पांच लोक रहेंगे तो कुछ भी changes होगा बाकी चार को effect करने वाला है बट वहीं अगर हम pass by value की बात करते तो pass by value में क्या होगा कि हर एक के पास अपना खुद का एक copy रहेगा तो यह एक लड़का है जो अपने घर में पढ़ रहा है यह सिर्फ PC का ही घर है कोई आगर आपको I mean कोई दूसरा बंद आके बोलता है कि मुझे या तेरा बहुत पसंद आया मुझे भी से बैट के करने तो वह अपने दोस्त को यही रूम पे भाई आजा मेरे साथ बैट नहीं वह यह नहीं करेगा वह इसका एक कॉपी दे देगा मालब डिट्टो जैसा यह रूम दिखाई देता उसके लिए एक रूम हो दे देगा जहां पे अकेला वह बैटने वाला है तो वह अपने रूम में कुछ भी चेंज करे ओरिजिनल वाले को कुछ नहीं होगा बट वन इट कमस देगा पस बाइ रेफरेंस आप डार्याटली ओरीजिनल एड्रेस दे दे रहे हो जहां पे वह बंदा आपको अगर चेंज करता तो ओरिजिनल डेटा भी चेंज हो जाता है तो यही है आपका object भी आपका pass by reference के case में आता है जहां पे आप क्या कर रहे हो यह reference to the memory location of the object मतलब object का जो actual में memory location है वो ही आप pass कर दे रहे हो समझ रहे हो तो यह है guys आपका pass by reference and मैं आप आपको दिखाता हूँ let's say we have this codifier and जैसे कि मैंने आपको बता है कि guys हम बहुत जल्द हमारा python online classes start करने वाले if you want to join link नीचे description में दिया है अगर आपको कुछ doubt हो इसके related अगर पूछना हो तो भी हमने अपना contact number दे आप हमें call कर सकते हो हम बात कर सकते हो chances है कि मैं भी call उठा हूँ यह WhatsApp पे में भी आपको reply दे सकता हूँ कुछ भी हो सकता है बट हाँ आप जरूर देखिएगा आपको बहुत अच्छा लगने वाला है ठीक है so यह मैंने एक object बनाया let's see मैंने एक object बनाई मैं एक और object बना लेता हूँ object 1 and equal to मैं object कर देता हूँ ठीक है सो अब अगर मैं यहां पर console.log यह जो मेरा object बने में अगर पास कर दो इसको में रन करता हूँ तो अब आप देख सकते हूँ कि okay मुझे कुछ और किसी दिखाई दे रहा है I guess मैंने यह ज्यादा बैटर रहेगा तो अब आप देख सकते हूँ कि यह जो data आपको दिख रहा है यह मेरा actual में original data ही मुझे यहां पर मिल रहा है basically मैंने object 1 को की मदस से basically object तो यहां पर object 1 ने जो है object की value को copy कर ली simple ठीक है अब मैं क्या करता हूँ object 1 यहाई पर ही चल जाता हूँ so it's object 1 dot let's see जो नाम है ना मैं बोलता हूँ नहीं है मेरे नाम तो थापर टेक्निकल है क्योंकि आप लोग मुझे आज़े थापर टेक्निकल जानते हो बट online की दुनिया में मैं codify के नाम से जाना जाता हूँ ठीक है इस तरह किसे तो अब मैं इसको run कर रहा हूँ ठीक है अब आप देखो कि कोई like कुछ ऐसा unusual नहीं सब एक्दम बाराबार है जहां पर मैंने नाम अब चेंज कर दी बट अब मैं console.log कर रहा हूँ अब मेरा जो original object यहां अब यहां पर मैं आपको मस्त अच्छा सा चीज सिखाता हूँ अभी that is original and मैं concat कर रहा हूँ एक space दे रहा हूँ यहां पर and by the way concat को लिए मैंने कुछ और दबा दिया हूँ वहां पर all right ठीक है इसको मैं clean कर दा हूँ मैं अगर यहां पर चलूँगा तब आप देखना कि इसमें तो मुझे data आ गया but when it comes to my original data मुझे देखो क्या आता है मुझे आता है object object तो यहां पर यह new tricky interview question हो सकता है जो कि अगर आप दिमाख लागाओगे तो easy है समझना क्यूंकि already हम इसको tackle कर चुके तो हुआ क्या like object को मैंने जब एक string के साथ concat करना चाहा तो मुझे यह object object यह array क्यूं मिल गया तो हुआ यह कि जब आप concat करने जाते हो तो जास्क्रिप ने behind the scene क्या कर दिया अच्छा यह एक string है और यह object है तो उसने two string जो एक method है basically उसकी मतब से object को string में convert करना चाहा जिसके चलते आपका यह data कुछ स्थिर्गी से बन गया हो अगर आप यह चाहते हो कि ना भाई मुझ स्थिर्ग करते हैं माइनस करते हैं तो वह string को number में convert कर देता तो यहां पर object जो string में convert हो गया था बट मुझे कोई conversion one version नहीं करना है और इसलिए लिख रहा हूं ताकि मुझे पता चले कि यह जो मेरा object है वह original है अब अगर आप कौमा लिख होगे ना इसकी एक और beauty पता है कि अब आप कौमा लिखते हो तो by default आपको एक space देता है और जो original data है उसमें कोई भी conversion नहीं होता है तो यह याद रखना आप में से बहुत सभी लोग अभी API का data आता होगा तो आप plus use करते होंगे but next time अब आप कौमा use करेगा तो आपका tension ही दूर हो जाएगा यार यह बहुत ह handy है believe me तो अब इसको मैं clean करता हूँ and hit करता हूँ and boom गा इससी अब आप बहुत क्लियली देख सकते हो कि यह तो मेरा चलो वो object one जिसने copy की थी लेकिन जो मेरा original data जो की पहले मेरा नाम codifier था फिर वो था पर technical क्यों हुआ भाई because of pass by reference क्योंकि आप कोई copy या कोई value नहीं दे रहे हो आप directly जहां पे वो आपका object stored हुआ ही इस memory का ही directly address दे दिया आपने I hope आपको पता चलिया होगा इसका let's say यह बंदे का घर था ठीक है and इसकी जो friends थे उनको घर पसंद आया बंदे ने क्या किया guys directly key दे दी आपका आ जाईए तो अब यह क्या करें सब के सब मिलके एक साथ रह रह रहा है अब कोई भी बंदा अगर एक समान भी उठा लिया तो change हो गया ना original creator के घर में तो बस यह ही है कि original key मिल जाए यहाँ पर original जो main memory में जहां stored है उसका access ही मिल गया तो अब वो directly original data के साथ ही खेल रहे थे तो यह है आपका pass by reference यह आपको ध्यान में रखना यह बहुत important है ठीक है and हर जगे use होता है and by the way कि let's say कि अगर आपको यह नहीं चाहिए था इस तरीके से कि मैं अगर copy करता हूँ and मैं अगर उसके थूरु कुछ change करता हूँ तो मेरा जो original object उसमें change नहीं होना चाहिए अगर वो आपक data2 तो यह object.sin is used to copy the properties from one or more sources source objects to a target object कैसे मैं बताता हूँ yeah we have this part copy कर रहा हूँ यहाँ पर मैं आता हूँ ठीक है so यह मेरा एक data था इसने copy कर ली अब यहाँ पर हमें directly copy नहीं कर रहा है इस तरीक से हम क्या करेंगे let new object and इसको equal to करना होगा देखो यह जो properties है या जो भी method है वो object का अपना खुद का है तो आपको object यह जो constructor यह लगेगा ही object लगेगा ही dot उसके अंदर we have this assign यहाँ पर आपका सबसे पहले आता target object target object का मतलब क्या कि जो भी data आपको चाहिए वो इस target वाले object पे आपका store हो जाए गया एक काम करते है मैं चलो फिलाल में यह वाला करके दिखाता हूँ यह आपका target object है जो की मेरा empty object में बना लिया अब यहाँ पर मैं जो भी object पास करूंगा यह मेरा source है तो source वाला बेसिकली source object की जो भी यह values होगी बेसिकली की value पेसिकली पूरा object ही आप समझ लो वो अब इसमें copy हो जाएगी अब कल के दिन अब मैं यह जो object one dot name equal to अगर मैं अब फिर से थापर technical करूं ठीक है थापर technical control and save and फिर से मैं यहाँ पर चलता हूं and by the way sorry object one तो है नहीं new object लिखना पड़ेगा मुझे and कुछ तो गड़बड हो रहा है oh sorry मैं यहाँ पर late नहीं लिख सकता and एक और चीज़ है कि मैं यहाँ पर चलता हूं console.log we have a new object and then again console.log we have this origin लिख देता हूं यहाँ मैं चलो कोई नहीं original comma and then again we have this object ठीक है so yeah तो थुरी दिर पहले तो guys जब मैंने थापा टेक्निकल किया तो मेरा original data भी चेंज हो गया था but क्या इससा में वो चेंज होता है क्या होता है या नि लेट सी है न and okay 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 spelling ही रॉंग है by the way and okay so it's a obj ठीक है obj था वो and boom guys see ध्यान से देखना आप मेरा जो like copy करने को जो मैंने थापा टेक्निकल लिखा वो तो चलो सही है but जो मेरा original data है अब this time we have codifier only तो आपने देखा कि वो जो pass by reference को अगर आप हटाना चाहते हो then you can go with this assigned object या method आप इस तरह किसे कर सकते हो and this is your target and इसको अगर आपको थोड़ा से वेड लग रहा हो तो आप एक काम कर सकते हो let new obj1 equal to as it is रखे इसको copy कर गया यहां पर paste कर सकते थे by the way एक काम करते है क्या होता है let's see हां इसको मैं हटाता हूं refresh करता हूं तो भी मेरा यह काम कर रहा है तो कही न कहीं गाई से बस आपको यह target है कि मलदब इस पे ही data add होता रहेगा आपको लगे एक और object है तो आप एक और जो object था आपका to वह भी आप paste कर दो और इन दोनों की जो value होगी वह इहां पर जाएगी इस तरी किसे ठीक है yeah this is it so यह थे आपके guys pass by value and then pass by reference जो की बहुत ही जादे important है हर programming languages में यह pass by value versus pass by reference पूछा जाते है all right so now we have this comparison by reference अब एक चीज़ जहां से देखना like we have this part object 1 and then object 2 जिसमें दोनों का नाम से में and मैंने एक फिलाल इसको फिलाल में हटा रहा हूं so मैं यहां पर चलता हूं तो मैं एक ternary operator उस करहूं conditional बहुत ही जादा simpler that is is equal एक simple सा में एक variable जिसके अंदर object 1 and then object 2 अगर दोनों equal है तो true value return कर देगा also false value return करेगा तो अब आप मुझे बताईए कि object 1 object है object 2 भी एक object है उसके अंदर दोनों के अंदर एक एक key value pair that is name and then Vinod मतलब सब कुछ सेम है तो मुझे यहां पर क्या output आएगा is it gonna be like true or is it gonna be like false क्या है आप सोचो मुझे बताओ है ना या सी आप देख सकते हुआ कि मुझे कुछ नहीं आए क्योंकि console नहीं किया था मेरे बट मुझे फॉल्स आ रहा है मुझे फॉल्स आ रहा है उसके पीछे का रीजन है कि चाहे आप ऑब्जेक्ट को चाहे डबल कोट्स यूज आ मिन डबल इकोल टू यूज करो या स्ट्रिक इक्वालिटी डैट इस ट्रिपल इकोल टू यूज करो इसको पाश कर देख्यू की अब जाके आप ऑब्जेक्ट वान का वैलिव ना पास करके आप उसका जो ओरिजिनल एड्डरेस मेमरी में उसका जो एक्सेश है वह बैसे का जो रफेरेंस है वह आप आपने इसको पास कर दी क्योंकि दो object and में यह value same था हि इन दोनों का अपना खुट का ड्रय दफ्रेंट ध ऑट挺 के करीक स्वेक्श्री के क्या हो रहा है कि object यहां की मतलब दोनों के दोनों अब एक ही घर को समझ रहे हो दोनों के दोनों अब ये जो घर है उसको रिप्रेजेंट कर रहे है ना क्योंकि में तो यही था तो इसलिए अब इस किस में अगर अब मैं हमारा object 1 and मेरा ये जो object 3 दोनों अगर equal है नहीं अगर वो मैं देखना चाहूं त अब आपको पता चल गया होगा लिखा भी टू अब्जेक्ट्स अरिकोल ओनली इफ दे रिफर तो दा सेम अब्जेक्ट और सेम अब्जेक्ट वो तभी रिफर करेंगी जब हम इस तरीके से वैली उकल टू एक दूसरे को करने वाले है और इंडिपेंडेंट क्योंकि दोनौ अलग-अलग memory space पर जा के यह ठिक है यह यह पाशिवाई वैली पाशिवाई रेफरेंस एंड हमारा यह और एप्जेक्ट किस तरीके से memory स्टोड होता है और क्यों दोनो ऑब्जेक्ट जो की बिलकुल से में फिर वी आपको फॉल्स वैल्यू आती है आपको औब्जेक्ट हो या एरे को स्ट्रिंग में कंवर्ट कर देता है एंड जब आपको वापस रेस्पॉंस देता है सब जो वो तो स्ट्रिंग फॉर्मेट मुनता बाट इन ओरिजिनल पॉर्मेट और सॉर्य इन अब्जेक्ट्स तब उससे में हम पार्स उसकरते हैं कर दी दो आप यहां पर बहुत क्लिए देख सकते हो कि यह तोटली आपका एक औब्जेक्ट है यह एक आपका औब्जेक्ट है बट जैसंडॉट स्ट्रिंग करके मैंने इस औब्जेक्ट को पास कर दी उसके अंदर तो अब जो डेटा मुझे मिल रहा है तो मुझे यह दे दीखते है वर्ट एक मेजर डिफ्रेंस है उन दोनों के बीच में अगर आप ध्यान से देखोगे ऑब्जेक्ट में यह जो स्ट्रिंग है इसमें डबल कोट यूज होता है है ना बेसिकली जहां पर भी उसकी वैल्यू बैसिकली जो वैल्यू है अगर एक स्ट्रिंग है तो ऐसमें डबल कोट से देखो ना सिंगल कोट ना डबल कोट की जो होगा वह एस इजी रहेगा राइट एन जो वैल्यू होगा अगर रहा तो वो डबल कोट के अंदर हमें चाहिए बट वहीं अगर आप देखते हो हमारे जेसन को सो नो मैटर वाट आपका जो की है देखो क्या है वो double quotes के अंदर है दो अगर number होगा तो it's fine number की कोई need नहीं हमें बट जो key है न वो भी आपके double quotes के अंदर है तो यही एक major difference है array and then आपके JSON में आपको अगर interview वाले पूछे कि इन दोनों में से array वाला कौन सा है I mean इन दोनों में object कौन सा है and then JSON कौन सा है तो आपको पता चल जाएगा just a key को देखिएगा अगर key आपके double quotes के अंदर दिख रहे it means वो आपका JSON है and अगर key आपको without double quotes या single quotes दिख रहा वो आपका एक object है क्योंकि array भी आपका I mean फिर से मैं array बोल रहा हूँ क्योंकि object हो या JSON हो दोनों आपको इस तरह के से कलिब्रेसिस के अंदर ही दिखते हैं दो JSON को आप array of an object भी बना सकते हो but still दोनों में difference पाता होना बहुत ही जादा जरूरी था तो यह देखो आपने object को convert कर दी into what? into your string with the help of JSON.stringify अब उसी data को वापस मुझे original data में convert करना रहा I will go with JSON.parse हाला कि हम अल्रेडी देख चुके यह part 1 में फिर भी आप देखो यह आपका string में convert होगी यह उसको JSON.parse से फिर मैंने original object में convert कर दिया तो यह आपको पता चल गया होगा JSON JavaScript Object Notation ठीक है All right, let's check it out हमारा next क्या है So this object ही बहुत ही जाथ important है, believe me So that this keyword refers to the different objects depending on how it is used in an object method this refers to the object object के अंदर अगर आप इस keyword को use करते हो तो वो उसी object को refer कर रहा है अगर along this refers to the global object अगर आप अक्केला लिखे रहे तो वो global object है function के अंदर अगर आप करते हो you know, अगर आप function के अंदर करते हो तो वो आपका एक global object के पास जाता है अगर आप function के अंदर करे हो, but in a strict mode तो वो आपका undefined value आ जाता है अगर आप एक event युसकर रहे हो तो इन इवेंट यह जो दी से इट रिफर्स तो दी एलिमेंट डैट रिसीब यह तो बहुत इन्पोर्टेंट है क्योंकि अगर आपको यहाद दो जब हम इवेंट पढ़ रहे थे तब मैंने आपको दिखाया था कि कैसे आपको हमें पाता चल रहा था कि हमने किसको क्लिक किया तो वहाँ पर भी अगर हम देश लिखते तो किस ऐलिमेंट ने वह इवेंट को रिसीप्ट किया है यह तो लाइक बहुत गैस कर सकते था मिसको इजी लिए जो प्लाइन देन वी आपको प्लाइन देन ब्लाइन यह भी बहुत ज्याद इंप्रोटेंट है और एज बोनस इसको मैंने हमारे पार्ट पर आइड करके रखा हुआ है तो अब हम इनको वान बैवान समझते कि जो इस अब्जेक्ट है इग्जेक्ली यह कैसे काम कर रहा है एंड वी हैब आवर अब्जेक्ट्स ओवर हिर यहाँ पे चलते हैं इंस्पेक्ट कंसोल तो आप देख सेकते हुए कि मैंने इस तरीके से एक फंक्शन बनाया है उसके अंदर खाली इस क्योड को मैंने एड कर दी है एंटर हीट कर तो आप देख सकते हुए कि वो विंडो अब्जेक्ट इस यह विंडो अब्जेक्ट हमने अल्रीड पढ़ आ था कि विंडो के अंदर यह वी हवाब डोम रिखने आप देन्ट बाउम पार अगर आप फंक्शन के अंदर सिर्प इस की एकर करते हो लिगते ओ तब वह आपकी ग्लोब्बल अब्जेक्ट को रिप्र पाता चली गया, alert, blur, यह सब वो सब, इसको मैं अटा रहा हूँ, मैं अगर सिर्फ भी लिखूंगा तो भी वो by default window object को refer कर रहा है, and यहाँ पर लिखा है, देखो, along this refers to the global object, अके लिए अगर उस करते हो, again it represents your global object, तो guys कितनी easily आपको यह वाला point पाता चल गया, and then यह जो point है, यह भी आपको पाता चल गया, अब strict mode में उस करोगे, तो भी वो आप कर सकते हो, JavaScript पे चलता हूँ, so, देखो, use strict लिखना है, defines the code should be executed in strict mode, and at my script version 5 में उसको पताया गया ता, चलो, अची बात है, उससे मतलब नहीं मुझे, yeah, see देखो, example मिल गया, perfect, so, कहने के मतलब क्या होता है, यहाँ पे तो हमने क्या use किया, directly, same जो code में लिखा तो, but this will cause an error, because x is not defined, क्योंकि x ना, तो let है, ना, where है, ना, const है, directly x की value देदी, अगर में use strict नहीं लिखता, तो यह काम कर जाता, JavaScript हमें छूट दे देता है, but use strict mode में, बह बहुत बार ऐसा होता है, कि आप functions को पहले call करते हो, and बाद में जाके उसको नीचे आप define कर रहे होते है, तो वो भी गलत है, like even यह जो part है, function call me, अगर आप इसको call me, पहले function call करोगे, बाद में जाके define करोगे, and use strict mode में यह भी आपको error आने वाला है, fat error function का तो rule ही यह है, कि पहले define करो, बाद में call करो, तो यह बहुत सारी चीज़े हैं जो JavaScript हमें map कर देता है, but जब आप use strict लिखते हो, तो नहीं, जो rule है, वो ही follow होना चाहिए, हंडा ही है, but इस case में फिलाल वो by default हो जा रहा है, कोई नहीं, but आपको यहां पर पता चल गया है, कि आपको वो error देग पर, let's check it out है, तो सबसे पहले एक regular function है, जहां पर एक function के अंदर मैंने आपको दिखा, अगर हम यह करते है, तो unexpected end of input, how object.grit, यह काम करते हैं, यहां पर नहीं नाटक दिखा रहा थोड़ा, क्योंकि this object के साथ बात हो रही है, and global window object उसको मिल नहीं रहा है, but हाँ मैं यहां प क्योंकि यहां पर क्या लिखाता है, if you remember, कि in an object method, this refers to the object, object के अंदर अगर आप this keyword use करते हो, basically object के अंदर जो method, इसके अंदर इस keyword use करते हो, तो वो आपका यह current object है, उसको ही वो refer कर रहा है, it's like आप वापस इस function को call कर रहे हो, that's why आपको वो कुछ इस तरीके से value आगया, चल then, in this example, the great method is defined using the method, shorthand, syntax, all right, method को create करने के different, different तरीके, एक तरीका भी आपने देखा, traditional anonymous function, दूसरा है, method, shorthand, syntax, जहां पर great में आपको आप वो इस तरीके से function, यह सब वो सब लिखने के भी निर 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 निर, function भी आटा दो, यह भी आटा दो, ठीक है, तो यह आपका method, shorth है, अब हाँ, अगर आप इस तरीके से object के अंदर method को define करते हो, and उसमें अगर आप यह this keyword को pass करते हो, then, जब आप object.grid को call करते हो, तब आपको क्या value वो return करता है, let's check it out, मैं यहाँ पर चलता है, enter, hit कर रहा हो, तो देखो, फिर भी वो उसी को ही refer कर रहा है, जो यह अच्छ होता है, ठीक है, कुछ नहीं है, just हमने fat arrow function use कर दिया, अब मैं यहाँ पर चलता हूँ, enter, hit करता हूँ, see, थोड़ी देर पहले, दो case में, तो मुझे बराबर वो जो current object, जिसके अंदर हमने this keyword को use किया था, वो मुझे मिल रहा था, but the moment मैंने fat arrow function use की over here, आप देख सकते हो, इस object से लेना देना नहीं है, strict mode in a function this refers, देखो, function के अंदर this refers to the global object, but आप जब क्या use कर रहे हो, अगर आप इस तरके से fat arrow function use करते हो, तो यह normal function में भी वही है, ठीक है, लेकिन object के अंदर जो method है, उसमें भी अगर आप fat arrow use कर दोगी, तो भी वो आपके window object को refer करेगा, all right, now, यह थे आपके guys, this के different different use cases, hope आपको मजाया होगा, now, we have something called object useful methods, तो यहाँ पे एक चीज़ देखना, कि we have this, एक, अभी हम जो हमारा final project होगा, e-commerce वाला, उसमें हमारा कुछ इस तरके का पहला product का data ऐसा होगा, image का link मैंने फिलाल नहीं रखा यहाँ पे, तो आप बहुत क्लिय देख सकते हुए, कि we have id, name, category and all, यह सब उसम, अब, यह बहुत useful method से जहाँ पे, कल के दिन कोई आपसे यह question पूछे कि यह जो objects, objects के अंदर जितने भी keys है, मुझे सिर्फ उसका data दे वाई, मुझे सिर्फ keys चाहिए, मुझे value से लेना देना नहीं है, तो उस case में आप क्या क product है, वो pass करना होगा, so, इस तरह किसे, ठीक है, अब अगर इसको आप run करोगे, तो देखो guys, मुझे जो data आ रहा है, वो सिर्फ और सिर्फ keys है, id, name, category, brand, price, stock, description, image, यह देखो, brand, price, stock, description and then image, ठीक है, yeah, this is it, इसे को मैं copy करूँ, paste, अब आपको, की नहीं, अब आपको value चाहि देना, object.values, उस object का नाम, अब यह अगर आप करते हो, then अब आपको क्या मिलने वाला है, आपको सिर्फ उसकी जो actual value है, वो मिलने वाली है, laptop, computer, यह जो भी price, stock, उसका description, image वाला part, तो guys, इस तरीके से यह आपका काम करता है, then object.entries, तो object.entries में क्या होता है, कि जो भी object की value है की value pair को एक array में convert कर देता है, and then फिर वो return कर रहा होता है, तो object.entries, entries, and then entries, clean कर देता हो, ध्यान से देखना है, यह देखो, आप देख रहे हो, तो जो मेरी पहली value थी, अब एक चीज़ ध्यान से देखना, ओके, इसको उट आता हूं, यहापर मैं चलता हूं, तो यह वाला जो एक part अगर आप देखोगे, तो एक array बन गया वो, यह वाला जो देखोगे जरा यहाँ पर, एक काम करता हूं, इस तरगी से करूँगा तो ज्यादा बैटर लगेगा, देखो, adjust कि यह क्या है, name and then laptop, simple, right, बट यहीं अगर आप यहाँ देखोगे, तो वही चीज़ ज़स पर प्रोजेक्ट पर काम करोगे, और कहीं ने करें इसका आपको जरूर मिल जागा, don't worry, अब आप यह मत सोचों कि वहीं यह क्या है, क्यों हो आया से, वहाँ नीट पड़ी होगी, तब ही तो बनाया है, यह methods, right, yeah, all right, yeah, यह मेरा काम होगे, now, has own property, यह तो बहुत ही ज़्य मेरा जो product object है, उसके पास is student, यह जो property है या नहीं, obviously, name तो आपको मिल जाएगा, but यह जो is student वो नहीं है, तो यह तो guys, simple ही था, यह, okay था यह, फिर चलते थोड़ा नीचे, object.assign, अब यह guys, I hope आप मुझे इतना इसको deep में बताने की need नहीं, क्योंकि थोई तर पहले ही हमने object.assign पड़ी थी, क्यों, क्योंकि अगर हम object को copy करते है, तो वो pass by reference, basically, वो directly उसकी value ना दखिए, अपना जो actual memory का है, जो address ही दे देता है, जिससे जो भी उसको access कर रहा है, वो original data को convert या change कर सकता है, तो उससे से बचने के लिए हम क्या करते है, we use the object.assign, जहां पर यह जो particular, आपको empty curly braces दिखाई दे रहा है, यह आपका target element है, and then यह जो target, हाला कि नाम गलत लिख दे है, इनोंने यह आपे, कोई बात नहीं, यह काम करता हूँ, इसको फिलाल में हटा देता हूँ, so now, अब आपको बता चलिए, so this is the target one, and then this is the source one, तो यह जो target वाले में, जो भी source का values हो होगे, key value pair, वो इस पे अब add हो जाएगा, दो इसका अपना खुतका है, लेकिन उसके साथ साथ यह भी इस पे अब add हो जाएगा, copy हो जाएगा, इस मनलब समझ रहो ना, तो मैं इहाँ पर हटाता हूँ, अब इसमें आपको एक चीज मस्त सा देखने मिलेगा, that is, इसके अं पेर है, first, we have a second and then we have this third, but in reality अगर आप ध्यान से देखोगे, तो इसके अंदर 2 है, target के अंदर, source के अंदर 2 है, तो कुछ तो 4 होना चाहिता है, यह 3 क्यों है, and B की value target में अल्रेडी जब 2 था, तो जब हमें output मिला तो वो 3 क्यों हो गी है, समझ रहो, target के अंदर B की value 2 थी, source क अंदर B की value 3 थी, तो होता क्या है न, अगर आप target के अंदर, जो source की value को अगर add करना चाहते हो, तो अगर दोनों के अंदर same key मिलता, let's say, दोने के अंदर B भी common हो गया, तो उस समय जो यह target का, जो key value पेरता, उसको source वाला जो है, वो override कर देता है, तो यह जो वले ही, ऐसा न आपका B, वहाँ पे always, जो source का actual data था, वो ही आपको मिलने वाला है, so source का ही, जो भी data है, वो यहाँ पे copy हो जाता है, and अगर key अगर same होता है, तो source वाला override कर देता है, मतलब, एक ही key होने वाला है, वहाँ पे उस particular नाम से, double-double key नहीं होता है, and यह सही भी है, object में कभी double-double नहीं होता, id id नहीं होगा कभी भी, so I hope guys आपको यह पता चल गया होगा, and then object.freeze, तो यह भी बहुत useful है, object.freeze का पता है, क्या काम है, इसका काम यह है, कि हम object को copy करते हैं, modify करते हैं, उसको delete भी कर सकते हैं, by using simple delete हैं, वो मैंने रखा नहीं, but जो भी हो, आपको वो सारी and then उस object का नाम अगर आप pass कर दोगे, तब आप देखना ध्यान से, मैंने उसकी id चेंज कर दी है, लेकिन अगर मैं इसको run करूंगा ना, तो आप देखना यहाँ पे कहीं ना कहीं product, क्या हो गया यह, yeah, sorry, मैं यह जो part है, यह इस तरगी से run नहीं कर सकता, and it's a product only, तो इसको controller save कर रहा हूँ, data तो इसे मिलना चाहिए था, मुझे यह सी data आ गया, बट देखो id मेरा one ही है, यह change नहीं गए, अगर यह मैं नहीं लिखता, and फिर से अगर मैं run करता हूँ, तब आप ध्यान से देखोगे कि मेरी id change हो गई है, बट वहीं अगर मैं freeze, फिर से लिख देता अब इसको बंद करना जरूरी है, तो आप यह freeze कर सकते हो, ठीक है, इसको मैं फिलाल हटा देता हूँ, ओलाट गैस तो फाइनल हम हमारे interview questions पर आज चुके, जहां पर, yeah, here we have this interview questions, simple साय यह, कि we have this target, we have this source, and object.assign, मैं मैंने source अब यह रखा है, target and then source को मैंने इस से पास कर दी, तो मुझे यह बताओ, मेरा यह जो target object है, उसके अंदर मुझे क्या value मिलने वाला है, वीडियो को आप pause करो, चाहिए तो आप खुछ से ट्राइ करो, अपने PC-based code को copy करके, and देखो आपको क्या output आता है, so आईो guys, आपने जरूर सोचा होगा, right, so, मैं बताता हूँ, इसको मै clean करता हूँ, and then मैं अगर run करूँगा, तो वही same output मुझे आने वाला जो थोई देर पहले आता, क्यों, क्योंकि target हमारे पास है, we have this source, तो सबसे पहले जो target आया, एक काम में करता हूँ, अगर let's say मैंने source नहीं लिखा होता हूँ, ठीक है, तो फिलाल जो B की value यहाँ पर 3 है, अगर run करता हूँ, तो मुझे 2 मिलता, finally, मुझे यहाँ पर 2 आ गया था, लेकिन target के बाद फिर मैंने source लिख दिया, फिर जब source की value को वो copy करने लगा, उसने देखा, अरे, B तो यहाँ पर भी है, and source जो है target के बाद है, समझ रहे जो उसके बाद है, इसलिए उसने फिर से B क तो basic सा था, इसलिए कुछ किया नहीं ज्यादा, इस पर, yeah, now, यह अब आपको guys pause करना खुझ से, try कीजए, मेरे साथ साथ, given an object representing a student, okay, इन्होंने एक object दी है, which represents a student data, आपको एक function लिखना है, to add a new subject with its corresponding grade to the student's record, also check if the grades, properties, presents or not, एक तो grades, यह जो, हाला कि method, जो भी चलो, यह जो object है, property, वो present है, यह नि, एक तो यह चेक करना है, दूसरा, यहाँ पर आपको एक और data क्या करना है, add करना है, and already दी हुई कि कुछ आपको इस तरह किसे call करना होगा, see, so here we have this student, okay, so we have this function, अब function की मदद से मुझे यहाँ पर यह कुछ ऐसा हो जाना ची, computer, colon, 92, कुछ यह होना अची अब, समझ रहो, मुझे अब एक function की मदद से यह computer की value, 92, जो हमने यहाँ पर दे रखी, वो मुझे अब यहाँ पर add करानी है, तो अब आप सोचो हम यह कैसे कर सकते है, कैसे कर सकते है, ठीक है, अगर data मुझे एक add करना हो, तो सबसे पहले देखो, guys, अब already, actually मैं तो क कर रखाई है, but फिर भी मैं आपको बताता हूं कि अगर हम first time करते तो कैसे करते है, obviously trial and error कुछ न कुछ करते रहते, so function का नाम, okay, function का नाम तो already दी हुई है, so it's a constant, ठीक है, and तीन तीन value दे रखा है, so we have a student, को मैं as a student ले रहा हूं, we have a subject name and then we have a marks, ठीक है, it's a mark, या marks ही ठीक हा, मुझे एक बार ये देखना है कि ये जो मेरा student है, मुझे मिल के आ रहा है उसमे actual में, so ये दो-दो चीज क्या है, bob age 20, bob age 30, oh sorry, yeah, here we have a student, इसके कारण डबल-डबल data आ रहा था, but yeah, मुझे data आ रहा है, so कही ना कहीं, जो exact data है मुझे मिल रहा है, एक काम करते है, subject के साथ में चलता है, student.subject, एक बार इसको मैं clean करता हूँ, and run करके देखता हूँ, undefined, oh sorry, क्योंकि student.grades, and then subject लिखना पड़ेगा, student.grades, and then subject, फिर भी undefined है, एक काम करता हूँ, equal to marks कर देता हूँ, ठीक है, obviously अगर आपको याद हो, हम ये कर सकते थे, तो अगर मैं यहाँ पे च 92 तो भी आ रहा है, and अब guys आपको न चेक करते रहे ना, कि 92 value QI, अगर मैं फिर से यहाँ चलता हूँ, तब मुझे undefined आता है, क्यों, क्योंकि ये जो subject वो है, आपका computer, and computer तो यहाँ पर हमने defined ही नहीं किया है, जब हमने उसको defined नहीं किया, तो उसकी value तो undefined आनी ही है, ठ मतलब मैं जब दिखा रहा हूँ, कि अगर हम first time करते तो कैसे कर रहे होते है, but अभी जो इन्होंने कहा था, आप हम उसको अच्छे से कर लेते, चलो ठीक है, अब मैं directly करता हूँ, पहले तो बोला, check if the grade property is present or not, कि grade वाली जो property वो present है या नहीं, if अगर student के अंदर ये जो grades है अगर वो present नहीं है, तो मैं क्या करूँगा, मेरा ये जो student.grades है, उसको मैं create कर रहा हूँ, खतम, अगर present नहीं है, तो मैं उसको add कर रहा हूँ, थाकि मेरे को ये जो भी user ने value दी है, subject and then उसका marks, at least वो तो मैं add कर सकूँ, and then मैं अब बस इतना करूँगा, return, मुझे पता चल अगर मैं simple इतना भी link देता हूँ, तो मेरा काम हुई रहा है वो तो, ये जो data मैं यहाँ पर रख रहा हूँ, will be equal to my marks, ठीक है, इसकी मुझे need नहीं है, this is it, अब मैं इसको console कर सकता हूँ, अगर ये मैं करता हूँ, यहाँ पर run कर रहा हूँ, तो मेरा काम हो गया, मुझे subject, देखो मेरा काम हो चुका है, it's just कि मुझे यहाँ पर subject 92 आगया, तो मतलब मैं ये dot notation उसे नहीं कर सकता, मुझे यहाँ पर square bracket उसको करना पड़ेगा, अब अगर इसको मैं run करता हूँ, and यहाँ पर लेके चलता हूँ, boom guys, see, मेरा काम हो गया, आप देख सकते हो, बहुत किलि लेकिन हमें value undefined आ रही थी, लेकिन जब मैंने एक code लिखा मुझे value 92 आ रही थी, तो मैंने उसको return कर दिया, और मेरा काम हो गया, simple, right, तो guys, यह है तरीका आपका करने का, just initial मैं आपको करते रहना, उपर नीचे करके देखना है कि हाँ, क्या हम इसके साथ कर सकते हैं, all right, अ अब एक और question आया, देखो जहां से, write a function that compares two objects to determine if they have the same properties or values, यह भी बहुत awesome example है guys, बहुत, मतलब बहुत important है यह, कि अब आपको ना क्या करना है, compare करना है, क्या दो objects का same properties and values है या नहीं, समझ रहे हो, हम दो object को कभी भी equal करेंगे, कभी नहीं आने वाला, लेकिन question इन्हों ने गुमा दिया, गुमा की क्या बोला है, कि object a और object b equal हो, उससे मतलब नहीं है, आपको यह चेक करना है, कि object a के अंदर जो key and then value है, and then object b के अंदर जो key and then value है, क्या वो same है या नहीं, समझ रहे हो, कि अब हमें individually, name alias, name alias, name alias, name alias, age 26, age 25, तो हमें individually, एक एक को compare कराना होगा, पहले इस name को इन तीनों से compare करना है, फिर इस age को इन तीनों से compare करना है, इस city को इन तीनों से compare करके देखना है, कि कहीं इन तीनों में city करके कोई property है या नहीं, अगर है तो क्या उसकी values से match होती है या नहीं, तो अब हमें थोड़ा लंबा प्रोसेस लगने वाला है, अब ग तो वहीं सेम चीज़ मुझे अबजेक्ट के साथ करना पड़ेगा कि first value को मुझे इन तीनों से compare कंड है क्या यह है या नहीं second वाले को फिर से इन तीनों के साथ करना है ठंड वाले को फिर से इन ती болे के dear 溥 यूं खारते रहना कि को compare करना है value को compare करना है तो different different तरीके है, मैंने इसको, I guess, एक, दो, तीन, मैंने भी इसको तिन तरीके से compare गया था, ठीक है, जिसमें से मेरे जो पहला वाला था ना, मैं खुद पागल हो गया था कि मैंने इतना follow up लगा दिया था उस पर, बट लेटर रॉन जैसे जैसे मैं second पे गया फिर मैं थोड़ा और चान बिन की क्या इसको मैं और overcome कर सकता हूं फिर पता चला है यार बहुत easily कर सकते हैं हमें like इतना deep में जाने की needy नहीं थी मैं आपको बतातो कैसे करना है मैं directly third वाला बाता रहा हूं क्योंकि मैं आपको first वाला बाता नहीं गया फिर second वाला फिर third वाला फिर तो time लग जाएगा तो directly जो third जो best मुझे लागा basically मैंने तो तीन ही तरीकी किये तो उस तीनों में मुझे जो best लागा बाकी जो होंगे वो साइद और better कर दे इससे you know मतलब genius लोगों की भी कमी तो है नहीं तो मैं आपको बतातो कैसे करना है compare करना है and by default पहले सी फंक्शन दे रखाया इस तरीकी से object A and then object B तो यहाँ पर चलते है and two arguments दे रखाया तो यहाँ पर ले लेते हम दो arguments let's go with x क्या x लेना है object 1 and object 2 ही ले लेते हम भी सबसे पहले तो क्या इन दोनों का अगर length तो सेम ना हो तो मतलब क्यों इतनी ज्यादा मैंनत करना हो सकता है कि किसी एक में गलती से एक एक्स्ट्रा और नेम क्या लिखना country क्या हो कि इन में से किसी एक में एक एक्स्ट्रा फिल्ड हो तो हम एक काम कर सकते थे कि लाइक if return false खत्म अगर उनका यह जो लेंथ है अगर वही इक्वल ने तो पहले भार निकल जाओ नो किसले मैंनत करना समझ रहो अगर कुछ हुआ तो यह सिंपल सा फंडा है इनका अगर लेंथ अगर इक्वल ना तो बाहर निकल जाओ राइट तो अगर इसको अब में रन करूंगा देंखो मुझे अूंधि मुझे अन डिफाइन डारहा है यह किस्तों मैं अन पर चलता भी वाहां console.log मैं अ हई इसको मैं किल मैं लॉत है । हम थेख़ो मुझे अन डिफाइन डिफ inacёт यह कभी चलेगा म्धि00 नहीं यह कभी चलना ज Hazy ऑलम को कि is an object, string is an object, everything is an object. And क्यों हम array like object बोलते हैं, क्यों हम किसी भी चीज को object बोलते हैं, क्यों कि उसमें length property होती है, and वो iterable होती है, मतलब हम उसमें for-up loop use कर सकते हैं. And the best part ये है, कि हम object में ये दोनों चीज नहीं कर सकते. मतलब किसी दूसरे चीज को ये बताना कि ये object है, क्या prove है तेरे पास? मेरे पास length property है, मेरे पास for-up loop है. लेकिन जो खुद object है, वो उसके पास ना length property है, ना for-up loop है. मतलब ये, मतलब मैंने बहुत सोचा, इसके उपर सोचा, क्या सोचना, मैंने थोड़ी बनाया था है, बट मैंने search की and मुझे क्या पता चला, ये जानभूच के बनाया, क्यूंकि अगर कोई ये claim कर रहा है कि मैं object हूँ, है ना, तो उसके लिए उन्होंने बोला कि ठीक है, तेरे पास for-up loop होना चाहिए, तेरे पास length property होनी चाहिए, और index की मदद से, basically हम उसकी जो property उसको access कर सकते है, ये भी एक point है, index की मदद से, ठीक है, बट अगर object को भी अगर हम वो same property दे देंगे, तो फिर वो तो, मतलब, differentiate नहीं हो आना, तो इसलिए, भाई, ये object है, इसलिए उन्होंने इसको length and then वो property ही नहीं दी, अपना index वाला, तो ये ही, मतलब, just object को unique दिखाने के लिए, उन्होंने वो property नहीं दिया, simple, परना कितना easy हो जाता है मेरे लिए कि object.length क्योंकि obviously मुझे दिख रहा है कि यहाँ पर total 3 है, यहाँ पर total 4 मेरे पास values थी, basically properties थी, बट ये काम नहीं करता है, बट अब इसके alternate हम क्या कर सकते है, इसके alternate में हम क्या कर सकते है, तो वो अब हमें सोचना है, तो मैं आपको बता तो, इस alternate से हमारे पास and that is if you remember, हमारे पास keys है, हमारे पास values है, right, तो ध्यान से दिखने, let o1 equal to, मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर we have a object dot keys, जिसके अंदर में यह, मेरा जो obj1 वो पास कर रहा हूँ, let o2, है न, क्यूंकि मुझे length तो चेक कर नहीं है, मुझे ज्यादा जंजटनी चीज initial phase में, keys and then obj2 इस तरी के से, ठीक है, yeah this is it, अब मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ, मैं यह जो एक second console dot log o1 दिखा दे तो हम पहले जल्दी से आपको, हलाकि आपको मालूम है यह, क्या output आने वाला है, see, मुझे इस तरी के से data आएगा, name a city and then undefined, oh basically last में console कर रहे है न, and दूसरे वाले में, name, agent and city, double double console कहां से आ रहा है, oh my god, sorry, इसके तो मुझे कोई need है नहीं, and for that, obviously मुझे यह लगे गई, लगेगा, कुछ कर नहीं सकते उसका भी, तो अब मुझे एक आगे, name, agent and city, वहीं अब अगर मैं, यहाँ पे o1 के बदले o2 कर देता तब आप देखो, name, agent and city and साथ में मैं को country भी आ रहा है, यह क्या है, एक array है, समझ रहे हो, यह क्या है, आपका एक array है, जिसके अंदर मुझे value आ चुकी है, अब मैं इन arrow को तो compare कर सकता हूँ, अब if, यही same code, copy and comment, instead of this, obj1 यह फालतू का लंबा चाओड़ा, let's go with o1, let's go with o to, khattam, and यहाँ पर लिख दिजिए, the keys are not same, अब अगर इसको मैं हटा रहा हूँ, and boom, I see, the keys are not same and then false, wow, कितनी एजी लिए हमने यह कर लिया है, but यह easy नहीं था, क्योंकि, let's say अब अगर country ना हो, new york के बदले, new pork को, I guess, चलता है, it's fine, foreign मैं बहुत खाते इसे, but yeah, मैंने यह अब फिर भी अगर इसको मैं रन करता हूँ, फिर मुझे यहाँ पर undefined आ रहा है, दो मुझे यहाँ पर false आ रहा था, but मुझे यहाँ पर undefined आ रहा है, and कही न कहीं वो जो है, मतलब यह true हो चुका है, क्योंकि वो इसके अंदर गया ही नहीं, क्योंकि length दोनों की अब equal है, समझ रहे होते हैं, यहाँ पर गड़ बड़ होगा, हमारा function काम नहीं कर, अब मुझे अगर दोनों का length same है, तो आप मुझे उनकी values को भी check करना होगा, क्या values same है उनका, हाला कि मुझे यह ना भी लिखता तो भी चलता है, क्योंकि I just realized age difference है यहाँ पर, ठीक है, तो इसको मैं कर सकते कैसे, for, if you remember, let key of our o1, अगर मैं for off use करता हूँ, तो मुझे उसका value आता है, ठीक है, तो मैं यहाँ पर करता हूँ, मेरा console.log, and here we have a o1, and then we have this square bracket, if you remember, and मैं यहाँ पर key use कर सकता हूँ, तो मैं अब यहाँ पर चलता हूँ, undefined, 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 क्यों भई? object 1, जो है, oh, I'm really sorry, मैं object 1 लिखी नहीं सकता, क्योंकि by default हो तो सिर्फ keys है, मुझे object 1 लिखना पड़ेगा, o1 के बतले, so it's o1, and obviously यहाँ पर भी इस तरी किसी लिखना पड़ेगा, मुझे, है न, so, इसको मैं हटाता हूँ, and मैं यहाँ पर रन करता हूँ, तो आप देखोग लिख भी यूज नहीं कर सकते, दुनिया को यह पूरूप कराना कि मैं object हूँ, उसके लिख लगाओ, length property है, मेरे पास, यह मैं index के तुरे access कर सकता हूँ, लेकिन खुद object, किसी को यूज नहीं कर सकता, न, index, न, length, आपका, न, for of, फिर फाइदा क्या है, तो हम क्या कर सकते, आप ना यूज करके, हम in यूज कर सकते है, जिससे मुझे उसका keys मिल जाएगा, अब अगर मैं इसको run करता हूँ, and basically clean करके run करता हूँ, तो at least मुझे allies, एक सेकें, यह मुझे data क्यों आए, क्योंकि मैंने यह वाला code लिखा, फिर आप यह मां सोचना है, कि मैंने key लिखा, यह data आ रहा था मुझे, नहीं, देखो मुझे allies, अब इस new एक आ गया, बस अब में बहुत easy फिर तो, यही same object1 का key है, अगर यह triple equal to होगा, मेरे object2 का key के साथ, क्योंकि दोनों का key तो same है, दोनों का key तो same होगा ही होगा, अगर एक भी उपर नीचे हो गया key में, तो फिर खत हो, right, तो इस तरह के से, and बस मुझा आब एक चीज लिखना है, return false, basically, अगर, एक second, यहाँ पे, इस जगे पे, कलिब्रेस लगेगा, and yeah, this is it, अब यह जो पाटे यहाँ पे, मैं यह पास कर दे रहा हूँ, return false, and for some reason, and कहीं तो कहीं गडबड हो रहा है गा, and object, object, okay, एक और ल अब इसको मैं clean करता हूँ, इसको मैं run करता हूँ, and then false, perfectly, मेरा काम हो गया, कितनी easily हमने, and by the way, यहाँ पे, अगर यह match नहीं होता है, तो, return false, else, return true, पहले हमने length check की, length बारावर था, उसके आद हमने key निकाला, and key की, अब object, इस तरीके से, अगर object में, इसको अब bracket के अंदर अगर में वो key का नाम लिखता हूँ, तो, इसकी value मुझे मिलती है, तो, मैं बस compare कर रहा हूँ, अगर एक भी गलत निकला, return false कर देना, and मैं कर रहा हूँ, तो, मुझे false value होगी, perfect, and वहीं, अब, मेरा यह जो है, कहां गया, over here, we have this third one, एक काम करता हूँ, अब मैं इसको 26 कर करता हूँ, and then run करता हूँ, तब देखो, मुझे true आ गया, खत्म, मेरा काम हो गया, तो, यह था एक तरीका, जिसमें आपको पता चला कि, कैसे आप, like, op method यूश नहीं कर सकते, कैसे हम, थोड़ा सा different logic लगा कि, इसको tackle कर सकते, हाँ, इसको करने के, बहुत तरीके है, and मैंने जो फर्स थरीका किया था, for of की मदद से, वो तो pure for loop use किया था, मैंने, i equal to, यह ऐसा वैसा वाला, and बहुत सारी चीजे मैंने की थी, यहाँ पर, कि इसके बदले में values को भी मैंने get की थी, but मुझे लगा कहीं न कहीं, यह इतना enough रहेगा, ठीक है, so yeah, I hope इतना आपको पता च लेंगे, ठीक है, क्योंकि इसमें, I know, bought time गया हमारा, and it should print कुछ इस तरीकी से बता रहा है, and कुछ ऐसा प्रिंट करना है, आप देख सकते हों कि, एक ऐसा function लिखना है, that transform an array of an objects into an objects, where the keys are the object ids, यह जो आपको array of an object दिखाई दे रहा है, उसको आपको transform करना है, into an object, जिसमें यह जो ID की value होगी, वो basically each object का अपना खुद का ID होगा, तो कहने का मलता कुछ ऐसा दिखाई देना चाहिए, पहला देखो, यह तो आपका object था ही, लेकिन साथ में यह अब आपका as a value काम कर रहा है, जो ID की value है, वो आपका एक actual में ID वाला काम कर रहा है, so ID 1, then here we have ID 2, तो इसको आपको transform करना है, तो again इसको करने के भी अलग-अलग तरीके है, है न, but मैं यहाँ पर लेके चलना चाहूंगा आप लोगों को, and function अल्रेडी दे रहा है, इन्होंने const, a, r, r, to basically array to object लिखा हुआ ही है, and thoughts ओपर कर देता हूँ मैं आप लोगों के लिए, ठीक है, एक data दे रखा input array, तो मैं AR लिख देता हूँ, ठीक है, तो एक काम करते हैं, सबसे पहले मुझे क्या मिल रहा है, ARR में वो देख लेता हूँ, guys, मैंने काना, like, आपको always, okay, मुझे यह data रहा, and यह तो आपको बहुत easy मालूम है, कि अगर कोई भी array के अंदर कोई भी data मुझे चाह क्योंकि array of an object, तो वो पहली index number होगा, 0, उसमें जो id है, इस तर किसे करना पड़ेगा, इसको clean करता हूँ, तो 1, okay, मुझे यहाँ पर 1 आ रहा है, and 2 वाले में जाओंगा, तो basically यह आपका third index number की value है, that is 3, तो मुझे यहाँ पर 3 आएगा, तो मुझे यहाँ यहाँ पर 3 आया data एक साथ चाहिए होंगे, तो मैं क्या करता हूँ, यह ना करके, सारे data मुझे अगर लगेंगे, so guys, again, अपने को follow पी लगने वाला है, let key of we have an arr, console.log, let's go with key, ठीक है, यह अगर मैं करता हूँ, इसको मैं run करता हूँ, तो मुझे इस तर किसे data आ रहा है, तो all right, ठीके मेरा data आ रहा है, तो क्या हो कि इसके अंदर अगर मुझे id चाहिए, क्योंकि यह तो एक object है, object को अगर आपको access करना हो, तो हमें dot notation लगता है, and id मुझे लगेगी, अब अगर इसको मैं run करता हूँ, तो मुझे बाराबर 123 आ गया, this is it, तो यह जो 123 है, मुझे object का key चाहिए, and बाक other way क्या मैं यहां पर comma use कर सकता हूँ, एक सेके न यह करके देखता हूँ, क्या होता है, yeah, this is it, see, देखो, क्योंकि, एक सेके ध्यान से देखना, यह देखिए, मुझे यह जो value था as a key तो वो चाहिए, यह जो value मुझे as a key चाहिए, बाकी सब वो as it is चाहिए था मुझे, अब इसको proper तरकी से अगर करना हो, तो मैं आपको बताता हूँ, it just आपको एक object create करना होगा, ठीक है, so let obj will be equal to empty, यह तो अब मैंने काने थोड़ा सा हम जल्दी कर लेते है, obj dot, अब ध्यान से देखना है, यहां पर आपको dot use नहीं आएगा, आपको इस तरकी से, key dot, आपकी जो and, okay, so हुआ यह कि जब first time में loop चला, तो पहली value तो बाराबर यही थी, one and then id one यह, जैसी यह चला, return keyword देखा, वो चला गया बार, function के बार ही चला गया हो, तो यह जो return है, आपको वहां नही, for loop के बाहा लिखना है, object को आपको इस तरकी से pass कर देना है, this is it, इतना अगर आप कर दोगे, आपका काम हो गया, and yeah, boom guys, see, जो मुझे चाहिए था, मिल गया, मुझे एक object बनाना था, यह देखो, calibraces, calibraces, उसकी जो value होनी चाहिए थी, यह देखो 123, and जो id चाहिए था, I mean उसकी जो value में पूरा data चाहिए था, हो गया मेरा काम, तो इस तरीके से यह है आपका object, all out guys, तो हम हमारे next section पर आचुके, and believe me, यह one of the best, and one of the most important section होने जायरा आप लोगों के लिए, क्योंकि once आप अगर यह section समझ जाते हो, आपकी life बहुत तीजी हो जाएगी as a JavaScript developer, क्योंकि आपको inside, outside, सब कुछ पता चलने वाला, अभी तक आपने जितने भी complex keywords like hosting, event loop, आपक कुछ मैं यहाप एकदम a cluster clear करने वाला हूं, तो guys, लंबी सास लिजिए, एकदम chill हो जाएए, और एकदम आराम से देखेगा, बिलकुल कुछ सोचनी की जोथ नहीं, एकदम अच्छे से देखे, आपको बहुत माजा आएगा, and once आप यह complete करते हो, फिर आप practice कीजिए, पहल से पहले क्या होता, guys, आप अपना JavaScript में code लिखते हो, हम JavaScript में code लिखते है, and then browser में उसको हम run करते है, simple, बस इतने ही करते, but browser में जब हम run करते, and then जब हमें output आ रहा है, तो उस बीच में क्या हो रहा है, browser में run करना, and then output आना, उस बीच में क्या हो रहा है, वो मैं आपको बतात lexical parser क्या गरेगा गाईस आपका जो भी actual code था उसको एकदम tokens में convert कर देगा like your variables and then operators वो tokens में जब वो convert हो जाता है उसके बाद वो जो token से वो pass होता हमारे syntax parser को तो यहाँ पर जो syntax parser है उसका काम है to check whether all the syntax are correct or not it's same like जब आप English पढ़ते हो तो grammatically वो correct है यानि वैसे यहाँ पर आपका वो check होता है कि code आपने जो लिखा है वो correct है यानि and once वो जब अगर पता चल जाता है correct है तो guys यह एक ast tree बनाते है और abstract syntax tree जिसको हम pass tree भी कहते हैं वो जो ast है वो pass कर देता है किसको हमारे compilation stage को अब जब वो ast tree बन गया न तो वो हमारे compilation stage तक पहुझ गया है अब compilation stage का simple funda बस इतना है जो भी code हम लिखते है या जो भी instruction हम हमारे computer को देते कम्पूटर को तो वो समझता नहीं है computer को समझता है तो खाली binary code zero and then one का formation उसी तरीके से जो भी code हम लिख रहे है चाहे वो आप Java में लेखो चाहे वो आप JavaScript में लेखो PHP next react जिसमें भी आप लेखो कम्पूटर को समझने वाला है जब आप यह लिखते हो console.log my name is Vinod Badu Thapa यह नहीं समझता वो computer को तो गास कोई तो बीच में middleman होगा ना जो हमारे simple JavaScript को code को machine को समझे उस code में convert कर रहा हूँ तो यह बीच वाला जो काम है middleman दलाल यह compilation का काम है यह क्या करता है हमारा जो यह JavaScript का code है जो कि अब AST तक पहुच चुका है उसको क्या करता है इस with the help of just in time compilation की मदद से compile कर देता है into machine code या byte code तो आप देख सकते हो JS code into machine code और a byte code में उसको convert कर देता है वांस जब वो convert होता तब वो जाता हमारे execution face में यह face बहुत ही जादे important है क्योंकि यह एक ऐसा phase है जहां पर आपको सुनने मिलेगा call stack आपका creation face, global execution context, heap memory, hosting, scoping, lexical यह सारे चीजने इसके अंदर आ जाते है इसके अंदर we have a execution face जिसमें we have a call stack and then heap memory, call stack में भी we have a creation face and then execution face उस creation face के अंदर आपका वो hosting, scoping, lexical वो सारे चीजने आ जाती है तो यह पहुत ही जादे important है and इसको तो हम एकदम in-depth में समझेंगे इसके अंदर ही आपका पहुत सारी चीज, event loop and all, सब कुछ आने वाला है आप खुद देख सेकते हुए कि मैंने क्या लिखा hosting and scope chains are created here only ठीक है and then finally, जब हो गया सब कुछ तो आपका output आ गया so guys in reality if you remember, हमें खाली यह वाला जो part है यह हम क्या करते ब्राउजर को जाके run कर देते and browser हमें क्या करता हमारा जो final output है वो देता है but in between देको इतने सारे जो stress थे वो हमें idea ही नहीं था वह इतने सारे चीज हो रही है behind the scene तो यह सारी चीजों को एक बार आप समझ गए न believe में आपकी life बहुत ही जाद easy हो जाएगी and मैं guarantee देता हूँ मैं आपकी life को easy करने वाला हूँ just आप इस video के एकदम आराम से देखिएगा क्योंकि world best JS code बोला है तो मैंने पूरी कोशिस की है जितना animation हो सके मैं add कर सकूँ and यह सब मैंने ppt की थुरूब बनाए कोई expert नी सब a to z from day one day till सब कर रहूं खुझ से ठीक है तो आही वह पितना आपको पाता चल गया one more time JS code guys parse होगा उसमें lexical parsing आयागा tokens में convert होगा वो token जो आपका AST tree बनाएगा in your syntax parser यही वो पार्ट है जहां पर आपका कोई error है या नी आपके code में check होता है एक बार AST tree बन गया compilation को गया compilation is just in time compilation यूज हो और आप बहुत सभी को यह लगता है कि JavaScript is an interpreter मतलब interpreter मतलब कैसे line by line वो check होता है you know compiled and then interpreter बच्वन में हमने पढ़ा था compile में सभी code को एक सा तो compile कर देता है into machine code फिर वो execute होता है interpreter में पहला एक line पड़ेगा machine code में convert कर देगा फिर run होगा तो यह वो नहीं है यह combination है जिसमें just in time जहां पर चलता ही जाएगा ठीक है that's why यह modern javascript इतना आज कल useful हो पा रहा and then आपका execution phase आता है जहां पर यह creation phase execution context rip memory wasting scope change आता है and then finally आपका final output आता है so guys मैं आसा करता हूँ कि I hope आपको एक basic overview तो पता चलिया कि यह कैसे काम कर रहा है all right guys तो सबसे बहले हम देख लिए लेकिन उसके लिए हमें अपने code पर चलना पड़ेगा तो अगेन आप देख सकते हो guys we have this how javascript works js works and वहां पर यह सारे चीज़े आपको मिल जाएगी इतने सारे चीज़े जो हम cover करने वाले and this is more than enough ठीक है तो जिसमें सबसे पहला है index.js तो यहां पर बहुत किलेली देख सकते हो कि कैसे काम करता है जो अभी मैंने आपको बताया है यहां पर definitions है क्योंकि आप मैंसे बहुतों को साहथ एक बाद definition पढ़ लोगे तो और easy हो जाएगा समझने में कि actual में क्या हो रहा है तो सबसे पहला आता है आपका पार्सिंग फेज जहां पर we have a lexical analysis देखो क्या कर रहा है also known as lexor is the first step in the process of compiling और JavaScript program इसका काम है to break the program down into किसमे tokens में and which are the basic building blocks of your language तो tokens क्या है the basic building blocks of your language simple ठीक है अब वो ही जो basic building blocks था वो किसको पास कर दिया है syntax analysis को तो अब जो syntax analysis को उन्होंने pass कर दिया तो क्या होता गाइस takes the streams of tokens from lexical analysis and checks करता है them for the correct syntax क्या आपका code correct है या नहीं अगर syntax एकदम correct है then syntax analysis generate a tree like structure called a parse tree सब साही है तो वो एक parse tree create करता है और जिस हम कहते abstract syntax tree and this is your AST now यह जो AST it represents the hierarchical structure of the program तो मेरे पास एक website है यहाँ पे इसको में copy करता हूँ ठीक है मैं यहाँ पे चलता हूँ browser पे and then मैं enter hit कर देता हूँ तो अब आप देखोगे कि यह जो एक part है guys यहाँ पे आपका abstract दिखा रहे देखो इन्होंने अल्रेडी code लिखा हुआ आप देख सकते हूँ कि where A equal to 42, B equal to 5 add A, A plus B तो यह program है इस program का अगर आपको AST देखना हो तो my god A देखे जरा है यहाँ पे यह देखे इसका AST कुछ आपको वह ऐसा दिखाई दे रहा है तो आप देख सकते हो मैंने उसी program को थोड़ा से जुम कर दिया जब मैं इस पे hover कर रहा हूँ फिर से अगर आप देखोगे तो सिर्फ और सिर्फ यह वाला जो पाटे वो hover हुआ है क्योंकि इतनाल बड़ा सा एक ट्री सिर्फ यह रिप्रेसेंट कर रहा कि where A करके कोई तो भी variable है जिसमें value जानी चाहिए 42 तो कितिना easy हो गया अब हमें यह समझना है कि यह AST क्या था क्योंकि आप में इसे बहुत तो को लगा होगा यह कहीं DOM tree तो नहीं है यह आपका AST syntax tree है जहां पर हमें तो कुछ लेना देना नहीं बट behind the scene यह ऐसा हो रहा है सबसे पहला आता आपका lexical analysis जो हमारे code को tokens में convert करता आपको लग रहा होगा अब यह कहीं चीज हो रही tokens में कैसे convert होता है तो कैस थोड़ा ध्यान से देखिए इस जगे पर थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा सेम उसी code को देखो tokens में convert किया हुआ है पिर वही token जो convert हुआ अब उसका इन्होंने AST बना दी सिर्फ इतना सा code को इन्होंने सबसे पहले token में convert किया फिर वहां से इन्होंने AST tree बना दी आप देख सकतों यहां पर बता भी रहा keyword आपका where है देखिए-देखिए identifier a punctuator numeric punctuator keyword identifier punctuator numeric punctuator this is your token तो यह सबसे पहला step है आपका tokens फिर उसका AST tree बन जाता है and then जब वह AST tree बन गया तब वह जाता हमारे compilation stage में जहां पर just in time जो compilation है उसको convert कर देता है into machine code into byte code जिससे basically हमारा machine अब समझ सके and यहां पर आप देख भी सकते हो कि वह जो part है after the AST is created the JavaScript engines typically goes through a compilation phase in modern engines like V8 in Chrome, Chrome में we have a V8 engine, Firefox we have a spider monkey Safari में toh JavaScript code दिखा दे रहा this compilations often involves a combination of two approach parse and then compile and दूसरा है just in time compilation some engines use just in time compilation where the intermediate code is compiled just before the execution यह जो एक ऐसा part है जिसको मैं बस इतना चाहता हूं कि आप ऐसे समझो कि जो वह abstract tree बनकी हमें मिलता है उसको वह machine code में convert कर देता है ताकि further हमारा जो system है समझ सके कि हमने क्या instruction उसको पास की है that's it एकदम deep में गुषने की जोटनी यह कैसे काम कर रहा है ठीक है alright then we have this execution context यह बहुत important है so once the code is compiled एक बार compiled हो जाता है the JavaScript engine executes during execution now the engines create a execution context manage the scope chain handles variable assignment and then call functions तो यह बहुत important है जहां पे आगर आप देखोगे तो यह जो execution context it consists of two phases your creation phase and then your execution phase ठीक है so creation phase is where your variables and functions are hosted so hosting concept यहां पे आता है and execution phase where the code is actually runs so execution phase execution context मतलब वो एक current directory है यह current stage है जब आपका code run कर रहा होता है simple then we have the JavaScript engine uses a call stack to keep track of the execution context when a function is called a new frame is added to the stack when the function completes its frame is removed using a last in first out वाला जो style होता उसके थरू I know guys यह जो कही न कहीं execution वाला जो phase है आपको इतना किलियर नहीं समझा है तो आपको tension लेना भी नहीं है इसको तो मैं अभी एकदम in-depth पुरा practical animation के साथ आपको बताऊंगा कि यह कैसे काम कर रहा है अभी बस आपको इतना समझना है हमारा यह जो execution phase है we have a call stack and then we have this heap memory तो यह देख लो in order to manage the execution context the JavaScript engine uses a call stack execution context को manage करने के लिए we have a call stack यह call stack है यह data structure है that keeps tracks of the currently executing function in a program आपके program में currently कौन सा code आप रन कर रहे हो उसका track कौन रखता है? call stack रखता है and मुझे मालूमी कि आपने बच्पन में computer में पढ़ा है यह last in first out का क्या मदलब होता जब भी हम पहले तो cd का जमाना था हम cd जब buy करके लेके आते थे एक जगह होता था जहांपे हम cd को AK करके रखते थे and जब हम AK करके उसको रखते थे अब मुझे इसके नीचे वाला page पढ़ना है तो मुझे पहले इसको हटाना पड़ेगा समझ रहो फिर यह वाला आएगा तो यह just a concept है कि जो सबसे last में आता है वो सबसे पहले निकलता है यहां पे call stack इस तरगी से आभी आपको बताऊंगा है ठीक है and simple and we have this hip memory hip memory भी बहुत important है ध्यां से सुनना hip memory is where dynamically allocated memory resides जो भी dynamically हम memory allocate करे तो वो यहां पे रहता है this is where objects closures and other dynamically allocated data are stored remember आपको जब मैंने objects जब हम पढ़ रहते क्यों दो objects same नहीं होते क्यों क्योंकि आपकी जो objects वो इस तरगी के memory में stored हो रहा है जहां पे एक object का memory कुछ और है दुसरे object की memory कहीं कुछ और है तो जब आप दोनों को compare करें तो आप object का जो content है हम उसको compare नहीं कर रहे थे हम हमारा object इस memory में कहां stored हुआ है उसका reference हम pass करवा रहे थे obviously यह पहला object किसी और memory में stored हुआ होगा कोई तो भी एक अलग address memory का और दुसरा object किसी और memory में तो memory कभी same होई नहीं सकता क्योंकि वो heap memory में stored हो रहा कहिने के उनकी जो भी values है while the call stack I mean while the call stack manages the flow of execution call stack क्या करता आपका execution का जो flow उसको manage कर रहा वहीं आपका ही जो heap memory holds data that is referenced by this execution context देखो ना reference word आया यादे आपने pass by value pass by reference पढ़ाता है और object आपका pass by reference के अंदर आता है तो I hope आपको धीरे धीरे clear होता जा रहा है अच्छा object यहां पी stored हो रहा है इस तरीके से वो same नहीं आ रहा है तो मैं आपको उपर उपर से मोटा मोटी बता रहा हूं कि इस तरीके से behind the scene काम कर रहा है and क्यों object same नहीं है and क्यों heap memory use होता है to store the data or to hold the data that is referenced के अंदर यह दोनों चीज़े थी and all ठीक है so bonus आप देख लीजिए here is a basic overview यह call stack कैसे काम करता है ठीक है फिर अभी हम practical पढ़ेंगे don't worry don't worry पहले थोड़ा सा theory फिर practical हम से theory देखके निकलने वाले नहीं तो आप बहुत क्लियरी देख सेकते हो during the execution of JavaScript program JavaScript की program को execute करते समय the JavaScript engine जो है न goes through the creation phase before executing any code किसी भी code को execute या run करने से पहले वो creation phase को create करता है during this phase is set up the global execution context यही वो phase है जहाँ पे वो global execution context को set up करता है यह global execution context है is first one to be created and pushed on to the call stack तो यही global execution context creation phase में सबसे पहले create होता है and हमारे जो call stack है वहाँ पे उसको हम post कर देते है and this happens when the JavaScript engine start executing the code I know बहुत करीब हम आ चुके है बहुत करीब आ चुके जब अब मैं practical करके दिखाऊंगा with animation अब सब clear हो जाएगा थोड़ा से एक और चीज़ बस रहे गया है and that is की activities during the creation phase तो सबसे पहला क्या आता है call stack के अंदर आपका global execution context उसके अंदर क्या होता है उसके अंदर we have this creating the global object सबसे पहले में global object create करते हैं हम इस जो keyword है उसका reference पास कर देते हैं उसी के अंदर creation phase के अंदर ही then creating the outer environment reference then creating the variable environment and allocating memory for the global variables and function this is the part जहां पे आपका hosting काम कर रहा है यह है वो part and इस तरीके से आपका hosting creation phase में बन रहा है जहां पे code तो अभी तक चलना start भी नहीं हो है but फिर भी creation phase जो सबसे पहले चलता है उसके अंदर हमें global object मिल जाता है उसके अंदर हमें this keyword मिल जाता है उसके अंदर हम outer environment जो भी उसका reference ले पाते है and जो भी variable है and जितने भी functions है उसको एकदम top पे already यह लोग पहले ही क्या कर देते है उनको एक memory जो है allocate कर देते है now before executing our code javascript engine scans the code and create a property for each variable or a function in the code for variable it reserves the space for them in memory variables के लिए वो memory में space को reserve करता है and sets initial value of undefined this is your hosting and for functions function की जब बात आती है it also reserve the space but sets and initial values as a reference to the actual function in memory तो यहाँ पे simple मतलब है कि variable के लिए तो एक space वो memory में रखता ही है लेकिन जो इसकी value है उसको वहाँ पे वो add नहीं करके undefined रख देता है लेकिन जब बात आती है function की तो function में पूरा जो function का body है उसको वो hold करके वहाँ पे रख देता है now that that is why we can call a function but if we try to access a variable we will get undefined चलो यह आपको पता चल जाएगा alright and then we have the last execution phase finally after the creation phase the actual code execute take place creation phase होने के बात इतना सब कुछ होने के बात तब जाके आपका JavaScript का जो code है वो चलना start होता है देखो behind the scene इतना सब कुछ हो चुका है and this is when the JavaScript engine goes through the code line by line वो आपका line by line चलता है and variables are assigned their values तो जो variables creation phase में already memory में उनको एक space मिल चुका था अब जब execution phase आता है तब जाके उनकी जो values है वो वहाँ पे उनको save कर दिया जाता है store हो जाता है यह assigned हो जाता है and functions are executed and then जो program को logical carried out होता रहता है जब तक हमें complete output नहीं आ जाता है alright तो अब हम जल्दी से काम करते है अब हम चलते है हमारे alright guys तो अब हम चलते हमारे sync versus async कि बहुत ही जाद important है जहां पर आपको समझना पड़ेगा यह synchronous किसे कहते है यह asynchronous code किसे कहते है synchronous code में क्या होता guys कोई भी program हो वो पहला line by line चलेगा इसका मतलब यह कि let's say आपके पास 3 functionality जो आपको चलाना है तो इसमें जो सबसे पहला वाला functionality है जब तक वो complete नहीं होगा दूसरा वाला नहीं चलेगा जब तक दूसरा वाला complete नहीं होगा तिसरा वाला नहीं चलने वाला it's like आप जब government office में जाते हो and वहां पर line लग जाती है तो जो सबसे पहले आया उसका काम होगा and then उसके बात का फिर उसके बात का यह matter नहीं करता कि जो सबसे last आया उसका सिप 2 seconds का काम तक ही उसको खाली एक sign चाहिए लेकिन उसके आगे वाले ऐसे बंदे जिनको एक एगंटे का काम है वीचारे को wait करना पड़ेगा एक एगंटे क्योंकि वो बाद में आया and JavaScript is also known as your single threaded जहां पर वो एक के बाद एक होता है but in JavaScript we have a concept called asynchronous जो की बाकी programming में भी है जहां पर आपका code रुखता नहीं है दो हमारे पास एकी counter है समझे रहे एकी counter होगा पर फिर भी जो line में खड़े हमें आगे वाला जो बंदा उसको एक गंटा लगने वाला जो सबसे last में उसका सिब एक second का काम है तो जब तक इसका काम भी हो रहा होगा तो वो पीछे वाला बंदे का भी काम हो जाएगा आपका एक second का आईए ना तु फिर फट से तो asynchronous में ऐसा है कि आपका code रुखता नहीं है वो चलता जाता है तो आप देखी सकते हो synchronous code execute line by line blocking further execution until each line is completed line by line and block कर देता है जब तक कि पहला वाला complete नहीं होगा while asynchronous code allows other code to continue executing while it waits for asynchronous operation to complete मैं अब आपको यहापे finally अब हमारा program आगया है जहाँ पे we have simple function 2 function 1 तो इसमें सबसे पहले क्या होगा तो जब यह function 1 को जब हम call करेंगे यह क्या करेगा function 1 इधर है function 1 इधर है तो यह सबसे पहले यह जो console.log है इसको print करेगा उसके बाद यह क्या कर रहा function 2 को call कर रहा function 2 तो यहाँ पे है तो वह क्या करेगा console.log यह इसको print करेगा उसके बाद फिर आपका यह जो क्योंकि खतम हो गया इसका काम वापस बैक टू इदर उसके बाद जो ठर लाइन है यह इसको रन करेगा तो यह आपका पहला आउटपूट यह आपका दूसरा आउटपूट यह आपका तीसरा आउटपूट मतलब यह हुआ कि जब तक function 2 का का नहीं हो जाता तब तक function 1 के अंदर यह वाला जो कोड है यह नहीं चलने वाला तो इसका में च्रूनस कोड ठीक है इसका में कंट्रोल यह सेव करता हूं रन करता हूं यहां पर में रन करके दिखाता हूं सो वे अब धिस fun 1 is starting यह वाया पुसकर फंट2 starts and then end यह आया फिर fun 1 ends यह आया सो इसीज़ ओर यह उर सिंक्रोनस कोड मतलब यह कि जब तक function 2 कंप्लीट नहीं हो जाता उसके नीचे का जो कोड है वो नहीं चलेगा this is synchronous ठीक है इसको मैं हटाता हूँ अब मैं इसको asynchronous बनाता हूँ ध्यान से देखना asynchronous हम कैसे बना सकते if you remember हम already पढ़ चुक है timing based events where we have a set timeout set interval so same हो ही code है it just this time मैंने क्या कर दिया अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो जब मैं function 1 को call कर रहा हूँ so here we have a function 1 तो यह मेरा function 1 है जिसमें सबसे पहले यह जो console.log है यह print होगा simple उसके बाद आप देखोगे तो here we have this function 2 obviously अब मेरा यह जो scope है वो यहाँ पे चला गया function 2 में चला गया function 2 में इसने देखा अरे यहां तो set timeout है यह जो set timeout है यह आपका async behavior है दिखाता है यह आपका async operation होता है जहां पे अब यह जो पार्ट है यह हमारा javascript check out नहीं करेगा we have something called web API we have one concept called web API तो यह जो web API है वहां पे आप इसका जो code वो चला जाएगा है ना and क्या होगा कि जैसी वो चला गया तो यह जो पार्ट है वो यहां पे आएगा कहने का मतलब यह कि 2 seconds के लिए अब वो हमारे actual जो हमने पढ़ाने call stack वहां पे store नहीं होता है web API करके एक जगे है वहां पे इसका जो code वो वहां चला जाता है and within a few seconds few seconds भी नहीं the moment यह वहां गया फट से वो यहां पे आएगा यह वाला जो code है हमारा यह वाला जो code दिख रहा हमें 2 seconds रुखना पड़ता दो seconds के बाद मुझे इसकी output आती उसके बाद मैं वापस हमारे इस code पे आता and then जो हमारा थड़ वाला था basically हमारा यह जो थड़ वाला था इसको हम चलाते लेकिन यहां पर ऐसा नहीं होगा यहां पर देखना क्या होगा जब मैं इसको रन करूंगा बूंग ऐसी यह देखा आपने क्या होगा फिर से इसको मैं हटा रहा हूं clean कर रहा हूं ध्यान से देखना मैं इसको दिखाता हूं देखो fun 1 start fun 1 ends after 2 seconds मुझे यह आया so this is your asynchronous behavior जहां पर function 2 के बाद console.log में कर रहा हूं लेकिन उसके बावजूद भी मुझे पहले यह वाला जो output है console वो आया and after 2 seconds मुझे function 2 का जो भी output है वो आ रहा है so this is your asynchronous की भई ठीक है अगर आपका asynchronous operation है आप hold कीजिए जैसे आपका होगा त at least आपकी पीछे जो है उनको रोकिये मत अगर यह synchronous होता तो आप सोचो फिर तो guys हालत खराब हो जाती हमारी मतलब यह 2 seconds रूखना पड़ता तो आप जाकी आता है and in even bigger picture बड़े application में तो फिर हालत खराब हो जाता समझ रहो so this is your asynchronous simple example अगर मैं आपको बता हूं यहां पर जैस वीडियो चल रहा है ठीक है आपका यह जो कमेंट है यहां पर आप देख सकते हो वोट फॉर रियक्ट जैस ऑबिसली आईगेस मैंने इसको वोट क्या होगा मैंने अल्रेडी लब दे रखा है ठीक है मैं चलो लब कर देता हूं शियोर लिग देता हूं बट सीरीज आएगा आ ऐ कोर्स नहीं है क्योंकि गई से बारा बारा घंद बनाना सच में बहुत डिफिकल्ट है यह तो मैंने कमेंट कर दी है कि एक तरफ मेरा वीडियो चल रहा है एक तरब मैंने like कर दी दुसरे तरब मैं comment भी कर पा रहा हूं तो यह क्या है यह आपका asynchronous behavior है अगर synchronous होता है या तो म lavorated like कर पा रहा होता या तो म요 comment कर रहा होता है अगर मैं comment कर रहा थह तो भीडु नहीं चल रहा होता यहां पर description में code है यहां पर यह जो भी part है यहां पर आपको part 1 में बिसिकली part 1 में मैं यहां पर link दे दूँगा हाला कि part 2 तो आप देखी रहे हो but आप समझ गए ने asynchronous behavior किसे कहते है all right ठीक है आप अगर इतना समझ गए now you are ready to go अब एकदम ready हो call stack को समझने के लिए लेकिन उससे पहले एक और चीज एक और चीज जल्दी से हमें call stack का example समझना पड़ेगा reality में फिर हम देखेंगे उसको animation के साथ तो देखो गाइस अभी हम इसको run करते ठीक है फिर से ध्यान से देखना अभी थोड़ा सा बड़ा है बस तो ध्यान से देखेगा अब हम क्या करें सबसे पहले first function जो है उसको हम call कर रहे है और किसी भी function को हम call करते तो देखते कि उसक यहां पर हम देख पारे कि console.log किया हुआ है क्या क्या हुआ है यहां पर we have a console.log तो यह वाला जो code यह print हो जाएगा उसके बाद हम क्या कर रहे है second function को call कर रहे है हम first function के अंदर second function को call कर रहे है जब हम second function को call कर रहे है तो अब हमारा current pointer आप कह सकते वह इस पर आ गया है ठीक ह यहां this is our function 2 तो जब हम function 2 तक पहुंचे तब अगिन उसके अंदर भी console.log है तो यह print हो जाएगा दैन उसके बाद हम क्या करें set timeout जो कि एक asynchronous behavior है तब यह जो है ना यह जो अपना individual जो set timeout है यह कहीं ना कहीं एक web API होता है वहाँ पर जाके तीन सेकंड के लिए आराम करेगा ठीक है जब तक यह आराम कर रहा है तो यह हमारे code को रोकने वाला नहीं है यह ब्लॉक नहीं करेगा फट से क्या होगा जैसे ही set timeout आके वह web API में चला गया हमारा थर्ड फंक्शन जो है here we have a third function इसका request चला जाएगा यहां पर basically जब हम call करेंगे तो obviously वह कहां चला गया हमारे third function पर चला गया तो जैसी वह third function पर गया console.log जो है यह प्रिंट हो गया ठीक है एंड जैसे ही यह third function खंतम हुआ क्या हुआ वह वह वापस मेरे second function पर आया फिर second function को जैसे ही खतम हुआ मेरे वह first function पर जाएगा and then जब इस तरकिसे सब complete होगा तो after three second यह जो fun2 है वो मुझे दिखाई देगा तो यह concept है मैं आपको इसको run करके दिखाता हूँ code language is not identified ओके वो एक second यह कैसे हो सकता है वो sorry यह तो JavaScript I mean HTML का code है यह हम यहाँ पर नहीं चला सकते मैं यहाँ पर चलता हूँ है ना तो आसा जूम कर जाता आप लोग अख लिए ओल्राइट ठीक है इसको मैं हटा रहा हूँ फिर से मैं compile करा हूँ 1st function 2nd function 3rd function and after 3 seconds मुझे fun2 is starting आया आप समझ गये राइट अब यह हुआ कैसे उसको मैं आपको समझाता हूँ अब इसको हम behind the scene समझते so again let's go to our execution context जिसमें हमने समझ लिया ता what is synchronous versus asynchronous and already यह मैं आपको what's the difference से भी बता चुका हूँ finally javascript run time and then जो code अभी मैंने यहां पर लिखा है वो आप मुझे यहां पर देख सकते हो और कैस तो आप देख सेखते हो कि मैंने अपने आपको execution call हुआ हमने पड़ा था कि function को अपना खुद का execution context मिलता है and this is your call stack यह आपका जाज की front time है जहां पर we have a call stack and उस call stack के अंदर दो चीज मैंने आपको बताई थी if you remember guys उस call stack के अंदर मैंने दो चीज आपको बताई थी and that is we have creation face and then we have execution face तो यह वाला जो दिख रहा है this is your creation face जहां पर आपका global execution context बनता है इसी के अंदर ही आपका wasting आपका global keyword आपका this keyword सब हमें यहां पर मिलता है and जैसे ही actual function run होता है उसका अपना खुद का एक execution context बनता है जो की है कुछ इस तरीके से and वो हमारा बनता है किसमे call stack में होप आपको पता चल गया ठीक है so all right अब मैं यहां पर चलता हूँ अब आप ध्यान से दिखिए the moment first function call हुआ so here we have what आप देख सेकते हो console.log इसका भी एक execution context बना and यह जो भी output हो प्रिंट हुआ and the moment यह प्रिंट होता है वो हमारे execution context से pop out हो जाता है and किस manner में last in first out क्योंकि सब से last आया ने यह console.log तो वो सबसे पहले बाहर निकल जाएगा all right so जैसे ही वो यहां पर हुआ ध्यान से दिखिएगा अब यह जो console.log यह वाला जो पाट है मेरा यह जो code अभी यहां है अब ठीक अगला step क्या होगा हम एक function एक और function को call कर रहे the moment second function को call किया तो second function जो है उसका पर एंड वो चला गया the moment वो गया तब आप ध्यान से देखो here we have a set timeout जो की आपका एक async operation है और आप कही न कहीं आप बहुत क्लिए लिए लिए देख सकते हो यहां पे मैंने लिखा है web API तो यह जो web API है यह जावस्क्रिप्ट का पार्ट नहीं है यह जो है आपको browser timeout set interval आपके एविन जो डो में वो भी इसके अंदर आते आपके ajax API call fetch API और वो सब इसके अंदर आएंगे और बाकी की जो asynchronous वाले जो code होते जो मैंने स्टाटे में कहाता वो web API में जाके आराम करते वो यही वो एक part है ठीक है और light अप मैं यहां पर चलता हूं तो जैसे ही set time out बना है तो वो भी callback function ना दो इसका भी अपना एक context बना और उसने यह check out किया कि हां तीन सेकेंड के लिए I mean after three seconds मुझे एक callback function है उसको रन करना है तब वो जो asynchronous operation है वो हमारे web API में चला गया and the moment हो गया तो set time out तो काम खत्तम हमें तीन सेकेंड अब रुखनी की need नहीं है उसका काम खत्तम उसके बाद हो क्या करता है अगर आप ध्यान से देखोगे वो console.log जो हमें output आया तो खत्तम and the moment ये console.log third function खत्तम हुआ तो third function की तो अब हमें need ही नहीं है तो ये क्या करेगा guys ये वापस जहां से इसको call आया था that is this part वो वहाँ पे चला जाएगा and जब वो गया तो मतलब call stack से उसका काम खत्तम and guys यहाँ पर अगर आप एक चीस notice करें तो जो भी हमारे stack में समझ रहे हो जो भी सबसे उपर आ रहा है सबसे पहले वो बाहर जा रहा है अब इस जैसे second function उपर है वो बाहर जाएगा फिर ये तो ये है आपका last in first out जो सबसे last आ रहा है वो सबसे पहले निकल रहा है बाहर तो आयोप guys आप समझ गोंगे मैं क्या कहना चाहरा था ठीक है अब उसी तरीके से अगर आप ध्यान से देखोगे तो second function में भी कुछ बचा नहीं है ये जो set timeout था अब उसको तो अपनी जगे यहाँ पर अलरड़ी मिल चुकी है अब उसके बाद ये जो third function है इसका काम complete हो चुका है और ये जो console.log था ये वाला पाट ये अलरड़ी हम प्रिंट करा चुके है तो अब क्या करेगा second function भी खत्म तो जहां उसको call किया था वापस हो वहाँ जाएगा तो इसका मतलब ये हुआ कि अब इसका काम भी खत्म तो जब वो first function के पास गया तो first function में ये वाला जो पाट है ये हम already run करा चुके है और जो second function था वो तो complete हो के वापस यहां पर return आर चुके है तो इसका मतलब ये कि first function जो है उसका भी काम तमाब वो भी खत्म हो चुका है अब इन सब में सिब एक चीज रह गया है and that is your set timeout तो अब क्या होगा कि let's say 3 second complete हुआ तो 3 second complete होते गया तो हमारे callback queue में चला गया and event loop आप finally आप देख सकते हो ये जो एक बड़ा सा part दिख रहा है this is your actual event loop ये जो part दिख रहा है ये आपका event loop है and इसका main काम ये है कि callback queue में जितने भी operations है उनको call stack में pass कर देना and ये देखना कि call stack म में जितने भी task है उनको वो क्या कर देगा execution context basically हमारे call stack में pass कर देगा and once जब वो call stack में आ गया तो main तो यही तो है ना जहां पर हमारा current code run कर रहा होता है तो इसमें जो भी हमने लिखा था and that is हमारे case में console.log ये वाला part उसको वो print कर देगा and काम खत्म so guys याद है मैंने आपसे एक चीज़ कहा था that is हमारा JavaScript जो single threaded है मतलब एक काम एक की बार में होता है लेकिन यहां पर तो बराबर सारे काम एक साथ हो रहे तो उसके पीछे का reason अब आपको पता चला उसकी पीछे का reason ये है कि आपका ये जो web API है आपका ये जो callback queue है आपका य लेकिन with the help of these three things हम multiple काम एक साथ complete कर पा रहे है and this is what makes JavaScript extremely powerful and yeah this is it बस इतना ही आपको समझना था and I hope ये call stack क्या है ये global execution context क्या है web API है आपको पता चल गया होगा callback queue आपको पता चला होगा and then we have this event loop तो ये मोटा मोटी है जितना आपको उपर से समझना था तो I hope guys आपको पता चल गया ये कैसे गाम कर रहा है this is your call stack call stack में global execution context ये बहुत important है and वो ये आप देख सेक्तों यहां पर by default है क्योंकि यही आपका actual creation phase and creation phase में ही आपका global execution context बनता है and मैं अब browser पर चलना चाहूंगा याद है creation phase में हमें global window object मिलता है तो अगर मैं window लिखता हूँ तो मुझे इस तरी के से देखो आप एक second मैं यहां पर चलता हूँ so guys आप देख सकते हो मैं यहां पर आ गया मैंने enter हीट कर दे ठीक है तो आप देख सकते हूँ कि मुझे window object दिखाई दे रहा है and now आपको पता चला होगा जब हम dom पढ़ रहे थे you know जब हमने windows पढ़ा part 1 में we have a dom and then we have a bomb and windows हमारे global object है हमने कहा था बट हमें यह नहीं मालूम कि कहां से हमें यह मिला बट अब आपको पता चलिया होगा जब हम इसका यूज करते है जावस्क्रिप्ट में जो इंजीन है ब्रॉजर में जो जावस्क्रिप्ट का इंजीन है वो during creation phase हमारे लिए यह जो window object है वो बना के हमें देता है अब आपक करते हो तो भी आप यह सब बिसिकली इन जावस्क्रिप्ट की दुनिया इस कीवर्ड और आपका यह जो window object है दोनों same output देता है बट जब हम Node.js की बात करते हैं वहां पे आपका global object कुछ और है बट इन जावस्क्रिप्ट इस कीवर्ड और आपका यह जो global object है दोनों same है आपको पता चला होगा कि creation phase में जो global object बनता है जो इस कीवर्ड बनता है दोनों same में जावस्क्रिप्ट की दुनिया में और हम क्यों access कर पा रहे थे वह आपको पता चलिया होगा चले ठीक अच्छी बात है अब हम चलते हमारा next step पे जो की है आपका अगर मैं आपको बता होइस्टिंग को समझना जरूरी है हमारे call stack में जो global execution context है सबसे पहले बनता है basically यह जो है आपका creation phase है जिसके अंदर global object this keyword साथ ही मैं आपने पड़ा था hosting भी होता है and then scoping तो global object में आपको दिखा दी क्या है this keyword मैंने आपको दिखा दिखा दिया क्या है तो अब यह जो hosting वाला जो concept है वो क्या है देखो hosting ने एक JavaScript में एक mechanism है where variables and functions declarations are moved to the top of their scope before code execute code execute भी नहीं हुआ है लेकिन पहले ही जो variables है and then जो functions है उनको अपने scope में एकदम top पे move कर दिया जाता है this means that no matter where functions and variables are declared they are moved to the top of their scope regardless of whether their scope is a global or a local scope क्या होता मैं आपको बताता हो दियान से देखिए यह एक simple सा question है ठीक है and interview में पूछ सकते जब मैं इसको run करूंगा so here we have a my where is equal to 10 a grid function है welcome if you are reading this don't forget you are awesome क्योंकि आप अभी तक देख रहे हो मतलब आपने जुनून है and then मैंने just console.log my where किया and then grid function को मैंने call कर दिया simple मुझे देखो क्या है my where की value 10 आई and then यह जो grid function था वो चल गया कुछ नहीं यहां पर wasting नहीं था don't worry but क्या हूँ अगर मैं function को पहले I mean कोई भी variable को define करने से पहले ही मैं उसको call करूँ so guys अब इस case में क्या आओगा बताओ कि अभी तक मैंने मेरा जो my where अगर आप देखोगे तो इसको मैंने declare नहीं कोई value उसमें assign किया directly मैंने call कर दिया and उसे तरह किसे function को भी मैं call कर रहा हूं तो अब अगर मैं यहां पर चलता हूं इस पर मैं hit करता हूं and boom I see this is your hosting जहां पर आप देखोगे जो my where है इसकी value क्या मुझे आ रही है undefined आ रही है वहीं अगर मैं function को call कर रहा हूं तो मुझे क्या value आ रही है बराबर वह value आ रही जो इसके basically यह जो console में लिखा था वह value मुझे आ गई but in case of variable मुझे undefined आ रहा है and if you remember and if you remember जब मैंने अब भी आपको थुदिर पहले हमने इतना in-depth में पड़ा यह वाला पार जहां पर मैंने आपको बताया था before executing यहां पर यहां पर यहां पर यह वाला जो पार्ट है इसको एकदम अच्छे साब को समझना था कि यहां पर आप देख लीजिए गाइस it reserves the space for them in memory and sets and initial value of undefined and for the function it also reserve the space but sets and initial value as a reference to the actual function in memory मतलब पूरा function का body जो है वो उसको access कर पा रहा है वहां पर लेकिन when it comes to your variable उसको initial value देके रख देता है that is your undefined and then जब function actual में call ओना start होगा तब जाए कि उसकी जो value है वो उसको हम assign कर रहे so this is what your hosting is and जो हमने थुरी देर पहले पढ़ा था अब सब धीरे धीरे आपको वो समझ में आने लगेगा इस case में पाता behind the scene क्या हुआ होगा हाला कि reality में तो आपको यह मालूम है जब मैं इस code को run करता हूं तो इस मेरा next step क्या है पार्सर जहां पर वो टोकन्स में convert होता है फिर वो एस्ट में convert होता है तब जाके compilation को जाता है जो कि machine code में convert करता है तब जाके वो execution phase में जा रहा है वो सबसे पहले अपना जो scope है उसके एकदम top पे उनको move कर दिया जाता है इस एक ऐसा mechanism जहां पर variables and then जो functions है आगर आप ध्यान से देखोगे so they are moved to the top of their scope before code execute तो यह क्या हो रहा है यह वही तो हो रहा है code को अभी तक execute भी हमने नहीं की बट उनकी जो variable है and then जो function है हम उसको एकदम top पे move कर रहे है अपने scope पे simple इस तरीके से तो now you know जब हमने starting में पढ़ा था कि आगर आपसे एक variable को इस तरीके से declare करके छोड़ रहे हो बिना कोई value assign करे वो by default हमें क्या मिलता है undefined मिलता है तो वो कुछ ऐसा हो रहा है and उसने obviously function को भी कुछ इस तरीके से किया है उसने ठीक है बट reality में क्या होता है कि जब वो function को एकदम top पे ले जा रहा था ना तो उसने basically इसका पुरा reference पास कर दिया जिसके चलती इसका data आता है but variable के case में वो सिर्फ और सिर्फ as it is रहता है उसकी value जो है वो assign नहीं करता है उसकी value तब assign होगी जब एक्ट्वल में आपका code run होता है execution context में तो बस guys इतना ही है and एक चीज़ आपको बताता हूं जब तक हम वैर पढ़ रहे न तब तक ही आपका यह hosting काम करेगा क्योंकि as per rule rule अब यह है कि अब हम वैर यूज़ नहीं करते अब हम यूज़ करते let या तो const जब आप let यूज़ करोगे and अब अगर इसको में run करता हूं फिल आल इसको clean करके अगर मैं तब आप देखो और एक्चल में यह तो कोई प्रॉलम नहीं अब देखना अब अगर में run करता हूं तो मुझे error आ रहा है अगर आप use strict mode भी उसकरते तो भी error तो by default let and const का block scope रहता है तो अगर आप let use करते तो वह कभी hosting बनाने ही नहीं देगा आपको सिर्फ जब आप various करते तो वह आपका hosting होता है जहां पर top of the scope वह बस इसकी variable जो है assign कर देता है क्यों कि मैंने आपको starting में भी कहा था JavaScript बहुत प्यारा है उसको ऐसा है कि मुझे error नहीं देना है ठीक है कहींने कहीं तो इसको माई वेर करके इसने बाद में जाके तो भी at least बनाया तो है मैं पहले ही उपर रख देता हूं ताकि undefined आजा लेकिन error ना है बट जब बात आती है let and then const की तो directly बोल रहा है cannot access my where before initialization जब तक आप उसको initialize नहीं करोगे उससे पहले आप उसको call नहीं कर सकते strict simple let and const में इसका कोई कामी नहीं है विस्टिंग का उसी तरीके से function तो आपका चलेगा देखो इसको मैं आटा रहा हूं फिलाल function के case में यह अभी भी आपका काम करेगा लेकिन the moment is function को आप क्या होता है फिर से हमें error आ गया cannot access great function before initialization आइडिया पाता चला आज का जो modern JavaScript अब वह अच्छा है लेकिन वह strict भी हो गया है नहीं अगर error है तो error है बात ही खत्म इसलिए अब हम उस्टियूज इतना यूज़ नहीं करते बट फैट error function में अब यह rule है कि पहले आपको function को define करना होगा फिर बात में नीचे जाके आप उसको call कीज़े क्यूंकि function कैसे काम करता है from top to bottom आपने पहले function call कर दिया अब उसको बिचारे को मिली नहीं रहे यह कहां यह अपने उपर ही देख रहा है वो इसलिए जब आप फैट आरो function करोगे तो always पहले define करना है फिर call करना है यही रूल लोग follow करते है क्योंकि इससे पहले क्या था आपने function call कर दी और भगवान जाने कहा बॉटम में जाके अपने define की है और फिर वो चल रहा था बट अब ऐसा नहीं चलेगा पहले function define करो पहले जो भी वेरेवल एकदम टॉप पे define करो एक बार हो गया ठीक है अब यह ready है भाई आप जो करना है करो इसके साथ मतलब यह वह हो गया कि कल की दिन पहले सब सेट कर लो फिर बाद में उसका जितना यूज करना है करो हजार बार कॉल करना है करो तो यह है काई सापका hosting आपको पता चल गया होगा ठीक है so in our creation phase global आपका object this object and then hosting होता है वो तिनो आपको पता चल गया अब बचा आपका scope तो यहाँ पर आपको चलना we have this scope.js यह बहुत ही जाद इंपोर्टन है तो होता क्या है na scope in JavaScript refers to the context in which variables are declared and then access it defines the visibility and lifetime of variables when a variable is declared it is bound to a specific scope and its accessibility is determined by that scope तो इसमें क्या होता है we have a global scope we have a function scope and then we have a block scope कहीने कहीन यह function scope and block scope को हम local scope भी बहुल सकते है यह जो scope है यह दुनिया के हर एक programming language में same concept है सबसे पहले we have this lexical scoping lexical scoping का simple मदब यह है कि आप code देखके बता सकते हो कि इस variable का क्या value हो सकता है या इस value या यह जो variable है इसको कौन को unaccess कर सकता है या तो आप इस तर किसे समझ लो या तो आप इसको इस तर किसे भी समझ सकते हो lexical scoping in JavaScript is like a set of rules that determine where a variable can be used in your code तो basically यह एक set of rules को define करता है it's like a manager जो यह बोलता है कि इस variable की जो values है इसको आप कहां use कर सकते हो if a variable is declared inside a function or a block it can usually be used only within that function or a block मतलब बहुत ही basic है मैं आपको बताता हूं ठीक है इसका काम आई हो आपको पता चलिगा होगा lexical scoping सुनने में बहुत high five word है इसका simple मतलब यह है तो इसका simple काम बस इतना है कि जो भी variables होंगे उनकी जो values है उसको कौन use कर सकता है and कहां use कर सकता है कौन use नहीं कर सकता है यह आपका lexical scoping का काम है देखना जैसे and वो कैसे देख रहा है simple physical structure को देखके बता देता है जैसे एक question है यहाँ पे where a is equal to five where b is equal to ten अगर मैं आपसे यह पूछू what will be the value of a क्या करोगे आप आप सबसे पहले क्या करोगे a की value 5 है b की value 10 है मैं क्या कर रहा हूँ मेरे screen पर देख रहा हूँ मैं यह देख रहा हूँ कि अच्छा a की value 5 है b की value 10 है यहाँ पे पूछा है value of a okay a की value तो है 5 एक बात बता आपने a की value 5 कैसे बोली आपने फीजिकली अपनी आखों से देखा ना एंड मुझे देख की पता चल रहा ना भाई एक की value 5 है बस यह है यही आपका lexical scoping है तो guys this is what your lexical scoping is physically देखे बताना कि कौन यह जो variable इसका use कर सकता है basically कौन इसको access कर सकता है simple ठीक है alright don't worry हम practical देखेंगे तो और के लिए हो जाएगा and scope chaining क्या है यह कैसा process है by which JavaScript when looking for value of a variable checks the current scope and then looks in the outer scope until it finds the variable or reaches the global scope तो lexical scoping में यह manager की तरह काम कर रहा है कि variable को कौन access कर सकता है कौन नहीं कर सकता है scope chaining में क्या होता है कि जब कोई भी किसी variable की value को access करने की कोशिज कर रहा है तो scope chaining में क्या हो रहा है कि guys कोई भी अगर किसी variable का value को access करना चाहा रहा है and अगर उसको particular scope में उसका data नहीं मिलता है तो वो उसके जो outer scope है वहाँ पे इच्छे करेगा क्या वो value present है या नहीं अकर वहाँ पे भी नहीं है तो एकदम end top top में जाता रहेगा जब तक कि वो खतम नहीं हो जाता at the end में पहुंच नहीं जाता है ठीक अब यह तो आपको practical देख के पता चलेगा it has global visibility and can be accessed from anywhere in the code तो कोई भी ऐसा variable जो globally declared हुआ है वो आपका global variable है उसकी जो visibility वो global हो जाती है and उस program में कोई भी उस variable को कभी भी access कर सकता है वही local variable क्या होता है एक variable declared within a function कोई एक ऐसा variable जो function के अंदर define किया गया हो या किसी block scope के अंदर define किया गया हो function के अंदर या block scope block scope मतलब आपके ये switch statement या आपके if statement के अंदर जो define किये गये है they are refer as local variable it has local visibility उनकी visibility कैसे होती local होती है मतलब अगर function के अंदर अगर आपने कुछ define किया है तो वो function जहां तक है उसका scope वहीं तक ही आप उसको use कर सकते उसके बाहर आप उस variable को access नहीं कर सकते तो यह local variable हो गया and limited to the function or a block where it is declared या तो सिर्फ वहीं तक ही जहां तक उसको आपने define किया हुआ है या declare किया हुआ है अब आप ध्यान से देखिए I know बहुत theory हो गई है अब आप इसको देखोगे तो आपको पुरा doubt clear हो जाएगा here we have a program simple सा program है यह देखो यह आपका एक क्या है यह पुरा global scope है ठीक है अब इसमें जो सबसे बाहर जो variable किसी function के अंदर नहीं है किसी if statement या switch statement के अंदर नहीं है function के अंदर नहीं है का मतलब होता है function scope या जो if या switch statement के अंदर नहीं है उसका मतलब होता है आपका block scope तो यह भी अपना ही एक scope है function scope block scope दोनों मिलके बनता है आपका क्या local variable तो अब हम सबसे पहले देख लेते हैं global variable जो function के अंदर या if या switch statement के अंदर नहीं है अगर हम देखे तो ध्यान से देखिए तो एक तो ये वाला जो एक variable है ये किसी function के अंदर नहीं है ना कोई if statement के अंदर है तो ये आपका एक global है एक इतने सारे हमारे code में सिर्फ ये एक आपका global variable है अब हम देख लेते हैं कि local variable कौन-कौन से है जो की function या तो if statement के अंदर होंगे तो अगर हम ध्यान से देखे जा रहा ये जो एक दिख रहा है function variable तो ये आपका एक local variable है और इसको अगर हम और detail में बोले तो ये आपका क्या है function scope वाला variable है या function variable आप इसको कह सकते हो वही अगर हम और देखते है तो यहाँ पे एक और अगर आप ध्यान से देखोगे ये वाला जो part है ये block variable जो है ये भी आपका एक local variable है तो function variable and then आपका ये जो block variable है वो आपके local variable है क्यों कि एक तो function के अंदर defined है और दूसरा वाला तो आपका जो है if statement के अंदर defined है तो अब ये है guys आपका global variable ये है आपका local variable लोकल variable को भी अगर और depth में बताना रहा तो ये है आपका function scope ये है आपका block scope अब क्या होता मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे ये तो lexical scoping का काम है सिर्प आखों से देख के बताना physically कि कौन सा variable की value क् की और कौन से variable किस को access कर सकता है बैसिकल कौन सा function किस variable के access कर सकता है ये lexical scoping लेकिन जो scope chain है उसका काम क्या होता है कि कल की दिन धीयान से देखो मैं ने यहाँ पे क्या कहा है console.log-blog scope मैंने इस function को call किया I mean इस variable को मैं call कर रहा हूँ जब मैंने इस variable को call की तो इसने चेक किया क्या ये variable मेरा ये जो scope है उसमें present है यानि अगर है एक second तो यहाँ पर बहुत ये clearly देख सकता है कि ये जो variable अच्छा ये तो मेरे उपर ही है तो इसने इसको print कर देगा ठीक है अब उसी तरह की से अब second है आपका console.log function variable second कौन सा है आपका है ये console.log function variable तो सबसे पहले ये जो if statement है इसका कौन सा scope होता है ये होता है आपका block scope तो वो इसी block scope में देखने की कोशिस करेगा क्या ये जो function variable है वो मेरे इस block scope में present है या नहीं हम बहुत क्लियली देख सकते की नहीं है सिर्फ block variable करके ही एक variable है जो इसके अंदर define है तो अब scope chain है यहाँ पर काम करता है वो क्या बोलता है अगर inner code में या inner scope में वो variable define नहीं किया गया है तो उसका जो parent scope है वहाँ पर आप check करो तो अब इसको चेक करने के लिए वो उसका parent कौन है यह function है वहाँ पर चेक करेगा अब इसका मनलब यह कि यह जो code है अब वो इस जगे तक चेक करने वाला है इतनों में वो चेक करेगा इसमें चेक करेगा क्या यह जो function variable है उसको define किया गया है यानि उसने देगा अरे वहाँ यह तो है यहाँ पर तो वह value print कर देगा अब इतना हो गया अब लास्ट में what we have we have this console.log global variable उसने क्या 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 सबसे पहले यहाँ पर चेक किया अपने block scope में कोई भी क्या है क्या है तो इसने जब चेक कि इसका जो पैरेंट है उसमें गया और वहां पर चेक करेगा क्या वह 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 प्रेजेंट है या नहीं तो अब उसने देखा अरे यहां तो नहीं है यहां पर उससे function variable है ग्लोबल बेरेवल करके कुछ है ही नहीं अब अब वह फॉर्दर क्या करेगा अब फॉर्दर जाएगा एकदम जो हायर लेवल है जो एकदम हायर लेवल है अब उसने सबसे पहले अपना यह ब्लॉक स्कोप पे देखा इप स्टेटमेंट में नहीं मिला उसने अपने कई भी, कहीं भी एकसे कर सकता है बिसकली global में अब जो भी वेठेबल डिफाइन करोगे वह कोई भी कभी, कहीं पे वह जो इसने डेखा प्रिंट तो this is the account of your scope training यह make sure करना कि अगर उसके पास data ना हो तो parent scope स्कोप में चेक करना अगर parent में भी ना हो तो global scope में चेक करना है ना अब यहां पर छीज द्हान देना अब यह वाला बहुत important है ठीक है यह मेरा function scope है यहां पर start हो रहा curly braces यहां पर complete हो रहा है and यह जो एक part दिख रहा है यह मेरा block scope है यह मेरा function scope यह if के अंदर मेरा block scope block scope के अंदर मैंने एक variable define की हुई है जो की है block variable लेकिन अगर आप ध्यान से देखोगे तो यह जो इसका जो entry point वो यह है exit point यह है if statement अब खत्म हो गई उसके बात जाके मैं क्या कर रहा हूं मैं यह वाला जो वेरेवल है उसको मेरे parent में basically जो मेरा parent container है वहां पर मैं उसको call कर रहा हूं तो क्या मैं इस variable को access कर पाऊंगा या नहीं यह एक question है अब हम वो देख लेते हैं मैं इसको run करता हूं यहां पे clean कर रहा हूं और मैं not defined यह देखो block variable is not defined यह ऐसा क्यों हुआ तो कैसे हैं पर यह जो हमने scope chaining पढ़ा था ना scope chaining वो बता क्या power देता हमें वो यह power देता है कि जो inner child है जो inner child है वो अपने parent का data access कर सकता है लेकिन parent जो है अपने inner child के data को access नहीं कर सकता बस यही है और कुछ नहीं है scope chain में जो inner child है अपने parent child का data को access कर सकता है और जो parent है वो global वाले का access कर सकता है लेकिन उसका 22 वर्सा true नहीं है समझ रहा है मैं अगर function के बाहर अगर मैं इसको access करना चाहूं या इस variable को access करना चाहूं मैं नहीं कर सकता इसलिए तो इसका नाम है ग्लोबल वेरियबल ग्लोबल है यह कोई भी access करो function का क्या नाम है function scope मतलब यह सिर्फ function वेरियबल है कि जिस function में इसको define किया गया है सिर्फ वहीं तक ही इसको मैं use कर सकता हूं और यह तो आपका block scope है if के अंदर जो आपने define किया वो तो आप even function के में भी access नहीं कर सकते क्योंकि if statement के अंदर जो आप variable define करते हो उसका scope सिर्फ वहीं तक ही सिमित रहता है इसको आपने यहां पे access करना चाहा output आया बट बहार नहीं कर सकते children का data आप parent container में access नहीं कर सकते and this is what your scope chaining is inner child जो है parent का data access कर सकता है parent grandparent का कर सकता है child भी grandparent का कर सकता लेकिन ठीक उसका opposite grandparent ना तो parent का कर सकता है ना तो child का कर सकता है parent ना तो अपने child का कर सकता है that's why यह हमें error है and यही है आपका basically यह देखो global scope, function scope and then block scope I hope अब आपको पता चलिया होगा कि यह किस तरीके से काम कर रहे simple है ना and इतने सारे output भी क्यों रखना आपको confusion हो जाएगा इतने सारे output से भी simple मैं रखता हूँ simple यह मेरा इतना सा code है इसको मैं हटा रहा हूँ अब मैंने बस कुछ नहीं गया if देखो and parent जो है child की जो data है या जो variable इसको एक्सेस नहीं कर सकता simple बस इतना ही है and even यह जो function variable है अगर यह होता यहाँ पर तो तो guys मैं बहुत इजली इसको एक्सेस कर पाता है क्योंकि यह जो function इसको पर और मैं function के अंदर ही कर रहा हूँ लेकिन इसको भी अगर मैं अगर बाहर कर दूँ ठीक है अब फिर से मैं इसको run कर रहो तो फिर मुझा error आएगा क्योंकि यह जो function variable है वो यह function के अंदर defined है इसके बाहर में इसको एक्सेस नहीं कर सकता so यही है आपका scope training and यह बहुत important था समझना कि चिल्रेंट जो है पैरेंट गरेंट पैरेंट कर सकते हैं लेकिन उसका वाइस वर्सा टू नहीं है तो यह आपको पता चल गया राइट हम बहुत करीब आच चुकि है इसको complete करने में क्योंकि हम में जुतना समझना था यह JavaScript कैसे काम करता है वह सब कुछ हो चुका सिर्फ एक रहे गाए डैट इस यह क्लोजर और गैस तो आप में से बहुत होने क्लोजर बहुत बार सुना होगा क्लोजर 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 तो क्या है क्लोजर अब ध्यान से देखिएगा ठीक है फंडा अगर आप समझ गे तो आपको थोड़ा एजी लगेगा अल्स थोड़ा सा मुस्किल होगा समझने में लेकिन मैं पूरी कोशिस करूंग आपको एकदम 110 परसेंट अच्छे से एकदम सिंपल इग्जामपल में समझाऊंगा थाकि आपको बेसिक पता चल जाए एक लोजर इस क्रिएट वेन इनर फंक्षन हैज एक्सेस टू दी वेरेवल ओफ इस आउटर फंक्षन इवेन आप्टर दी आउटर फंक्षन हैस फिनिस्ट एक्जिक्यूटिंग तो अब भी हमने जो स्कोप चेनिंग पढ़ा था कॉंसेट वही था कि इनर फंक्षन जो अपने आउटर फंक्षन या पैरेंट फंक्षन का डेटा को एक्सेस कर पाता है लेकिन उसका वाइस वर्सा ट्रू नहीं है लेकिन यहां पर एक चीज़ इन्हों ने एक्स्ट्रा एड कर दिया डैटिस एवन आप्टर दी आउटर फंक्षन हैस फिनिस्ट एक्जिक्यूटिंग तो यह इंट्रेस्टिंग है देख यहां पर क्या हुआ है वी हब दिस फंक्षन आ आप बहुत क्लेरी देख सकती हो यह वी हैब फंक्षन तो यहां पर बहुत दियान से देखिएगा एक बार आप फंडा समझ गें तो आपको बहुत फूइजी लगने वाला ठीक है so here we have outer function जो कि इसको मैं directly call कर रहा हूँ तो जब मैं outer function को call करूँगा outer function मेरा ये है ठीक है इस outer function के अदर आप देखो कि तो मैंने सिर्फ एक variable को define किया हुआ है simple सा कहीं न कहीं जाके वो stored हो जाएगा लेकिन ये जो function है इसको मैंने किसी एक variable में assign की है ये क्या return कर रहा है ये एक function रिटन कर रहा है जिसका नाम है inner function इन इस inner function के अंदर हमें console.log करें जो कि है outer variable तो यहाँ पर रूल क्या बोलता है कि ये जो inner function है अपने outer function की variable को access कर सकता है क्योंकि outer variable इस inner function में define नहीं किया गया ये outer variable में define किया गया इस जगे पे तो अब आपको लग रहा है इसमें कौन सी बड़ी बात है मतलब जो हमने पड़ा है अभी तक उसके हिसाब से अगर inner function ने outer variable को call किया भी अभी मैंने आपको बताया था स्कोपिंग क्या करता है चेक करता है क्या जहाँ पे उसको call किया गया है वहाँ पे वो variable defined है या नहीं obviously इस case में तो नहीं है तो वो अपने parent function में चेक करेगा क्या वहाँ पे defined है obviously यहाँ पे defined है तो output आ गया कितना easily हमारा काम हो गया बट इन reality यह इतना easy हुआ ही नहीं क्यों? क्योंकि अगर आप ध्यान से देखोगे यह जो outer function है जब यह function को call किया हमने इसने सिर्फ return किया है inner function को और जब भी कोई function return करके निकल लेता है तो उसका जो execution context है वो तो खतम हो जाता है और जब वो execution context है खतम हो गया तो फिर कहां से यह वाला जो inner function जो उसके बाद में call हो रहा है अगर आप bottom पे देखो यह एकदम last में call हो रहा है जब बाद में call हो रहा है तो वो outer variable का data accept कैसे कर पाता है जबकि वो तो execution context में है ही नहीं समझ रहे हो मैं इसको एक बाद जल्दी से run कर देता हूँ I know आपको थोड़ा सा confusion लग रहा होगा बट नहीं है मैं आपको इसको भी practical देखो I am outer function as per rule यह data नहीं प्राप्त कर पाता बट यह कर पा रहा है क्यों PPT में चलते हैं देखो वापस से वापस से we have one awesome cheese that is your hip memory and यहां पे एक और same function ठीक है अब सबसे पहले यह जो outer function है यह call होता है the moment कोई भी function call हुआ तो इसका अपना खुद का एक execution context बनता है तो execution context बना जब execution context बना तो हुआ यह कि अब यह वाला जो function है यह return कर रहा है हमारा यह function and return करकी किसको assign कर रहा है इस वाले पार्क को closer function सिर्फ इतना ही काम है outer function का काम क्या है एक inner function inner function भी क्या बोलना एक function को return करना और एक variable को assign कर देना the moment outer function ने इतना किया उसका काम खत्म न outer function का काम खत्म and outer function का काम खत्म मतलब वो हमारे execution context से चला गया अब अगर आप ध्यान से देखोगे मेरे इस call stack में है कहीं पे भी कोई भी इसका कुछ है ही नहीं outer function का कोई अता पता नहीं है यहां पे जब इसका कोई अता पता नहीं है एंड ठीक उसके next line पे अप में क्या कर रहा हूं मेरा यह जो costume следующ उसको में कौल कर रहा हूं closer function को कौल करना मतलब मैं अब outer function का यह जो inner function इसको कौल करना तो जब यह function कौल हुआ तो जैसे function कोल होता उसका अपना खुद का एक execution context मिल जाता है जब execution context मिला तो उसके अंदर मैं क्या कर रहा हूं मैं console.log outer variable को मैं access करने की कोशिश कर रहा हूं but in reality यह जो आउटर वेरियबल है कहां है यह देखो ना भाई कहां यह आउटर वेरियबल किदर है basically यह जो पार्ट है यह तो हमारे आउटर फंक्शन में था and आउटर फंक्शन का execution कॉंटेक्स तो यहां पर है ही नहीं तो फिर भी हमें इसकी वेल्यू कहां से मिली गाइस आपको एक चीज़ में बता तो यह एर इस दा सस्पेंस उसका वैल्यू जो है यहां से उसको प्राप्त हुआ and the moment data प्राप्त हुआ उसने आउट्पूट की and उसका भी काम खत्म तो यह है आपका क्लोसर तो तो कैस यह था आपका ग्लोजर जहां पर उसका जो प्रेंट कंटेणर होता ना यह जो प्रेंट्श कॉप उसका अज्वींа कुछ लेना देना नहीं हमारे कॉल सक्राप से बाहर जा चुका ओपा होता है उसके बावजूत भी उसstep अंदर जो variables को हमने define किया गया था उसको वो जो है accept कर पा रहा है because of only closer and वो कहां से कर पा रहा है क्योंकि वो data कहीं ने कहीं हमारे memory में stored थी तो वहां से वो value get कर लेता है यहां पर आप देख भी सकते हो heap के अंदर यह जो भी data stored हो रहा है this is where objects closer and other dynamically allocated data are stored to closures या objects वो सारे data यहां पर stored हो रहे है and इसलिए execution context में बले ही उसका कोई जगे ना हो या वो present ना हो लेकिन उनकी जो values वो अभी भी memory में save है समझ रहे है memory में save है तब ही तो जब जो inner function है वो directly यहां से वो data get कर पा रहे थे while the call stack manages the flow of execution and function context the heap memory holds data that is referenced by this execution context simple and that is the only reason why क्यों एक object दूसरे object के कभी equal नहीं होते क्योंकि इसका memory कुछ और है देखो एक अलगी memory में let's say memory number one है इसका memory number two है दोनों अलग-अलग memory में stored है guys I hope idea मतलब अभी तेक हम जो भी पढ़ एते सब अब यहां पर clear हो रहा है कि heap memory के अंदर लिखा भी है holds the data that is referenced by this execution context देखो reference word आ रहा है तो यह matter नहीं करता object की value content same हो बस यह matter करता कि क्या दोनों same memory में है नहीं object one एक अलगी memory में object एक अलगी memory में that's why कभी object अगर हम मिला आना चाहे तो same नहीं होते है and even closers की जो data होता वो भी यहां पर stored होता है that's why यह जो concept है funda कि though it's like a scope chaining only but difference यह इतना हो गया कि यहां पर अगर मैं आपको दिखाओं अगर आध्यान से देखोगे कि inner function has access to the variable of its outer function even after the outer function has finished executing outer function का execution खतम होने के बावजूद भी उसकी variable की जो values है उसका जो inner function है वो access कर पा रहा है because of your closer यही है concept बस यही है और कुछ नहीं आपका closer ठीक है मैं आपको एक चीज़ बता दा हूँ यह जो function है मैं यहां पर इसको comment कर रहा हूँ ठीक है यहां पर चलता हूँ and कहीं न कहीं I guess closer का मैंने रखा है क्या कुछ नहीं यहां तो नहीं है मैं यहां पर चलके console.log here we have one interesting thing जो अभी तक आपने नहीं देखा होगा that is मैं dir directory check कर सकता हूँ कल रहा है कि यह जो closer function है किसको define कर रहा है वो आपकी inner function written कर रहा है and अगर आप inner function में जाते हो तो आप नाम देख सकते हूँ it's a inner function लेकिन आप prototype को further expand करते हो here you can see a constructor that is your inner function ठीक है लेकिन we have something called scopes and जब उस पर आप hover करते हो and boom guys see this is it this is your closer यह देखो आपने देखा दो उसका जो parent है execution context से बहार जा चुका है लेकिन फिर भी वो जो outer variable है वो because of this closer हमें मिल रहा है यह देखो outer variable में I am from outer and this is your closer पता चला कि कैसे inner function outer function की variable को access कर पा रहा है even outer function हमारे execution context में present नहीं है so this is your closer यह देखो यहां पर closer ही लिखा है खत्म यही है आपका closer yeah yeah guys this is it and मेरे पास एक और example इसका and हमारा यह part complete हो जाएगा and I hope आपको बहुत मज़ा होगा बहुत सारी चीजे जो है अब इतना हमने पढ़ लिया आप वापस से इसको वापस रिपिट कीजे and this time आपका पूरा देखने का नजर्या change हो जाएगा क्योंकि अब आप सब कुछ already practically देख चुके हो एक और पाटे है यहाँ पर जहां से देखना function multiplier multiplier में 2 लिखा है मैंने and then double है तो जब मैं इस function को call कर रहा हूं ठीक है इस function को जब मैंने call की तब क्या हुआ हुआ गा इस देखो कुछ भी नहीं हुआ इसने बस एक function को return कर दिया और return function किसको return किया एक variable जिसका नामे double अब जब मैं double को call करूंगा तो मुझे एक extra argument पास करना पड़ेगा जो कि यहाँ पर चला जाएगा and यह जो 5 है वो number and factor जो है 2 मिलके मुझे मेरा output आएगा तो यहाँ पर भी यह देखने में easy लग रहा but behind the scene it's a closer क्यों क्य क्योंकि the moment multiplier ने return कर दिया यह function किसको हमारे इस variable को multiplier का काम तो खत्म वो तो मेरे execution context से निकल गया तो फिर भी उसके बावजूद भी यह जो function है जब मैंने double करके 5 लिखा number तो उसने यह factor वाला जो कि उसकी outer parent basically parent में जो हमने as an parameter पास की तो उसको वो access कैसे कर पा रहा है क्योंक क्योंकि यह जो multiplier है वो तो निकल चुक है मेरे execution context से तो फिर भी मेरा यह जो inner function है अपने outer function के variable या parameter को access कर पा रहा है because of your closer यह concept आपका कहलाता है closer and आप आपको पता चल गया वो factor को क्यों access कर पा रहा है क्योंकि कहीं न कहीं वो हमारे इस हीप वाले जो memory में if you remember हमारे यह जो heap memory कहीं न कहीं वो यहां पर stored है वो एंड वहां से उसको गेट करेगा आजा वह फेक्टर वाली value and number तो था ही उसके पास 3 into 4 जो भी data मिल जाएगा तो आप में से बहुत हो ने साय देखा होगा कि heap के बारे हम बहुत कम लोग बात करते बट यह एक ऐसा छु जास्किट इतना ओसम तरीकी से चल रहा है इस इस वाट यो जोजर इस क्लोजर पुरा इसी पर ही dependent है simple अब इसको अगर में रन करूंगा तो आपिसलिल इस फाइब इन्टो तो यह 10 simple तो यह जो हुआ यह भी आपका क्लोजर का ही पार था आपको हमारा हो जास्किट वोक्स यह जो पार्ट था बहुत ज्यादा मज़ा होगा अगर मैंने पहले थियोरी लंबा खिचकी फिर प्रैक्टिकल दिखाया बट वो दिखाना जरूरी था तो मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा अभी हमने यह जास्किट वोक्स पड़ा मैं रिक्वेस्ट करता हूं आप प्लीज इसको एक और बार फिर से देखिए आप इसको एक और बार फिर से देखिए लेकिन उससे पहले जितना मैंने बताया न उसको आप एक बार नोट कर लिजे कि आपको क्या क्या समझा and कहां कहां आपको maybe doubt आ रहा था अब वापस अगर इस part को फिर से replay करोगे ना मैं आपको लिख के देता हूँ मैं आपको लिख के देता हूँ guys आपको अब भी जितना भी समझाओगा उससे at least 60-70% extra समझेगा क्योंकि अब आपके दिमाग में idea आज चुका कि क्या होने वाला है and यह topic ही ऐसा है कि आपको 2-3 बार देखना पड़ेगा समझना पड़ेगा तो आपको एकदम clear हो जाएगा कि क्या हो रहा है यहां पर तो guys आपको यह फिर से देखना है and once वो complete हो जाए फिर आप आईए हमारे next section पे ओलर गाइस तो हम वापस आचुके हमारे next slides पे and let's check it out कि गया है इस time so now we have again at max कि यादे मैंने आपको starting में का था लाइक कि आप पार्ट वान की हम हमारे एक मैं स्क्रिप्ट से बुतना ही देखेंगे जितना भी हमें अब फाइनली टाइम आ चुका है जहां पर हम फाइनल देखने जा रहे कि हमारा जो एक मैं स्क्रिप्ट है from 2015 2015 से लेके 2023 कौन कौन से नए अपडेट्स है क्योंकि अभी 2024 चल रहा और अभी 2024 का एक्जेक लिए भी तो आया नहीं है इसलिए मैं 2024 का अपडेट नहीं कर पाऊंगा इस वीडियो के नीचे पिन कमेंट एंदन डिस्क्रिप्शन में चेक कर लेना जब भी 2024 का भी अपडेटेड वाला आ जाएगा उसको मैं अपडेट कर दूंगा तो कोई सब का दुनिया का यही रूल है बस सिंपल सा ठीक है तो आप देख सकते हो कि गाई इसमें मैंने क्या लिखा वी विल एक्स्प्लोर ओल अब दी एक्मा स्क्रिप्ट इन आव व्यस कोड एडिटर जिहां गाईस तो बेसिकली मैंने बहुत ऑसम तरीके से सब बना के राखा हुआ है तो आपको बहुत ज्यादा मज़ाएगा तो हम बिना किसी देरी के अपने जो भी इसकोड एडिटर वहां पर चलता आप देख सकते हो और राइंड साइड कितना ऑसम दिखाई दे रहा है यहां पर आप देख सकते हो लाइक मैंने कम्प्लीट एक मैं स्क्रिप्ट का एक फोल्डर बनाया है पूरा का पूरा जिसमें 2015 16 17 18 19 20 21 22 23 23 तक सब कुछ मिलेगा आपको क्योंकि 2024 तो अभी चली रहा है तो ठीक है सबसे पहले हम 2015 में चलते 2015 का हमने कहां तक देख चुका है लेट हो गया हमारा template strings हो गई we have a default parameters and then हमने लास्ट देखा था fat arrow function तो आज हमारा part 2 होगा modern JavaScript जिसमें हम देखने जारे object properties all right so now let's check what is this object properties आप देख सेख तो इहां पे मेरे पास एक object है object भी ने जस्ट अ वेरियेबल with the name and then age तो एक जो traditional तरीका था ठीक है अगर आपको object बनाना होता हम क्या करते simple में एक person नाम basically person नाम का object create करना चाहता हूं जिसमें the moment में अगर कलिब्रे से स्यूज करता हूं तो असे जूम कर दिता आप लोगों के लिए ठीक है अगर मैं कलिब्रे से स्यूज करता हूं and उसमें अगर यह तो basically मेरे की and then value तो value तो मैं चाहूं तो directly बिनोद लिख सकता हूं या तो वो variable का नाम में पास कर सकता हूं then again key and then value तो यहां पर आप एक चिस नूटिस कर सकते हूं कि जो यह key है and then यह जो value है both are same and again यह age and then age के case में भी same हो रहा है कि अगर name and then value या basically key and then value if both are same आप एक जो value वाला जो पाट है आप उसको omit कर सकते हो हटा सकते हो आप अगर simply name लिख दोगे means कि हाँ key value दोनों same है तो आप अगर इस तरह किसे लिखते हो control as save करते हो and अगर इसको मैं run करता हूं तो यह था का इस आपका object property जिसमें अगर both key and then value are same आप directly शिर्फ या तो key बोलो या value क्या आप बोलना बट आप directly अगर सिर्फ एक बार ही उसको लिखोगे जो भी होगा आपका basically key तो आपका यह काम करेगा and also यहां पर लिखा गिया है basically यह तो समझाया हूँ है कि instead of specifying name is you can simply use name and age directly within the object literals and thanks to ES6 shorthand property notation इसको shorthand property notation का जाता है ठीक है तो यह था एक और update जो कि इन्होंने introduce करवाया and don't worry ऐसे 2023 तक में बहुत सारे आएंगे आपको मजा जाएगा तो basically हमने जितना भी पढ़ा पस उसी कोई इन्होंने simplified करने की कुछिस किये इसमें लेट से 2024 में क्या करते हो लोग so now destructuring यह तो बहुत awesome है and मजा आजाएगा ठीक है so guys आप देख सेक तो कि आपके समक्स मेंने यह जो हमारा destructuring array है इसका एक definition रख दिया है and इसको समझना बहुत ही ज्यादा जरूरी क्योंकि बहुत ही useful है यह so destructuring is a javascript expression यह expression है that makes it possible to unpack to unpack what values from an array or properties from an object into a distinct variable basically array की जो भी values है यह object की जो भी properties है आप उनको एक individual variable में बहुत इजली assign कर सकते हो with the help of destructuring this is we can extract data from array and object and assign them to a variable simple अब मतला फंडा समझ गया जो भी यह values होगी जैसे अभी यहाँ पर यह क्या है numbers लिखूँगा तो मुझे तीन value आईगी लेकिन कल की दिन suppose यह numbers में यह जो second वाला element है 20 इसको मुझे distinct variable एक अलग variable में इसको मुझे store करना है तो मैं कैसे करूँगा देखो this is the traditional way हमने already array में जब है इसको check out किया है basically देखा है and if you really don't know या आप अगर भूल चुके हो what is an array and array के बहुत सारे properties methods I highly recommend to check out our javascript का course part one इसमें आपको सब मिल जाएगा तो यह simple सा तरीका था हमने देखा कैसे data को extract कर सकते तो अब इसमें क्या होगा अगर मैं यहां चलता हूं and let's अगर मैं first लिखता हूं ठीक है अब कि दिन से first लिखूंगा तो मुझे यह जो एरे की जो जीरो इंडेक्स नंबर उसकी वैल्य मुझे मिलने वाली है है ना एल्स मुझे इस तरकी से हर बार करना पड़ता लेकिन इसका एक short form है जो कि है आपका distructuring जो क्या बोलता है यह traditional तरीका को मारो गोली ना वाट यू केंड़ो इस कौंस्ट जो है एजटीज यह वाली जो वैल्यू है इसको कॉपी करो left साइड में रख दो एक कोल टू यह जो एरे थी उसको राइट साइड में रख दो ठीक है इस इस इट अब हम क्या बोल रहे यह जो 10 है आपको किसको स्सक्सक्राइब सन करना सेक्ट किसको करना है यह किसको सन करना थाड को करना है तो आप समझे ढहें अगर आ जो भी अरै जो रूँत hand side में लिखते हो const and then अगर आप एक square bracket लिख रहे हो and उस square bracket के अंदर आपको element या values नहीं लिखने variables के नाम लिखने हैं तो अब होगा ये कि एक second तो अब होगा ये कि ये जो मेरा 10 है वो first को चला गया ये जो 20 है मेरे second को चला जाएगा 30 जो है मेरे third को चली जाएगे तो ये जो एक complete line हमने अभी जस्त लिखा ये आपका कहलाता है destructuring array destructuring जहां पर आप जो array के individual जो values है उनको एक distinct variable में assign कर रहे हो या stored कर रहे हो और कितनी easily हो गया एल्स आप आपने खुद देखा नहीं ट्रेडिशनल जो तरीका था numbers of zero उसी तरीके से second के लिए numbers of one third के लिए numbers of two मुझे तीन लाइन लिखने पड़ते बट यहां पे मेरा सिर्फ एक ही लाइन में कितनी अब यहां पर आप चाहो तो आप second को चलो कर लो आपको वैलिव आ जाएगी इस तरीके से 20 है ना यह कितना awesome यह बहुत यह awesome feature है believe me guys पहली बता रहा हो मैं आपको यह भूलना नहीं है ठीक है then ignoring the elements अब यहां पर ignore भी कर सकते आप elements को अल्ड़ी आपने देखा first second third जस्ट मैंने first and second ना लिखके मैंने कॉमा कॉमा दे दी देन थर्ड लिखा अब अगर मैं थर्ड को रन करता हूं clean करके तब आप देखोगे कि मुझे 30 आ गया तो आप यहां पर structure की मदद से जो elements उनको आप ignore भी कर सकते हो all right now we have one interview question ठीक है जहां पर अगर आप देखोगे तो यहां पर बताया जा रहा है कि you need to write a program to swipe two variables without using third variable देखो let's say a है जिसकी value है फिलाल 1 भी है जिसकी value है 2 मुझे output में क्या चाहिए a की value हो जानी एक काम करता हूं इसको मैं 10 करता हूं और इसको मैं 30 कर देता हूं ताकि थोड़ा easy हो तो अब मुझे a की value 30 चाहिए and then जो b है उसकी value मुझे चाहिए होगे 10 so basically मैं उनकी जो value से उसको swipe कर रहा हूं simple है ना a की value होनी चाहिए 30 बी की value होनी चाहिए 10 तो यह जो है यह हम कैसे कर सकते हैं तो इसको करने का जो traditional तरीका था वो यह था कि हम एक third variable लगेगा let's say मुझे लगा let's see is equal to मैंने b कर दिया इसका मलदब यह हुआ कि c में जो b की value that is 30 वो मैंने assign कर दी तो अब c variable के पास क्या value है 30 जो कि b की थी originally then अब मैं क्या करूंगा b को मैं a की value दे दूंगा इससे क्या होगा जो b की value है वो कौनसे value हो जाएगी जो a की थी that is your 10 and मैंने देखो b की value तो change कर दी बी की value तो मैंने a की value से swipe कर दी लेकिन अब मैं यहाँ पर a equal to b तो नहीं लिख सकता बोलो क्यों क्योंकि b की value तो अब तो 10 हो चुकी है जो कि already a की value थी तो मैं अब यहाँ पर a की value equal to क्या करूं मैं a मैं कौन सा value assign करूं कि मुझे b की value मिल जाए obviously that is the reason why we have this extra third variable जहां पर हमने backup ले लिया था हाँ बही मुझे मालू मैं आगे जाकि b जो मरने वाला है उसमें किसी और की value आने वाल है इसलिए b ने अपनी value पहले से किसी और को दे रखी थी that is your c c में हमारे पास 30 है जो की b की original value थी समझे रही है यहाँ पर आप देख सकते हो so मैं यहाँ पर a will be equal to c अब इससे क्या हो गया a की value हो गई 30 simple and मुझे जो चाहिए था at the end वो मुझे आ गया a and then b so it must be like 10 and then 30 बठा अब हमने उसको कर दी है swipe तो अब अगर मैं यहाँ पर चलता हूँ and मैं अगर इसको run करता हूँ तब आप देखो मुझे 30 and then 10 आ गया ठीक है all right but just to get यह swipe आप प्रोग्राम मुझे तीन तीन लाइन लिखना पड़ा right but इसको हम ना बहुत इजली यह destruction की मदब से भी कर सकते थे by the way कैसे मैं आपको बता तो यह left side में करना है and then जो variable है a नहीं चाहिए b, a कर दूंगा मतलब b की value a को दे दो a की value b को दे दो खत्म अब अगर मैं console.log करता हूँ see and awesome हो गया मेरा काम a की line में हो गया with the help of destructuring so यह है आपका destructuring का power और हम सिर्फ यह array के साथ नहीं हम यह object के साथ भी कर सकते and believe me object के साथ तो यह न बहुत ही ज्यादा important है बहुत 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 ज्यादा क्योंकि जब हम API के साथ खेलेंगे even हमारा part 2 का जो final project है that is your to get the weather application का data with the help of API जाए तो वहाँ पर हम जो data मिलता है ना उसको destructure करके रख देंगे ताकि बहुत इजिली लेटर ओन में उसको use कर सकूं ठीक है so देख लीजाए यहाँ पर तो this is our data we will see मैं already बता चुका हूं यह क्या है now we need to extract मुझे data को extract करना है अगेन हाँ destructuring ही कर रहे है हम कल की दिन मुझे अगर suppose यह name चाहिए समझे रो मुझे इस user object के अंदर हम already object बढ़ चुके है मुझे name की value को print करना है तो हम क्या करते यह traditional से भी पहले यहाँ पर मैं चलता हूं console.log user.name एम राइट मैं यहाँ पर clean करके दिखाता हूं यह मुझे भी नोद आए बट दधिंग इस to get the value भी नोद मुझे क्या लिखना पड़ा उस object का नाम dot notation उस करके उस का property का नाम so user.binode बट होता है ना sometimes कि यार कासा अगर मैं खली इस तरी किसे name लिख देता या my name करके इस तरी किसे लिख दो और मुझे वो मेरी value आ जाए तो यहाँ पर हम क्या चार है कि एक distinct variable पे मैं उस object की जो property से उसको assign कर दूं ताकि मैं वो variable को use करूं तो मैं उसको get कर सकूं यह आपने बहुत पड़ा है यह I guess मैंने यह आपको object में भी बताया था एन उससे पहले भी बताया था कि अगर हम assign कर देते तो बहुत easy हो जाता हमाल लिए बट जो भी हो आप आपको यहां पर पता चल गया कि क्या फाइदा देखो ट्रेडिशनल तरीका तो यह है बट हाँ अब इसको मुझे अगर करना हो रियल तरीके से डिस्ट्रक्शरिंग तरीके से सेम होई है सो इसको कितनी वैल्यू इसके अंदर दो वैल्यू जै तो इसको मैं कॉपी करूंगा पेस्ट इसको डिलिट कर देनी है बस हो गया तो अगर मैं यहां पर चलता हूं इस जगे पर एंड नेम में यहां पर रखता हूं और कॉमा सो एजब मैं रख देता हूं ठीक है अब अगर मैं रन करूंगा तो मुझे विनोद एंदें 30 आ गया एंड बाइद वे यहां पर आप कुछ भी नाम रख सकते हो है ना इस तरह के से और इसको मैं कमेंट कर रहा हूं तो आप इसको में करता हूं इसको में रन करता हूं तो आप देखोगी कि एक सब्सक्राइब यहां पर आना चाहिए तो इसको में अब रन करता आप देख सकते हो अंडिफाइंड देखा क्या वहां यहां पर अंडिफाइंड आ गया मैं आपको बाता तो क्योंकि यूजर अभी थोई देर पहले फिर से बैक टू नॉर्मल बैक टू नॉर्मल बैक टू नॉर्मल इसमें चलते हैं थोड़ी देर पहले हमने स्वाथन प्रॉपर्टी पढ़ी थी कि अगर की एंड वैल्यू बोत आर सेम दैन आप डिर्क्ली नेम यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां तक कोई प्रॉब्लम नहीं था लेकिन जब आप यह वाला करते हो ना जो अभी थोई देर पहले मैं आपको करके बता था वान सेकेंड फिर से वही कॉंस्ट था नेम स्कॉमा एट विल एकुल दे ईूजर थी कि तो इसकेस में पहुता है ना इसकेसमें एगा नेम करके कोई यह जो तरीका है ना इस तरीके में अगर आप यह करते हैं तो ठीक है लेकिन अगर आप de-structuring कर रहे हो एक line में ही चाहते हो सब कुछ तब आपको जो भी property का नाम होगा in our case क्या है वो name है and then age आप top पे देख सकते हो यहाँ पे we have a name and then we have a age तो no matter what यहाँ पे आपको name and then age ही लिखना पड़ेगा अगर यह आप करते हो and यहाँ पे name comma age अगर आप कर दोगे तब जो है आपको आपको आपका data बाराबर बिनो देंदन 30 आ जाएगा simple यही है इसका de-structuring का rule कि आपका जो properties का नाम है वो ही यहाँ पे आपको रखना होगा simple ठीक है and कितनी मैं easily आप name कर गर एक वेरिवल में फजेगा स्वाला एक काम करते है इसको अगर age and इसको अगर हमें name कर दो just मैं देखना चालता हूं क्या होता है यहांपे ठीक है and इसको मैं refresh कर रहा हूं and मैं refresh adder देखो मतलब सइह है है मैं अगर यहां पर एच कर दूं इसको नेम कर दूं ठीक है एस पर रूल वैल्यू तो बिनोद है एंद फिर 30 है तो बिनोद जो है क्या वह एच को चला जाएगा यह पहले प्रेंट कर रहा हूं अब आप देखो एक सेकेंड इस से फिर से में रन करता हूं देखो 30 एंद बिनोद तो यह डजन मैंटर की आपका जो भी प्रॉपर्टी का नाम होगा वही आपको लिखना है और उसी प्रॉपर्टी के नाम पे वह जो वैल्यू है वह एसाइन हो जाएगा यहां पर ऑडर मैंटर नहीं कर रहे हाला कि मैंने यह इतना कभी क्योंकि मैं जो है डिरेक्ली प्रॉपर्टी का नाम रख देता हूं यही रूल कहता है और यही सबसे ज़्याद इंपोर्टेंट आपको यह समझना था कि और मैंटर नहीं कर रहा है क्योंकि एस पर रूल तो यह नेम फॉस्ट आता है मेरा तो मैंने यहां पर तो एज रग इस तरीके से यह आपका काम कर रहा है यह बहुत इंपोर्टेंट है आगे आपको पता चलेगा बहुत सारी उसके जैस ठीक है नाव हम वी केन रिनेम ऑल्सू रिनेम का क्या मतलब होता है कि यह जो और यूजर है और यहां पर नेम था और बिसले आपके मन में आपका मैं न आप कॉलन एंदन एक नाम दे सकते हो कंसल डॉट लॉट करता हूं अब मैं तो यहां पर में फिर से को रिफ्रेस्ट करना चाहूंगा यह बिसिकली वह ऑब्जेक्ट ही नहीं था मापे सो क्लीन कंट्रूल सेव एंड सी मुझे बिनोद आ गया सो वह जो एक फंडा था कि अ करने वाले फिर से कॉपिंग इस प्रेड़ ऑपरेटर क्या करता है अधा सिंटेक्स इस बेसिकली आपको थ्री डॉट्स करने हैं फॉलॉड वाइदी एरे और लिट्रल देखो अब विद्धी हैल्प आप इस्प्रेड ऑपरेटर अप कोई भी एरे का जो डेटा हो या विल इकोल टू डॉट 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 इस प्रेड़ ऑपरेटर यह यह एंदन आपको फ्रूट्स इक मिन्स कि जो एरे आप उसको फैला दे रहे हो अपने स्प्रेड कर दी और इसको दे दिया अब मैं यहां पर कन्सोल डॉट लॉट कर रहा हूं और वी हब बैद स्प्रेड बैस्ट स्फ टीक है मैं अगर यहां चलता हूं इसको क्लीन करता हूं इसको रन करता हूं अब देखो मुझे निव फूट में डिट्टो वो जो फ्रूट खैपलते मुझे मिल गए आप समझ रहा है कि यह कितना ज़्यादा ओसा में इतनी यह चुटकी मैं आपने यहाँ पर कॉपी कर ली ठीक है ओल्राइट इसको मैं अभी साइट करता हूँ नाओ यू केंट कॉंकेटिनेट अल्सो एंड कैसे होता मैं आपको बाता आता हूं ठीक है चलो इसको मैं आटा रहा हूं कॉंकेटिनेट या कमबाइन आप कर सकते दो अरे को अब आपको यह जो दो अरे है आपको एक न्यू अरे में चाहिए क्योंकि त्वी तिर पहले मैंने दिखा है तो अगर आप सिंपल इस्तिरगी से लिखती हो तो आप बेसिकली कॉपी कर रहे हो एरे को वाट आपको दो-दो का डेटा एक साथ चाहिए तो एक कॉमा दे दो यह जो दूसरा एरे उसको भी कॉपी कर दो है ना सब्सक्राइब कर दो आपको बताना चाहता हूं देखो 123456 मैं यहां पर भी 4 लिख रहा हूं मैंने यहां पर भी 4 लिख दी ठीक है अब क्या होगा मुझे क्या 4 टू टाम्स मिलेंगे या एक ही बार मिलेगा यह इंट्रेस्टिंग यह सारी चीजे जो हमें पढ़ना जरू समझना जरूरी इसको मैं करता हूं और इसको मैं रन करता हूं अब आप देखो बहुत ध्यान से कि मुझे यहां पर 123456 तो बेसिकली जो डेटा है एज इस मुझे मिल रहा है ठीक है यह आप क्यूंकि बहुतों को लग सकता है कि दोनों फोर्तों से में वह एक ही बार दे द उसमें अगर आपको elements a zero हो वह भी हम कर सकते लेट इस फ्रूट्स एंड अगर आपको कुछ भी एड़ करना हो अब आपको ज्यादा दिमाग में प्रेशर नहीं देना को सिंपली यसो चना अगर कुछ मुझे एड़ करना रहा तो हम क्या कर सकते यादे हम जब एठे पढ़ जोगे दोट पूस अब ध्यान से देखना जिस एरे के साथ आप खेल रहे हो वह सारे डेटा तो आपको चाहिए ही चाहिए लेकिन साथ-साथ आपको और एक्स्टा डेटा डेट आड करना है अब आपको लगेगा यार ठीक है मैं यहां पर काम करता हूं मैं गवाबा लिए देता हूं इस तरह किसे ठीक है नहां पर एड़ हो गया है नो प्रॉब्लम यह हम कर सकते हैं लेकिन हम एक और चीज कर सकते हैं इदर ही तो fruits.puss ठीक है देखो क्या करना होगा डॉट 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 इट मिस जितने भी इसके previous elements है fruits area के इंदर जितने भी previous elements है उसको as it is रखो and आपको एक कॉमा देना होगा and then एक area बना के पास करना है इस तरह किसे स्वारी आपको इसकी need नहीं है आपको जस्ट इस तरह किसे पास कर देना है तो अब भी थुई दिर पहले मैंने जो की थी and अभी जो मैं करूं बहुत आर्स से दो इसके advantage आपको पहुत सारे में लेंगे ठीक है बट जो भी हो आपको at least पता चला कि आप मिस्तिरगी से add कर सकते है ठीक है आपको मैंने options बता है कि यह बहुत जगे काम आता है जहां आपका previous data को आप ऐसे hold करके रख सकते हो और राइट चलो ठीक है यह आपको पता चल गया डिस्ट्रक्श रिंग जस्त तीन डॉट डॉट रखना है और कुछ नहीं यह गाईस आप जब प्रैक्टिकल उस करोगे तब आपको बहुत इसली और मजा जाएगा तब और वी हब वान वाण वूर यूसली इन जास्क्रिप्ट वेइन यू इस्प्रेड ऑस्ट्रेंग उजिग बुजिग थे पड इस इन्डिविज़ करेक्टर्स ये स्ट्रिंग को एरे में convert कर देता है of its individual characters कहने का अनलब यह है कि हमने already string पढ़ा है हमने already यह भी पढ़ा था कि string basically reverse वाले problem में मैंने दिखाया था कैसे हमने split method यूज की फिर रिवर्स की and then उसको fit join कर दिया था हमने हमारा काम हो गया था तो split क्या करता है अब यह जो इंडिया है ठीक है मैं चाहता आप सोचो क्या हो रहा है यहां पर सोचा यह और बेसली तो जब मैं इसको रन करूंगा तो मुझे क्या मिलेगा एक सेकेंड कंट्रोल सेव यह देखो आई एंडी आई ए तो इनमें मुझे क्या मिला एंडी निर्फ लिग आपगे इंडिविज्वल लैकर इंडिविज słuलल केरेक्ट्रोस को अपना अपने यह दंबन ठीक तो यह जो चीज है ना यह आप में बहुत इजली प्राप्त कर सकता हूं यह जो पार्ट है से मोही में यहां पर कर सकता हूं जहां पर कंट्री डॉट कि मुझे नीड नहीं है वाट आगें दू इस में सिंपल एक स्कॉयर ब्रैकेट यूश करूंगा ठीक आप देख सकते हूं यहां पर एक स्कॉयर ब्रैकेट डॉट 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 एंड आपको जो एरे बिसेकली वेरेवल है कंट्री जिसको आपको स्प्लीट करना है इसको मैं हटा रहा हूं एंड देखो सेम और पूट आपको आ रहा है इधर यूट इस डॉट स्प्लीट अल्स यूट गो विद इस तरीका लेकिन यह कितना एजी है ना सिंपल लाइक एरे में चाहिए तो एरे डॉट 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 कंट्री इसने उसको इसको इसक test parameterनको पारामेटर किसे कहते हैं थ्लोट सा सोचिए íllि地 आ आपको पर इतना तो आ कि आयए 요ा होगा है जब आप function spot रहे थे वी हैब a functions argument जब भी हम function call करते है वह function argument बट जब हम उस function को यह को डिफाइन कर रहे होते एंदन जो वैल्यूस परेंथिस के अंदर हम पास करते वह आपका कहले था फंक्शन पैरामिटर्स तो यहां पर है रेस्ट परेमिटर्स मतलब परेमिटर्स आप रेस्ट कर लो आराम से रेस्ट किजिए मैं देख लूँगा कही न कहीं मतलब अब उसके साथ जूड़ा है तो आपको idea इस्तर किसी लागा पड़ेगा ठीक है मतलब कितने भी आर्गुमेंट्स पास कर सकते हो यह जो हमारा रस पारमेटर उसको एक्सेप्ट कर लेगा एजन एरे प्रोवाइडिंग अ मोर फ्लेक्सिबल वेट वोग विट फंक्सिंस डैट एक्सेप्ट वैरिंग नंबर अफ आर्गुमेंट्स मतलब आप यहां पर कितने भी आर्गुमेंट वेज़ो एजन एरे के फॉर्म में वो गैट कर रहा होगा जैसे फॉर एक्जैंपल वी इस पार लट से क्या मुझे मेरे पास एक कोईसन नहीं जहांपे एक सम करके फंक्स Elsn石 जिसमें मैंने यह 1234 जो वैइल ही पास function parameters तो यह है आपकी क्या गाइस parameter ठीक है तो यह जो parameter हम इस्तरगी से करते हैं अगर मैंने चार डेटा वेजी तो मैंने चार डेटा यहां पर लिखा ठीक है इवन मैंने आपको default parameters भी बताया था उसी में तो default parameters जहां पर हम default data pass कर रहे ते हैं we have rest parameter तो मैं इस्तरगी से कर दूंगा मुझे मेरा डेटा आजाएगा इस नॉट बिग डिल राइट मुझे जो भी इनका टोटल है दस मुझे वह आ गया तो अब यहां पर रेस्ट पैरामिटर क्या बोलता है रेस्ट पैरामिटर यह बोलता है कि आप इंडिफिनाइट कितने भी आर्गुमेंट उसको accept करेगा in the form of an array in the form of array तो हम क्या करेंगे अब आपके मन में आ रहागा अगर यह array के format में गेट करता तो सायद ऐसा लिख्या हम कुछ इस तरीके से है ना numbers है यह तो हम यह नहीं करने वाले है ना क्योंकि थोड़ा awkward हो जाएगा हम जस्ट क्या करेंगे as it is रहेगा dot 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 and कोई भी एक नाम उसको दे देंगे जैसे हमें देख के पता चल यह तो numbers से चलो एक काम करते डॉट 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 अब आपको पता चली चुका कि यह spread किस तरी किसे काम कर रहा spread operator फैलाने का काम कर रहा कि जो भी कुछो एक साथ यहां पे फैलाओ या तो समे यह पॉप क्या है यहां पर मैं चलता हूं इसको clean and then it's current अब आप देखो एक चीज this is your object यह आपको एक object बता रहा है and by the way आपको मालूम है कि जब आप array के पास चलते हो array is an object only तो इतना कोई हमें सोचने वाली बात नहीं अब मैं यह काम करते इसको मैं अटा रहा हूं ठीक ह तो यह basically आपको समझना है कि यह आपका एक array बन चुका है अब अगर आपका यह एक array है and then आपके पास इतने सारे values है तो अब अगर आपको sum चाहिए तो आप क्या करोगे हम क्या करेंगे हम simple है हमने already पढ़ा है कि अगर बहुत सारे data है उसका अगर आपको sum निकालना हो या average निकालना हो या कुछ भी अगर निकालना हो value जो कि एक single form में हमें मिलता है then हम वहाँ पर reduce method use करते है so now we can use numbers as an array.reduce method simple है ना इस तरह के से and यहाँ पर आपको सबसे पहल तो accumulator आता है we have accumulator जहाँ पर data save होता है and then बाकी normal वही आपका current value आपका वो index then आपका वो array उसकी need नहीं फिलाला में मैं यहाँ पर इसकी भी मुझे need नहीं है मैं directly लिख दूंगा what we have accumulator will be equal to accumulator plus our current value and if you don't know यहाँ पर क्या हो रहा है यह I highly recommend to check out my part 1 जिसमें मैंने array cover किया जिसमें मैं जब reduce function बता रहा था ठीक है यह हुआ and comma देके आपको जीरो वैल्यू दे दिनी तो यह जो जीरो वैल्यू है वह basically मेरा यह जो accumulator है उसका initial value कहलाता है बस simple and यह जो पार्ट है इसको मैं return कर देता हूं ठीक है अब यह मैंने return कर दी मैं यहां पर चलता हूं इसको एक लिए क्लिन करके control and save and then run करता हूं और भूम गई सी मुझे 10 आगिया तो अब यह कितना easy हो गया थुई दिर पहले देखो न मुझे पूरा इस्तिर किस है न जितनी भी मेरे parameter से सब को मुझे सब्सक्राइब करना पड़ रहा था बट अब मैं बोला रेस्ट कर ले मैं देख लूँगा इस प्रेडव operator बोल रेस्ट कर मैं देख लूँगा अपना काम बस एक बार आपको इस्तिर किसे लिखना चाहिए अब यहां पर पांच लिखो छे लिखो साथ लिखो आठ लिखो पी की मतलब इस तरी किसे आप कर देगा यहां पर नहीं न पता चला मतलब अगर किसी ने कुछ चीज बनाया है और विस उसको परेशान आई होगी उसको मैं आप कैसी जी कर सकता हूं उसलिए बनाया होगा ना आपको तो यह थोड़ी हावा टाइट हो गई होगी डर लग होगा और यह बाप रहे एक एडिशन करने के लिए इतना लंबा चाओड़ा बट नहीं अब फाइदा आएगा ना इसका तो थुछ देर पहले चारता यह देखो तेरह सब्सक्राइब जो भी थर्टीन निटीट तो इस वाट यह रेस्ट पैरामिटर इस जहां पर जो भी पैरामिटर कहलाता है और तब अगर आप फिर डॉट यूज कर रहे हो तो वह आपका रेस्ट पैरामिटर ही है अब इसको इसको इस प्रेड ऑप बहुत सब्सक्राइब बोल देते हैं अज लॉंग एज लाइक आपको मालूम है कि यहां पे जो थी डॉट का क्या काम हो रह अगर फंक्शन के पैरेंथिस के अंदर कुछ भी आप कर रहे हो तो वह आपका रेस्ट पैरामिटर कहलाता है और बाकी जगे वह सब आपका इस प्रेड ऑपरेटर दोनों का सिंटेक्स से में डॉट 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 थी डॉट ठीक एंड यह तो बहुत यूज होता है में र रेस्ट पैरामिटर सिर्फ आपका जो फंक्शन का यह जब आप पारेंथिस पास करते हो तब है बाकी हर जाएगे वह इस प्रेड ऑपरेटर ही आप बोल दोना जब भी आपको थ्री डॉट दीखे तो जब भी को यह फंक्शन को डिफाइन करते हो उस समय आपको सिर्फ ए हैं आप नहीं लिख सकते क्योंकि रेस्ट पैरामिटर क्या करता है जितने भी आर्गोमेंट से अन सब को अपने अंदर at करता है जब सब सारे के सारे अर्गोमेंट्स इसके अंदर आ गए तो यह argument 2, argument 3 क्या कर रहा है, इनके पस तो क्ये value हो है, बचीगी ही नहीं, क्योंकि सारे arguments को तो इसने खा लिया, तो इसलिए कभी भी हो तो यह आप एकदम लास्ट में लिख सकती हो ठीक है पैरेमिटर मस्ट भी लास्ट में ही आपको लिखना है ताकि बच्चा कुछा जो है वो उसके पास चला जाए क्याने का अलब यह कि यह जो हमने वापस से पढ़ा यह इतना लंबा चाओड़ा इसक अब यहां पर देखो चार पांच छे साथ आठ नौदस इसको मैं एक बार रन करता हूं तो दस वैल्यू आने चीद दस आए ठीक है अब भी ध्यान से देखना मैं यहां पर ए कॉमा बी कॉमा यह कर रहा हूं तो अब होगा यह कि यह जो ए में तो वान की वैल्यू चली सब्सक्राइब को स्टार्टिंग में नहीं लिख सकते क्योंकि दा मोमेंट अगर आप लिख दोगे तो उसका काम है जितने भी आर्गुमेंट से उन सब को खालेगा वह ठीक है तो फिर अगर उसके बाद अगर कुछी भी बेरेवला था उनको कुछ मिलने वाला ही नहीं है इसलिए अगर आप ऐसा करते हो और यह तो आपका एक एरे बन चुका है तब अब यहां पर खाली 3 और जो 4 है मतलब बेसिकली आपको साथ आना चाहिए वैल्यू इदेको अब आपको 7 आया तो यह आपको धियान में रखना है बस ठीक है ओलाइट गाइस तो इस इस यह था इस स्टेटमें में मैंने आपको एक दिखाया था कि अगर आपको एरे आप सर्कल रेक्टेंगल लिया जो भी था वो एक प्रॉब्लम था राइट प्रोग्रम मैंने आपसे बताई थी तब मैंने आपको बताते है इधर यू केन गो विद्धी मैथ डॉट पाव और एल्स यहां पर आप डबल सकती इसको ऑपरेटर आ चुका है जहां पर अगर आप डबल स्टार यूस करते हो तो वह आपका मैथ ऑब्जेक्ट में जो हमने पाव पड़ा था पावर टू रेस टू पावर थ्री फावर एट उसका यह काम करता है मैंने काना एक माय स्क्रिप्ट ग फूचर मिलने वाला है ठीक है या कुछ नया मिलने वाला और बेसली सो यह मैं डॉट पावर कॉम इस्तिर की से लिख सकते बता रहा है एंडिस इस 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 बेस वैल्यू आपको यह लिखना है डबल स्ट्रीक और आपका एक्पोनेंश एक्सपोनेंट वैल्यू ठीक है तो आपको आपको तू को तीन टाइम सेमी नंबर से डिवाइन मल्टिप्लाइ करना होता है पावर का मदलब यह तो ट्रेडिशनल तरीका तो यही था कि जहां पे मैथ.पाव जहां पे बेस एंडन कंपोनेंट तो एक्पोनेंट तो आपको टूरेस टू पावर थी जो कि हम प एट बट वहीं अभी का जो नया तरीक आया है वो क्या है मैं आपको बताता हूं वह यह है कि आपको यहां पे एक कौमा देना होगा और एंडन इट सब बेस इस ट्रीक एस ट्रीक से बस सिंपल इतना एजी है मैं रन करूंगा मुझे दोनों के दोनों जगे पे इफ यहां पे आप लोग को दिख रहा है अब देख सकते हो इस एट आप यह करके भी आ सकता था एल्स डिरेक्ली आप आर्ट ला सकते हैं विद यहल्प आप दिस डबल एस्ट्रीक तो यही है एक आपका एक्स्पोनेंसियल जो यहां पे आया हुआ है एंड सेम इफ यू रिमेंबर ह जो वैली होती हुआ हमें हम गेट कर सकते हैं उन में से एक था हमारा मैथ डॉट पाइ सो मुझे इंटू करना है एंड देन क्या होता है पाई आर स्क्वाइर यह फॉर्मॉला एरे अप सर्कल का राइट सो इट समेथ डॉट पाई मल्टिप्लिक अ मल्टिप्लिकेशन करना है और फाइब देन फाइब इस तरह की से तो यहां पर गाई साब यह भी फंड अपना सकते हो जहां पर अभी और ओर सिंप्लिफाइड हो गया ना और इसी हो गया जस्ट लाइक वान लाइन में हमारा डेट आ रहा है और मैंने तू फिक्स कर रहा है था कि मुझे दो ही डे का क्या काम आता है और यह तो बहुत ही जादे इंपोर्टेंट है यह तो प्लीज इस वीडियो को जरूर चेक आउट कर लीजिएगा ठीक है एंड अपना प्यार कमेंट जरूर दीजिएगा ओल्राइट सो वी और दन विट आवर 2016 लेट चेक इट आउट आवर 2017 सो कैस आप इस ट्रेलिंग कॉमास एंड देन एसेंख फंक्शन तो यह जो एसेंख फंक्शन यह तो जब हमारा एसेंख आग अगए ताब भम इसको देखेंगे बट अभी हमने देखना यह तो कली निकांट इस ट्रिंग में हमने पैडिंग पड़ा यह देखते हैं बट मैं फिर फाइदा में आपको बताता हूं फाइदा भी है हम पहले से पैडिंग कर सकते थे बट ना वी कैन लाइक यूज पैड स्टार्ट अंधन पैड एंड ठीक है कैसे में बताता हूं लेट से वी हब इस नेम कोडिफाय कंपनी मेरा अपना खुट का कंपनी एंड इफ यू वांट लर्न ऑनलाइन कोई भी कोर्सेस तो गाइस आप फॉर्म कर सकते हो या कंपनी फाइल मैंने कंपनी फार क्यों लिखा कंपनी नेब ठीक है सो यह इस तरहीं से मैंने लिख दी यहां पर ठीक है कंडूल से लेट सेट चेक इड आउट कि अगर मैं यह करता हूं पैड़ेट न कर रहा हूं तो अगर आप देखोगे तो मुझे एज़िज कोडिफायर आया मुझे एज़िज जो मैंने पास की तो मुझे आया यहां पर पैड स्टार्ट ने कुछ भी काम नहीं किया बट वहीं इसके बदले लेट से मैं कर देता हूं 15 ठीक है इसके बदले मैंने क्या कर इहां पे 15 कंट्रोल एक सेब करता हूं इसको मैं हटाता हूं एंदेन में रं करता हूं बहुत किलेली देख सकते हैं यहां पर एक चीज is that is data मुझे यहां से मिलना चाहिए था लेकिन यह जो पर्टिकुलर एरिया दिख रहा है सापको यह जो पर्टिकुलर एरिया यह यह इतना यह जो एरिया दिख रहा है यह यह पूरा का पूरा क्या है एक स्पेस है तो होता यह है ना कि आपको लग रहा होगा हम स्टार्टिंग में क्यों स्पेस करें यह एंड म लेंथ चाहिए अभी यह कोडिफायर का अगर आप लेंथ चेक करते हो इट यह जब मैंने पांच यूज किया तो अल्रीडी इसका लेंथ तो एट है मैं पांच कैसे कर सकता हूं पांच करने के लिए तो उल्टा इसको माइनस करना हटाना पड़ेगा वो तो हम करी नहीं सकते तो कभी भी जो भी वेरेवल का एक्च्वल लेंथ है उससे कम वैल्यू अगर आप देते हो तो वहाँ पर इस पेस आड़ करनी की तो कुई जगे बसती ही नहीं है इस लाइक एक पानी का बोतल है जिसमें पानी फूल है अब जितना भी पानी बनने की कुशिस करो काम नहीं करेगा राइट बढ़ हाँ अगर पानी की बोतल में पानी कम है तब यहाँ पर अपने हिसाब से आपको जितना पानी करना आप कर सकते हैं जिससे यह फूल हो जाए एक बार यह फूल होगे फिर उसकी उपर हम कुछ नहीं कर सकते हैं तो यहाँ पर गुछ एसा ही है कि जो एक्चुल लेंथ है उससे वो लेंथ या उससे कम होता हो अगर आप पास करते हो तो कुछ नहीं होने वाला है लेकिन अगर उससे एक भी ज़्याद आपने दे दी तो इस्टार्टिंग में उतना वो स्पेस एड़ कर देगा तो बस यहाँ पर वही है कि उसने बस स्पेस एड़ कर दी अब कल के दिन अगर मैं इसका लेंथ चेक आउट करता हूँ तो वो आलवेज आपको 15 मिलेगा तो यह हम बता रहे है console.log इसको उटाता हूँ फिर से रन करता हूँ आप देख सकते हूँ मुझे 15 आ गई तो यह ब्यूटी है अगर आपको एक fixed length चाहिए किसी भी variable का एंड अगर आपको लग रहा कि फिलाल वो उतना नहीं है तो आप इस तरी किसे कर सकते हूँ simple ठीक है ओल्राइट तो जो हमने starting में की वही same हम क्या करेंगे अब end वाले में करेंगे ठीक है इसको मैं control as save कर रहा हूँ इसको मैं हटा रहा हूँ यहां पर भी same होई fund है इसको अगर मैं first time करता हूँ ठीक है at the end में add कर रहा हूँ तो 10 काम निया मैं 15 एड करूँगा यहां पर भी same है अगर कम कर दोग है तक हिचने को कुछ हुआ नहीं लेकिन अगर आप ध्यान से देखोगे यह वाला जो एक particular जगा है यहां से मुझे यहां तक इतना एरिया में मुझे space आ गया तो कैने को लगा कोड़िफायर ने तो आर्ट लिया लिया ओ माइग डॉट भी है नौव दस ग्यारा बारा ते है भी या नहीं है ना बट अगर आपको लगता है कि मुझे उसको खाली नहीं रखना कुछ ना कुछ मुझे चाहिए उस इस पेस के बद्दे दैन आप क्या कर सकते हो आप टर दी कॉमा यू कान गो वित वन एस्ट्रिक साइन अगर आप यह करते हो एंड अगर आप रण कर पैस्ट्रिक के बद्दे कुछ भी उसकर सकते थे बाइद वे इफ्योंट यू कैन एड डी डॉलर कुछ भी आप कर सकते से ऐसा कुछ नहीं है आपको देख सकते हो एकदम बॉटम पर यहां पर आपको डॉलर दिख रहा है इस से किसे या सो यह थे आपके गाईस 2017 के अपनी की नेम अगें गाईस को अगर ऑनलाइन कोर्से सापको पढ़ना हो यू कैन चेकिट आउट कोडिफाय मेरा अपना खुद की कंपनी है ठीक है बोथ पैड स्टाट अन पैड यह मैं अल्री बता चुक है लेंट वाला केस अगर टागेट अलिमेंट का जो टागेट ल लेकिन यहां पर अप्टर 30 कोई कॉमा नहीं है तो ट्रेलिंग कॉमा मतलब एड दी अब हम एक कॉमा एड कर सकते हैं इससे होगा यह कि कल की दिन अगर मुझे एक और कुछ डेटा है अजन आर्गोमेंट पास करना रहा तो मैं यहां पर इस तरह कर सकता हूं एक कॉमा एड मैं कर दूंगा तो बाइडिफॉल्ट मेरा सेटिंग ऐसा है कि वह हटा देता है देखो मैंने रखा है कंट्रोल है सेप करती वह हट जाता है बड़ ट्रेलिंग कॉमा में अब आप यह जो है इस तरह करके रख सकते हो सेम यहां पर भी अब आप जब पैरामिटर डिफाइन करें तो भी आप यहां पर रख सकते हो क्योंकि कल के दिन अगर आपको एक एक्स्ट्रा जैसे मैंने आप यहां पर तो तीन आर्गुमेंट्स पास कर दिए ना है ना बट यहां तो सिर्फ दो ही पैरामिटर से अब एक तीसरा एड़ करने के लिए आप यहां पर क्या करोग आपको एरर आता है क्योंकि अन्नों वर्ड बता रहे है चलो एक काम करते मैं यह कर देता हूं फिर भी आपको एक एक्स्ट्रा पैरेमिटर एड़ करने के लिए आपको कॉमा तो एड़ करना पढ़ता ही पढ़ता है नो मेंटर वाट तब यह अब आपका काम करेगा क्यामिटर पास नहीं करोगे आपको कुस्तो भी स्थिर्गी से कॉमा भी वहां पर एक्स्ट्रा पास करना पड़ेगा एक कॉमा के लिए आपको मेंबी थोड़ा मैनत लग सकता है तो डैट स्वाय आप ट्रेलिंग कॉमा बोलता है कि आप एंड में कॉमा यूज कर सकते हो यह सेम ओब्जेक्ट के साथ सेम और एरे के साथ यह देखो यहां पे कॉमा आप एड कर सकते हो देखो अभी फिलालो चला गया क्योंकि कल की दिन मुझे एक और एलिमेंट करना तो मुझे नो मेंटर रोट एक कॉमा लिखना ही पड़ेगा तब जाके मैं कुछ एड कर सकता तो पहले से ही कॉमा दे दो ना भई सेम यह अगर आपने नोटिस किया होगा जब हमने इतना सारा अब्जेक्ट पढ़ लिया जो लास्ट वाला होता है उस पर हम कभी भी कॉमा नहीं देते ठीक है बट जैसी मैं कंट्रोला सेब करूंगा ओमाइग यह तो मुझे दिख रह जीएगा जब हमारा एक्टॉल इसका सेक्शन आएगा तब बहुत इंडेप्थ हमारा जो मेन प्रोजेक्ट वो टोटली इस पर ही डिपेंड वेदर अप्लिकेशन का एप्या हम इसके थुरू ही गैट करना तब आपको बहुत मजाएगा वहां पर तब हम इसको टैकल करें लिए और बाइद वे गाइस यह जो पार्ट यह भी हम हमारा जब प्रॉमिस पढ़ेंगे तब देखेंगे ठीक है क्योंकि अभी में से फाइनली बताओंगा आपको प्रॉमिस क्या है यही नहीं मालू प्रॉमिस के अंदर दैन होता है फिर कैच होता है फिर उसके बाद ज यह एक चीज़ नोटिस की या नि बट जब हम यह रेस्ट या इस पर प्रॉपर्टी जब हम पढ़ रहे थे वह हमने सिर्फ एक जगे पर देखे थी एंड डाट इस यह और एरे तो देखो यह 6 ने जो यह इंट्रेद्यूस करवाय था ना अधी कॉंसेट ऑफ रेस्ट अल कर सकते हो पहले हम सिर्फ एरे में कर पाते थे बट ना वी कैन यूज इन और अब्जेक्ट और सो यह है एंड यह हम इस तरह किसे करते थे यादे इस रिमेंबर हमने बताया चाहिए वह रेस्ट हो चाहिए वह आपका इस प्रेड़ ऑल्वेज वह लास्ट में ही होना चाहि यह हम ट्रेडिशनल यह कर रहे थे बट नाव और अल्सो यह तो आपका हो गया नॉर्मल स्प्रेड और इस इस अगें लाइक यह भी आपका स्प्रेड़ बिसिकले दोनी स्प्रेड़ यहां पर तो यहां पर सेम गाइस फंड़ वही है कि एक सेक्ट मैंने अब्जेक्ट भ यहां पर आपको बता दिया बट जो भी हो मैं आपको फिर से बताता हूं लेट से आप कॉंस्ट एज एस इस रख रहा हूं कॉमा डॉट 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 अन्दैन वी हैब आवा अधर साप लिग दीज़े ठीक है विल बीकोल आपको इस्टुदेंट करना है इस इस तो अब अगर आप कंसूल डॉट लॉट करते हो तो यहां पर हुआ यह कि आब अगर मैं अधर स्पास करता हो ना तो हमने हमारी यह जो अबजेक्ट की जो प्रॉपर्टीज है उनको इंडिविजुली एक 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 एलिमेंट में हमने बेसिकली एक एक है ठीक है तो यह इस इसको अटाता हूं इसको रन करता हूं आप बहुत के लिए लिए देख सकते हो कि यहां पर मुझे डेट आ गया नेम में विनोद इस स्टूडेंट में ट्रू एच को छोड़कि यह बाकी की जो दो प्रॉपर्टी से वह मेरे इस अदर्स वाली जो वे देंगे बट अन्युवेग तो है वी है वान वर थिंग डट इस ऑब्जेक्ट विद इस प्रेड ऑपरेटर ठीक है यह आपका रेस्ट ऑपरेटर था मैंने कहा ना गाइस सम्टाइम सी थोड़ा सा कन्फूजिंग होगा आपको यह समझना कि जब भी आप थ्री डॉट्स क कर रहे हो उसका एक्शल में आपको क्या आउप обнаруж मिलने वाला है एक्शोल में चुरें इससे क्या ंबिनेफित मिलने वाला यह आपको मालूम होना बहुत ज़्यादा जरूरी है एसे बहुत सब्लों मेबी इए शलाने में बाइक उंडने में और उनको सब देवां दिख भी है क्योंकि हर एक चीज को आपको डेप्थ में जाने की नीदन नहीं जैसे function के केस में बहुसा विलोग function आर्गोमेंट function parameter पर से लसले को आर्गोमेंट आर्गोमेंट को पैरामेटर बोल जैते बोले दसने उस्थ तयुक्त क माव tract shall के समहर मुझे अगर दो डेटा दिया है तो वहाँ पर भी मुझे दो डेटा चाहिए खाली काम निकालना आना चाहिए करना आना चाहिए उपर निचे सम्टाइम्स हो जाता है ठीक है तो उससे तरके से अब जब object and spread operator करकी यह जो दो values मुझे दी गई है अब यहाँ पर मुझे object को combine करना like what we did with array if you remember to const new object will be equal to देखो इस तरके से dot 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 आपको obj1 लिखना है कॉमा देना है dot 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 obj2 लिख देना है ठीक है देखो न मालब कितना easy हो गया दो object को एक साथ मिलाना हो तो concrete करना हो ठीक है इसको अटा रहा हूँ मैं यहाँ पर कर रहा हूँ अब you can see a b c and then d देखा यहाँ पर एक प्रॉब्लम है एरे की केस में अलग है object की केस में अलग है एंड में उस समय यही सोच रहा था कि अरे अच्छा एरे में तो नहीं होता है बोलके क्या नहीं होता है object 1 में अगर आप ध्यान से देखोगी we have a a b and then c object 2 में भी तो मेरे पास c and then d है कहने का माल भी है कि c एक ऐसा element है element क्या बोलना है ऐसी property है जो object 1 में भी present है object 2 में भी present है बट जब मैंने इन दोनों को एक साथ combine करने की कोशिस की with the help of spread operator तो मुझे क्या मिल रहा है मुझे a की value 10 मिली b की value 20 मिली and d की value 40 मिली बट एक तरफ c की value थी 50 दुस्री तरफ c की value थी 30 तो कहीं न कहीं 50 थोड़ा ज्यादा लग रहा तो आप में से बहुतों को लग सकता था कि c50, c30 मिलेगा बट नहीं आपको सिर्प मिला तो क्या c30 तो इस जब क्या होता है कि जब हमने first time इसको add किया तो यह जो दो values तीन values थे वो इसके बदले आया अब यह जब object 2 आया इसने देखा अरे c की value थो 30 है 50 नहीं है तो यह जो value है वो यहाँ पर update हो गई and then यह जो d है वो इस जगे पर इस तरह किसे add हो गया समझ रहे हो क्यूंकि spread operator में पहले आप इसको spread कर रहे हो उसके बाद आप इसको spread कर रहे हो तो इसकी जो भी value है वो ना इसकी value से वो override हो जाती doesn't matter यहां c की value ज्यादा है यहां c की value कम है बट आप बाद में जिसको भी spread करोगे उसकी value जो है हमेसा उससे पहले वाला जो भी value उसको override कर देगा यह आपको always ध्यान में रखना है यह बात यह समझ रहे हो तो इसलिए यह आपको सिर्फ एकी सी दिखाई दिखाई 50 यह देखो देखा यहां पर यह भी matter नहीं करता कि a पहले आता फिर b बात में आता है नहीं यहां पर जो object में पहले c था फिर d है फिर यहां पर आपका a and then b आया और वो c चला आई गया समझ रहे हो अब यहां पर आपके मन में आ रहा होगा c तो मुझे एकदम लास्ट में आ रहा था हाँ आपको लास्ट में आना चाहिए था लेकिन c अल्रेड़ी पहले भी तो आ चुका है न तो जस्ट उसने बोला अरे c प्रॉपर्टी तो पहले से ही है अच्छा इसकी वेल्वी में अ प्रॉपर्ण आपको यहां पैसा नहीं है तो यह बस आपको एक चीज ध्यान में रखना है इसलिए मैं जान बचके इस्तर किसे रखा था यह प्रॉमिस डॉट फाइनली डॉंट वरी जब हम प्रॉमिस देखेंगे अपको प्रॉमिस करता हूं तब हम इसको जरूर देखे है ठीक है ओल्राइट सो विए डन विद 2018 या ना वी हैब आवर 2019 लेट्स चेक इट आउट की 2019 में क्या है भाई वहो 2019 में बहुत ज्यादा है सो आवी है अरे डॉट प्रॉट्टाइप फ्लैट फ्लैट मैप फॉम एंट्री इस ओके अब्जेक्ट हम अल्रेडी पढ़ चु प्रॉट्ट मैं आपको बता हूंगा शिमबल याद इस टार्टिंग में बताया था वी हवान प्रीमिटी प्रीमिटीब डेटर टाइप बिसिकली दो प्रीमिटीब डेटर डटाइप में स्टार्टिंग में नहीं एक्स्पलेइन कि ती डैटी जो बीग इन्ट और देन य रहीं थे ठीक है या भी जा किया रिसेंटली और वी फिर यहां पर बता दूंगा ठीक है तो ल्राइट सो अब इस टार्ट विट आवर डॉट यह बहुत ही यूश्पूल है ठीक है बहुत ही ज्याद इस फूल है बिलिब में गईस तो फ्लैट का क्या काम है फ्लैट इस न new array instance, एक new array instance है, that can create a one dimensional array from a multi-dimensional array, so हमारे इस case में एक normal array तो मुझे नहीं लग रहा है, क्योंकि array के अंदर एक और array आई या, कहीं न कहीं, जब आपको अगर nested array मिलता है, तो अगर उसको आपको एक simple one array में करना है, without any nested array अगर आपको चाहिए, तब उहां पर हम flat का यूज कर सकते, flat मतलब एकदम अगर आप रोड चला रहे हो है, बाइक चला रहे हो, या कार चला रहे हो, कभी-कभी तो उसके अंदर भी एक और array, अरे उसके अंदर भी एक और array, समझ रहे हो, तो उसको अगर आपको flat करना हो, कि भाई नहीं, array मतलब एक square bracket starting में होगा, दूसरा end में बीच में सिर्फ value होनी चाहिए, basically elements होनी चाहिए, तो वो आप flat की मतलब से achieve कर सकते हो, अब आप देखोगे, इस तरिके का कुछ भी extra नहीं हो, एकदम flat होगी है, अब यहाँ पर एक दूसरा चीज है, ध्यान से देखना, अब इसको मैं हटा रहा हूँ, इसको मैं हटा रहा हूँ, यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखोगे, तुरी दिर पहले क्या था, सिर्फ एक extra array था, array के अंदर एक array था, अब अगर आप यह सोच रहे हो, कि मैं सिर्फ flat लिखूंगा, ठीक है, मैं यहाँ पर चलता हूँ, इसको comment, इसको uncomment, अगर मैं flattened array सिर्फ इस से करता हूँ, अगर इसको हटाता हूँ, and then run करता हूँ, यह देखो, आपको array में output तो आया, लेकिन उसने सिर्फ और सिर्फ एक जो array था, उसको हटाया, लेकिन एक और extra array तो यहाँ पर रहे गया, यह जो एक और extra array वो तो रहे गया यहाँ पर, तो कहने का मतलब यह होता है, कि flat के अंदर आपना multiple values पास कर सकते, by default it's one, तो जो अगर array के अंदर एक और array है, तो उसको तो हटा देगा, लेकिन array के अंदर एक array, उसके अंदर एक और array, तो basically दो array आगे उसके अंदर, यहाँ पर आप दो value पास कर दो, मतलब मुझे इस array के अंदर two times, जितने भी array होंगे, उनको मुझे at least flat करना है, अगर मैं आप इसको clean करके run करूंगा, तो आप यह बराबर मेरा फिर से एक normal array बन गया, उसी तरकी से अब इसके लेट से यह जो four है, इसको भी आप array के अंदर add कर दो, ठीक है, तो now it's an array, उसके अंदर एक और array, फिर उसके अंदर एक और array, उसके अंदर फिर एक और array, तो three nested array उसके अंदर बन चुका है, तो अगर आप फिर से दो ही लिखोगे, और इसको run करोगे, यह देखो, subset है, just यह जो तीसरा वाला array था, उसको उसने फ्लैट नहीं कर पाए, क्योंकि value सिर्फ दो थी, अब मुझे यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, three लिखना पड़ेगा, तो यहाँ पर चाओ तो आप infinity कर दो, तो आपको always जो फिर अगर आप run करते हो, तब आप आपको वो बराबर इस तरी किसे देगा, तो I hope आप समझ गए, ठीक है, यह था आपका nested area, control, save, इसको मैं हटाता हूँ, थोड़ा सा नीचे आते, we have a flat map, हमने already map, filter, reduce method पड़ा है, और मैंने आपको 1000 राब बोला है, array में कुछ आये ना है, map, filter, reduce आपको आना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है, interview में यह पूछेंगे ही, पूछेंगे no matter what, ठीक है, तो उसी तरी किसे, यहाँ पर map तो map हो गया, बट उसके आगे जस्ट इन्हों ने flat add कर दी, मतलब कि अगर आप normal array के साथ जब खेल रहे थे, तो आपने map यूज कर दे, लेकिन array के अंदर array इस तरीक एक अगर array आता तो वहाँ पर आप flat map यूज कर सकते हो, ताकि आपके लिए वो easy हो जाए, कैसे मैं आपको बताता हूँ, जैसे यहाँ पर condition is simple सा, this is my name is Vinod and then Thapa, so const, we have a arr.flat map, same way यह आपका current element, फिर आपका वो index number, ठीक है, तो देखूं, console.log, अगर मैं current element करता हूँ, एक console.log की भी need नहीं है, खाली मैं current value लिखके छोड़ता हूँ, and यहाँ पर इस new array को मैं console.log कर देता हूँ, इसको मैं run करता हूँ, ध्यान से देखना मुझे क्या रहा, my, basically मुझे वही data आ रहा, जो मुझे by default, जो मैंने array pass की वही मुझे आ गया, लेकिन अब मुझे इनको ना एक individual array में convert करना है, एक individual element में, सोचा हम कैसे कर सकते हैं, if you remember हमने split देखा था हमने वो dot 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 करके मैंने आपको बता यह दोनों तरगे से वह इंडिया को हमने i and d इस तरगे से गया था, तो यहाँ पर हम से मुझे से कर सकते हैं, देखे ध्यान से, so what we can do is current value, current value dot split and यहाँ पर आपको by default एक space देना इस तरगे से, clean कर रहा हूं and अब इसको मैं run करता हूं, तो आगे है मेरा data, my name is binot and then thapa, यह सभी के सभी एक individual आपके data है, ठीक है, so इस तरगे से काई साब flat map का use यहाँ पर कर सकते हो, by the way अगर आपको लग रहा है, अगर मैं map use करता है, इसको हटाता हूं and run करता हूं, तो आपको देखो ARR.map, by the way आप M capital नहीं लिख सकते हैं, small लिखना पड़ेगा, run करते हूं, तो देखो क्या होता है, देखा आपने, यह देखो, यह देख लो ज़रा, आपको लग रहा होती है, तो मैं तो बहुत easily कर लेता देखो, अलब अलगी दुनिया भाई यह, यह देखो, दो आपको अलग-अलग मिले, लिकिन वो एक array के अंदर है पहले से, by default, same यहाँ पे भी वही scene है, तो यह इस तरी के से array के अंदर array ना चाहिए हो, तब आप यहाँ पे, flat, and then map का use कर सकते हो, ठीक है? All right, now we have this from entries, तो मैं आपको बताना चाहूंगा, जब हम object. object have an entries method है, हमने already entries method पढ़ा है, जहाँ पे क्या होता है, कि जो भी object की values है, उसको वो array के format में हमें return कर रहा था, it returns an array containing all the object, own properties, as an array of the key, and then value pairs, तो मैं आपको बताता हूं, ठीक है, यह देखो, यह आपका एक object था, जिसमें name we know the age 30 है, entries में object dot entries हमने person कर दी, and मैं अब यह entries को अगर मैं console dot log करता हूं, तब आप देखना, तब आप देखना क्या होता है, यह देखो, यह सी, जो देखो, कुछ ऐसा data आ रहा है मुझे, name we know age and then 30, तो इसको हमने कहीं न कहीं एक array में convert कर दिया है, और उसमें भी गाईस पहला जो element है वो देखो क्या है, वो array के अंदर ही है, और दूसरा जो वो array के अंदर है, तो यह जो part है न, इस part को अब आपको वापस यह normal object अगर बनाना रहा, तो वहाँ पे अब हम इसका काम करते है, from entries, मतलब from entries से एक normal object बनाओ, यह जो ES 2019 introduce a new object from entries method, which can create a new object from such array of properties, तो entries जब आप यूज़ करते हैं, उसके थूरू जो भी आपको output आता है, उस output के मतलब से आपको जब वापस original data चाहिए, तब आप यह from entries यूज़ करोगे, अब अगर इसको मैं clean करके run करता हूँ, यह देखिए, तो हमने सबसे पहले यह data pass की, entries को तो उसने मुझे यह data दे दिया, अब यह data को मैंने from entries के पास pass कर दी, मेरा original data मुझे मिल गया, इस जश्ट वाइस वर्सा, object to array, array to object, इस तरगे से काई से आपका काम करता है, यह मैंने उस समय नहीं बताया था object में, बट एक और add-on हो गया, हमने लिटरली बहुत कुछ देख रहे कि object के साथ, हम बहुत कुछ कर पा रहे थे, short hand property देखी object की name value वाली, फिर यह spread operator देखा, rest operator देखा object के साथ, कैसे हम उसके साथ खेल सकता, यह भी एक और हमने एक्स्रा देख लिया, and by the way, यहाँ पर आप देखना कभी भी, की, now think and let me know person and the new person, अगर आप ने एक चीज़ नोटिस क्या होगा, and then यह जो new person है, अगर आप ध्यान से देखोगे, so here we have a name, Vinod, age and then 30, कैने मतलब यह वाला line अगर आप ध्यान से देखती हो, क्या ही है, name, Vinod, age 30, ठीक है, and मैंने जब from entries की मतलब से जो मुझे data मिला वो क्या है, name, Vinod, age 30, तो मैंने जब इतना कहा, कि मेरा जो original data था person, and then जब मैंने वापस new person बनाया, दोनों की values तो same है, तो क्या they are same in real life, है ना इसको मैं अगर हटाओ, अगर मैं run करू, division आपको लगेगा, double equal to कर देता हूं मैं, ठीक है clean, क्या वो दोनों same है, false, देखो दोनों same नहीं है, लेकिन मेरे आँखो से तो मुझे यह जो part है, and then यह जो part है, दोनों same लग रहे हैं, अब आप मुझे यह बताओ, कि यह same क्यों नहीं है, All right guys, तो I hope आपने सोचा होगा, इसलिए मैंने थोड़ा समय दे आपको, कि वह सोचिए, थोड़ा सा figure out करने की कोशिश कीजिए, कि जो चीज हम already पढ़ चुके हैं, अगर उसको भी आप अगर recall नहीं कर पा रहे हो, ऐसा भी नहीं कि यह part on में पढ़ा है, आपको बाता है क्यों दो अब्जेक्ट की की एंदन वेल्यू सेम होती है, इसके बावजूद भी वह क्यों इक्वल नहीं होते हैं एक दूसरे की, क्योंकि हम अब्जेक्ट को compare करते हैं, with the help of reference, not with their contents, reference मतलब दो आपने यह new person जब create किया, तो इसकी जो यह values है, basically जो object है, वह एक new memory में जाके stored हो गई है, है ना, यह जो person है वह already एक different memory में stored हो चुका है, तो जब हम person and then new person को compare कर रहे थे, तब हम उनके content को compare नहीं कर रहे हैं, हम उनके reference, basically उनका जो memory address है उसको compare कर रहे हैं, obviously person ना जाने कौन से memory address में stored हो रहा है, new person कौन से नए memory में stored हो गया, तो वह कभी equal हो ही नहीं सकते, और depth में जानना हो तो प्लीज थोड़ा value, वीडियो को थोड़ा से पीछे कीजिए, object और जो timeline है वहां पर आई है, क्योंकि हर एक चीज को आपको वापस repeat explain करना पड़ता है अगर, तो फिर कैसे चलेगा, तो फिर आप अपने आपको यह नहीं कह सकते कि मुझे आता है सब, यह मैं समझ गया, क्योंकि थोड़ी देर पहले गंटे पहले पढ़ाया और topic आप अगर यहां पर भूल गए हो, इसका मतलब आप खाली फटा फट देखने की कोशिस करें और बागी प्रैक्टिस नहीं कर रहे हो आप, समझ रहे हो, पहली बता चुका हूँ, आप जोब भी मैंने जैसे अभी 2015, 2016, 17, 18, 19 तक मैं आगया हूँ, मैं अगर अभी 2015 का पूछूँगा भूल चुके होंगे, तो फिर क्या फाइदा पढ़नेगा, मतलब लाइक तिस मिनिट में भूल गया इंसान एक साल, दो साल, कम से कम 6 महने तो याद रखो किसी चीज़ को, इसलिए प्रैक्टिस करना जरूरी है, अभी मैं 2019 कंप्लेट करूँगा तो जो जो मैंने 2019 में अभी मैं पढ़ा रहा हूँ, प्रैक्टिस कीजिए खुद अपने PC में लिखके, यह मैं सोचो की, एक बाद 2015 से मैं 2030 तक देख लेता हूँ पूरा, अरे यार यह तो क्या बच्चो वाला है, आप यही बोलोगे मुझे मालूम है, क्योंकि methods दी गई है, मैं बाता भी रहा हूँ कि यह हमें तब यूस करना है, जब यह हमें लगता है, लेकिन दो माहने बाद आप भूल जागे, from entries, entries, यह कौन सा entry है, कोई club में जाने के entry हो दिए क्या, मतलब समझ दो तब वैसा ठोटा आ जाएगा फिर, इसलिए थोड़ा प्रैक्टिस करना, अल्राइट, I hope पाता चल गया, जितुनों ने भी explain बराबर किया कि हम object को उनके, object are like compared by reference अगर जिन्हों ने भी बोला होगा, तो उनके लिए guys, use a round of applause क्योंकि awesome, मतलब आप बहुत एक्दम अच्छे से देख रहे हो वीडियो, जो कि बहुत अच्छी बात है, अल्राइट, so now we have this trim start and then trim end, तो इससे पहले हमने पढ़ा pad, start, pad, end, क्या कर रहा था वो, starting and then ending में space को add कर रहा था, now 2019 में उन्होंने क्या निकाल दा, trim end and then trim start, मतलब जो भी starting का space हो, and then जो भी एकदम ending का space हो उसको ये remove कर देता, and ये बहुत useful है, तो यहां पर देख लिए, बहुत जब भी हम login, logout करते हैं, गलती से space, space नाम, space दब जाता है, right, फिर again कुछ भी हो तो basically, starting का space and then end का space है, वो भी as a character count होता है, ठीक है, मैं आपको बताता हूँ, थापा, control and save, ठीक है, ये में चला, ये में चला, क्या बोल रहा हूँ है, जो भी हो, यहां पर आप देखना, इसको मैं clean कर रहा हूँ, and by the way, string.length, c11, जबकि थापा क्या है, थापा, t-h-a-p-a, c5 है ना ये तो, तो ये 11 क्यू है यहां पर, 11 क्यू है यहां पर, तो आप समझ रहा है कि सिब एक जन अपना डेटा फिल नहीं कर रहा था, भाई, लाखो करोडों, Facebook के million users है, million के million users है, इस्तरगी का फालतू का space दे देगा, तो भाई, उनका जो data server है, कितना वो waste होगा, अब समझ रहा हूँ, मतलब जहां पर थापा सिब 5 space ले रहा है, सेब करता हूँ, अगर इसको मैं रन करता हूँ, यह 17 ले लिया, मतलब विश्तरगी का थापा वहां पर 3 थापा आ जाते, तीन लोगों का data यह एक ने खालिया यहां पर, इसी को ही, अगर str.trim अगर मैं कर देता हूँ, ठीक है, जहां पर यह फालतु का जो space starting में है, जो यह end में है, ट्रीम उसको निकाल देता है, इससे क्या हूँ, data server में, basically हमारा space बचा data server का, आप बिलिब ने करो कि भाई बहुत खर्च होते data server में, आपने तभी देखा होगा कभी tv, facebook server, लिखना कभी data center, यह बड़े बड़े इतने बड़े बड़े घर तो सिब उनका data server होते हैं वहाँ पर, मतलब कितना आप समझ रोला है, यह तो सिभी एक example है, जब million लोग इससे करेंगे, कितना आपका space जाएगा data का, इसलिए बहुत important है, पहले सिब हमारे पास stream था, इन्होंने बस अब इसको क्या कर दिया, trim start कर दिया और एक trim end कर दिया, मतलब अब मैं अगर trim start लिखता हूं, तो खाली वह starting का space को हटाएगा, बात की space को कुछ नहीं करेगा, तो कहीने कहीं यह ठीक है, मुझे इतना कभी इतना useful नहीं लगाई है, मैं जब भी ओ trim use करता हूं काम खतम, start end दोनों वह समाल लेगा, बट इहां पर आगर आपको कभी ऐसा condition आगए, जहां पर खाली आपको starting का हटाना हो, या आपको कभी कुछ ऐसा condition आगए, जहां पर आपको इसी बात का हटाना हो, दे देखो, इसने starting का हटा है, बट यह वाला जो एक part है, यहां पर इतना सारे space था, इससे आपको idea आ जाता है कि क्या हो रहा है यहां पर, ठीक है, और यहां पर इसने starting में तो आप बिल्कुल भी space नहीं है यह देखो, बट हां बाद वाला जो space जरूर है यह देखो, अगर मैं ऐसे करता हूं, आपको पता चल जाता है कि यहां पर 4 extra space है, ऐसा मैं करता हूं तो यहां पर पता चल जाता है कि 5 extra space है, अगर यहां जाता हूं तो यहां पर पता चला हो कि बिलकुल कोई भी space नहीं है क्योंकि यहां पर बिलकुल कोई space नहीं है ठीक है तो उस्सी तरीके से अगर मैं यहां चलता हूं ठीक है control और से अब वो trim end कर रहे हैं ध्यां से देखना यहां पे इतना सारा इसाई स्पेस है उसको कुछ भी नहीं करेगा वह कि उसका काम यहां यहां पर अगर आप धियान से देखोगे यह देखो यह दिकुल पर गुण अपर अपको ने कोई सब्सक्राइद आने वाला है यहां से यहां देखिए इस जगे पर यहां पर इतना सारा स्पेस स्टार्टिंग में बट एंड में बिल्कुल भी नहीं है तो इस यह ट्रीम एंड और देन यह ट्रीम स्टार्ट ठीक है आई होप आपको यह पता चला होगा यह आपका एक प्रिमिटिव डेटा टाइप है ठीक है इंट्रीउस आप देख सकते हैं बहुत इजली कि यह 2015 में इंट्रीउस कराया गया था इट रप्रिजेंट यूनिक इडेटिफायर डाट इस इम्मूटेबल एंग गयारेंटीड तो बी यूनिक एक यूनिक आइडेटिफायर देता है जिसकी जो की इम्मूटेबल है और हम उसको चेंज भी नहीं कर सकते हैं आई मिन ऑल्वेज वेज वेज रहेगा शिंबल सार ओफें उजडेश पॉपर्टी की इन ऑब्जेक्ट वड़ेट वाइड नेमिंग कंफिलिक्ट्स क्योंकि ओल्वेज उनिक रहेगा तो कभी कंफिक्स होगा नी बट ठीक है मैंने इतना यूज नहीं किया बाइद आप फ्रेंक बदा रौक मैंने इतना यूज फिर बाता दे की सिंबल पोच अ कोई आप यहां पर देख लीजे जब भी इस तरहीं समस्मल करें ठीक है इस तरहीं सिंबल क्रेंट करते इस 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 मैं सिंबल और आगर आप इसका में एक लाइन ने निया चीज आपको देखने मिलने वाला है औलवेज हमने क्या देखा का यहां पर फाइनली देखो टाइप आपको देखने मिल गया कोई आप से इंट्रिवी में पूछे कि सिंबल अगर आपको टाइप आप के समय अगर दिखाना हो तब आप सिंबल यह जो ऑब्जेक्ट है या प्रॉपर इसका भी उस कर सकते हो एंद आप बेसिकली देखे पारे अगर आप लिखते हो तब आपको वह जो भी आपने उसके इंसाइड अंदर लिखा था वह आपको इस तरह किसे दिख रहा होता है ठीक है कोई निजब गाइस आपको कभी लगे यह आपको सिंबल की नीड है तब आप पढ़ लिजेगा बट यह इतना इंपॉर्टेंट न थाली मोटा मोटी आप यह समझ लीजिए कि ट्राइए एंड दन कैच ट्राइए आपको जो भी कोड लिखना है कि लिखी अगर उसमें कुछ एरर आता है तो यह जो इवेंट ऑब्जेक्ट है वह पकड़ लेगा एंड हमें थ्रो कर देगा एरर बट अब यह एक नया आया तो भी चलेगा तो अब हमको कैच में न उसकी लिखनी की नीड नहीं है क्यों मैं आपको बाता तो यहां पर आप कुछ भी लिख सकते हो लेट से 10 प्लस 5 ठीक है एंड एक काम कर सकते हूं बस हाँ आप इतना लिखो एन एरर ठीक आप इस तरह किसे लिखिए मैं यहां पर इसको रन करूँ एक बड़ करके देखता हूं क्या होता है अटा रहा हूं क्लीन कर रहा हूं तो गैस यहां पर तो कुछ आएगा नहीं है यहां पर आईए अब अगर यहां पर में कुछ भी लिख देता है और एंटर हीट करता हूं तो मतलब आप डाइक्टली थापा तो ना तो यह स्ट्रिंग ना यह कुछ है ठीक है तो ट्राइग के अंदर आप कुछ भी कोड लिखते हो जो की गलत है तो वह कैच पकड़ ले लिखना हो अगर वह चलता है तो और पूट आएगा लेकिन अगर उसमें कुछ भी एरर हुआ तो वह कैच वाला जो ब्लॉक के वहां चला जाएगा इस पर आ जाएगा सिंपल बस अभी फिलाल आप इतना समझे कि आप हम यहां पर वह यह जो एक एक्ट्रा लिखनी की नही है ठीक है बस इतना आप समझ लिजे जब हम एसिंग वेट के वाल ट्रैकेश ब्लॉक पड़ेंगे तब आप इसको एक बार फिर से रिफर करना तब आपको पूरा डाउट किलर हो जाएगा दुद्का दूद्द पानी का पानी हो जाएगा यह ओलाट सो वियर दन वित आव अपरेटर प्रॉमिस डॉट ओल सेटल्ड अल्राइट तो बीगिंट यादे स्टार्टिंग में मैंने दो छी छोड़ी थी प्रिमिटिव डेटर टाइप में था बीगिंट दूसरा था सिंबल सिंबल थुए दिर पहले मैं आपको दिखा है मैंने यह भी बताए कि बहुत म अब यह अब आप सेकेंट वाण तो बीगिंट बहुत सिंपल जावस्कृप में एक नंबर की लिमिट होती है समझ लैक एक लिमिट है नंबर की कि अगर इस नंबर के आगे आप पहुंच जाते हो ना तो जास्क्रिप्ट का भी जो दिमा के वो खराब हो जाता है वो गलत देने लग जाता है ठीक है मनलब जावस्कृप कुछ तरकी से नहीं बनाए गया था कि इतने नंबर की उपर का नंबर को अगर वो कुछ ऑपरेट करना चाहे तो उसका वो बैसिकली वैल्यू रॉंग हमें दे रहा होता है कि कहना का मनलब सिंपल यह है कि हमारी हुमन की एक जावस्कृप में बीग इंट करके एक प्रॉपर्टी है बिसिकली एक आपका ये भी आप कह सेकते प्रिमिटिव डेटर टाइब है जिसकी मदद से वो आप उठा लोगे यह समझ लो कि आप कुछ लाइक आपने ले लिया पावर आगे आप उठा रहे हो बट वो लेना नह नहीं चाहिए मैं जस्त बता रहा हूं कि जो हमारी लीमिट उसके बाद हम नहीं कर सकते तो जावस्क्रिप्ट की भी एक लीमिट है और क्या है मैं आपको बताता हूं ठीक है सो कंसोल डॉट एक काम करता हूं कॉंस्ट मैक्स डिसको नमब इस त्रिकिसनी में डारेक्ट लि तो इसका मतलब भी होता है कि मैक्सिमम जो एक इंटीजर है जहां तक आप लाइक आपको सही से वह काम करके देगा तो वह वैल्यू आप हमें यहां पर मिलने वाला है इंडेवी वाले आपसे पूछ सकते कि अगर आपको जावस्क्रिप्ट में एक दम मैक्सिमम से कर रहा हूं ठीक है से यहां पर मैं चलता हूं तो यह जो एक नंबर आपको दिख रहा है इस इंटीजर तो यह एक ऐसा इंटीजर है जहां तक जावस्क्रिप्ट खुसी खुसी प्यार से अपना काम करेगा बट अगर इस नंबर के ऊपर कोई भी एक एक्स्ट्रा देखते जरा है हाला कि यह तो सही है बट मैंने एक चीज़ नोटिस कि अगर आप 10 करते हो ठीक है एंड अगर आप रन करते हैं तो यह देखो 1000 दे रहा है ठीक है बट जैसे ही मैंने 11 किया यह मुझे एक हजार दो दे रहा है तो यह जब हम 10 लिखते है न तब यह गलत देता है यहां पर तो एक चूरी इसकी यहां पर आम यह पकड़ सकते है और मैंने एक और चीज़ नोटिस की इसमें अगर मैं एक काम करता हूं मैंने लट से 11 प्लस कर दिया ठीक है और इसकी वैल्यू को म अब मैं यहां पर चल रहा हूँ console.log यह जो भी मेरा नम होगा-2 मैं सिर्फ माइनस2 करता हूं refresh and then hit करता हूं यह देखो मतलब फिर से यह मतलब आप समझ रहा है कि या value दे रहा है कि यह कैसे value दे रहा है या क्या हो रहा है जो भी थोड़ा साथ पटा हो है यह फिर देखो यहां पर 1001 आ रहा है बस आप इतना समझ जाओ कि यह जो एक नंबर है यह maximum safe integer है यहां तक आप like JavaScript अपना काम करेगा बट इसकी उपर अगर कोई भी number आ गया and वहां पर आपको कोई भी arithmetic operation करना हो या logical comparison करना हो conditional कुछ भी आपको करना हो तब आपको क्या करना होगा begin का सहारा लेना पड़ेगा begin क्या बोलता है कि ठीक है अगर आपको किसी भी number को begin number बनाना हो then we need to use this begin constructor कैसे यहां पर आप देख सकते हो इतना बड़ा number देखो my god उसको मैंने begin कर दी इस तरह के से console कर रहा हूं इसको मैं clean करता हूं और रन करता हूं तो आप देख सकते हो लास्ट में अगर एक एन आगे है न सफिक्स मतलब वह आपका begin always आपको ध्यान में रखना है ठीक है type of another large number ठीक है यह देखो आपको begin इस तरह की से आगे बस से मैं अब यह जो maximum number था है ना इसको मैं क्या करूंगा मैक्स नमबर विल इकोल टू begin हमारा यह जो max number है तो आप देख सकते हूं कि max number में यहां पर रख दी आ यह जो भी 10 है ठीक है इसकी मुझे कोई नीड नहीं आपको पता चल गया खाली begin रखना था क्लीन करता हूं रण करता हूं तो आप देख सकते हूं कि max number so max number तो मेरा begin number है बट मैं 10 को इसके साथ नहीं कर पा रहा तो इस 10 को भी अगर मुझे big int number बनाना हो तो मैं last make n add कर दूंगा खुद से मुझे खाली वो big int constructor ही उसकरना पड़ेगा ऐसा नहीं है मैं n add कर दूंगा फिर मैं run करूंगा यह देखो बाराबर थोड़ी देर पहले मुझे one triple zero आ रहा था बट अब बाराबर जो मेरा actual output है वो मुझे आ गया सब्सक्राइब का सारा लेकर जो भी complex होगा ठीक है आप उसका बहुत इज़े लिए टैकल कर सकते हो और आपको सिंपल फंटा बताता हूं क्या है यह कैसा जो फॉल्सी हम यादी स्टाटिंग हमने टूर्टी और फॉल्सी पड़ा था फॉल्सी के अंदर आपक अब जीरो भी आ रहा था एक empty string आ रही थी नल आ रहा था अंडिफाइन आ रहा था बट नाव नल इस के हिसाब से फॉल्सी वैल्यू मतलब सिर्प दो ही होंगे that is one itself नल दूसरा अंडिफाइन इन दोनों के अलावा कोई भी वैल्यू फॉल्सी नहीं माना जाएगा it returns its right hand operand when its left hand operand is null और अंडिफाइन अदर्वाइस it returns the left hand operand simple है मैं आपको बताता हूं जैसे किसी ने आपसे पूछा what is your favorite number आपने कहा 0 but JavaScript की दुनिया तो अलग है JavaScript की दुनिया में 0 का मतलब होता है फॉल्स वैल्यू उनको लगेगा रहे यार इसने तो answer नहीं दिया तो हम क्या उस करे और operator if you remember हमने और लॉजिकल और एंदन लॉजिकल एंड उपरेटर पड़ी थी जिसमें अगर एक भी वैल्यू अगर फॉल्स होता है तो जो दूसरी वैल्यू उसकी वैल्यू हमें मिल जाती है तो यह तो फॉल्स है तो यह वैल्यू नहीं रहा तो ठीक है 10 प्रिंट कर दो है ना तो अगर मैं यह करता हूं इसको मैं रन करता हूं you can see कि मुझे यहां पर आ रहा है आउट्पूट 10 बट इन रियालिटी हमने जब पूछा था उस इंसान से उसने तो बता है था 0 उसने फॉल्स नहीं बोला था उसने 0 बोला था लेकिन यहां पर आउट्पूट के आई यह 10 आई गया तो यह तो रॉंग है ना अगें इस बग राइट यह लाइक यह ओपरेटर इसमें कामी नहीं कर रहा है फैवरेट नंबर अगर फॉल्स हुआ लेट से उसने अगर नल बोला होता यहां पर अब अगर इसको में रान करता तो ठीक था फिट दस नो प्रॉल्म पॉफेक्ट मतलब उसने आउट्पूट नहीं दिया यह अंडिफाइंड होता तो ठीक था लेकिन जब मैंने जीरो बोला है भाई मेरा मुझे जीरो पसंद है उसके बहुत जोदी काम नहीं किया तो यहा लेपट साइड की वैलियू नल इस रहती है तो वह राइट साइड का वैलियू महाँ पे हामें यह ज Noel यह अप्नदेह समझ गैं अब इस केसाट में क्या होगा नब इस यह जो ऑपरेटर एड़ानॏ स्वे जिजए मानना है कि जावास्क्रिप्ट में अब सिर्पर शिरप होती है तो ही आप false मानोगे उसके अलावा चाहे जो भी हो उसको false नहीं मानना है अब इस case से क्या होगा अगर इसको मैं clean करके run करूंगा तो मुझे 0 आ गया finally क्योंकि अब यह 0 as a false value trade नहीं हो रहा just because of this nullis operator बस यही fund है जो हम पहले 5 हमारे false values थे अब सिर्फ वो दो हो गए because of this operator जब आप यह operator उसकरते तब ही काम करता है एल्स हर बार फिर पांच ही काम करने वाला यहीं है इसका काम बस इतना कि अब खाली null basically nullis नाम ही यहां से आया nullis null मतलब nullis खाली null and then undefined को ही यह false मानेगा बाकि सबको यह true मानेगा नाम इतना बाड़ा चाओड़ा बस काम यही है इसका null and then undefined ही false होंगे बाकि नहीं होंगे ठीक है अब उसी तरह की से optional chaining operator इसका क्या काम है मैं बताता हूं एक बार आप यह definition पढ़ लोगे कहीं आपको idea आजाएगा यह concise way to access properties of an object without worrying about the existence of the intermediate properties आप access का सकते उसके properties को बीना कोई चिंता के उनका जो भी intermediate properties होगा उसमें है यह नहीं बोलके it's particularly useful when working with nested objects or accessing properties of objects that may be null or undefined कैसे मैं बताता हूं we have one जैसे एक object a person name is John address by new york में रहता जे फोड कुछ ऐसा है ठीक है and here we have this traditional तरीका तो यह पहले का तरीका यह था जहां पे const city मुझे क्या चाहिए यह जो city वाली जो value मुझे चाहिए ठीक है आपके मन में आ रहाऊगा person.address.ct लिख दूँगा मुझे value आएगी obviously आएगी no problem लेकिन हमें condition कर दे न अगर यह आप लिख के छोड़ दोगे and let's see city अगर नहीं रहा वहाँ तो क्या अगर होगे आपने तो बस यही सोचा कि अगर city रहेगा तो दे दो लेकिन अगर city नहीं रहा तो उसके बदल लेकिया वह जावस्कित में error handling बहुत important topic है तो अब हम क्या कर रहे है कि person.address यह basically आ city is not present or not existing ऐसे कुछ आप लिख सकते हो यह हम यह करते हैं लेकिन कहीं नहीं यह बहुत बड़ा पार्ट हो रहा है ठीक है तो इसको sort करने के इन्होंने यह operator यूश की है जो कि आपका कहला था optional chaining optional chaining operator जो की question mark and then a dot है अब आप यहाँ पे क्या कर सकते हो यही same piece of code को यहाँ प होते हुए दिखता है तो हम उसको कम कर सकते हैं जैसे हमने optional short hand देखा था कि अगर name name ages यह तो खाली name and age लिख दो काम हो गया restructuring हमने देखी तो basically object बहुत important that's why again object की उपर एक और update आगिया कि जब आपको दीख रहा है person.address अगर present होगा तो person.address.city की value देना इस case में यह person.address person.address हम दो दो बार क्यों लिख रहे हैं तो हम क्यों ना हम इसको हटा दे और इसको जोड दे बन गया optional chaining operator यही तो है ना आपका optional chaining operator क्या है यहाँ पे एक्स्ट्रा यहाँ पर देखो बहुत क्लियर ली एक question mark and then dot and अब भी मैंने जो यहाँ पर पाया वो क्या पाया question mark and then एक dot हो गया ना बस आपको यह space जो है उसको हटाना है खत्म and यह वाला जो पाट आप यहाँ पर यह colon यूज नहीं कर सकते क्योंकि हम conditional operator यह यहाँ पर if you want you can go with this part or operator लेकिन थोड़ी देर पहले मैंने आपको क्या बता है अगर गलती से यहाँ पर जीरो है city का नाम let's say zero है समझ रहे हो मैं आपको बताता हूं इसको मैं run करूंगा तो मुझे new york आएगा no problem मुझे new york आएगा ठीक है लेकिन गलती से अगर इसका नाम लेट से है जीरो क्या नाम है इसका जीरो गलती से लेट से हो सकता ने जीरो अगर ऐसा हो गया देखो city is not present अरे भाई city तो है ना यहां पर तो city not present कैसे हुआ समझ रहा हूं अब भी थूर देर पहले मैंने यह बताया था कि तो फुरी दे पहले जो नल इस को लेसिन ओपरेटर जो था वह यूज करें था कि अब खाली नल या अंडिफाइन रहा तो ही वह फॉर्स है एल्स लेट साइट का ही डेटा अल्वेज रिटन करना और सी वी यह गेटिंग जीरो तो यह था आपका नल इस एंदन यह था और यहां पर वान वोर एक्जाम पले गाइस यह आप खुछ से चलो में एक रड़े तो फिर बोलोगे आपने यह बताया नहीं बोलके तो यहां पर मैं चलता हूं चलता हूं थीक है तो यहां पर आप गाईस हमें कैचे डिपली नेस्टेट प्रपरटी स्टिक है पर्स कोडिनेट्स डॉट लैटिटूट मुझे चाहिए तो मैं कैसे लिखूंगा पर्सन डॉट एड्रेस अगर यह प्रेजेंट होगा कॉलन आइमिन कोईशन मार्क और देन डॉट उसके बाद क्या आता गाईस आपका कॉडिनेट्स अगर यह भी प्रेजेंट रहा कोईशन मा डॉट फिर जो लाटिटूट यह वो दिखाओ एल्स नॉट प्रेजेंट कुछ भी आप लिख दो जो आपको मननो इस तरह किसे आप कर सकते हो लाक एकदम समझेर में क्या एक सब्सक्राइब पर्सन की इस तरह की से बता रहा है रीडिक लिए ब्लॉक स्कोप कहीं तो भी अल्रीड ओके अल्रीड उपर है पहले से अल्राइट सो देख लिजिए यहाँ सी वी आप 40.7128 कितिने एजली देखो ना पर्सन डॉट अगर अगर प्रेजेंट होगा उसके बाद अगर कोडिनेट प्रेजेंट होंगे उसके अगर लेटिटिटूट होगा तो वाले तो आपको विल्कुल टेंशन नहीं लेना है बट हाँ इतना हमारा काम हो गया माइग यह बहुत लंबा जा रहा है मुझा इसा फिल हो रहा है क्योंकि इतने सारी चीजे वापस बैक टू बैक हो रहा है तो गाइस लाइक बनता है कमेंट बनता है मतलब वीडियो देखने से पहले देखते कि कमेंट क्या अच्छा है या नी वली अच्छा भी हो लेकिन कमेंट बुरा निकल लेंगे मतलब सोसाइटी वैसा बन चुका दिखावे पर ज्यादा फोकस हो रहा है बट आप आप अगर इहां तक देख रहे हो मतलब आपको पसंद आ रहा है रा आपके लिए वह एक मिनेट का काम है लिकिन मेरे लिए बहुत हेलफूल हो जाएगी वह सोचोने यह बारा बारा घंटे की वीडियो बनाना और एक मिनेट का काम कितना डिफ्रेंस है पट वह इतना आप कर सकते है अटलिस ठीक है अल्राइट सो एट से दो हजार एकिस अब हजार एकिस में देखे जारा रिप्लेस ओल बाइदावे मैं रिप्लेस ओल अल्री बता चुका हूं लॉजिकल एसाइनमेंट ऑपरेटर वही फिर से लॉजिकल में और अपडेट आया वह है नुमेरिक सेपरेटर्स प्रॉमिस डॉट ऐनी ओके मैं आपको बताऊंगा बोल आपको नहीं समझेगा आपको यही नहीं मालूम कि प्रॉमिस क्या होता है राइट बहुत सारी चीजे वह फाइनली फिर और सैटल फिर इतना सारे बहुत सारी चीजे यार तो यह जो प्रॉमिस आगा तब मैं आपको बताऊंगा लेकिन चलो सबसे पहले रिप्लेस ओल दे देख चुके हैं and that is it कि लेट से हेलो वर्ल्ड हेलो अगेन सो यह जो हेलो वर्ड दो बार रिपीट आ रहा है लेट से मुझे हैलो के बदले हाई चाहिए तो मेरा जो भी वेरेबल का नाम होगा डॉट रिप्लेस ओल लिग दूंगा कंडोले सेप करूंगा हाई वर्ड सब्सक्राइब रिप ciao जाता है लेकिन हमें ने कल सकते हैं एक स्टाइब का गर में कहले सकते हैं लेकिन वाट हैपन अगर इन बिट्विन वॉर्ड हर सकते हैं दकें बोलावट अनमने और पलता है अ इ सुचाहा को हों कि दूंग जो सकते हों-मे आखक वहमें भी पर एक में इसको स्पेस बता है मैं अल्रेडी रेगुलर एक्स्प्रेशन को बहुत पहले वीडियो अप्लोड कर चुक हूं इसको मैंने ओबर कम कर दी तो स्टार्टिंग एंड का स्पेस हटाना हो तो हमारे पास है अब इन बीट्विन का भी अब हमें हटाना हो तो अब हम इसका भी यूज़ कर सकते हैं ये हैन बहुत ज्यादा ओसम राइट या दैन we have this logical assignment operator ये बहुत ज्यादा स्पल है सो ये जो जो logical और assignment है this operator assigns the value of its right hand operand to its left hand operand if the left hand operand evaluates to a false value otherwise it lifts the left hand array are same होई है मैं तो बोलता हूँ आप जो नलीस हमने पढ़ा होई ही आप उसकर हो क्योंकि यहां पर क्या पता रहा है कि अगर left side की जो value है left hand operand मैंने expression जब हम पढ़ रहे थे मैंने बताया था what is operand what is operator and the combination of both makes your expression वो सब मैंने बहुत detail मैं बताया प्लीस देख लीजिएगा अगर आपको थोड़ा से left hand operand operand क्या होता है आपको अगर नहीं समझ में आ रहा है तो let x is equal to false है na x की value false है तो अब x and then आप देख सकते हो यह और operator का दो pipe vertical line equal to equal to अगर आप true लिख देते हो तो क्या हो रहा है यहां पर क्या यह है या नहीं बिसिकली यह थोड़ा आपको confusing लग रहा है इसको मारो गोली है फाल तुम्हें क्यों confuse करना इस तरह किसे कुछ है क्या यह जो x अगर equal है यह true है तो इसको return कर रहा हूं and by the way यह बोलनी की need नहीं है और operator में अगर true false होता तो true ही आता है false true होता तब भी true ही आता है तो यहां तो आपको true मिलने वाला है तो कोई बड़ी बात नहीं है यह so guys second example आप देख लीजे आपको यहां पर थोड़ा better idea आएगा simple है जो nullist का concept था ना कि left hand side की property अगर false होती है तो ही right hand में जो भी data होगा वो हम as an output print कर देंगे ठीक है and उस case में तो nullist हिब null या तो undefined था अब logical और assignment में वो जो पांचों के पांचों होते है ना जो भी false value वो सब माना जाएगा तो left hand side में अगर कोई भी उन पांचों में से एक भी value रहा तो right hand वाला जो data है वो as an output हमें मिलेगा and अगर left hand का कोई भी value अगर वो 5 false के अलावा कहने का उनला अगर वो true होता है या genuine होता है तो वही output मुझे आएगा अब भी यहां पर y की value 10 है y pipe operator and then double equal to 20 मैंने लिख दी अब यहां पर इसका equivalent अगर मैं आपको बताओं तो वो कुछ ऐसा है ध्यान से देखना कुछ वो ऐसा है y pipe operator 20 अब इसमें क्या होता है कि अगर यह y की value false होती तो मुझे 20 आता बट y की value तो यहां पर 10 है यह number है यह कोई false value नहीं है एक number है यह and it's a valid number ठीक है चाहे आप string कुछ भी लिख देते है but it's valid so y will be unchanged और data मुझे जो 10 है वो ही आएगा तो यह लिखना and यह लिखना now they are like almost same just take shortcut है and उसी तरी के से we have a logical end assignment same यहां पर भी वही फंडा है कि this operator assigns the value of its right hand operand to its left hand operand if the left hand operand evaluates to a true t value अब otherwise it leaves the left hand operand unchanged unchanged sorry so इसको देहन से देखना if the left hand operand evaluates to a true t value यह क्या करेगा this operator assigns the value of its right hand operand to its left hand operand left hand की value अगर true रहता है तब राइट है वाला value उसको वह apply कर देता है मतलब वह as an output मुझे आता है तो यह true वालों को मत देखो फिलाल यहां पर आईए अब यहां पर थोड़ा सा आब यह कह सकते हूं कि अगल left side की value true होगी तो right side का value as an output मुझे मिलने वाला है ठीक है तो इस case में देख लीजिए y की value तो 10 है and y obviously end operator हम इस तरह की से represent करते हैं equal to 20 अगर y की value true होती है तब right hand वाली जो data है वह as an output हमें मिलता है तब मैं अगर y को console करूंगा तो मुझे output में 20 आएगा बस यह difference आपको याद अखना गाई and I know यह थोड़ा सा भी confusing लग रहा है आपको हाला कि confusing है नहीं बट एक तरप तो है कि left hand की value अगर false होती है तो right का value आएगा logical and operator में ठीक इसका उल्टा है अगर left side की value true होती है तब जाके right hand की value आएगी नहीं तो always left hand की value आएगी simple इतना है एक काम करते है इसको मैं 0 कर देता हूँ 0 भी तो false होता है तब आपको देखो क्या output आ रहा है जीरो ही आ रहा है वाव अच्छा है यह तो एक काम करता हूँ यहाँ पर हम चलते है false अब मैं run करता हूँ अब आपको false है देखा अगर left side की value false होती है तो वही value आएगा else true रहा तो फिर right side value value आ जाएगी फंडा यहाँ पर यही है all right so numeric separator यह तो बहुत इजी है जहां पर अब क्या होता है ना कि पहले हम जो number लिखते थे इस तरगे से इतना number if you see है ना यह हम इस तरगी से पहले एक value लिखते थे अब आप एक numeric separator use कर सकते हो जहां पर after three आप इस तरगी से underscore use कर सकते हो अब यह रीड करने में इतना easy हो गया अच्छा छे इदर है मतलब million हो गया या जो भी हो गया तो मतलब यह आप यूज कर सकते सिंपल वस यह इसका और कुछ नहीं यह यह अपर अगर इसको आप रन करोगे तो आपको normal जो एक value है वही value मिलेगा आप देख सकते हो यहां पर यह जो एक normal यहां पर जास्ट आपका अंडिस्कोर नहीं है लेकिन अगर आप अंडिस्कोर एड़ करते हो तो रिट करन में बहुत इजी हो जाती है ना लेट चेक इट आउट एस 2022 बाइद वे क्या ज़रा देखे तो यहां पर we have add देखो जब हम array पढ़ रहते तब भी मैंने आपको बता है तो we have this add method जो कि बहुत ही awesome है क्या होता मैं आपको बताता हूं ठीक है let's say जब भी आपको array use करते हो ना आप वहां पर like इस्तिरगे से minus 1 यूज नहीं कर सकते हो तब आपको first element जो भी है उसका date आएगा let's say 2 array at index number 1 वो आपकी value होती है 2 लेकिन अगर आपको सबसे last value चाहिए and अगर आप minus 1 यूज करते हो तब आपको value नहीं आता आपको undefined आता है ठीक है बट अगर मुझे last value चाहिए तो हम क्या करते array dot length minus 1 ठीक है अगर यह मैं करता हूं तब जाके मुझे कहीं नहीं के last value आती है बट उसको इनों आप simplified कर दिया है इतना क्यों लिखना directly array at इस array at minus 1 अगर आप कर दोगे तो भी आपको वही same value and यही था का इस 2022 का एक major update and छोटे मोटे बाकी classes and all आए थे मैं include नहीं कि क्योंकि मुझे मालों आप मेंसे सभी लोग functional ही काम करोगे classes के साथ नहीं जाने वाले and दूसरा आप देखोगे note data type supporting this function okay okay so यह जो at वाला method है यह सिर्प array नहीं आप उसको string में भी उस कर सकते हो and all type of array classes यह जो भी वहां पे तो बाकी string में भी आप यह आप यूस कर सकते हो ठीक है to get the last value या starting की value कुछ भी now यह again object की उपर आ रहा तो object बहुत important है मुझे ऐसा लग रहा है कि हर एक year कुछ ने कुछ object की उपर एक extra basically लोग update दे रहे है इन्होंने एक update दिया has own कही ने कहीं यह कैसा static method है that you can use to check if the property exists in an object or not simple यह हम already देख चुके है कहने का मतलब यह है कि अगर आपको यादो we have has own property उस object में basically कोई भी object में क्या वो property है यानि उसको check करने के लिए has own property हम use कर रहे थे उसको भी उन्होंने और simplified कर दिया है with the help of object.has own property के साथ ठीक है basically method कह लिजे let's say we have this book world best js course author यह थापर technical तो अगर मैं यह करता हूँ ठीक है book.object.has own property अगर मैं name pass करता हूँ and दूसरे में book.has own property में price pass करता हूँ and इसको अगर मैं run करता हूँ आप देखोगे like मुझे true आ रहा दूसरा false क्योंकि name वाली जो property वो तो इस object में है इस प्राइस वाली प्रॉपर्टी वो इस object में नहीं है तो यह एक तरीका था बट अब हम इसको कर सकते हैं with the help of our like object.has own property जहां कि जहां आपको object.has own लिखना पड़ेगा यहां तो आभी आया भी नहीं है देखो ना option अभी तक क्योंकि 2022 का यह ठीक है तो has own में क्या करना होगा गाइस आपको सबसे पहले तुस property का नाम लिखना है जैसे we have this name और गाइस actual name बाद में आएगा आपको पहले object का नाम लिखना होगा book,name ठीक है अब अगर आप यह करते हो और अगर आप रन करें देखो आपको true आ रहा है और यह जो true आ रहा है वो basically मेरे इसकी value है यह जो particular line की value मुझे यहां पर true आ गया ठीक है तो यह जो है इस तरीके से आपका काम करता है यह बहुत ही ज्यादा useful भी है ठीक है क्योंकि देखो has own property का अपना खुद का कुछ issues है जैसे कि अगर आप देखोगे it doesn't work for object created using object.create null तो मैं आपको बताता हूँ let's say मैंने object create की with the help of this object.create हम create कर सकते है इसके तुरू आप एक object create कर सकते हो तो console.log type of अगर मैं आपको दिखाऊँ we have this student है तो अगर इसको मैं clean करता हूँ and अगर मैं run करता हूँ आप देखोगे object तो यह जो part है यह बता रहा है कि यह object मतलब सही है अब object में अगर मुझे कोई data add करना रहा property add करनी रही तो what we can do student dot let's say name equal to मैं यहां पर बिनोद रख देता हूँ अब अगर मैं console.log अगर मैं student पर जाता हूँ इसको clean करके run करता हूँ तो आप देखोगे मुझे यहां पर object null prototype बट कहीं नेम में मुझे बिनोद आ रहा है null prototype ठीक है बट name and then बिनोद मुझे आ रहा है वही पर ही अब अगर यह जो मेरा student था dot इसको मैं अगर यह पूछू क्या इसके पास has own property में क्या यह जो name वाली जो property है वो है या नहीं है ना अगर मैं इसको दिखाऊं आपको तब आप देखोगे कि student dot has own property is not a function देखा अगर आप object dot create and then null करके कोई भी object अगर आप बनाओगे तो वहां पर आपका यह काम ही नहीं करेगा जबकि हमें मालूम है कि इस student object में name करके एक property है बट वहीं इसी को ही अगर मैं copy करूँ पेस्ट अब मैं यहां पर student ना लिखे मुझे object constructor लिखना है has own property को देखा लिए has own लिखना है यहां पर उसका नाम object का कॉमा वह property का नाम पंट्रोल है सेप कर रहा हूं अभी इसको में हटा रहा हूं क्लीन कर रहा हूं और बूम गाइसी इट्सट्रू तो यह बहुत में ने कहा ना कि यह जो एक्मा स्क्रिप्ट वह फीचर तो लेके आते बट मोस्ट अप दाइम वह जो आल्लेडी एक्जिस्टिंग फीचर है इसको हम ऐसे और बैटर कर सकते उसके पर यह काम करते हैं देखो है जोन प्रोपर्टी से हमें लगता था कि प्रोपरटी का नाम मिल जाएगा कभी इंटर्वी में पूछा है जोन प्रोपरटी बोल दूंगा बट अगर इस तरीके का केस बन गया उसके बाद अगर आप तो बोलता नहीं it's not a function बाट इसने बाराबार बता हाँ यह जो अब्जेक्ट है इस्टुडेंट करके उसमें नेम प्रोपर्टी है समझ रहें यह है इसका फाइदा ओलाट कैस्तो फाइनली हम 2023 आगे क्योंकि 2024 में तो है नहीं कुछ आभी February का महिना और मार्च का महिना आन इंडेक्स पढ़ा था कि starting में जो मिल गया सो मिल गया and find method सिर्फ एक वैल्यू रिटन करता है बट जब हम find last या find last इंडेक्स पढ़ते है तब वो पीछे से जो वैल्यू हमें मिलता है यह जो सबसे लास्ट आता है occurrence वो हमें data देता है लेट से console.log we have array.find and then last ठीक है obviously आपको fat arrow function देना ही पड़ेगा and यहाँ पर एक element लिख दीजे current element होगा by the way and यहाँ पर खाली उस element को आप रिटन कर दीजे इसे को यह copy करता हूँ पेस्ट करता हूँ find last index आप बोल दीजे ठीक है and मैंने जानवच के last में 4 रखा है and आप देखो के ध्यान से so boom guys see it's a 4 क्योंकि मेरा जो last element है वो है 4 and then उसका जो index number है obviously it's a 6th index number so guys यह था आपका find last and then find last index मैं इस पर जल्दी से कर दिया क्यों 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 already देख चुग है यार अब यहाँ पर एकाम कर सकता हूँ कोई ऐसा element जो की value हो greater than 3 sorry greater than 3 तो उसको आप return कर दो if you want आप यह चेक कर सकते हो and that is again you have okay sorry greater than 4 करो ठीक है क्योंकि दोनक output से इसमें आप आपको 5 आएगा okay yeah see this is it तो find last में क्या हो ना greater than 4 क्या आपका 5 है लेकिन 5 के बाद भी तो आ रहा है न 6 तो जो सबसे last में अगर मैंने यह सिर्फ find क्या होता and अगर मैं रन करता तब मुझे इसकी value 5 आती but now मैं क्या उसका रहो last जो सबसे last में value 4 से बड़ा वाला जो कि सबसे last में तो 6 तै इसलिए आपको यहां पर 6 आया ठीक है तो यह यह था आपका find last and find index basically जो भी value उसका index number देता हो यह भी बहुत simple again यह array के लिए ही है हमने reverse already पढ़ा है हमने sort method already पढ़ी है हमने spliced already पढ़ा है and then हमने basically width तो नहीं पढ़ा बट मैं बताता हूं ठीक है and by the reverse हम already पढ़ चुके थे बट फिर से मैं बता रहा हूं ठीक है so guys we have this values right यहां पर मुझे खाली सको reverse करना है so guys यह जो update इसका best part यह basically two reverse two sorted and then two spliced है हमारा जो original data ना array का उसको यह बिल्कुल भी change नहीं करता है बिल्कुल भी effect नहीं करता है तो एक new array return करता है जो कि सबसे best है यहां पर muted नहीं हो रहा कुछ भी तो बस यह जो my name से dot two reversed मैंने लिखा और कुछ नहीं करना है खाली two reverse use करना है and आप देखो कि sorry by the way यह अभी recent यह 2023 का है and अभी तक यह basically support नहीं करता है यहां पर तो आपको यहां पर चलना पड़ेगा हम actual जो console वहीं चलते हैं मैं यहां पर enter hit करता हूं तो boom guys see original तो जो है इस तो है but reverse में आप देखोगे तो codifier थापा बहादूर and then binod just reverse हो गये ठीक है then अगर आप मुझे sort करना हो इसको कुछ नहीं mynames.to sorted बाकी दोनों सेम है ठीक है इसको हटाता हूं यह देखो बहादूर codifier थापा बिनो सबसे best जहां पर sort हो गया बी पहले आता दन के आता फिर्टी आता दन वे तो इस तरह की से आपको इतना इंडेप्थ में बताया है और फिर से आपको मालूम है कहां आपको देखने मिलेगा part 1 देख लीजे आपको पता चल जाएगा so होता ही है स्प्लाइस में like what we can do यह आपका starting number starting index number जहां से आपको अपना यह जो तलास है है ना वो start करनी है that is index number 1 से the moment आपने 1 लिखा it means आपको index number 1 से आपने start की तो वही इससी value को वो delete कर देगा आप यह second parameter है वो basically आपका delete value है delete count आप क्या लीजे तो फिलाल हमारे case में क्या है यहां पर it's a Vinod and then Bahadur तो अब वो क्या करेगा बहादूर को बहादूर से ही start होगा by the way and ठीक उसी को ही क्योंकि just वही जो value है उसको वो delete कर देगा and उसके बात जो भी हम value पास करते वो उसके बले add हो जाएगा तो इस लाइक विनोध थापा टेक्निकल थापा एंदन कोडिफायर ठीक है बड़ी बैस पार्ट इस टाइम यह होगा कि यहां पे अब अगर मैं चलता हूं and enter हिट करता हूं तो मेरा जो original data तो as it is है बट बहादूर के बदला वो थापा टेक्निकल वहां पे आ गया इसको अगर आपको एकदम और in-depth में समझना है हमने पूरा कड़ operation किया था प्लीज पार्ट आन वाले वीडियो को देख लिजेगा ना यह जो वीट वाला जो है क्या करता है ना यह जो वीट मैथर्ड है in JavaScript is used to change the value of an element at a specific index in an array किसी भी value को अगर आपको चेंज करना हो at a specific index in an array तब आप इसकी यूज कर सकते हो बहुत ज्यादा सिंपल है माइनेम्स डॉट विट मैंने बोला अगें फिर से यहां पर मैंने बोला जो फर्स्ट इंडेक्स नंबर पर है उसको हटा उसके बदले यह वैल्यू आट कर दो कहीं न कहीं यह आपका रिप्लेस वाला काम कर रहा है ठीक है तो मैं यहां पर चलता हूँ try and Once šy एग जिर फो आपको अब में थाप़ अखनकल कर देटा हूँ जीरो वागे दू स्थिस डॉश्ट इंडेक्स नंबर पीजो babay ए तो मैं यहां पर टुलिक देता हूं यहाँ पर चलता हूं इसको हटाता हूं इसको कॉपी करता हूं से 1 व भादुरוה एग अ एकमाश् 15-2013 तक का complete हो गया है and I'm super happy All right guys, we are done with our objects and हमने objects को बहुत अच्छे से समझा and बहुत कुछ जाना जो कि बहुत ही ज्यादा ओसम था ठीक है तो अब हम चलते हमारे next slide पर हम देखते हैं कि next is what Now guys, we have our advanced JavaScript जहां पर हम देखने जारे हैं इतने सारी चीजे we have a event propagation जिसके अंदर we have a concept called bubbling and then capturing जो कि बहुत जाद इंपोर्टन है and you're gonna love it क्योंकि ये एक ऐसा concept है JavaScript की दुनिया में जिसमें हर एक users, basically developers जो है JavaScript उनको ये आना ही चाहिए event propagation क्या होता है higher order function किसे कहते है callback function किसे कहते है closures and function करिंग it's fine नहीं आता है तो भी ठीक है बट अब सिख ले होगे जब कमपन में जाओगे जवाद पड़ेगी तब सिख लोगे तो भी काम चल जाएगा लेकिन आना ही जरूरी है ये जरूरी नहीं है बट हाँ callback help किसे कहते है fetch API किसे कहते है what is promises async await and then error handling in JavaScript तो खाली अगर मैं आपको बता हूँ तो ये एक जो पार्ट है दो इट्स इंपोर्टेंट बट फिलाल एज बीगिनर अगर आपको नहीं भी पता है इट्स फाइन है ना बट हाँ बाकी ये जो चीजे है भरी मैंदेopardी जो चीजे आपको दिखाए में तो इटी सबस्ति और किसे आख़े करते है कटे ये एक process है of how events propagate or travel through the dome hierarchy ये एक ऐसा process है जहाँ पर आपको ये पता चलता है कि आपका ये जो event है हमारे जो ये dome tree है उस पर वो किस तरीके से travel कर रहा है या प्रफागेट कर रहा है मतलब चल रहा है इतना पता चला कि event आपका हमारे ये dome tree में कैसे travel कर रहा है सिंपल अभी इतना समझे एंड साती साथ इन जावस्क्रिप्ट दिया आर्ट टू फेजस ऑफ इवेंट प्रोफागेशन इवेंट जो travel कर रहा है travel मतलब क्या मैं अभी इंडिया में हूं मैं छुटी में नेपाल जाता हूं तो मैं इंडिया से नेपाल में travel कर रहा हूं तो अब कोई मुझसे पूछेगा कि मैं इंडिया से नेपाल कैसे travel करता हूं तो मैं बोलूँगा मैं फ्लाइट से जाता हू हो में चीजे बताँ जब आप जावस्कीप में कोई एक बटन पे क्लिक कर देते हो तो वह जब बटन फ में इवेंट की तो वह बटन तक इवेंट किस्ट थे से पोचा होगा उसको जानने का जो मेन रहस्य है वो इसके अंदर छूपा हुआ है आपको इसको बहुत अच्छे से समझना एड़ वांस आपने इसको बहुत अच्छे से समझ लिया ना believe me, देखने का नजरिया चेंज हो जाएगा, complex जो भी चीज है, उनको आप, मतलब, एकदम easy तो मैं नहीं बोलूँगा, जब तक आप practice नहीं करते हैं, बट हाँ, आपको कहीं हद तक सफल result जरूर मिलने वाला है, सकसे जरूर मिलेगा आपकी JavaScript की जर्नी में, ठीक है, so, जो दो phases होते हैं, वो होते हैं, आपके एक capturing, and then second one is your bubbling phase, अब आपके माइन में आ सकता है, what is this capturing and then what is this bubbling, and why we need to know this capturing and then bubbling phase, so, event propagation को अब एकदम detail में समझते हैं, here we have this dome tree, and अब आप ये मत बोलना कि ये भाई कहा का tree है, and ये tree ऐसा क्यों दिख रहा है, समझ रहा है, हम जब हम window object पढ़ मैंने आपको बहुत अच्छे से बताया था, कि आपका HTML का code, जब आप browser पर रन करते हो, तो browser उसको dome tree में convert कर देता है, object के form में, JavaScript PC के साथ खेल रहा होता है, and dome का कामी है, कि JavaScript and HTML एक दूसरे के साथ communicate and interact कर सके, and वो इस dome tree के थूरू हो रहा होता है, तो ये वो dome tree है, and अगर ये जो dome tree है, इसको बताने से पहले मैं ये जो एक चीजे वो मैं आपको explain करना चाहूँगा, ठीक है, here we have one outer layer, we have one middle layer, and then we have one inner layer, तो मैंने जो layer का आप उसको समझो कि ये एक outer का डबबा है, उसके अंदर एक middle डबबा है, उसके अंदर एक inner डबबा है, अब कल के दिन अकर मै outer पे click करूँगा, आप बहुत के लिए लिए देख सकते हूँ, यहाँ पे, कि I am the outer का डबबा, मतलब वही है, outer डबबा हूँ में, and yeah, simple, इतना सा था, right, nothing fancy, ठीक है, चलो इसको मैं हाटा रहा हूँ, लेकिन, कल के दिन आप मैं किस पे click करूँगा, middle डबबे पे, किस पे, middle वाले डबबे पे, ध्यान से देखना, the moment में अगर middle पे click करता हूँ, यह क्या हुआ, middle पे मैंने किया click, यह देखो, I am the middle one, I am the middle one, चलो ठीक था, क्योंकि इस पे मैंने click किया, लेकिन साथी साथ, अगर आप देखोगे, I am the outer one, oh my god, यह कभी आपने notice की होगी, कि जब आप JavaScript पे काम कर रहे हो, आपने एक button पे click किया, वो तो चला चला लेकिन उसके साथ, एक और event भी fire हो गया, कभी हुआ आपके साथ ऐसा, अगर यह हुआ होगा, तो because of this event propagation, कि आपका event वो travel क्योंकि कैसे कर रहा, अब आपको पता चला ना, आपने तो इस पे click किया था, इस event पे, ल इनर वाले डब्बे को click करो, और console पे दिखाओ कि, basically किस डब्बे को हमने click किया, simple है लेकिन देखो, I am the inner one, I am the middle one, and then I am the outer one, एक event को मैंने fire की, साथ में, फ्री में उसने दो event को भी fire करा दिया, तो यहाँ पे आपका event propagation चल रहा है, और यही है आपका travel की, मैंने तो इनर वा पे travel कर दिया, and उसके event को fire की, फिर वहां से वो outer पे कैसे travel किया, and उसको उसने कैसे fire किया, and यह जो part हो रहा है, यह है आपका bubbling phase, तो by default, अगर आप किसी भी फिर से इसको मैं हटा रहा हूँ, by default, अगर जो एकदम inner है, जो inner child को, अगर आप click करते हो, and उसमें आपने कुछ event add किया है, let's say click event, उसका जो parent है, उसके आपने click event रखा हुआ, and जो उसका भी parent है, उसके आपने click event रखा हुआ, and जो उसका भी parent है, उसको भी चलेगा, until and unless वो एकदम जो root element है, वहां तक पहुच नहीं जाता है, and यह from bottom, यह जो जिस पे मैं click करा, वो आपका target element है, one more time, inner पे click किया, तो तीनों चला, no problem, अगर मैं middle पे click करता हुआ, तो तब तो सिर्फ दो ही चल रहा है, inner वाला तो नहीं चल रहा है, इसका मतलब यह वो रहा है, कि मेरा जो भी event है, वो travel किस direction में कर रहा है, from, वो जा रहा है, इस तरीके से, from top to bottom, कहना का मतलब कि, जिस जह हाँ, यह हमारा main है, यह मेरा main parent इदर है, जो सबसे root level पे, सबसे higher पे, अगर मैंने इसको click की, तो वो इसको भी call कर रहा है, इसको भी, इसको भी, and last में इसको भी, है ना, अब वहीं, अगर let's say, मैं इसको click कर रहा हूँ, इस वाले particular डबे को, तो इसको जब मैंने click किया, त travel कर रहा है, from bottom to top, from down to up, ठीक है, and कोई भी event, अगर from down to up travel करता है, वो आपका bubbling phase है, दो bubbling का मतला भी यह, कि लाइक उपर जाना, bubble, फूला होगे तो bubble उपर ही जाएगा, नीचे थोड़ी जाएगा bubble, या ballon उपर ही जाएगे, नीचे नहीं जाएगे, तो bubbling phase, phase तो एक phase हो गय कल में sad हो, मेरा sad phase है, तो इस तरीके से आपको terms को relate करना होगा, समझना होगा, ठीक है, तो कुछ भी event अगर आप fire कर रहे हो, and वो उपर वाली event को भी fire कर दे रहा, मतलब by default वो आपका bubbling phase है, जावस्कृट में यही by default है, ठीक है, that's why मैंने अगर outer को click करता, middle वाला fire होता, फ अब अगर मैं outer को click करूं, तो middle वाला call हो, and then inner वाला call हो, and अगर मैं middle को call करूं, तो फिर वो सिर्फ middle वाला call हो, and then inner वाला call हो, and मैं inner को करूं, तो इस इनर हो, बाकी ना हो, क्योंकि इस case में क्या हो रहा है, अब वो from top to bottom, या from up to down, वो हमारा event travel कर रहा है, तो यह अगर कर रहा है, वो आपका capturing phase है, and जिस element को आप click करके वो इस event को fire कर रहा है, वो आपका target phase है, ठीक है, तो इस तरीके से का, इस है आपका capturing phase, we have a target phase, and then we have this bubbling phase, तो यहाँ पर वही दिखाया है, कि अगर मैं TD पर click करता हूं, ठीक है, तो यह जो green वाला दिख रहा है, वो सबसे पह पर जो है, उसको भी चलाएगा, and उसकी उपर जो है, उसको भी चलाएगा, क्यों, TD जब हमने click की, तो यह उपर की ओर travel करता है, जब तक यह root element तक पहुछ ना जाए, तब तक यह event आपका चलता रहता है, this is the fact, हमें लग रहा है, मैं तो एक TD पर click कर रहा हूं, but in reality, वो कोई bug नहीं है, यह बहुत awesome feature है, तो TD पर जब click की है, वो TR पर गया, अगर इस TR पर कुछ click है या नहीं, अगर होता तो वो call कर देगा, TR से वो body में जाएगा, body से table में जाएगा, basically table का body है, अपना original body नहीं है, table के body में गया, वहां से वो table में गया, table से वो body में गया, body से वो click event मिल गया, तो उसको भी call कर देगा, समझ गया, and वहीं जो यह आपका capturing phase है, the event starts from the root of the dome and goes down to the target element, मतलब दो आप TD पर ही click करोगे, but होगा यह कि जो सबसे उपर है, root element वहां से वो start होगा, पहले window चेक करेगा, कुछ है, नहीं है, document पर कुछ है, नहीं है, HTML पर नहीं है, body पर नहीं, table पर नहीं, अच्छा, TD पर एक था, तो TD को call कर देगा, उसके बाद वो TR पर जाएगा, अच्छा, TR पर भी है, उसको भी call कर देगा, फिर जाके TD पर, तो capturing phase में, जिसको आपने click की, वो सबसे last में trigger होता है, उसके जितने भी parent से पहले वो trigger हो जाते है, so it goes down to the target element, bubbling phase में, the event starts from the target element and bubbles up to the root of the dome, and जो final जिस पे भी हम click कर रहे है, जहां से हम वो event को fire करें, वो आपका target phase, target phase कहलाता है, so capturing phase, target phase and then bubbling phase, यह है आपके event propagation, and अब आपको पता चलिगा कि event कैसे travel कर रहा है, if event is traveling from the root of the dome and goes down to the target phase or target element, then वो आपका capturing phase है, and ठीक उसका vice versa कहले जिए, अगर वो event अगे start होता है, from target element and goes up to the root of the dome, वो आपका bubbling phase है, ठीक है, and यह, देखे, from top to down, क्या है यह, बताओ, जल्दी से बताओ, from top to down क्या है, and from, क्या बोल सकते है, bottom to up बोल दो, वो है आपका क्या bubbling phase, ठीक है, यहाँ पर कुछ और है extra, नहीं, वो चलो, promises बात में देख लेंगे, आपको पता चल गया, and don't worry, आपको पुरा प्रैक्टिकल कर के बता रहा है, ठीक है, आपको bubbling phase तो पता चल गया, by default वो आपका bubbling phase ही रहता है, ठीक है, by default वो आपका bubbling phase रहता है, लेकिन अब यहाँ पे, एक बहुत awesome चीज आपको पता चलने वाला है, कि add event listener, जो हम यूज कर सकते हो, वो उसमें power है, ठीक है, तो ध्यान से देखना, so we have a dome, ठीक है, advanced, क्या लिखाएगे, advanced JS के अंदर आपको चलना है, basically मैं बहुत दूर बैठा हूँ, बहुत छोटा दिख रहा है मुझे, so it's a advanced JS, so we have a dome, इस dome पे अगर आप click कर दोगे, so these are the advanced dom, देखो dom को हमने इसको आपको click करना होगा, तो कुछ हो आपको इस तरह किसे दिख रहे, जो मैं अल्रेडी बाता चुक हूँ, यहाँ पर प्लीज आप इसको एक बार रिट कीजएगा, क्योंकि मैंने नोटिस की, कि ऐसे बहुत सबी लोगे, जिनको मैं जितना भी explain कर दूं, उनको चाहिए इसने तो definition ही नहीं दिया, अब मैं college में क्या लिखूंगा, अरे भाई, college में जो definition है, वो थोड़ी लिखना है, college में तो आपने जो समझा, अपने सब्दों में उसको बयान कीजे ना, वहाँ पर, वो रट्टा मानने वाला काम डिट्टू, जिन्दगी बरवाद हो जाएग तो यहाँ पर आपको ध्यान में यह रखना है कि हमारा जो deep है, उसके अंदर में ने middle deep रखा है, इतना आपको ध्यान में रखना है, क्यूंकि उसका जो parent है, समझे रहों, अगर यह middle and then inner deep अगर आप बहार लिख दोगे, तो वो तो काम ही नहीं, फिर उसका parent ही नहीं होगा, हमने इसलिए डॉम में बहुत अच्छे से जो relationship उसको समझा है, आउटर deep के अंदर अगर आप देखोगे, so we have inner deep, so outer के अंदर we have inner, and then inner deep है, ठीक है, उसके अंदर, I mean जो यह middle deep है, उसके अंदर we have this inner, तो inner आपका grandchild आप बोल सकते हो, यह आपका parent बोल सकते हो, यह आपका grandparent आपके सकते हो, ठीक है, child parent and then grandparent, आप इस तरह की से बोल सकते हो, तो अब होगा यह, कि जब मैं inner पे click करूंगा, because we have a default behavior, JavaScript का, that is from bottom to up, वो travel करता है event, तो वो क्या करेगा, इसका event को call करेगा, फिर middle वाले का event को call कर देगा, फिर outer वाले का कर देगा, ठीक है, तो उसको देख middle and then inner, तो जब मैंने outer, middle and then inner दिया, तो कैसी है, तो आपको मालूम है कि अगर उस element को मुझे access करना है, तो उसमें अगर मुझे event add करना है, तो हम बहुत इसली कर सकते है, इधर we can choose query selector, और we can go with the get element by id, तो हमने क्या यहाँ पर यूज की, we use get element by id, outer, और मैं उसमें एक event add कर द करना, उसको call करना, and मैंने वहाँ पर event pass की, मैंने आपको event object भी दिखाया कि, by default हमें मिलता ही है, and अभी तक आएगे साप सिप console.log देख रहे थे, but we have one more awesome feature, जिसमें अगर आप console.table लिखते हो, तो पूरा आपको table के format में data आता है, ठीक है, so it's not a big deal, but console.table है, console.one है, console.error है, बहुत सारी चीजे जो आप like explore कर सकती हो, मैंने table add कर दी ता कि मैं एकदे मच्चे से दिखा सकू, so here we have this description, and basically console काई पात है, कोई ऐसा नहीं है, हाँ हाँ हाँ, so description में I am the outer one, target में आपको मालूम है कि अगर मैं event.target लिखूंगा, तो किसने click की हो हमें पता चलता है, and then current target को आने वो हमें यहाँ पर इस तरगी से पाता चलता है, so let's check it out, इसको मैंने cardola save कर दी, as it is रख रहा हूं मैं, ठीक है, इतना आपको पाता है कुछ नहीं, outer पर जब भी कोई करेगा click, एक function चला रहा हूं, जिसके अंदर मैंने console.table करके, इस तरगी से लिखके रख दिया, simple सा मैं अब यहाँ पर चलता हूं, इसको मैं हटाता हूं, outer पर क्लिक करता हूं, तो मुझे एक काम कर रहा हूं, इसको मैंने bottom पर कर देता हूं, ताकि आप लोगों को कुछ उस्तिरगी से लंबा चोड़ा, मस्त सा दिखाई दे, and एक काम करता हूं, फिर मेरा धग जा रहा हू में आ रहा है, target आप देख सकते हूं, कि div hashtag auto, div hashtag auto, target भी हुए, current भी हुए, क्योंकि अभी फिलाल में इसे कोई क्लिक किया, हाँ, कल के दिन अगर मैं middle वाले पर क्लिक करता हूं, तो अब आप देख सकते, फिर से ध्यान से देखना, एक सेकेंड, यह actual में होना नहीं चाहिए क्योंकि इसको मैं copy कर रहा हूं, paste, अब यहाँ पर मैं चलता हूं, फिर से inspect, console, अब अगर मैं outer पर click करता हूं, तो outer आता है, ठीक है, इसको मैं हटा रहा हूं, अब अगर मैं middle पर click करूंगा, तो फिर भी मुझे I am the outer one आ रहा है, so यह कैसे हो गया, कहने का मलदब यह था, क कि अब भी तक यह जो मेरा middle वाला है, यह जो basically middle है, ना तो मैंने इसकी ID get की, ना इस पर मैंने कोई event रखा हूँ है, और उसके बावजूद भी अगर आप देखोगे, तो अगर मैं middle पर click करता हूं, तो यह देखो, ध्यान से देखना क्या हो रहा है, इतना ही देखो आपको पता चल जाएगा, description में I am the outer one, क्योंकि obviously parent को उसने call कर दिया, from bottom to up, वो travel किया, हाँ अब अगर target देखते हो, तो बता रहा है कि middle वाले ने click कर दी है, target आपका middle वाला था, यह आपका target phase है, जहां से event ट्रिगर हो रहा है, and current target कौन है, basically जो अपना actual है, जहां पर वो data travel, I mean जो event fire was, जो actual वाला, वो तो आपका outer ही रहेगा, तो यह difference आपको यहां पर पता चल रहा है, ठीक है, कि middle वाले ने click कर दी, जिसके चलती उसका जो उपर वाला parent था, वो call हो गया, एक काम करता हूं, अब मेरा यह जो middle वाला है, and logic पता चला न, logic simple सा है, कि JavaScript का default behavior है, कि child अगर click कर करता है, दो उसमें कुछ हो ना हो, बट उसके उपर जो parent में अगर कुछ event रहा, तो call हो जाएगा, ठीक है, मैं अब एक काम करता हूं, यह जो मेरा inner है, sorry, not the inner one, the middle one, इसको उपर कर देता हूं, and control एस सेप करता हूं, and उसी तरगी से मेरा पास जो middle वाला है, इसका जो यह data ह है, वो भी मैं copy कर लेता हूं, paste कर देता हूं, यहाँ पर इस तरगी से, ठीक है, so middle में मैंने just, I am the middle one रखा, बाकि सब कुछ same है, ठीक है, अब मैं यहाँ पर चलता हूं, इसको मैं अटा रहा हूं, तो outer पे click करूंगा, तो अब जो इसके उपर तो कुछ है ही नहीं, तो इसको एक वार refresh करता हूं, अब अगर इस पर मैं click करता हूं, perfect, so here we have, I am the middle one, and then I am the outer one, and यहाँ पर एक चीज़ बहुत क्लिए लिए देख सेकती हूं, कि इसका target, hashtag middle, hashtag middle, current target, but यहाँ पर अगर आप देखोगे, तो target, hashtag middle है, but यह current target मतलब जो actual में उसका data है, कहना का अलब जो यह current target, जिसका data हमें मिल रहा है, वहाँ पे, वो तो आपका, obviously outer है, यह तो, right, तो इस तरगी से काम कर रहा है, अब अगर ध्यान से देखने, अभी तक मैंने inner पे कुछ भी नहीं किया, but अगर मैं अगर inner पे भी click कर देता हूं, तो अभी मुझे उपर के दो data मिलने वाले, तो आप एक काम कर लेता हूं, मैं यहाँ पे चलता हूं, यह जो मेरा inner है, उसको भी मैं add कर देता हूं, and यहाँ जो मैरे पास inner का data है, उसको भी मैं copy कर लेता हूं, यहाँ पे मैं paste कर देता हूं, फिलाल, इसको मैं भी खटा रहा हूं, ठीक है, control Ale, save, ठीक, अब तो मैंने 3 सब्सक्राइड बैंद दॉटे लिए करूंगा तो सिर्फ दो ही चलेगा क्या है और ही मुझे मिलेगा अब आपके मन में आ रहा होगा यार कहीं लॉस लग रहा है मुझे कि में इनर पे क्लिक करूंगा उपर के दोनों भी चल जा रहें तो मुझे तो इसको नहीं चाहिए मु तो उसी तरीके से लाइक अगर वो इनर पर क्लिक करें तो मुझे मेरे पैरेंट्स को तकलिप नहीं देना है मैं जो होगा मैं खुछ सेहन कर लूँगा मुझे बस मेरा ही फंक्शन चला के दो तो उसकेस में आप क्या कर सकते हो यह जो प्रोफागेशन है इवेंट जो प्रोफागेट कर रहेंवेंट जो ट्रेवल कर आप इसको स्टॉप कर सकते हो एंड उसको स्टॉप करने का बहुत हीजी तरीका एंड्स यह जो आपका जो इनर वाला है इनर पे आपको आङए है कंसोल वाला जो यहां पर लिख दीजिए इवेंट डॉट विहाब इस्टॉप प्रोफागेट सिंपल सा ठीक है पूर्फागेशन सॉरी एंड इट्सप्रोफा ना प्रोफागेशन दिया बस आपको इस्टॉप प्रोफागेशन मतलब भाई ट्रेवल मत करो जहां हो जो आ यहां बट क्या हो अगर में मिडिल पर क्लिक करूं तो मिडिल पर अब भी वह लाइक करेगा क्योंकि मिडिल वाले पर मैंने यह एक एक्स्ट्रा लाइन एड नहीं कि इस टॉप प्रोफागेशन अब यहां पर एक चीज है कि हम नीचे से उपर तो जा रहें क्या हो कल के द करते कि अगर मैं इनर पर क्लिक करूंगा ना तब वो इनर फिर मिडिल फिर आउटर ना कि पाता क्या होगा वह पहले आउटर वाले को कॉल करेगा फिर मीडिल वाले को फिर जाकि उसका कॉल होगा मतलब सबसे लास्ट में वह हम कर सकते हैं डैट इस यह एक बहुत ऑसम ची कि यहां तो आप इवेंट पास करें कौन से इवेंट आपको चाहिए दैना फंक्सन को कॉल करते हैं एक और और ऑप्शनल पैरामेटर होता है इसके पास और इधर यूदर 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 पास्ट्रू और फॉल्स अब देख सकते हो यहां पर इसको मैं कर देता हूँ अन होता है मुझे नहीं चाहिए तो अब इससे होगा यह कि आपका जो इवेंट है वो ट्रेवल करेगा फ्रम टॉप टिल वो जो भी टागेट अलिमेंट है वहां तक फ्रम टॉप टूप टूब आप सिंपली से समझ सकते हो तो अब इससे क्या होगा थोड़ी देर पहले अग बब्लिंग नहीं मुझे पिअप्टरिंग लिuben चाहिए तब अब अगर मैं इनड पर क्ल्श करता हूं एक से इसब कर रहा हो हां स्वारी अब अगर मैं इनड पर करता हूं अब इसको मुझे कमेंट करना है अब अगर मैं इनर पे क्लिक करूंगा तो देखा क्या हुआ आपने देखा क्या हुआ यहां पे ध्यान से देखना आएम दा आउटर वान आएम दी मीडल वान और आएम दी इनर वान थोड़ी देर पहले जिसको भी हम क्लिक करते थे वो टॉप पे आता था फिर उसके पैरेंट फिर उसके ग्रेंट पैरेंट रन होते थे बट capturing face ठीक उल्टा है चाहे आप child को ही क्यों न क्लिक करो लेकिन सबसे पहले जो सबसे उपर है उसका function call होगा उसका काम होगा उसके बाद जो उसके नीचे है उसका काम होगा तब जाके कहीं वो जो जिसने भी क्लिक किया उसका काम होने वाला है सिंपल यही है आपका capturing face अगर आप में मिडल पर करता हूं तो मेरा फिर से सबसे पहले आउटर वाला काम होगा फिर मिडल वाला काम होगा समझ रहो यहां पर क्या हो रहा है एक तरफ आपका उपर से आइमें नीचे से उपर जा रहा है दूसरे तरफ उपर से नीचे आ रह सेASE और जिसको कुर्ण करती हो रहता अपका target face यहाँ पर देख भी सब्सक्राइब किसको हिने क्लिक कि ठी ठीख है cousins को इनर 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 और यहां पर आपका करेंट डिफरेंट आ जाएगा तो यह था किसा आपका एवेंट आप प्रोफागेशन विद कैप्चरिंग फेस टागेट फेस और आपका यह था क्या बबलिंग फेस तो आई होप आपको पता चलाओगा इसको अगर रोखना भी हो तो ह आप में स्टॉप प्रोफागेट करना है त्रू लिग देते हो तो आपका कैप्चरिंग फेस बाइडिफॉल्ट फाल्स बॉब्लिंग फेस में रहता है ठीक है अल्राइट अब लैट सी इवेंट डेलिगेशन अब कहीं न कहीं आपके मन में आ रहा हो कि क्या ही उखाड ल आपको यहां पर आके मैं पेस्ट कर रहा हूं सो और इसके बाद आप प्रोजेक्त आने वालवाम मज आ आजाएगा वाहां मैं आपसे पूछंगा देखो विच प्रोग्रामिंग लैंगुज इस उलाकी में इसे मुझे ने मूझे बद फिर मेंने पर आपको तुम्हां पर क्लिक जावस्क्रिट पर बूम गाई सी योर फेवरेट प्रोग्रामिंग लेंगोजिस जावाइस्क्रिप्ट अब थोड़ी देर के लिए अपने माइंड को एकदम काम कीजिए एक लंबी सास लीजिए और मुझे बस इतना बताओ कि मैंने जब इस पर क्लिक किया मुझे वो क्लिक करेगा यह लाइन तो हर जगे से मैं खाली इस पर हम वह यादे आपको इस तिरके से डॉलर कलिब्रेस करेंट एलिमेंट डॉट टार्गेट डॉट इनर टेक्स्ट इनर जो भी आप आपके मन में कुछ इस तिरके से आ रहा होगा अगर यह आ रहा है एंड अगर सिफ चार डेटा है देन इस फाइन नो प्रावलम बट अगर चार से ज्यादा चार क्या चलो दस से ज्यादा हो गया तब भी क्या भी यह कर पाओगे अब खुछ सोचो जरा दस के लिए हालत खराब हो जाएगी यह इवन चार के लिए भी क्यों करना अब भी मैंने जो आपको फ क्लिक करोगे अब उसका डेटा यह चूट की में गेट कर सकते अगर सिर्फ आप एक ही फंक्षन लिखोगे तो यह आ तो आपको चार बार लिखना पड़ेगा स्म पीस अफ फंक्शनलिटी चारों को आपको ऐलिमेंट का आपको रेफ्रेंस डॉकुमेंट डॉकुमेंट ड element by ID add event listener में क्लिक खत्म आपका अब दुनिया भर का जितना भी बॉक्स उस पर क्लिक करो आपका यह अपडेट हो जाए तो वह जो concept है वह आपका कहला था काई event delegation तो event delegation कोई फंडा या कुछ ऐसा वह नहीं है कह सकते कि exactly उसका कोई code नहीं है यह एक concept है जहां पर अगर multiple boxes है अगर आप किसी पर भी अगर आप क्लिक करो उसका डेटा अगर आपको चाहिए देन multiple boxes पर event add करने से better क्यों ना हम सिर्फ एक ही event उसकी parent को add कर दे हमारा काम हो जाएगा समझे यहीं event delegation का main funda है जहां पर हमें तो यह मालूम है कि अगर parent के अंदर child होंगे अगर child पर हमने कोई event नहीं दी है लेकिन parent पर दी है अगर हम child को click करते तो वह parent वाले event को call कर देता है समझर में क्या कहना चाह रहा हूं यही तो logic है यहां पर देखो अब आपको पता चल जाएगा I hope आपको idea आ गया logic आ चुका है कहां गया तो सबसे पहले आप यह पढ़ लीजिए event delegation यह कैसा concept है जावस्क्रिप्ट में जहां पर instead of attaching event listener to individual element you attach a single event listener to a common ancestor of those element बच्च अगर 100 बच्चे है किसी के तो हर एक बच्चो को एक एक event देने सचा उनका जो parent है उसको आप एक event दे दीजिए आपका काम हो जाएगा यहां पर कुछ बबताने के खुशिस कर रहा है this is particularly useful when you have large number of similar elements and want to reduce the number of event listeners improve performance and simplify your code ठीक है यहां पर एक और चीज भी example यही same scenario दिया हुआ है कि let's say you have an on order list with multiple list item and you want to handle click events on each item अब आपको हर एक list पे एक event fire करना है ठीक है तो उस case में क्या वो बताया जा रहा है instead of adding a separate event listener to each list element you can use event delegation तो यहां पर आपको चार बार event add करने से better up event delegation use कर लो कि आप एक ही बार event यूश करो आपका काम हो जाए तो कैसी होता मैं बताता हूं एक चीज़ देखना here we have देखो यह जो एलाई है यह किसके अंदर है यह यूएल के अंदर है यह तो आप मानते हो कि हमारा यह जो यूए बैसेकली एलाई है वह है क्या हमारा child of which element and our UL element and हमने थुछी देर यह पहले पड़ा है कि अगर मैं parent को कुछ भी event दे दू एन उसकी children अगर उसको click करते है अगर मैं children पर click करता हूं तो यह क्या करता है it travels from down to up है इस पर जब मैंने क्लिक की तो देख रहा है कि इसका parent कौन है यह कौन है यूएल क्या यूएल पर को इवेंट है अरे हाँ यूएल पर इवेंट है चलो उसको fire कर देते है वह fire हो गया तो अगर आप यूएल पैरेंट को event देते हो तो यह आपका काम करता है अब मैं आ कॉल करों that is get list details ठीक है सो एक से किन मैं बाहर कान लिख रहा हूं इस script के अंदर लिखना पड़ेगा सो कॉंस्ट get list details ठीक है इतना और यहां पर obviously we have a event and console.log we have a event.target we have a event.not try and then catch it's a target simple इतना सा ठीक है all right yeah perfect इतना मैंने की अब ध्यान से देखना अगर यहां पर चलता हूं हमारे ब्रावजर पर इसको मैं अगर मैंने react पर क्लिक किया तो देखो मुझे क्या आ रहा है मुझे क्या रहा है मुझे रियक्ट आ रहा है मुझे पूरा element आ रहा है कि किस एलिमेंट ने उसको खिन चलो ठीके में सफल पर गलिक कर तो मुझे आ रहा है मुझे पूरा स्थम आ वो माई गॉड जावस्क्रिप्ट अरे नेक्स्ट वो माई गॉड यह क्या हो गया मतलब यह देख रहे हो आपके यह किस तरीके से हो रहा है अभी इसी सेम फंडा को अगर मुझे चाहिए होता लेट से विएब इस एक एलाई है नेक्स्ट के लिए ग्लास आड कर देता हूं नेक्स बोलके ठीक है अभी इंडिविज्वेड अगर आप करते तो आप यही करते इसको आपने क्लास दी यहां पर मैं चलता हूं वी हाब डॉकुमेंट यह तो आप आईडी देते तो वी हाब इसको मैं क्लास आड कर देता हूं डॉट एडिवेंट लिस्टन और यहां पर जब भी कुछ को करेगा क्लिक तो मैं फंक्शन कॉल कर दूंगा जहां पर बस मुझे कुछ निकरना उसका एक इवेंट होगा यहां पर यहां पर यहां पर कंसोल डॉट लॉट इवेंट जो भी उसका टागेट है इस तरगेश से अगर मैं यह करता हूं इसको में हटा रहा हूं ठीक है जहां से देखना अब अगर मैं नेक्श पर क्लिक करूंगा तो मुझे यह दो-दो बार डेटा आगया है क्यो दो बार आया एक डेटा तो वह अपना खुद का डेटा पहला तो आपना इनर चला ही चला लेकिन साथे साथ जो सका पैरेंट में जब उसने ट्रेवल की अरे पैरेंट पे भी वहां पे भी सेम फंड है तो वह यह जो सेकेंड वाला जो आपको दिख रहे है इस यूप पैरेंट का डेटा ठीक है तो अब आप बताओ ना इंडिविजुल क को मुझे क्लास दे किस तरकी से लिखने की नेड नहीं है मेरे पास पावर है मैं एक बार लिखूंगा मेरा काम हो गया अब बस यह जो लिस्ट वैल्यू जो दिख रही है इस लिस्ट वैल्यू को मुझे क्या करना होगा मुझे उसकी डेटा यहां पे we have a document.getelementbyid.we have a inner text य तो आपका inner text कर देते है या in a text content लिख सकते हो या आप directly inner HTML भी लिख सकते थे बाइद वे सब्सक्राइब लेट सब्सक्राइब अब अगर मैं यहां पर चलता हो इसको रिफ्रेस्ट करता हूं जावस्क्रिप्ट इदेखो मुझे जावस्क्रिप्ट यह रियाक्ट यह देखो नेक्स्ट यह देखिए HTML and CSS this is the beauty कि अब आप डिरेक्ली पैरेंट पर क्लिक किजिए आ आप मालब इस तरह के से कितनी इजली आप डेटा गेट कर सकते हो एक होल न्यू पावर यहां पर खुल चुका है आप समझे यही वह सारी चीज़े है जहां पर अगर मैंने कहां इसको कहीं तो भी मैंने अगर आप देखोगे सो पॉट्फोलियो कार्ड कुछ पॉट टैप पर हम चलते हैं है ना फिल्टर वल पॉट्फोलियो जो भी है इस पर हम चलते हैं देखो यह अगर प्रिंट पर क्लिक करता हूं यह देखो समझे रहो यह कैसे हो रहा है गाइस यहां पर इवेंट डेलिगेशन का मारा उन्होंने हर इक प्रिंट पर इस्टेजी पर लोगो मारा होता है ठीक है पूट्फोलियो पर इस तरह किसी चेक आउट कर सकते हो ठीक है यह सो यह थे आपके गाइस इवेंट डेलिगेशन और बाइद वे इसको मैंने बहुत ऑसम तरीके से लिखा था यहां पर तो वह मैं यहां पर जस्ट आइड कर देता हूं कि थोड़ा सा म माजब मैं आपको दिलाता हूं यहां पर दियान से देखिए यह वी हब प्रोजेक्ट कॉपी कर रहा हूं यहां पर में चल रहा हूं यह देख लो जी अब यहां पर आप बताईए थुह दिर पहले जो चार्त अब बताओ मुझे ऐलिमेंट 36 पर क्लिक करना मुझे उसका ड प्रोडिक टेवल का तो इफ यू नो कोई ओसम एप आई जो प्रोडिक टेवल का डेटा मुझे दे दे लेट में नो इन दी कमेंट सेक्शन आगे इसी पार तुमें आपको पता चलेगा वाट इज अपी आई वाट इस अन एपी आई एपाई की मतलब से कैसे हम वह वेदर एप्लिकेशन बहुत सारी चीजे जोक्स बगेरा मैं सब बना के आपको बताऊंगा बट मुझे इसका एक दो मिले थे बट थोड़े मुझे लगा आप लोगो को अभी में बताऊंगो थोड़ा मुश्किल चला जाएगा वह इवेन मुझे एक्स्प्रेंट करने में मुश् है ना है मेंने एक मेरेन्ट पारगेट रगे दिए तो अब कल की दिन कोई भी क्लिक करते हैं इस इसमें जो करेंड टागेट से अच्छा मुझे किसने कॉल किया वाई तुने कॉल किया ठीक है बता जरा अपना डेटा आईडी दे जरा खवल लेता हूं तो इसने फिर इसका डेटा दिखा दी तो वो कुछ इस तरीके से काम चल रहा है यह एक लॉजिक है यह कॉंसेट जो आ बता हूं तो यह 41 कैसे यह data dynamically update कैसे हो रहा है बट इन रियालीटी तो कुछ ही नहीं यहां तो यहां तो बस एक पैरेंट को event दिया event.target सारा डेटा आ गिया तो यह concept जावस्क्रेट मैं से बहुत सारे concept पर जो आपको समझना जरूरी है and by the way I hope आपको समझ भी चुका है ले अरे मैं नाम ही बूल गया उसका कोई नहीं में यहां डिस्क्रिप्शन में जादूंगा मुझे आइडिया है मैंने वह मैंने बहुत react next जावस्क्रेट सबकी तरब से बना के भी वीडियो अपलोड कर चुका हूं मैं and हां guys let me know in the comment section अगर आप इस पार तक आप भी भी के एटलिस आप लॉजिक देख सकते हूं कि कैसे हमने बनाया था ठीक है यस मुझे याद आगे उसको हम एकोडियन बोलते है ठीक है तो एकोडियन में क्या होता है कि आगे मैं कोड़ पैन पे चलता हूं या आइधिंक यह वाला सही रहेगा ध्यान से देखना यहां पर यह पार्ट है वह पोर्टफोलिय टैप बनाना एकोडियन बनाना स्लाइडर बनाना यह सारी चीज अगर आप बनाना सिख जाते हो तो आप बोल सकते हूं कि मुझे जावस्क्रिप्ट आता है आप यहां पर बहुत क्लियली देख सकते हूं वही जो अभी हमें बनाना है मैं मैंने में बॉडी करके नाम दी हुई है तो फिलाल अभी इसको मैं हटा रहा हूं या सिख सबसे पहले देखो मुझे ऑबियसली जब भी हम फॉर्स टैम पेज लोड करते मुझे फंक्शन को कॉल करना है तो मैंने फंक्शन को कॉल किया डैट इस इनिसलाइज प्रियोडिक टेबल एंड मैं यहां पर उसको अप्रियेट कर रहा हूं ठीक है तो जब मैं सबसे पहले क्रियेट करूंगा तो मुझे जो हमारा में सेक्शन है में बॉडी रिमेंबर मैंने आपसे क्या कहा था यहां पर बस एक फंडा यही है कि मुझे एक में पैरेंट इसका लगेगा इसका में पैरेंट मिल गया उस पर एक इवेंट आड कर दूंगा बाइड बच्चे अपने आप उसको गेट कर लेंगे तो वह में पैरेंट है वही है आपका में बॉडी मुझे उसका यहां पर रेफरेंस लगेगा सो कॉंस्ट में बॉडी विल इकॉल टू वी है बडॉकुमेंट डॉट वी है वाक्वेरी सेलेक्ट और इस टाक्लास या इस अ क्लास ठीके यह मेरा काम होगी है चलो ठीके अब मुझी क्या करने वह पचास प्रोडिक्ट टेबल बनाने आप ओसम तो अब आप सोचो की इस प्रोडिक्ट पर काम कर रहे थे कैसे यूजर कुछ भी लिगता है टूडू लिगता जैसे अपल अंटर करता तो मुझे एपल आ रहा उस apple को वहां तक पाने के लिए basically वहां पे दिखाने के लिए हमने क्या की थी हमने element create किया विस element में हमने class add की उस class basically फिर उस element में dot inner text dot inner HTML गोल के वो data हमने वहां प्रोसेस था वो तो यहां पे पर भी से मुझे अब वही सेम प्रोसेस मुझे अब एक नहीं मुझे पाचास बार चलाना है पाचास बार ठीक है तो लेट्स को विद फॉल लूप लेट आई इस इकल टू जीरो यह लेट्स गो आई इस इकल टू बानना आई इस लेस देन और एकोल टू 50 आई प्लस प्लस सेम चीज मुझे पाचास बार चलाना यह तो आपको पता चल गया अब मुझे सबसे पहले एक डिप बना रहा है सो कॉंस्ट यहां पे मैंने नाम क्या दिया हुआ इसका या इस अलिमेंटी दिया हुआ यह जो आपका अलिमेंट है element.innerText will be igual to आप यह i burayairez पर आड कर सकती हो और यह आपका जो मेरी है डॉट एपेंड है अधे बारी हूं करते हो खेंञ देखरो कितिना प्यारा एंड ऌसम लग रहे हैं पूरा से लेकिए यहां तक पचास तक आइग आगी अब अगर में किसी पर भी क्लिक करूं ठिक है में एक काम जल्द सी दिखाता हो इसका short form कि अब मैरा यह जो में बॉडी है even डेली के इसन मुझे अइड करना है कि जो मेरा मेरा में बॉडी है अगर कोई भी में बॉडी डॉट एड इवेंट लिस्टनर पे करता है क्लिक है तो मैं एक फंक्शन कॉल करना चाहता हूं जहां पर मुझे यह पाता चलेगा अलट है ना इवेंट डॉट टार्गेट इस इट ठीक है तो मैं इस पर गया अब लेट से में 10 पर क्लिक कर रहा हूं ओमाय गौट यह दो ऑबजेक्ट मंनला कॉल तो हुआ ना वह देखिए न दो मुझे डेटा नहीं आरहा है बत एटलीस्ट अगर मैं किसी पर प्लिक करता हूं तो कहीं न कहीं ऑबजेक्ट एं इस तरह के से मुझे डेटा अरह तो यहां पे इसके पीछे का क्या आपको बताता हूं हमने वो टार्गेट किया जब हमने टार्गेट की ना तो मुझे वो एक डीब दे रहा था बट मुझे उसकी वैल्यू चाहिए सब्सक्राइब कर दीजिए अब मैं इसको फिर से रिफ्रेस्ट कर रहा हूं अब आप देखो आपका काम हो गया सब्सक्राइब कैसे लागा यह है ना कितना ज्यादा ऑसम की मतलब इतने सारे लिस्ट है मेरे पास यूजर ने किस लिस्ट को क्लिक की उसका अगर मुझे डेट चाहिए रहेगा तो जस्ट एक इवेंट उसके पैरेंट को दो जस्ट बिकॉस अब डैट इवेंट प्रोफागेशन के अंदर भी जो बाइडिफॉल्ट एक भीएबर है बबलिंग वाला जस्ट ट्रैबल किया उसने उपर पैरेंट में क्लिक देखी अच्छा बच्छा का टार्गेट तो तो ही है जस्ट आया एंड इतना जो कॉंपलेक्स जो एक प्रॉब्लम हमें फेज हो रहा था अब कितनी एजिली हमने टार्गेट कैपल आइमें क्या बोल सकते उसको एचिव कर लिया राइट तो यह जो मैंने 123 के गाई से तो आपको लग रहा होगा लेकिन वह आ fonctionne बताता हूं आख वाप आपको यतना पता चल गया इसको मैं आटा रहा हूँ वाल मैंने आता है नंसचिट अपर बनाने से बेटर उस तरीके के उस فंक्षन में में तीन आर्गुमेंट बास डीड संतिर ये टो ये तो हाड अड़ और आइज तो इसलिए इसलिए आपको यहां पर LM and then 1 दिख रहा है क्यों LM and then 1 LM and then IQ value 2 इसलिए मैंना भी थोई दिर पहले पुरा आई करके दिखा है कि में तो वह ही है एक बार वह पता चलिए है तो फिर नॉर्मल है and then element का full नाम है तो element and then यह 6 तो यह है आपका actual काम इस तरी के से ठीक है अब यह आपने कॉल की अब यह जो function इसको मुझे create करना है यह जो function है इसको क्या करना है guys I need to create this product table element over here so yeah so it's a const predictable and मैंने इसको नाम दिया हुआ है that is symbol atomic number and then name symbol atomic number and then name अब तो guys same होई है न आपको एक deep create करना होगा simple जो मैंने थुछ दिर पहले करके बता है था अब बस एक चीज है कि यहां पर आपको style करना है तो वह style करने के लिए element dot class list dot add एक second हम directly ऐसे नहीं कर सकते या ऐसे ही कर सकते है देखा even मुझे भी confusion होता है and just आपको समझने है कि हम ऐसे कर सकते elements या its element and then थोई देर पहले जो मैंने इनर एस्टेमल या इनर टेक्स जो भी आप सिंबल एड़ कर दो यहां पर इतना मेरा काम हो गया अब अगर मैं यहां पर चलता हूं इसको रिफ्रेस करता हूं तो आप देख सकते हूं कि मुझे यहां पर कुछ भी नहीं दिख रहा है उसकी पीछे का रीजन है कि दो आपन यहां पर main body को इस तरी किसे भी पास कर सकता था और काम नहीं है वो तो वाट आप इसको जो है हमारा जो element इसको में रिटन कर दूँगा जब भी आप किसी function को call करते हो आपको उसको रिटन करना बहुत जरूरी है no matter what तो element रिटन हो चुका है तो बस अब मुझे वही करना है we have a main body so we have a main body.append and यहां पर आपको उसको element को append कर देना है this is it अब अगर यहां चलता हो and refresh करता हो see यह तो थे जो अब अभी इस में कहाने कि अब मैं इस पर क्लिक करूंगा LM1 सिप मुझे वही एक LM1 आएगा LM2 आएगा खली इस तरीके से मुझे उसका यह atomic number यह वो सब नही वाला क्योंकि मैंने वो कुछ किया भी नहीं है तो उसके लिए पता में क्या करूंगा यह जो पार्ट है इसको मैं हटा रहा हूं और यहां यहां पर मैं एक function चलाओंगा और उसका नाम मैं देने वाला है handle element click या this is it and by the way मैंने notice की कि यह जो एक पार्ट है ठीक है हमारा यह जो में वाला जो पार्ट था यहां पर रिटन करने से पहले मैं दो चीज एक्स्राइड कर रहा हूं तो मैं यहां पर दो attribute add कर रहा हूं जिसमें से यह हमने पता है HTML में आपको बताया है कि अगर आप data करके कुछ भी लिगते तो उसको हम get कर सकते बाद में JavaScript में यह JavaScript में एक power है कि कोई भी अगर आप data से attribute start होता है उसको उसके साथ हम खेल सकते हैं ठीक है So we have this set attribute and then set attribute एक में यह एड कर रहा हूं दूसरे में यह एड कर रहा हूं जो की value उसमें यह होने वाली है Attribute का नाम and then value यह होने वाली है मैं बता आता हूं inspect console के निट निया body this is our part देखो देखा आपने data atomic number equal to 1 data element name equal to element 1 मतलब dynamically ही हमने यह attribute भी add कर दी value pass कर दी अब जब मैं alert करूंगा तो just मैं यह check करूंगा क्या उसमें यह attribute present है अगर है तो यह value अब दिखा देना उसका atomic number बोलके क्या उसमें यह element name present है अगर है ठीक है तो फिर element का नाम भी दिखा देना हो गया ना काम जो main event delegation था वो तो हम कर चुके अब यह जो है यह तो आपका normal javascript आपको logic लगाना है कि मैं कैसे कर सकता है event delegation का काम यही था click करने पर यह sorry click करने पर यह वाला data दिखाना बस ही 1122 के बदले अब आपको वह one and then वह उसका element one उस तरह किसी दिखाना है ठीक है तो यह मेरा हो गया एंड तो एक काम करता हूं फिर वो जो मेरा पार्ट उसको तो मैं copy कर लेता हूं है ना कोई नॉर्मल ही है देखो handle event click तो जहां पर मैं थुछ दिर पहले खाली उस data का जो content वो दिखा था आप मैंने क्या बोला एक तो किसने click की वो data मुझे मिल गया target में simple अब मैं जस्ट चेक कर रहा हूं क्या जिसने भी click की उसके अंदर element करके कोई class present है या नहीं and if you remember हमने यहां पर करके वो element करके class add की हुई है अगर वो element नहीं कोई और click कर रहा है तो यह मत चलाना फिर देखो कितनी easily target.get attribute याद है मैंने क्या कहा था अगर आप कुछ इस्थरगे से करते हो तो एक तो आप set attribute से attribute अगर उसको आपको चाहिए आप get attribute उसका सकते हो so we have a set attribute we have a get attribute and then इस तरहे से आपको जस्थ एट्रिवूट का नाम पास करना है तो यह जो आपने किया तो आपको यहां पर क्या मिला होगा आपको यहां पर one मिला होगा अगर किसी ने फर्स वाली को क्लिक होगी यहां पर उसका पुरा नाम मिलिया होगा and खाली alert में तो simple atomic number में यह atomic number एक new line दे दी हमने हमने औरेडी पढ़ा यह escape characters you know and then element name में element name खत्म हो गया मेरा का अब अगर में refresh करता हूँ and बोंगा let's see and yeah this is it so यह था आपका event propagation जहां हमने capturing face bubbling face target face and the concept of event delegation का useful मैंने आपको दिखाए कि यह कितना ज्यादा useful है I hope आपको पता चलाओगा and remember जो हमने to-do list की थी उसमें भी मैंने बता था कि event delegation ही हम use कर रहे जब हो हमें delete करना था तो मैंने इंडिविजूल पर ना करके parent वाले बटन पर delete event फायर की हुई थी ठीक है तो यही है आपका event delegation let me know in the comment section guys आपको कैसा लगा at least अभी तक अगर आप खाली देखी रहे आरे इसको आप में तो में को जो चाहिए में देखूंगा में निकल लूँगा यह निकल लूँगी ऐसा मत रखे ना इतनी मैनत करके बना एक like comment अगर आपको अच्छा लग रहा यार सही आपने बहुत अच्छा समझाया अच्छा लगा यार मतलब कुछी आप लिख सकते हो को जाना जो कि था आपका event delegation and हमें यह पाता चला oh my god यह तो बहुत ही ज्यादा ओसम था यही था सबसे ज्यादा important right so guys अब हमें देखना है हमारा higher order function then we'll go with callback function and then यह जो आपको दिखाई दे रहा है इस वन यह जो है यह हम बाद में पढ़ेंगे आप्टर लाइक एसिंग कवेट जो हो जाएगा उसके बाद हम पढ़ेंगे लिकिन हाँ उसके बाद फिर हम callback फैच प्रामिसे से सिंग अवे टेंदन इवेंट बेसिकली इवेंट हैं बेसिकली इवेंट एंडलिंग इन जा आप तो में एडल्ड हो गया जब हम 18-20 साल को जाते तो पार आजाते इखना है तो काइंड आप यह पावर से आपके पास की callback help, fetch API, promises, async, covet, error handling and all तो बहुत ही ज्यादा मजा आने वाला है तो गाईस विताओट अने डिलेए लेट से स्टाट इस हायर ओर अडर फंक्शन आपको क्या करना है, we have this function ठीक है, advance के अंदर, we have a functions and then जब आप function को open करगे, we have two files, one is your index.html and the other one is your index.js तो यह जो index.js है आपको उसको open करना है, तो सबसे पहले हम जब open करते हैं, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, we have this first class functions, it's just a concept, again like that is your event delegation, जो की concept है, same उसी तरीकी से, कि first class function, again it's a concept, बट यह concept का क्या मतलब है, and is it like really that important, है न, तो मैं से बताता, आपको दिखिए, सिंपल सा याद अखना है, हाँ, जैसे मैंने आपको याद है, like array is like an object, array is like object, या even your string is like an object, and उसकी पीछे का क्या रीजन है, बोलने साब मैं न बता है कि हाँ, लेन प्रॉपर्टी होती है, इंडेक्स के अथोरा हम get, and यह सब बोसब कर सकते है, उसे तरीके से, कोई भी function को हम first class function कब कह सकते है, या इसके पीछे का reason क्या है कि concept क्यों बना, तो यहाँ पर आप ध्यान से देख लिजेगा, यह first class function, again यह just concept है, first class function ने just एक नाम दिया गया है, जहाँ पर अगर आप किसी भी function को एक value की तरह treat कर सकते हो, या किसी भी variable में उस function को as a value की तरह pass कर सकते हो, या उस function को आप as an argument पास कर सकते हो, अगर यह सब चीजे आप कर सकते हो, तो हम उसको first class function कहते है, इस ज़स्ट आप जहाँ पर अगर function को as a value की तरह treat कर, मतलब first class function है, अगर आप उस function को किसी variable में पास कर देते हो, या assign कर देते हो, then again it's a first class function, या किसी function को अगर आप किसी, जब आप को function कॉल करें उसमें as an argument के बदल, अगर आप एक और function पास कर देते हो, then again it's a first class function, तो यह एक concept है कि अगर यह चीज होता है, तो आप इसको first class function कह सकते हो, ठीक है, and यह आपको पता हो, यह भी कोई जरूरी नहीं है, but I mean, अगर आपको पता हो, तो ज़्यादा बैटर है, ठीक है, so, अब देख सकते हो, here we have a function called say hello, ठीक है, hello कह दीजिए, ऐसा हम बोल रहा है, and देख लिजिए, अब क्या कर रहा हूं, यह guys, हम यह already देख चुके है, by the way, जब हम function पढ़ रहे थे, अभी जो कुछ भी हम इसमें पढ़ने वाले, यह हम already पढ़ चुके, it just, होता है कि कभी कुछ चीज आप कर लेते हो, आपको idea ही नहीं होता है, क्यों आपने की, I mean आपको ज़स्ट यह था कि ठीक ही मुझे पैसे मिलेगा, मैं कर देता हूं, आपको बहुत basic लग रहा होता है, but behind the scene, दुनिया उसको कुछ अलग नजरिया से देखती है, तो अब यह वही होने वाल है, एक बात बता है, क्या आपने यह नहीं किया था, क्या हमने जब function expression पढ़ा था, मैंने क्या बता है था, function expression मतलब एक ऐसा function जिसको आप किसी variable को assign कर रहे है, हो गया आपका first class function, but यहाँ पे एक अलग नाम दिया हुआ है, तो हम वही कर रहे है, this is our function, जिसको मैंने एक variable में पास कर दी, अब obviously, अगर मुझे अब इस function को call करना है, then I will call this grid function, and I will pass that one extra parameter as an argument over here, and मेरा काम हो गया वो, तो यह जो चीज हम जो already कर चुके है, जो हम already हमारे part 1 functions में देख चुके, अब बस उसे को ही हमें वापस reframe करके, और in depth में समझना है, और यह देखना है, अच्छा हम तो यह as a function expression देख रहे हैं, बट इसको हम यह भी कह सकते है, क्योंकि वो उसके rules के अंदर आ जा रहा है, कि अब हाँ, यह as a function expression है, बट अब यह आपका एक first class function भी है, क्योंकि यह जो मेरा function है, उसको में एक variable में assign कर सकता हूँ, variable में assign कर सकता हूँ, तो यह आपका एक first class function है, simple, nothing fancy, nothing extra, कुछ भी नहीं है ऐसा इसमें, कि आपको वाओ जैसा लगे, अब आपको यह पता चलिए, अच्छा, इसको अम यह भी बोल सकते है, ठीक है, एंड इंटर्वी वाले आपसे इसे push link, आपको लगेगा अब अरे बापरे, क्या चीज़ था यह, आपको यह एक फंटा तो आपको पता चलिया, simple, एंड उसी तरी के से आप पास्ट अजन अर्गोमेंट, तो यहाँ पर जो कुछ भी हुआ अब उनका नाम ध्यान से देखना, वी हैब अब हायर ओर्डर फंक्शन, दन वी हैब अब कॉल बैक फंक्शन, यह एक ऐसा फंक्शन जो अपने अंदर अजन आर्गोमेंट किसी दूसरे फंक्शन को ले रहा है, तो वो आपका हायर ओर्डर फंक्शन कहलाता है, वहीं, यह कॉल बैक फंक्शन इस फंक्शन, पास्ट अजन आर्गोमेंट, तो अनदर फंक्शन, and is executed after the completion of a task, फंक्शन is a function passed as an argument to another function, simple सा example में यहाँ पर देता हूँ, तो आप यहाँ पर आप example देख सकते हूँ, ठीक है, वी आप वान फंक्शन, प्रोसेस, यूजर, इंपुट, बिसिकली हमें ग्रीट करना है इसे को, हलो विनोद, हलो राम, हेलो लक्समान, है न, हमें ग्रीट करना है, अब हम उसको कैसे फंक्शन की तरीके से कर सकते, देखिए, वी हाँ वान सिम्पल फंक्शन, फंक्शन, फंक्शन का नाम, यह आपके दो पैरामेटर, क्योंकि हम यह फंक्शन को डिकलेर कर रहे है, कलिबरेसे, कंसोल डॉट लॉट रिसीब इन पूट अधर नेम, यहाँ पर बस एक चीज़ दिफ्रेंस है, यह जो सेकेंड वाला जो आपका पैरामेटर है, यह जो आपका पैरामेटर है, यह क्या है, यह आपका एक फंक्शन है, यह जो आपका पैरामेटर है, उस पर मैंने क्या पास कर दी, यह बीनोदवाली वैल्यू मैंने पास कर दी, बट जो मेरा सेकेंड आर्गुमेंट है, अगर आप ध्यान से देखोगे, तो यह जो मेरा सेकेंड आर्गुमेंट है, वो मैंने इसको पास की हुई है, और वो क्या है, वो एक फंक्शन है, ग्रीट यूजर क्या है, आप यहाँ पर देख सकते हो, तो मैंने एक फंक्शन को, एक दूसरे फंक्शन में, अजन आर्गुमेंट पास कर दी, तो अब मेरा यह जो प्रोसेस यूजर इंपूट है, जो की एक फंक्शन को अजन आर्गुमेंट एक्सेप्ट कर रहा है, तो यह मेरा कहलाएगा, हाईर ओर्डर फंक्शन, एक ऐसा फंक्शन, जिसको आप किसी दूसरे फंक्शन में, अजन आर्गुमेंट पास कर रहे हो, तो वो जो आर्गुमेंट या वो जो फंक्शन जो आपको अजन आर्गुमेंट पास की है, वो आपका कहलाता है, आप कॉल बैक फंक्शन, यही है आपका हाईर ओर्डर फंक्शन, यही है आपका कॉल बैक फंक्शन, simple right तो यह एक ऐसा function है जो दूसरे function को as an argument ले रहा है it means यह आपका एक higher order function है वहीं यह एक ऐसा function है great user जो कि as an argument किसी और function में पास हो रहा है तो यह आपका कहलाता है callback function simple यही है higher order function callback function अब इसका use case फिर से यहाँ पे देख लिजे तो again back to our normal basically यह वाले code में यहां तक तो कोई problem नहीं था like यह आपको यह इस तरकी से received input and यह नाम भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा but यह जो great user function था उसको मैंने अब देखो क्या हो रहा है एक बार यह function में यह particular line run हो जाता है उसके बाद मैं यह वाला जो function है basically हमारा यह वाला जो function है इसको मैं call कर रहा हूँ and जब मैं उसको call कर रहा हूँ मैं तब एक और value उसमें pass कर रहा हूँ basically एक और argument पास कर रहा हूँ जो की होगा यह name attribute ठीक है जब मैंने उसको पास की तो यह जो great function है मैंने यहाँ पे define किया हुआ हुआ and वो जो parameter मैंने गेट की hello name so it's like पहले तो received input आएगा मुझे उसके बाद यह hello name मुझे आ जाएगा तो मैं यहाँ पे चलता हूँ इसको run करता हूँ इसको पहले clean करके फिर run करता हूँ तो देखो received input बिनोद पहले यह आया उसके बाद यह जो great user था एक काम करता आप लोगों को confusion ना हो इसको भी मैं great user कर देता हूँ तो यह जो function उसको मैंने call की and यहाँ पे मैंने उसको define कर रखा है तो उसके बाद मुझे hello and then जो name था आपका क्या है बिनोद तो hello बिनोद मुझे आ गया तो यह है guys आपका higher order function यह है आपका callback function callback हमने उससर में भी पढ़ा था even if you remember जब हम add event listener कर रहे थे अब थूई दिर पहले जब हम हर बार add event listener कर रहे थे हम क्या कर रहे थे कोई भी document की मदद से हम इस तरके से कोई भी एक value हम get कर रहे थे dot add event listener and if you remember if you remember हर बार में यह बोलता था we need to write one event and then we have a callback function so this is your callback function जहां पे कुछ काम हो जाने के बाद फिर यह function चलेगा this is your call me back call me back अगर आप बीजी ओ कोई आपको phone करता है आप क्या बोलते हो यह मुझे पांच मिनेट बाद काल करना तो आप callback function मतलब कुछ टास हो जाता है उसके बाद आप उसको call कर रहे हो this is your callback function यहां पे भी वो ही है जब तक कोई बंदा इस particular जो भी element उस पे click नहीं करता तब तक यह जो callback वाला function है वो नहीं चलता so यह मतलब हम आपको आपको callback function ही बोलना है जबकि in reality अगर आप देखो गे तो यह तो हम करते आ रहे थे इसमें ऐसा कुछ वाव नहीं था बट अब हम जाके यह पता चलता है अरे यार इसमें जो process user input है यह तो आपका एक higher order function निकला right higher order function मतलब जो दूसरे function को भी argument की तरह पास कर रहे है मतलब higher, higher level में ना उस तरह के से बता रहा हूं कि आप इस analogy के साथ जा सकते हो and then greet user तो आपको यह callback function है की ठीक है पहले यह function चलेगा उसके बाद जब इसका मन हो तब जाके उसके बाद यह function चलेगा किसी के कहने के बाद या किसी का काम हो जाने के बाद यह function चलेगा in our case पहले यह console हो रहा है उसके बाद ही जाके यह होने वाला है समझ रहो so higher order function your callback function alright now let's do one interview or challenge with this मैंने कहा था न कि यह बहुत easy है it just अब हमें idea आ गया कि इसको हमें किस तरीके से देखना है so यहाँ guys आप देख सकते कि हम हमारी interview questions पर आचुक है जहां पर write a program to perform a mathematical operations using a callback function and two variables in javascript okay so instruction दी है to define a higher order function called math operations that takes three parameters x y and then operations okay implement two callback functions एक होगा आपका add दूसरा होगा का आपका I mean subtraction and then we have use the math operation functions to perform addition and subtraction operations on two variables a and b display the results ठीक है okay so ध्यान से देखे हमें एक higher order function create करना जिसका नाम होगा math operation ठीक है so this is your higher order function जिसके अंदर तीन परामिटर होगे दो आप जब function call करते हो तो वो आपके अर्गुमेंट कह लाता है by the way so it should be your argument ठीक है it should be your arguments all right so it's your x, y, x, y, and then your operations operations operation कर देते ठीक है yeah this is it so इसको मैं console.log ठीक है तो ये मेरा एक higher order function है जहाँ पर मैं तीन आगुमेंट पास करहा हूँ that is one is your x, y and then operation अब मुझे इसके मतद से क्या करना है मुझे two callback functions create करने है that is your add and then subtract ठीक है and साथी साथ मुझे इस math operation में ये जो use the math operation function to perform addition and then subtraction operations on two variables a and b ठीक है तो actual में ये क्या औरा मैं आपको बदाता हूँ we need to like ये जो math operations है इसको में create करना पड़ेगा भी ठीक है obviously मैंने यहाँ पर कितने argument पास कर रहा है तीन ठीक है तो अगर मैंने वहाँ पर तीन किये है तो मुझे यहाँ पर a, b आपको ये operations यहाँ पर भी पास करने पड़ेंगे and by the way यहाँ पर हम operations नहीं लिखेंगे let's say मुझे add करना है मुझे mathematical operation करना है यहाँ पर मुझे add करना है and this is our expression ठीक है तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा return यह जो भी मेरा operation होगा and then मैं वो a, b को पास कर रहा हूँ this is it so now मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पर यह जो add है this is my callback function twist so const add आपने निस होचा होगा अच्छा ऐसा भी हो रहा है देखो and यहाँ पर अब मैं क्या कर रहा हूँ वो दो argument a, b return a plus b yeah this is it see हो गया मेरा का तो अब आप यहाँ पर बहुत अच्छे से देख सकते हो मैंने सबसे पहले एक function create की जिसके अंदर में तीन आर्गोमेंट पास करूँ जिसमें से दो तो नॉर्मल वेरेवल है बढ़ तीसरा वाब जो वेरेवल है या तीसरा जो आर्गोमेंट है वो मेरा एक function था simple मैंने क्या कि इस math operation में मैंने वो तीन argument को as an parameter accept की मैंने रेटन क्या कर दिया कि उस function को ही मैंने like वो जो function मैंने पास की थी अब मैं वहाँ पर उसको call कर रहा हूँ जो दो value मुझे मिल रही थी उसको मैंने again as an argument उस operation के अंदर उसको pass कर दिया तो अब ये जो operation है अब इध्यान से देखने ये जो operation वाला जो function है वो क्या है वो मेरा एक add function है ठीक है जिसको already मैं यहाँ पर define कर रहा हूँ तो जब भी कोई इस function को call करेगा वो directly ये वाला जो function है इसको call कर देगा and operation वाले function को call करना मतलब indirectly मैं अब ये जो मेरा add function है इसको मैं call कर रहा हूँ and then जब मैं add function को call कर रहा हूँ तो a,b जो है मैंने यहाँ पर pass कर ली I mean यहाँ पर pass करी and यहाँ पर उसको get करी and यहाँ पर return a plus b कर दिया अब यह जो data है वो यहाँ पर इसको मिल रहा होगा and वही मुझे console.log में जो भी उसका result है मुझे मिलेगा so now the thing here is कि इसको करने के बहुत सारे तरीके है same is result को पाने का but हम यहाँ क्या पर रहे higher order function and also a callback function so higher order function इसमें से कौन सा function आपका higher order function है please मुझे बताईए I hope आप समझ गई this is your math operation is your higher order function because it takes another function as an argument and वही यह जो add वाला जो function है यह अब आपका एक callback function है क्योंकि यह किसी और function में as an argument pass हो रहा है या add हो रहा है ठीक है yeah this is it अब अगर इसको मैं रन करता हूँ then मुझे क्या मिलेगा by the way मैं यहाँ पर x, y भी पास नहीं कर सकता मुझे तो actual में value पास करनी होगी यहाँ पर I know आप में से बहुसा भी लोग पहले ही figure out कर चुके होंगे but यह see it's a 10 what about let's say 5 and then 15 तो आना चाहिए 20 तो 20 आगया तो कितनी easily मैंने एक ऐसा function create की जिसकी मतलब से आप में बहुत इजली चीज़े कर सकता हूँ वहाँ पर दो callback की बात हुई थी 5,15 and यहाँ पर आप में sub कर देता हूँ so now again this sub is your callback function const sub and yeah this is it and double double क्या कर रहा है ठीक है so we need to return and this time b-a कर देंगे ठीक है b-a तो same उसी तरीके से आप division and then multiplication भी कर सकते हो and yeah so अब मैं चलता हूँ तो मुझे एक ये वाला and then दूसरा ये वाला function दोनों का और पूट आएगा so math operations is not defined क्यों भाई defined तो है इसको में पर clean करता हूँ don't worry control and save करो and फिर से run करो return b-a how is this possible sub sub return b oh sorry एक कॉमा भी तो मैंने पास ही नहीं किया यहां पर ठीक है so controller save करता हूँ यहां पर मैं चलता हूँ so it's इसका तो मुझे 10 आया 5-15 उसका मुझे 10 आया समझे रहो इसका 20 sorry and then इसका 10 तो इस तरीके से गाईस यह आपका math operation आपका कहलाएगा higher order function and उसी तरीके से यह जो add and then यह जो sub है यह आपके कहलाएंगे callback function simple all right guys so we are done with our higher order function and then callback function hope आपको पता चल गा होगा event propagation तो हम देखी चुके तो यह वाला जो part है इसको हम बाद में देखेंगे but now we will go with our callback function yeah sorry it's a callback hell हम already callback function पढ़ चुके है but वो callback function देखो नो कहीं ने कहीं callback callback are both same मतलब callback function के अंदर भी callback function उसके अंदर भी callback function उसके अंदर भी callback function वो आपका callback hell कहलाता है मतलब जब तक एक काम complete नी होता दूसा योत करना, दूसा नी होता तो तिसरा मत करना, थिसरा योता टो चौता करना runken, विचारा piece रहना जो सबसे नीचे है तो यही इनतेजार में आ रहे हैं मेरा तो सिब 1 minute का काम था मुझे थिन हम हो सकते उसकी उपर वाले दो तिन घंडे वाले थे मेरा बस एक निट का काम तो प्लीज मेरोच नहीं बाइब जब था कॉपर वालों कर काम नहीं होने वाला तो आपका आपका कॉल नहीं वो पा रहा है कितनों कि death हो गए तो वो सारा data हमें कहां से मिला था API के थूरू मिला था ना तो उस data को get कैसे कर सकते with the help of this fetch API then promises है कैसे हम callback help से bus सकते with the help of promises and promises भी थोड़ा सा मनलब थोड़ा सा difficult जाता बौतों को समझने के लिए तो उसको भी oversimplified करने के लिए विए आप एसिंग कवेट एंड एसिंग कवेट में फिर हम error handling नहीं कर सकते तो उसको टैकल करने के लिए उसको वेसिंग कोड में error handling करने के लिए we have a error handling in jest that is your try and then catch block तो इस तरह किसे यह सभी के सभी ने एक दूसरे के साथ जूड़े हुए कैसे यह इतना ही party is more than enough आपको एक जास्क्रिप्ट में थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत थो नहीं लाक एक average जास्क्रिप्ट डेवलपर बनाने के लिए ठीक है yeah so let's start it with our callback hell तो एक callback hell देखो यह also known as pyramid of doom refers to a situation ठीक है in a synchronous asynchronous by the way this is your asynchronous javascript programming जहां पे चीजे one by one अपने चलती रहती नहीं के एक की पीछे एक सब dependent हो where multiple nested callback आप देख सकते हैं where multiple nested callbacks are used to handle asynchronous operation this often results in a code that is difficult to read to understand and maintain due to its deeply nested structure यह कुछ highlighted point है जो आपको समझना है that is nested callback you know a handle करता है asynchronous operation को result जो ना जो भी जब हम nested callback लिखते तो उसका जो result होता है they are difficult in reading उसको read करना difficult होता है उसको समझना मुस्किल होता है और वह वैसे code को maintain करना भी मुस्किल होता है क्योंकि वह इतिनी nested एक के अंदर एक गुच चुके होते है तो वह situation को हम callback hell कहते कैसे मैं आपको बताता हूं एक simple से example में आपको देता हूं let's imagine एक student आया नया अपनी स्कूल में and teacher ना थोड़ी सी या थोड़ा साब कह सकते हो कहते हैं कि आज उसको पढ़ाने का मननी था तो teacher ने क्या दिमाख लगाया कि यार आज थोड़ा चलो मज़े ले लेते उसने बोला student को you know मैं just just for fun बोल रहा हूं है ऐसा कोई teacher करता नहीं कि after every let's say one minute आपको अपने बारे में एक लाइन आड करनी होगी लाइन बतानी होगी and total आपको 20 लाइन बताने पड़ेंगे तो कहने का मनलब कि after every one minute वो बंदा अपने बारे में एक चीज़े बताएगा then again after one minute फिर आप दूसरा चीज़ बताएगा तो कहीं न कहीं आप देख सकते हूं कि इसमें 20 minute का time waste होने वाला है and 20 minute के बाद जो सबसे last वाला line वो बोलने वाला था न वो तब तक वो नहीं बोलने वाला जब तक वो starting के 19 lines को नहीं बोल देता है क्योंकि 20 वा लाइन आएगा ही नहीं नहीं सकता क्योंकि वो जब तक वो का टाइम दूंगा बनर में अगर वान मिनिट ऐसे पोल दिया तो भई आपको एक मिनिट तक मुझे रूखना पड़ेगा आपको अल्री मालू में हम से टाइम अट देख चुग है राइट सो लेट्स को बिच से टाइम आउट से टाइम आउट में यह जो है यह आपका कॉल बैक फंचर क्यों क्योंकि यह फंक्सिन तभी चलता है जब यह जो पर्टिकुलर टाइम में वह कंप्लिट होता है जब तक यह समय कटता नहीं तब तक आप मिहां पर मज चलना एड़ेश्ट लिस्टनर अगें इट्स्क आ कॉल रहा हो ठीक है सो यहां पर भी तो देखो कि तो अगर से टाम फंक्शन के अंदर हम इस फंक्शन को एजन आर्गोमेंट पास कर रहे तो कैसे सब एक दूसरे के साथ अब कनेक्टेड है कि हां यार से टाम भी तो कॉल बैक फंक्शन है कि जब तक एक मिनिट नहीं चलेगा राइट सो कहीं नहीं पिर अब से टाम अरे फिर हाईर और फंक्शन तो नहीं है बट उतना मस्वोच ठीक है बट जो भी हो लेट से आप्टर वान मिनिट इस लाइक चं अंदर उसको मालूम है एक मिनिट में यह बोलेगा अब उसके एक मिनिट बात फिर सेट टाम आउंट है क्या हो गया था यहां पर हम चलते है ठीक उसके फिर एक सेक्ट एक सेकेंड बिसिकल एक मिनिट समझ लो कॉपी पेस्ट हाइब मैं मेरे नेम इस बहादूर क्योंकि ब भगवान प्लीज मुझे सबके सामने करके मेरा इंट्रो मत करवाना लेकिन क्या करें अब इंट्रोबर्ट वच्छी का ही ही बूरा हाल है लेकिन फिर अजीब लगता है ऐसे सबके सामने बोलना है तो मैं जस्ट 20 लाइन बोला थिक है माई नेम इस विनुद उसके एक मिनि function now this time I like to code was simple इतना मैं लिख देता हूं फिर उसके अंदर एक और callback function यहां पर Hi I live in Pune ठीक है फिर उसके अंदर एक और क्योंकि after every one minute उसको अपने बार में बोलते रहना है I was born in Pokhara Nepal ठीक है फिर उसके फिर एक minute बात I love to play football के लो या athletics एना फिर हम इसके एक और नीचे चलते आप बोल सकते हो I was a national player in athletics like मैं जस्टीद एक सेकंड कम जूम कर देता हूं या सी सो आप एक चीज़ देख रहूं यहां पर pyramid of doom कहा गया था तो कहीं ने कहीं अगर आप ध्यान से देखोगे so now here आप देख सकते हो कि we have one this line and here we have one word this line and here and boxes account को में यहां से से connect कर दू तो एक पिर आमेंड बन रहा है आप देख रहूं कि एख प्रामीन बन रहा है यह पूरा आपका एक पिरामिंड बन गिया है कंच वह पीरामिंड आपका इस स्तिर्की से बनता और यह आपका पिरामिन्ड अगर आप देखो कि तो किस तरीक यहां पर बन रहा है जहां पर यह इस तरीकी से आता जा रहा है एक कितना difficult हो गया लाइक अगर इसको में रन करूंगा ध्यान से देखना लाइक after every one second Hi my name is Vinod ये फिर ये फिर ये फिर ये जो है चलता जा रहा है चलता जा रहा है ये सही नहीं है तो ये जो problem होता है इसको callback hell बोलते है फिर ये तो मैंने बहुत easy एकदम होता है एकदम बच्चों वाला मैंने आपको समझा है कि हाँ ठीक है after every one second ये चीज हो रहा है ये तो easy भी लगा बट कहीं न कहीं आप देखके जो first time देखेगा वो confused हो जाएगा क्या हो रहा है ये इसका set time out का है ये मतलब कब चलेगा ये मतलब समझ जो this is your callback hell जहां पर एक callback function के अंदर आप दूसरे callback so वो इतने deeply nested हो जाते कि ना इंसान frustrated हो जाता कि क्या हो रहा है तो फिर भी कितना ही था यार ये तो एक दो तीन चार पांच छे साथ ताट सिब 8 second का था ये बेसिकली 8 callback भई हजारो 100 callback एक की नीचे को भी एकदम complex वाले algorithm वाले complex code तो तब क्या होगा सोचो ना सो इस तरीके का pyramid of doom जब ये बनता है देख सकते हो एक triangle बन चुका ही यहां पर आप कहीं न कहीं देखो गे तो its your triangle यह देखो नहीं यहां पर यह जो एक line देख रहा है यह line पढ़के कहीं न कहीं आपको थोड़ा बहुत idea आ चुका है that is यह एक placeholder एक second यह आपका एक placeholder की तरह behave कर रहा है it's like a placeholder जहां पे कुछ भी अगर asynchronous operation होता है अगर कुछ भी asynchronous operation होता है तो उसका जो result आएगा in future तो वो जो value है वो आपका यह promise जो है store करके अपने पास रखेगा simple तो promise is like a container promise it's like a variable जिसके पास फिलाल अभी तो कोई value नहीं है बट हाँ उसको यह जरूर मालूम है कि यह जो एक event अभी चल रहा है इसका नतीजा in coming days या future में जरूर आएगा तब वो वाला जो value या उसका जो result है वो मुझे अपने अंदर store करके रखना है this is your promises मैं आपको बताता हूँ इसके क spending stage then we have a settled stage to settle के अंदर भी आपके दो फेज़े सा जाते है one is your result another one is your rejected अब आपके मन में आ रहा हो गा भाई यह क्या चीज है and is settled मतलब क्या settled मतलब अगर कोई काम आपको दिया गया है जब वो काम complete हो गया basically उसका time duration अगर complete हो गया तो वो आपका settled stage अब result मतलब यह कि जो काम आपको दिया गया थे कि इतने समय में आपको करना है अगर आपने कर लिया मतलब resolve अगर आप नहीं कर पाया मतलब यह आपका हो गया rejected I know कैसे थोड़ा सा आपको confusing लग रहा हो but मैं clear कर देता आपका confusion दूद का दूद पानी का पानी में कर देता हूं ठीक है so I have my mobile with me मैं अभ अभाई कैसा है भाई मैं ठीक हूं सुनना तू दो दिन बाद पुने आने वाला एक कापकर्स जब तू पुना पहुच जाएगा एरपोर्ट ठीक सामको 6 बजे मुझे कॉल बैक करना हां अरे इसलिए कॉल बैक करना है क्योंकि फ्लाइट डिले हो सकता है या क्या पाता भौजे थोड़ा डिले हो जाए नो प्राइलम लेकिन मुझे थीक साम को श्योट इसलिए काल जरू कर देना ठीक है promise पक्का तूँ प्रोमिस कर रहा है कि तू मुझे काल करेगा 6 बजे दो दिन बाद साम को 6 बजे प्रोमिस कर कि तू मुझे कॉल करने वाला है ठीक है डन आपने देखा ना मैंने दोस्से बात की उसने मुझे एक प्रॉमिस किया कि दो दिन बाद ठीक सामको छे बजे वो मुझे कॉल करने वाला है दो दिन बाद ठीक सामको छे बजे क्या करेगा मुझे कॉल करेगा अब देखना अब ध्यान से देखिए यहां पर आई अब अब भी जस्ट क्या हुआ मैंने बंदे को कॉल की मैंने उसको किया कॉल ठीक है अब देखो कॉल करके क्या हुआ दो दिन का समय उसने मागा दो दिन को call की मैंने उसstए promise मागा उसने promise दी तो अब जब तक दो दिन बाद सामके 6 नहीं बच जाते मां मैं क्या करूंगा मैं जस्ट वेट कर सकता हूं उसका उस को मैं यह नहीं बर सकता कि हाँ इसने अपना प्रॉमिस पूरा किया या नहीं किया I am in a pending stage, मुझसे अगर कोई ये पूछे कल के दिन, भाई तेरा दोस्ता है कि नहीं साम को 6 बज़े मिलने, मैं बोलूगा अब ये घदा है कि तू, दो दिन बाद आने वाला है और वो तो अभी तक फ्यूचर है वो, कल आएगा, आज नहीं है वो, तो मुझसे तू कल साम के 6 बज़े के पात पूछना ». तब ही मैं बोल पाँगा वो, आया या नहीं या उसने मुझे कल किया या नहीं. तो जब तक वो इवन्ट बर नहीं हो जाता, तब तक मेरे पास कोई जवाबी नहीं है मैं जह बोलू कि रह, प्रोवा का में हां जैसे ही दो दिन बाद ठीक साम कुछ छे बज जाता है अगर मेरे मुवैल पर कॉल आया वो माइगाट छे बज का कॉल हाँ पहुझ गया ठीक है मैं आ रहा हूं दिस इस छे बाजा भाई ने कॉल की मतलब मेरा वो जो बिसिकली हमारा जो प्रॉमिस या उसने मुझे ज किया छे बज़े तक में वेट भी कि बस उसने मुझे कॉल नहीं किया तो इस रिजेक्टेड यही है आपका प्रॉमिस इन जावा स्क्रीप्ट प्रॉमिस का कामी है इस लाइक प्लेस होल्डर अब हमारे इस केस में वह पूरा दो दीन तक वेट कर रहा था है ना इस लाइक का प्लेस होल्डर ना किसी के बदले आप जस्ट वेट कर आप तो आई होप आपको पता चलिए इवें जब आम यहां कोई भी फॉर्म करेट करते हम उसमें प्लेस होल्डर एड कर देते मानलब जब तक एक सेंड यह आई थिंक यह बहुत इंपॉर्ट है तो यहां पर आप हम कोई भी वैल्यों लिखते हैं तो बाई डिफॉल्ड वो मुझे दिखाई देता है कहने का मतलब है कि प्लेस होल्डर का काम बस इतना है कि जैसे ही कोई यूजर यहां पर कुछ भी लिखेगा जैसे दा मोमिंट उसने टी लिखा ध्यान से देखना सर्च यो सिटी के साथ क्या होता है वो मैं गाँ सिसरे देखो वो जो प्लेस होल्डर हमने वहां पर रखा था चला गया वीचारे का काम बस इतना ही था कि कब कोई यूजर आ कि कुछ लिखे में चला जाम तो वो एक प्लेसिओंडर है इंपूट फिल में हम जो एक प्लेस simplify होल्डरा काम ही यह है कि जब तक कोई काम या user कुछ लिख नहीं देता है तब तक वहाँ पे रहता है तो I hope अब आपके जो doubt promises को लेके वो clear हो गया कि promise भी थो आपका एक placeholder है वो एक ऐसा container है या एक ऐसा variable है जो बस ये wait कर रहा है कि कब कोई task हतम हो या तो उसकी value true हो या तो false हो वो जो value जो भी होगा वो मैं अपने अंदर store कर लूँगा simple यही है आपका promise और जो मैं आपको example दी थी कि जब तक कोई task complete नहीं हो जाता है तब तक promise इसके अंदर value आएगा ही नहीं मतलब हमारे ये call वाले case में क्या वा था कि दो दिन तक इसको wait करना पड़ा और दो दिन के बाद अगर result हो जाता तो result वाली value को ये hold करता अगर नहीं होता तो reject वाली value इसके अंदर हम add कर देते तो ये कौन सी value है ये वो value है जो मुझे future में मिलने वाली है तो guys यही है आपका promises कि टास्क तो चल रहा है लेकिन अभी तक वो complete नहीं हुआ है future में जरूर complete होगा और जो भी उसका result होगा वो promises अपने पास समा के रखेगा बाकि सारे जगे पे where my name is equal to binod on the spot but promises में future में हमें data जरूर मिलेगा जो मैं इसमें store करके रखूंगा तो यही है आपका promise जब तक complete नहीं होगा आपको नहीं idea कि वो complete हुआ या नहीं हुआ resolved या fulfilled इधर rejected बस simple इतना ही है इसके उपर ना आप सोचना कुछ ना इसके नीचे कुछ सोचना आप ठीक है आप इसको आप यहां टैकल करते देखो बता भी रहा है ठीक एक simple term हाँ आप इसको read कर लिजेगा promise is like a placeholder for a result of an asynchronous operation और एक container for the future result एक container है for the future result जो भी future में result आएगा उसको hold करने के लिए simple और इसके 3 stages होते है your pending pending तो रहेगा ही रहेगा मैंने promise की थी मेरे दोसको दो दिन बात साम को 6 बज़े मुझे call करना अब मेरे पास कोई 4 भी तो नहीं है ना 2 दिन तक 2 दिन तक और साम जब तक 6 नहीं बसता मेरा pending stage है मैं कुछ कर भी नहीं सकता मैं यह नहीं बोल सकता कि उसने promise निवाया या नहीं मैं यह नहीं कह सकता है उसने promise तोड़ दिया क्योंकि वह event अभी तक हुआ ही नहीं है so it's a pending stage ठीक है then आपका अता fulfilled obvious यही होना था पहले pending एक बाद 6 बज़ गया तो या तो उसने call किया तो fulfilled अगर नहीं किया तो rejected खत्तम ही ही आपके तिन stages है ठीक है and by the way promise have built-in methods like promise case के पास नहीं built-in methods है like we have a then and then catch to handle the result of asynchronous operation obviously अपके मन में आगा चलो उपर से ता आपको बता चल गया but in reality future में जो data हमें या जो result मिलने वाला है उसको हम tackle कैसे करेंगे so for that we have a then and then catch inbuilt method of your promises simple तो अब हम promises कैसे create कर सकते हैं we can create a promises with the help of promise constructor and this involves creating a new instance of a promise एक से को में जोम तो कर सकता हो ना so we are creating a new instance of a promises I mean promise class which takes a function as an argument जो की function को as an argument ले रहा है कहीं न कहीं ये भी आपका higher order function this functions often refer to as a executor function तो जब भी आप promise करते हो तो उसको mostly हम क्या बोलते हैं एक executor function जो की future में जाके execute होगा and takes two parameters resolve and then reject resolve and reject ये जो दो parameter वो ये function लेता है you call resolve when the asynchronous obviously resolve कब होगा जब वो काम success हो जाता है अगर काम success नहीं वा मतलब reject it simple right so guys यहाप यहाप याप syntax देख सकते हो you can also create a promise by defining a function that returns a promise basically इसका main syntax ये आपका new keyword then promise उसके अंदर एक function basically callback function जिसमे आप देख सकते हो resolve and then reject ये दो आपने if you remember it takes two parameter this function often referred to as a executor function which takes two parameter resolve and then reject तो ये आपका एक executor function है जो कि दो parameter accept कर रहा है and that is your resolve and then reject resolve मतलब अगर वो successful होता है reject मतलब अगर वो successful नहीं होता है so this is your syntax so एक काम करता हूं में आप लोगों कोई करके बाता हो then हम हमारे project पे जाएंगे ठीक है सुध्यां से देखना so const प्याप promise लिख रहा हूं में simple सा प्याप and here we need to write the new and then promise constructor use करना है एक callback function आपको देना है and basically ये आप आपका एक executor function कहला है जिसके अंदर आपको दो पैरामेटर पास करनी है one is your resolve another one is your reject ठीक है yeah this is it अब अब भी जो मैंने बात भी ना obviously future में हमें कुछ तो भी data मिलेगा जो की मेरा ये जो promise PR मेरा एक promise है अब इसके अंदर ये data आने वाला है basically कोई भी promise हुआ होगा कुछ future में ही पता चलेगा ना उसने promise थोड़ा या नहीं या promise निवाया या नहीं वो data भी इसके अंदर जाने वाला है तो हम वही कुछ ना कुछ इसमें implement करनी की सोचते let's say set time out after two seconds हमने एक promise की कि भाई दो second के बाद तू मुझे hi I miss you ये मुझे बोले ठीक है obviously ठीक है यह हम करके देखते है so let's say after two seconds console.log hey I miss you ये भई मनलब दोस्त उनको अच्छा लगते है इसा बाते करना कि कभी-कभी acknowledge करना भी जरूरी है कि हम आपको मिस्स कर रहे है कुछ भी मनलब जरूरी है sometimes बताना जरूरी है बना कोई और लाइक उस मौगय का फाइदा उठा लेगा बस हो गया काम फिर बट या जो भी हो so इस तरह के से यह हुआ ठीक है अब यह जो PR है na obviously जब तक एक second एक काम करते है दो second कर देता हूँ जब तक दो second नहीं हो जाता मुझे नहीं idea कि क्या होने वाला है एक चीज यह तक ना कि हम यहाँ पर console.log कर सकते थे लेकिन हम करेंगे नहीं क्यों क्योंकि we have something called resolve and then reject जब भी आप promise create करते हो तो यह दो चीज है obviously आप जब promise कर रहे हो किसी को या तो आप fulfill करोगे कि उस promise को या तो नहीं करोगे उसके अलावा तो कुछ हो गाई नहीं ना तो जब आप promise create करते हो तो आपको यह जो function आपको pass करना ही पड़ेगा इस तरगी से मैंने लिख दिया resolve कि after 2000 milliseconds it's resolved मतलब yes मैं उनको यह बोलने वाला हूं इस तरगी से ठीक है वह इस PR के अंदर चला जाएगा ठीक है तो अब यह जो PR है वह उसको कैसे handle करेगा with the help of then अगर यह भी सेम आपका वही है guys callback function यहाँ पर आप simple कुछ भी basically यह जब आप call कर रहे हो तो यह जो भी return कर रहा वह अब मैं यहाँ पर get कर सकता हूं let's say response तो मैंने क्या बोल दिया यहाँ पर तो मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूं console.log वह जो response है अब मैं यहाँ पर उसको क्या कर रहा हूं basically so कर रहा हूं and in case dot then के बाद आता है आपका एक catch method जहाँ पर अगर यह मलदला fulfill नहीं होता अगर यह set reject हो जाता तो वह catch के अंदर जाएगा so again यहाँ पर मैंने क्या लिखा error कर देते हम इस पर mostly हम error इसलिए करें ताकि अब error ही कहलो ना मतलब बंदे ने नहीं क्या अपना जो भी है उसने नहीं निभाया and last में we have एक और चीज़ रहेगा that is finally so finally का क्या काम होता है ना finally का काम यह है चाहे वह reject हो चाहे वह resolved हो यह तो होना ही चाहिए विचारा यह जो भी बंदा था वह बहुत अच्छा था उसने बोला यार चाहे जो भी हो वह भले ही वह भले ही भूल जाए फिर भी don't worry we all miss you and keep smiling ठीक है अलब बंदा अच्छा था यह finally का काम होता है चाहे वह reject हो जाए या वह fulfill हो जाए जो भी हो बट यह तो होना जरूरी है अब यह समझ लो कि यह कुछ ऐसा था कि 6 बज़े के बाद वहले ही उसने मुझे कॉल किया हो या ना किया हो लेकिन मैं फिर भी एरपोर्ट जाओंगा क्योंकि at least मैं तो अपना प्रॉमिस नहीं वाना चाहता हूं मैं फिर भी समझ रहो कि चाहे वह आये नाये उसके बाद एक नेक काम जो हमें करना हो वह हम finally के अंदर add कर सकते है तो यह real life में भी तो बहुत बार होता है चाहे यह हो ना हो लेकिन उसके बाद यह वाला काम तो होना जरूरी है क्योंकि बहुत important है कुछ इस तरी के से कह सकते हो यह clean up function आप कह सकते हो अब जो यह mess किया उसको clean करो यहां पे समझ रहो तो एक finally चाहे reject हो ना हो मतलब नहीं बठाँ यह चलेगा ही चलेगा तो इसको मैं run करता हूं सो इसको मैं clean करता हूं ओके इसको मैं हटा रहा हूं ctrl s save and then मैं इसको run कर रहा हूं तो एक and then 2 second बाद hey I miss you don't worry जो भी था आया था यह आपका काम कर रहा है don't worry we all miss you and keep smiling let's say 2 second बाद वह भूल गया it's a reject 2 second बाद reject and इसको मैं clean कर रहा हूं and then मैं इसको इहां पर run कर रहा हूं तो after 2 second देखो क्या होगा sorry I can't but फिर भी don't worry we all miss you मतलब चाहे promise complete हो fulfilled हो या तो चाहे promise reject हो जाए but हाँ यह finally आपका चलता ही चलता and this is how you can handle जो भी response आता है resolve वाला with the help of then अगर कुछ error होता है जैसे कि हमारे case में reject तो वो catch उसको catch कर लेता है and finally वो चलता है so this is your promise resolve, reject and then then catch हाला कि यह जो then वाला पार था ना आप directly यह इसको यहां पर भी इस तरकी से कर सकते थे हैं ऐसे भी आप directly कर सकते थे and इसको अगर आप चलते हो इस तरकी से run करते हो तो भी यह से मुझे तरकी से काम करगा जैसा भी थोई दिर पहले हुआ hope आपको पता चल गया यहां पर क्या हो रहा है promises क्या है कैसे handle करना है I know यह बहुत अभी तक भी आपको साथ इतना वह proper idea ना आया हो कि हम क्यों यह पढ़ रहे है and कहां ऐसा हो रहा होता है all right guys मेरे पास एक example है जहां पर मैं यह pass कर देता हूं ठीक है जहां पर मैंने यह pass कर दी and फिलाल इसको मैं comment कर रहा हूं so यहां पर बहुत क्लिए देख सकते हूं कि मैंने एक function कॉल किया enroll student ठीक है जिसके अंदर मैंने student name पास कर दी and that student name is nothing but Alice in borderland बहुत सब डिफेंट डिफेंट नाम है यह आरे बहुत confusing नाम है यह ठीक है तो होगा यह कि मैंने function define की student का नाम मैंने यहां पर पास किया so now say return new promise resolve and then reject यह होना ही है this is your executive function उसके अंदर हम set time out कर रहे है उसके अंदर भी मैं एक function basically condition check कर रहा हूं and that is मैंने math.random कि and we all know कि 0 and 0.9 के बीच में मुझे always value आने वाली है तो अब जब भी 2000 second 2000 basically 2 second के बाद यह वाला condition चलेगा अगर 0.4 के पर हमारा math.random value आता है तब वो इसको resolve enroll basically जो भी student है उसका admission हो जाएगा अगर 0.4 के नीचे आया तो उसका admission नहीं होगा please try again so this is the power of your promises जहां पर देखो ना अब आपका यह तो बहुत awesome example था कि simple 2000 millisecond के बाद भी हमें condition add करे कि random भगवान वरो से इसके उपर आगया तो admission हो जाएगा बना नहीं होगा and अगर होता है तो वो resolve के अंदर है अगर नहीं होता है तो reject के अंदर है अब जो भी result होगा उसको हमें catch करना पड़ेगा and then अगर basically resolve होता है तो हम then के अंदर हो चला जाता है successful error आता है या reject होता हो catch के अंदर चला जाता है and अगर वो reject हो गया मतलब 0.4 से value मुझे कम मेली तो वो catch के अंदर आगे and finally यह देखो finally मैंने खुद बोला finally इतना सब कुछ होने के वाद finally enrollment process complete चाहे user का admission हो या ना हुआ हो last में मुझे बोलना कि जो भी यह process था enrollment का यह complete हो चुका है समझ रहो अब आपको पता चल गया finally का काम क्या है यहां पर भाई admission हो ना हो हमें मतलब नहीं बट हाँ यह जरूर है कि process अब खत्म हो गया हमने try की बट नसिबने साथ नहीं दिया हमने try किया हाँ आपका नसिबने साथ दे आपका admission हो गया सो यह यहां पर हम चलते है by the way उसको मैं हटा रहा हूं और मैं फिर इसको रन कर रहा हूं सो enrollment successful for binod oh my god तो जब यहां पर enrollment successful हो गया है तो आप please subscribe करके मेरे इस video को भी success बना दीजी logo तक share करके भी मेरे video को success अब बना दीजी like कीजे comment कीजे समझ रहे हो तो hope आपको पता चल गया please subscribe and share तो बिलकुल मत भूलेगा and आप clips भी create कर सकती हो है ना so yeah this is your promises and promises के पास अपने खुद के कुछ methods है जो I guess यहां पर लिखा होना चाहिए here we have some methods of promises promise.all promise.all settled promise.res साला की दो-तिन और है बट यह जो चीजे है जो एकमा स्कृट में बताय गया था promise.all में क्या होता है कि यह जो हैना सारे promises को एक साथ चलाएगा बट दी condition कि जितने भी promises होंगे सब के सब successful होने चाहिए यह मतलब एक ऐसा boss है जो promise promise तो यह कर रहा है कि भई मैं यह दूंगा लेकिन condition एक और दे रहा है कि अगर गलती से किसी एक का भी task complete नहीं हुआ 99 ने कर लिया लेकिन एक का थोड़ा सा रह गया किसी को कुछ नहीं मिलने वाला तो promise.all में वही एक loss है कि गलती से अगर कोई एक भी promise अगर reject हो गया तो मतलब error मतलब नहीं है मुझे किसी से वहीं पर promise.all settled all settled पहले सिब all था यहां पर all settled मतलब कोई बात नहीं अगर 100 में से अगर 99 नहीं कि अगर एक नहीं किया तो कोई नहीं settlement मैं हूँ ना मैं अच्छा boss हूँ टैंसा मत दीजे हम सेटल कर लेंगे बाकि 99 जिन्हों ने complete की अटलिस उनको तो उनका promise जो हमने किया वो निवाना तो पड़ेगा न उनके लिए right so quality of a good boss right so it's all settled don't worry example बताऊंगा and then promise.trace race क्या होता है भागना मेरे आपको बता है ता में नेशनल प्लियर इस्कुल टाइम में महाराष्टरा को भी रिप्रेशन के जहां पर भाग में 100-200 मिटर होता था तो यहां पर क्या आप जब even Olympics भी होता है तो उसेन बोल्ट है ना आप सब को उसका नाम आलो अब फिलाल तो नौल इल्स जो भी हो एक साथ नौजन भागते हैं अगर जित्ता तो कोई एक ही है ना तो यहां पर भी है भाई जितने promises है चाए वो successful हो चाए वो rejected वाले हो सब आप ले क्या आओ मैं सब को देख लूँगा अपने पास रखेगा लेकिन जो सबसे कम समय होता ना कि कोई जिसको जो सबसे easy जो सबसे कम समय होता है वो एक करके छोड़ देगा बाकी को काम खत्म रेस complete जिसका सबसे पहला result मिला मनलब खत्म बस वही है उसी का result आएगा चाए वो failure था I mean success हो या बस इस तरीके से ठीक है अब मैं आपको बताता होगी क्या हो रहा है यहां पर so here we have a promise one promise two okay so it's a promise one so now we have a promise one simple new promise मैंने खाली resolve रखा हो है चाहे तो आप यहां पर reject भी लिख सकते हो लेकिन हाँ जब आप उसका use नहीं करे तो लिख के भी कोई काम नहीं है ठीक है तो इस तरीके से we have a resolve and then reject अब देख रहो ना अगर आप reject भी दे तो तो भी कोई काम नहीं है ठीक है so यहां पर मैं बोला हो कि like after 2000 millisecond resolve first then second promise का भी same होई है 2000 millisecond but resolve मतलब success third वाला भी success अब बस इस तरीके से आपको देखना है promise के promise.all या it's a promise constructor promise.all square brackets देख सकते हो square brackets के अंदर जितने भी promises होंगे आपको add करना है तो हमने उसको add कर दिया अब dot then मतलब अगर success होता है तो वो जो भी values response होंगे यहां मिलेगा अगर एक भी reject होता है तो वो मुझे catch कर लेगा ठीक है simple मेरे पास यह total 3 थे मैं यहां पर चलता हूँ अब यहां पर देखने वाली बात यह है कि यह 2 सेकेंड यह भी 2 सेकेंड यह भी 2 सेकेंड 1st 2nd 3rd तो मुझे कैसे output आता है ठीक है मैं अगर यहां पर चलता हूँ 1 2 3 देखो basically ठीक 2 सेकेंड बात मुझे 1st 2nd 3rd मुझे output आ गया यह कौन सा है देखो न 2nd 3rd ठीक है एक काम मैं करता हूँ प्रॉमिस 3 को मैं प्रॉमिस 2 के बल्ले डाल देता हूँ ठीक है अब फिर से इसको मैं रन करता हूँ 1 2 data आ गया प्रॉमिस 1 जो सबसे पहले पास किया था उसका data first आ गया प्रॉमिस 3 तो मुझे 3rd प्रॉमिस 3 में जो मेरा है 3rd तो 3rd मुझे आ गया तो यहां पी जो आप order pass करते हो उसी order पे वो आपको data दिखा रहा है यह एक पहला doubt यह चलो ठीक है अब दूसरा बहुत हो को मन में एक चीज आ सकता है कि यह 2,000 है यह भी 2,000 है यह भी 2,000 है क्यों न मैं second वाले को 5,000 कर दूं तो क्या होगा is it gonna be like 5,000 plus 2,000 7 seconds यह पहले 2 seconds के बाद ही मुझे इसका और इसका data आ जाएगा उसके फिर 3 seconds क्योंकि तब तो फिर 5 seconds हो जाएगा फिर मुझे second आएगा क्या हो रहा है यहां पर क्या हो क्या रहा है यहां पर एक बार वो देख लेते हैं ठीक है यहां पर मैं रन करता हूं 1,2,3,4,5 5 yeah see so it's the first, third and then second तो आपने एक चीज नोटिस की जब भी आप all करके pass करते हो ठीक है जितने भी promises आप pass करते हो it doesn't matter कि वो किस order में है और यह भी matter नहीं करता कि किसको कितना समय लगने वाला है matter करेगा तो क्या सबसे पहले सबी के सबी क्या होने चाहिए complete वाले चाहिए successful वाले चाहिए basically resolved fulfilled वाले चाहिए and दूसरा क्या matter करता है let's say भाई इसको तो ज्यादा नहीं इसको तो hardly one one hundred millisecond मतलब यह चुटकी में है ना यह दोनों देखो नों इतनी जल्दी वाला काम था उसके बावजूद भी जब तक जो भी maximum time जो है किसी भी promises का वह complete नहीं हो जाता किसी का भी data नहीं आने वाला and once एक बार five seconds complete हो गया तो सबका फिर on the spot तब data आता है तो यह आपका all इस तरह किसी काम करता है all में बस problem यह है सब सही है सबको यह equal trade करा भाई सब रुकिए एक बार जो पूरा काम हो जाने दीजिए फिर हम रिजल्ट दिखाते हैं तब हम celebrate करते हैं लेकिन इतने सभी में है ना लेट से हम तीन सेकेंड देखो अभी अभी इसे 100 100 मलत भी चुटकी और इसका 3000 सेकेंड का time है let's see reject हो गया मतलब यह अपना promise नहीं कर पाया इतने सेकेंड में अपना काम नहीं कर पाया इए फिर से यहां dance से देखना अब क्या होता है मैं इसको run कर रहा हूँ time तो यह बराबर एक दो तीन तीन सेकेंड ही लेगा लेकिन आप्टर 3 सेकेंड क्या किया इसने जो बिसिकली आउट अप 3 जो failed हो गया सिर्फ उसी का ही data दिया वो भी क्या दिया so यही है आपका all जहां पर if you are sure कि सभी के सभी successful होने जा रहे एंड एक की बार में अगर आपको call करना हो इस तरह के से आप सबको एक साथ pass कर सकते हो बट हां अगर आपको लगता है कि एक जगे पर fill अगर हो सकता है तब आपको क्या करना है तो यह instead of all आप यूज कीजिएगा all settled ठीक है instead of all हम क्या करेंगे all settled को select करेंगे सब से में just all के बदले all settled यहां पर वो हो गया अब अगर फिर से में चलूँगा अगें यह तीन सेकंड तो लेगा एक दो तीन अब आप देखिए यहां पी कितने अच्छी तरीके से देखो एक array है पहला status देखो क्या है fulfilled देखा क्या बता है तो दो phase होंगे या तो fulfilled होगा या तो reject होगा देखो अर दूसरा है आपका rejected second वाला rejected हो गया third वाला भी आपका status है fulfilled तो यह है आपका all settled जहां पे कोई नहीं जो reject हो गया या जो नहीं कर पाया उसको रहने दीजे बाकी जिन्नों ने क्या अटलिस उनकोता appreciation मिलना चाहिए तो यह है आपका all settled and अब यहां पे मैं चलता हूं all वाले पे I mean not all it's a race तो race में क्या होगा न अब ध्यां से देखना यह one एक काम करता हूं इसको मैं 1000 कर देता हूं sorry इसको 1000 third वाले को इसको 2000 and इसको 3000 तो third वाला जो promise है वह 1 second में complete हो जाएगा जो first वाला है उसको 2 seconds लगेंगे and then जो हमारा second वाला है उसको 3 seconds लगेगा तो जब आप all के बदले या all settled के बदले जब आप use करते हो race बाकि सब कुछ same है कोई difference नहीं है it's just all के बदले all settled इसको मैं हटा रहा हूं इसको मैं हटा रहा हूं तो क्या होता है is it gonna be like 3 seconds रुकेगा उसके बाद जो सबसे पहला complete हो वह data मुझे आने वाला है कि क्या होगा reference error is not defined है यह क्या हो गया तो ctrl s save करते है इसको मैं clean करता हूं फिर से click करता हूं so तो देखो 3rd आगया मतलब ठीक after 1 second जो इन जो भी promises हमने pass की थी उन सब promises में जो सबसे कम समय ले रहा है चाए success हो चाए success हो चाए वो failed हो सिर्फ पहला जो होगा उसको वह pass कर देगा let's say reject वाला इसको तो ज्यादा भी निसी 100 milliseconds लगा let's say आप मैं click वाला होगा जिसमें सबसे कम समय लगने वाला है वो race के अंदर आपको मिल जाएगा हो सकता है कि आप ऐसे API को call करो या आपने इतने सारे API एक साथ call कर दिये और आपको यह है कि जिस भी API से मुझे सबसे पहला data मिलेगा वो data मुझे सबसे दिखाना है तो वहां पर आप dot race कर सकती हो है ना obviously लोगों को यही तो चाहिए कि कि किसी के समय आज के दिन में इतना जब से tik-tok Reels आने के बाद तो आप मुस्किल हो गया लोगों कंसेंट्रेट नहीं कर पारे I don't know आप मेंसे कितने लोग अभी आप मुझे देख रहे होंगे क्योंकि यह भी almost after 6 hour या 7 hour के बाद का पार्ट है यह भी 12 गंटे की वीडियो में 7 गंटे तक कौन देख रहा है मुझे नहीं मालू अब भी तक अगर आप देख रहे हो तो guys आप आप नीचे लिख सकते हो promises done मालब कुछ भी आप लिख सकते हो जिससे मुझे यह पाता चले कि आप यह वीडियो अभी देख रहे हो at least like and comment जरू कर दीजेगा क्योंकि बहुत अभी लोग नहीं देखने वाले यह obvious यही है trend यही है लोगों को मज़े आते starting में जब starting का part होगा है उनका मज़ा चला जाता है चलो बाद में देख लेंगे फिर कोई दुसरा JavaScript का course upload कर देखेंगे उनका देखेंगे वह भी hardly एक दो गंड़ा देखेंगे निकल लेंगे एक ही देखो लेकिन अच्छे से देखो and then practice करते रहो बस यही है अगर success चाहिए तो ठीक है बटर जो भी हो आपको पता चल गया this is your promises so इसको मैं हटाता हूँ now we have our actual promises अब हम उसको tackle करते है हम जो है हमारे function के अंदर ही we have a promise.html जहां पर हम हमारा पहला एक mini project देखने जा रहे है if you remember मेरा जो part one था I guess उसमें भी मैंने कुछ dad jokes करके add किया था जहां पर जब आप एक button को click करते हो तो आपको jokes आते हैं तो वही मैं वापस यहां पर आपको explain करने जा रहा हूँ but don't worry code will be different end उस समय end अभी में बहुत difference है उस समय मैंने उसको major project रखा था but हमारा major project तो इसके बाद आएगा जहां पर पुरा weather application होने वाला है बहुत सारे new API भी वहां पर आपको सिखने मिलने वाला है मैंने काना लेक फॉस्ट time जो था वह awesome है लेकिन यहां पर मैंने अपना जो इसको बहुत हाई रेस किया हुए ठीक है एंड जितना मैंने एक्पेलने मोर्दान इना फे उतना ठीक है आप देख सकते हैं we have a div welcome to dad jokes worldwide बहुत famous है यह by the way and then we have this section class that is API underscore body and कही ना कही यह जो API underscore body है इसी में ही आपका वो jokes हमें मिलने वाला है क्लिक करोगे आपको एक new new data वहां पर आता जाएगा new jokes आते जाएंगे है न awesome and वह आएगा कहां से with the help of API and API को हम कैसे call कर सकते with the help of fetch API yeah see so this is your API तो इस API पर अगर मैं जाओंगा ठीक है by the way यह भी तो आपका एक API है यहां पर अगर मैं कुछ भी इस्तिर किसे पूने तो है already पोखारा नेपाल इस्तिर किसे अगर मैं लिखता हूं तो आप देख सकते हो पोखारा नेपाल का मुझे पूरा data आजाता है API के थरू ठीक है तो यहां पर आप देख सकते हो the moment हम वो URL एंटर करते है तो by default यह जो एक पार दिख रहा है यह आपका एक जोक है how do you make holy water you boil the hell out of it you boil the hell out of it तो आपका holy water बन जाता है मजा के यह जस्ट इस तरीके से जोक आपको मिलता है ठीक है आप में से कितनों को समझा पाता नहीं बट जो भी हो sarcasm kind of था बट ठीक है तो यह है आपका जोक्स और यह जोक्स मुझे चाहिए जब-जब मैं बटन पे क्लिक करूँ तो यह जोक्स चेंज होता रहेगा अब मैंने रिफ्रेस की Ben and Jerry really needs to improve their operations the only way to get them is down or rocky road पाता नहीं मैं just क्यूंकि मैं तो आप लोगों explain कर रहा हूँ maybe आप समझो क्या समझे बता देना ठीक है and here we have our API this is our API and final project का API कुछ मेर पास एक और API था मैंने सोचा इसको में लेके आप लोगों को बताता हूँ but मुझे लगा रहे है तो फिर मज़ा नहीं है इसमें like फिर से अगर में क्लिक करता हूँ तो हमेशा सेम एक ही डेटा आ रहा होता मुझे user ID है ID है मेरे पास एक टाइटल है एक body so this is your API and by the way मैं already API कैसे क्रेट करने उसको पर वीड़ोड कर चुका हूँ react के थुरू यह वाला यह तो नहीं है यहां पर यहां पर भी मैंने API का यूज किया हुआ है basically node and express की मदद से मैंने आपको बताए कि आप API कैसे क्रेट कर सकते हो and all तो प्लीज आप में लिंक नीचे description दे दूंग आप उसको जरू चेक आउट कर सकते हो and web development course in Hindi HTML CSS JavaScript तीनो एकदम नए नए आप भी डिसेंटल पांच महने चार महने आठ दिन पहली में आट किया है तो जरू चेक आउट कीजिएगा है इसकी भी नहीं है इसको भी महाटा देता हूं तो दो इस और यह भी आपका एक API यहां बाइद वे तो हम API को API से डेटा कैसे करते देखो तो सबसे पहले वी निद तो कॉल अप फंक्शन and that is your fetch data जब भी को इस बटन को करेगा क्लिक तो उसका reference में ने लिए with the help of getElementById addEventListener जब भी करेगा क्लिक तो यह फंक्शन कॉल होगा fetch data perfect fetch data and मैं callback function उसकरने जा रहा हूं and by the way data है basically यह आपका यह fetch है ना तो const let's go with response equal to so एकदम ध्यान से देखेगा we need to write the fetch simple though हम इसको fetch API बोलते है but in reality it's just fetch and आप खुद देख सकते हो कि यह जो है आपका एक promise return कर रहा है यहां पर आपको URL pass करना होता है and this is our URL copy कर दी ठीक है अब यह जो एक case है ना एक काम करता हूं चलो ठीक है फिलाल इसको मैं comment कर रहा हूं इसको मैं pass कर रहा हूं क्योंकि यह एक ऐसा URL है जिसमें मुझे कुछ extra data नहीं लगने वाला है तो promise तो मैं यहां पर dot then क्योंकि आपको मालूम है यहां पर मैं वो data को get कर सकता हूं if it's success तो मैं यहां पर response लिग देता हूं console.log response ठीक है and by chance अगर यह proper नहीं होता है तो हम उसको catch कर सकते है जो भी अगर error आया होगा so error ठीक है so यह function call की fetch एक method है it's an API जिसकी मदद से अगर उस URL को अगर आप call करते तो उसका data हमें मिलता है जब data मुझे मिला तो मैं console.log कर रहा हूं ठीक है तो जब मैं यह कर रहा हूं तो मैं यहां पर चलता हूं console पर बता रहा है like जो भी ओचल कोई नहीं इसको मारो गोली get another joke मुझे इस पर click करना पड़ेगा तो इस पर all let's see मैंने click की तो मुझे response आ रहा है जिसके अंदर we have this body so यह जो body है ना this actually holds our actual data this body holds our actual data and कहीं न कहीं आप देख सकते okay basically यह एक ऐसा property जो आपको यह बता था कि आपका यह API success हुआ यह नहीं अगर यह okay true है यह status अगर वह आपका two hundred it means its success हमें data आ गया हमें URL मिल रहा है I mean API हमने जो call की वह success हो गया बट हाँ API का data मुझे नहीं मिल रहा है क्यों क्योंकि अगर इस API को मैं call करता हूं तो मुझे यह इस तरीके का data ना आके मुझे कुछ वह इस तरीके का data आना चाहिए इस तरीके का data वर्ट देखो मुझे तो कुछ ऐसा तो आया ही नहीं तो यह जो data है अध्यान से देखोगे क्या यह it's your JSON data मैंने आप से क्या का था जब भी आप local storage पर कोई data add करते हो आपका JSON format में होता है and API भी आपका JSON data ही होता है तो यह JSON data को हम दिखा नहीं सकते and हमने यह पढ़ा था कि JSON data को अगर convert करना तो we need to parse into its original format तो यहां पे हम वो .parse use नहीं करते है तो कैसे अब हम क्या करेंगे यह वाला जो पार्ट दिख रहा है again then अब यहां पे we need to return return response.json अब मैंने क्या बोला इस response जो भी मुझे मिल रहा है उसको आप convert कर दो into the original format जो हमें चाहिए .then यहां पे आपको यूज करना होगा तो अब हमने जो यह return किया उसका data में यहां पे access कर सकता हूं ठीक है जो भी original data मैंने यहां पे access की अब इसको में console.log and then data में कर सकता हूं तो अब यहां पे simply जो भी data मुझे मिल रहा है उसको मैंने original format में convert कर दिया and वो जो भी data होगा वो इसको मिल चुका है .then लिखने के बाद this is the next step जो data इसको मिला and then वो data को आप में console कर रहा हूं ठीक है इसको एक बाद refresh कर देता हूं and then इस पे में click करता हूं and boom guys see अब आप देख सकते हूं कि मुझे मेरा data आ रहा है कितनी इजली मेरा data आ गया and यहां पे by the way this is the title जो मुझे चाहिए था तो it's a data dot we have a title अगर मैं इस पे click by the way मुझे refresh करना पड़ेगा and मैं अगर इस पे click करूंगा तो देखो मुझे ship title आ रहा है तो आप खुद देख रहे हूं कि यह एक API है जो किसी ने बना के रखा कहीं तो भी उस API को आप में कितनी easily with the help of promises tackle कर पा रहा हूं and यही तो आपका callback है na callback help जो हमने पढ़ा थे यादे बट इहां पर कितना easy हो गया ठीक है जो भी आपको output मिला आप इसको pass कर दो इसका जो भी output मिला आप इसको pass कर दो and return करा दो तो यह था guys आपका promises and कहीं न कहीं यह जो पार्ट है यह जस्ट मैंने दिखाया है क्योंकि इसमें कोई हमें options optional parameter या values पास्ट नहीं करने पड़े थे बट जब आप इसके साथ जाओगे है ना अब बाइद अब मैं directly data as it is छोड़ रहा हूं और मुझे यह देखना है कि अब क्या data आता अगर मैं उस URL को call करता हूं तो यह एक सेकनी क्या हो रहा है सब्सक्राइब करते हैं यहां पर चलते इसको में refresh कर रहा हूं एक सेकेंड टाइप ठीक है URL बाराबर है मतलब कोई काम कर रहा है status 200 ए टू है चलो ठीक है कोई problem नहीं यहां पर चलता हूं तो यह देखो कैसा देख रहा है यह तो दोनों में डिफ्रेंसेस है एक चीज़ में बताना चाहूंगा यहां पर आपको एक अप्सिनल डेटा पास करना पड़ता है no matter what and that is एक headers पास करना पड़ेगा यहां पर आपको चलना पड़ेगा we have a key value pair ही होता है यहां पर ऐसे कुछ हो नहीं है accept and here you need to write application forward slash json कि आप जो यह पास कर रहे हो आप प्लीज इसको as a json format में समझियेगा और यह accept लिखना जरूरी है एक optional parameter जो हम पास कर रहे है क्योंकि यह करना जरूरी है यहां पर हम कुछ करनी सकते यह जब हम आप थोड़ा और आगे जाओगे जब आप node API क्रेट करने जब आपको पता चलेगा सिर्फ headers नहीं बहुत सारे चीज़े है जो हमें पास करनी पड़ती है ठीक है आप बॉड़ी पास कर सकते हो मत तब आपको तब देखा जाएगा बट अब हम इतना करते हैं यह जो पार था ना बिल्कुल आप घब रही है मत यह चीज़े है जो ऐसा ही है अगर आपको ABCD पढ़ना हो तो आप ABCD ही लिखोगे आप यह नहीं बोल सकते मैं क्यूँ ए लिखू एक बाले मैं कुछ और भी तो लिख सकता हूं या हम एही क्यों लिख रहे अरे जिसने बन आप मैं इस पर क्लिक करता हो तो फइनली मुझे मेरा डेटा आगया यह देखो और इस डेटा में अगर आप धियान से देखोगे में आप यहाँ यह एप इस टे विख्यों हमें आप जो यह चीज़ जो बड़ जो दो भी अब डेटा में मिल रहा है दो इस डेटा क्यों य कहां गया we have this API body जिसको मैंने अल्रीड गेट करके API body पर रखा हुआ है बस मुझे वहाँ पर देटा चाहिए so what I can do over here is API body.inner text या inner html रखो and यहाँ पर just data.joke आप pass कर दो इससे क्या होगा इससे होगा यह कि कल की दिन अगर आप refresh करते हो तो जो data वहाँ पर and boom guys see एक second यह क्या हुआ see data मुझे आ गया अब बस न सारा खेल आपके जादू का है I mean आपके हातों का है and CSS का है जहाँ पर I have this style.css file एक second oh sorry मैंने आएगेस अभी तक style.css file जो है वह यहाँ पर copy नहीं कि मैं copy कर देता हूँ कि इतना कुछ है भी नहीं API body को इस तरह किसे रखा हुआ है button है font size है बाकि normal है ठीक है तो यहाँ पर मैं चलता हूँ control and save करता हूँ so three two one and boom I see this is your welcome to dad's joke click कर रहा हूँ I am I am on a whiskey diet I have lost three days already यह यह आई को जो भी प्यकर लोग है या जिनके friends पीते है वो समझ गये होंगे कितना awesome बाता है ना इसने वो डाइट पे है कौन सा whiskey diet आप जब diet करते हैं आपका क्या लूज होता है आपका पेट आपका फैट आप मसल्स कुछ भी लूज आप करते हो राइट यार आज मैं इतना डाइट पे हूं मेरा इतना weight loss हो गया बट यह किस पे डाइट पे यह whiskey डाइट पे मनलब बंदब पी रहा है और वो इतना पी चुगा है कि उसको यादी नहीं तीन दिन की उसके अरे तीन दिन चला गया बंदब बिहोस जो भी हो डाइट था लेकिन वो मनलब कुछ इस तरीके का I hope आप समय तो समझ गया हूं ब we just need to like call our function जब भी कोई इस पेज को लूड करें तो यह function by default call हो जाना चाहिए this is it तो by default मैंने फंक्शन कॉल कर दी by default एक मुझा always मिलने ही वाला है so this is how your dad jokes looks like कैसे लगा था न awesome and by the way don't worry यह तो सिब मैंने promises के थुरूप बताई आप मैंसे बहुत होगा दिमाग जरूर खराब होगा यहां पर कि यह क्या हो रहा है but funda I mean funda was इतना ही था कि आपको एक fetch API call करना है वो promise return करता है and जो भी output आ रह method call करना है ताकि original data हमें मिले तो जब हमने उसको return की तो उसका data वो इसको मिल गया and यहां पर बाइदवे कुछ भी लिख सकते थे ठीक है तो वो जो data हमें मिला फिर उसको मैंने इस तरह के से पास कर दी अब आज आता है आपका async await by the way this is your async await तो same ओही example है same ओही example है it's just अब मैं आपको async await के थुरू करके बताऊंगा तो देखो क्या है यह async await na they are the JavaScript keywords जो की ECMAScript 2017 में बताये गया था and don't worry मैंने याद है आपको बताया था लिखने जा रहे हो जो की आपका दिखेगा आपको फिल होगा कि आप तो एक normal सा synchronous code लिख रहे हो making it easier to write read reason देखा callback helmet ठीक इसका opposite था promises आया अब async await तो और easy कर दिया उसको so async function जो है यह आपको async keyword use करना होगा to declare an asynchronous function तो यहाँ पर आपको guys यह जो async function declaration अगर आपको करना हो तो you need to use the async keyword simple सा and then guys वो promise जो implicitly आप उसको बहुत easily वो handle कर पाएगा simple even if the return value is not explicitly wrapped in a promise inside the asynchronous function you can use that I mean you can use the await keyword to pause the execution of the code until a promise is resolved or rejected simple async आपको use करना है and then await keyword का use करना है and इन दोनी की मदद से आप बहुत easily promise को handle कर सकती हो कैसे मैं आपको बताता हूं यह जो सब कुछ सेम है it just three देर पहले जो मैंने promise की through की थी अब मैं आपको दिखाऊंगा with the help of async await ठीक है तो सबसे पहले एक function हम call कर रहे है जिसमें मैंने fetch method यूश की सीम यही चीज अगर मुझे async await की मदद से करना होता तो const fetch data and एक काम करता हूं पहले में normal वाले से करता हूं फिर इसके बाद मुझे वापस try and catch method की मदद से भी तो बताना है आपको एक चीज यह तुम्हें भूली गया अगर गलती से आपका यहां पर API गलत होता है ना इस वाले case में अगर आप refresh करते हो तो देखो guys आपको यहां पर inspect पे console आ जाता है कि fail to fetch at इस तरह से वाव है ना awesome मतलब एक काम कर सकते हो ना यहां पर आप लिख दो API is not working and refresh see API is not working है ना कितना ज्यादा awesome कि promises में जो error आता है उसको आप बहुत इजली handle कर सकते हो I am really sorry मुझे थुरी दे पहले बाता देना चाहिता बट जब मैं async अवेट कर रहा हो ना यहां पर मैं वो करी नहीं सकता यहां पर मैं error handling नहीं कर सकता उसके लिए हमें try and catch लगेगा जो कि थुदिर मैं बाता आता हूं just आपको मैं एक hint दे रहा था भी so async function we have a fetch data yeah this is it अब यहां पर सबसे पहले आप एक variable बना लिजिए const response and now you need to call the fetch method ठीक है and इसमें आपको वो URL पास करना है so it's a API URL all right now अब यह ना आपको यहां पर keyword add करना पड़ेगा that is await मदलब आपने इस function को call किया उसके अंदर आप इस API को call कर रहे हो and यह जो fetch API है यह आपका promise return करता है and promise return करता है इसका मतलब होता है कि future में जाके यह data देने वाला है and अगर future में जाके data देगा तो future तक हमें रूकना जरूरी है उसका इंतजार भाई wait करना जरूरी है so that's why we need to use this await keyword जो कि रूकेगा जब तक इसका data मिलनी जाता है जैसे इसका data मिलेगा वो response को pass कर देगा अब यहाँ पर console.log इस response को में log करना चाहता हूं मैंने कहा न and even यहाँ पर भी लिखा है कि यह async await आपके asynchronous code को ऐसा look and ऐसा behave यह फिल कर आएगा कि यह तो हम एक normal सा code लिख रहे है and देखनों कितना easy भी है यह promise का data जो future में मिलने वाला है उसके लिए हम थोड़ा सा wait करते है जो भी data आएगा इसको हम pass कर देंगे वही इस इसी data को अगर पाने के लिए यहाँ पर देखो जा रहा कर लास्ट में catch देना वह error को पकड़ने के लिए ठीक है and this is it इसको मैं हटा रहा हूं इसकी need नहीं है मुझे copy paste so this is our original one and देखो response में मुझे यह data आ गया same यह वही data है जो मुझे promises में भी आया था जब हमने यह response को मैंने get की थी but उसको मैंने क्या किया फिर response.json किया था remember अब same हो ही है मुझे वह data string I mean json format में आ रहा है तो मैं क्या बोलूंगा मेरा यह जो भी data मुझे string format में रहा है उसको convert कर दो into original data ताकि JavaScript उसको use कर सके and again यह भी आपका promise return कर रहा है यह method भी आपका promise return करता है तो हम बोलेंगे भाई थोड़ा सा वेट कर लो and अगर data मिल जाता है future में तो उसको इसमें store कर देना कितनी easy fetch को call किया जो भी data आया response को दिया response में हमें json data convert किया रुख जाओ थोड़ा जैसी future का data आया data को दे दिया यहाँ पर मैं चलूंगा console.log में data pass कर दूंगा मैं यहाँ पर चल रहा हूँ और refresh कर रहा हूँ यहाँ पर आप देखोगे तो यह data मुझे I mean इस तरीके का problem आने वाला है तो हम यहाँ पर क्या कर सकते dot joke में कर रहा हूँ अब यहाँ पर एक चीज जरूर है कि फिर से वह से मेरर आएगा पाता है क्यों आ रहा है क्योंकि हम यह जो code देख रहे हैं इसमें और इसमें नॉर्मल API का data ना ऐसा होता है बट यह कुछ अलगी दुनिया का API है सो वह कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है आपको तो हमें explicitly बोलना पड़े कि इसका title यह है इसका character यह है हम यह चीज़े इस file के अंदर यूज कर रहे है समझ रहे हैं इनफॉर्मेशन बताना हमारे applications के बारे में जो की दुनिया को दिखनी रहे उसी तरह के से यहां पर भी वह हो रहे कि हमें बताना पड़ेगा कि दो यह आपको लगनी रहा हो कि यह json file है बट हाँ आप accept किजिए इसको कि यह आपका एक app json code ही है application forward slash json ठीक है yeah this is it the moment इतना आप एक से किनी मैंने कहा लिख दिया यह yeah it's perfect the moment आप यह करते हो यहाँ पर मैं चलता हूँ रिफ्रेस करता हूँ यह आप इसको prefer करोगे लिखना by the way callback health से बचने के लिए promises आया था promises को और simplified करने के लिए async अवेट आया है तो बहुत सबी लोग इसी कहीं यूज करता है मैं भी 90% case में यह यूज करता हूँ ठीक है अब बस यह है कि यह जो data है यह वाला इसको copy किजिए यहाँ पर paste कर देजिए खत्म होगे आपका अगा refresh है न अगेन वह एक problem है जब तक इसको मैं click नहीं करूंगा API body is not defined यह क्या बात हो रहा है oh I am really sorry यह यह तो मैंने किया ही नहीं यहाँ पर यह आपको reference तो लेना पड़ेगा API body का एक data मुझे यहाँ पर आने वाला है जब-जब मैं click करूंगा वह data मुझे मिलता जाएगा so यह है न awesome see now एक problem है यहाँ पर problem है यह हो गया कि अगर कल की दिन let's say API wrong है गलत API है क्योंकि अगर API ही wrong है तो देखो कुछ नहीं मुझे error आ रहा है अब मैं कुछ भी कर लू मुझे error आ रहा है कहीं मेरे पास कोई option ही नहीं है मुझे कोई यह बता दू कि क्यों error आ रहा है तो वह इसको बचने के लिए we have a try and then catch इतनों को मैं copy कर रहा हूं ठीक है all right guys तो आप देख सकती है कि मैं यहां पर आ चुका हूं that is error handling तो हमारा async अवेड भी complete हो चुका है अब error handling ठीक है so the try and then catch statement is used for error handling it allows you to catch and handle exception try में आपको code लिखना है कुछ भी गड़बड अगर वहां पर हो गया तो जो catch के अंदर उसको हम catch कर लेंगे खत्म तो यह वही catch है if you remember promises में भी तो हमारे पास catch था यह देखो ना कहां चला गया over here see it's a catch यह देखो जो code मैंने catch में लिखा है सेम वही डिक्टो में आप वहां पर करने आप यह जो इतना लंबा चौड़ा था यह सारे data को मैं आप try के अंदर रहूंगा try के अंदर हम वह code लिखते है जो हमें लगता है कि इसमें कुछ error हो सकता है कुछ error दे सकता है तो वह हमें try के अंदर लिखने अगर in case कुछ हो जाता है तो वह catch उसको catch कर लेगा and data में मिल जाएगा so बस वह है try block and then catch block and we have also finally block here also promises में भी finally था यहां भी finally है but यहां भी finally नहीं देखेंगे क्योंकि उसकी need नहीं अभी just 3 दिर पहले आपने जितना complete किया था वह मैंने रखा है अब क्या हो जब भी आपको इस function को call करते हो this is the scope of your function if you remember this is your function guys अगर आपको दिख रहा है so this is the scope of your function इस URL से लेके इस URL तक यह जो code आपको दिख रहा है यहां पर यह आपका इस function का scope है जो भी यह yellow part है उसके अंदर तो इस yellow part में जितना भी आपको दिखाई दे रहा है यह सब के सब आपके आंगे किस के अंदर try के अंदर यह सब आपके try के अंदर आने वाले इसके नीचे आपको वह catch वाला part लिखना होगा जो कि same by the way आपको दिखा नहीं जो भी मैंने लिखा वो जो same वहां पर आपने लिखा था during promises ठो ठीक यहां पर मैं चलता हूं we have a try and यहां पर आके मुझे इसको ठीक इस जगे पर आके पेस्ट करना है इस तरही से and then we have a catch तो catch का कुछ आपको इस तरही से syntax लिखना है ठीक है so now what I can do is यहां पर आपको एक error मिलता है by default एक object मिलता है अब यहां पर console.log error pass कर सकते हो and by the way I guess उपर कुछ हुआ गया नहीं हुआ ठीक है yeah this is it so अब we have a try and then we have a catch जो code जितना भी async में आमने लिखा तो सब कावे ने try के अंदर कर दिया अगर in case कुछ यहां पर गडबड हुआ तो वो हम catch कर लेंगे यहां पर and वही save में इसको copy करूंगा यहां पर मैं लिख दूंगा error यह जो भी let's say पहले इस error को हम pass कर देती है यहां ठीक है अब देखो ऐसा था इसको मुझे copy करना है paste करना है यह देखो type error fail to fetch वाव है ना awesome मतलब कितनी easily हमने error handling कर दी with the help of try and then catch block बता भी रहा है type error देखो ना type error जहां पर कुछ तो भी typing error हो गया typing error fail to fetch हम data को fetch नहीं कर पारे बता भी रहा कि data को fetch नहीं कर अच्छा आप देख लेते API में कुछ गरवड़ी है अरे my god यहां पर यह API में एक extra कहां से क्या आ गया था अब मैं refresh करूंगा by the way मुझे भी देखना पड़ेगा API क्या था API तो यह है okay अब मैं यहां पर चलता हूं यह कैसे हो सकता है मैं यहां पर चलता हूं ctrl s save करता हूं https i can has that dot com dot com ही है न oh sorry it's a com arcoms थोड़ी है इसको refresh करता हूं yasi हो गया अब मैं क्लिक करूंगा दुसरा क्लिक करूंगा दुसरा क्लिक करूंगा दुसरा तो guys यह था आपका callback help यह था आपका promises यह था आपका async await and with the help of try and then catch block so अब आपका async await and then try and then catch block मिलके अब आप कोई भी asynchronous operations को बहुत easily handle and then perform कर सकते हो and just आपको ध्यान में रखना है you need to write async await await इतना easy and by the way अब यह जो code आपने लिखा यह था आपका traditional function अगर 99% chance है कि मैं always fat arrow function use करता हूं so it's a const आपका function का नाम जो भी है fetch data equal to यह तना तो आपको मालूम है कि आपका traditional function है इसी data को मैं कुछ इस्तरगे से fat arrow function में लिखता हूं बढ़ हाँ यह जो आपको इस जगे पर लिखना पड़ेगा parameter से पहले and आप इसको comment कर दीजे तो अब यह जो है आपका asynchronous function बना वो भी asynchronous fat arrow function इस तरीके से यह आपका बन गया तो मैं अगर यहां चलता हूं रिफ्रेस करता हूं and boom guys see this is it so यह थे आपके advanced javascript के main concept जो एक बार आप अकर master कर लेते हो तब guys मजा आ जाएगा you feel super confident delegation promises higher order function callback function async away try and then catch blocks भाई बहुत कुछ था यह and कितना easy हो गया कितने easy website बना रहे हो कि जब भी कुछ click करें नया data मुझे आ रहा है कहीं और से आ रहा है किसी और का API हम use करके इस तरीके से website बना दिया बहुत सारी जगे आपको यसे website मिल जाएंगे तो at least इतने काबिल तो आप होई चुकिए और हमारा जो mega project आएगा अभी थुईदर में और मजा आ जाएगा and part 3 जो वीडियो है comment section अभी तक अगर आप वीडियो देख रहे जो part 3 वाला वीडियो 7 days ठीक है yeah so guys अब हम चलते हमारे next section पे all right guys तो हमारा जो world best JavaScript course है उसका जो part 2 का final project में हम आज चुके है and then जो last 3rd part 2 का part 3 इसमें हम हमारा complete e-commerce website hosting and all बस उतना देखेंगे ठीक है हाला कि वीडियो भी बहुत ही जाद important है दो मेंने कहा था कि हाला कि मैं already starting में मैंने कह चुका हूं सिर्फ दो part होने वाले थे but I guess कि वो जो e-commerce website थोड़ा लंबा होगा and कहने कि बारा घंटे के अंदर नहीं आने वाला and timeline में कुछ problem आ सकता chapters में जो कि मैं नहीं चाहता वो आये ता कि आपका जो experience or learning experience वो थोड़ा खराब हो जाए that's why guys अब यह तीन पार्ट में आने वाला है मैंने आपसे जैसे कहा था तो यह हमारा final project होने जा रहा है इसमें आपको बहुत कुछ सिखनी मिलने वाला and कहीं न कहीं जब आप real world company में जब आप काम करोगे तब आपको most of the time API है and उस API के मदद से आपको इस तरिके का awesome application क्रेट करना है जहां पर आपकी city में रह रहे हो आपका जो current day time and then date वो दिखाना है वो city का I mean वो जो weather अभी उसका कैसा है weather like अभी कैसा सुवाना है is it like raining cloudy जो है न तो आप यहां पर forecast कर सकते हो उसका icon दिखा सकते हो clear मलब सूरज दूप अच्छा निकला हुआ है temperature बता सकते हो in Fahrenheit then we have this चार कुछ ऐसे attributes है इसके यह attributes आप बोल सकते हो जहां पर बता रहे कि क्या feel हो रहा है कितना feel हो रहा है वो ताने कि बहुत ज़्यादा गर्मी है but reality में ठंडी अपली फिलो रही है तो feels like humidity कितनी है हावा कैसी है pressures कितने है and best part यहां पर you can search आपकी city यह नहीं मैं तो मुंबई में जाने आपके दिन यह क्या हाल चल रहा है वहां पर देख लेता हूं यह ना तो आपको मुंबई इस तरी किसे माहौल है वहां पर तो basically यह कैसा application है जहां पर दुनिया वर का जो भी city हो उसको आप यहां पर search कर सकते हो ठीक है तो यह बहुत ही awesome एक project जो आप अपने resume में add कर सकते हो github में add कर सकते हो दिखा सकते हो कि मैंने खुछ से बनाया है मैं तो यह चाहूंगा से जो हमारा जो part 1 था उसमें भी हमारा जो final project था that is our to-do list उसमें भी मैंने steps add किये यह steps add करने के पीछे का reason यह है हो सकता है कि इसमें से step 1 and then step 2 यह आप खुछ से कर सको at least आप इस step को देखके आप खुछ से भी try कर सकते हो yeah all right guys तो बाते बहुत ज्यादा हो गई यह आपको पता चलगा होगा कि हम क्या create करने जा रहे and यह हमारा final project होने जा रहा है on part 2 and part 2 में तो my god हमने like जब से शुरू की तब से projective project and इतना सब कुछ हमने देखा पुरा दिमाख भर चुका लेकिन I hope आप एक और बार देखो के part 2 को मजा आजाएगा like this is the best यह part 2 ऐसा था कि जो आपको एक label उपर ले जाएगा ना कहीन के आप में confidence add कर देगा javascript 1 देखे अगर आपको let's say 40% confidence आऊगा तो यहाँ पर कहीन के आपको guys 80-90% तक के confidence हाँ चुका कि मैं कर सकता हूं right yeah so बिना किसी दिर की बिल्कुष start करते हैं अभी तक subscribe लाइक नहीं किया तो please कर दीजेगा source code आप यहाँ पर startup file उठा सकते हो आपनी starting में पहले download कर दिया तो उसमें रहेगा tension नहीं है alternative website भी मैंने दीता है कि आप तो आप तो कोई problem नहीं यह नहीं तो यह नहीं तो यह नहीं तो यह दोनम से कहीं नहीं कहीं चलता रहेगा ठीक है so yeah हम चलते है हमारे VS Code Editor पे तो कुछ steps से end है ना तो मैं सबसे पहले step 1 step 2 चलते पूरा एक बार में ना पढ़के सबसे पहले like we need to select the dome elements and then ठीक है सबसे पहले यह है लेकिन उससे पहले हमें क्या करना होगा हमें हमारा index.testiml file पे चलना पड़ेगा so guys आप देख सकती हमारे index.testiml file पे आ चुका हूं don't worry आपको भी यह मिली जाएगा है ना तो यहां पर आना है तो सबसे पहले हमारा index.testiml file you can go with weather API या weather app लिख दीजे तो guys सबसे पहले मैं आपको यहां पर लेके चलता हूं अगर आप ध्यान से देखोगे so एक तो हमारा main container है ठीक है अब पूरा समझ लोग हमारा main container है उसके अंदर what we have we have one search box एक search box है जहां पर हम कोई भी city का नाम लिखते हो उसके बेस्वा में date आता है उसका कहीन कहीन अगर आप यह वाले पार देखोगे तो एक complete डबबा आई है जहां पर आपको city का नाम and then वो कौन सा country है then अगर आप यहां पर ध्यान से देखोगे we have this एक part जिस पर आप देख सेकते हूं कि दिन कौन सा है उसका date क्या है timing क्या है हम already date देख चुके उसके बाद अगर आप देखते हो then we have this part जहां पर वे उसका forecast अभी कैसा है मौसम कैसा है बारिस हो रही है cloudy है या धूप निकला हुआ है sunny है जो भी कैसा है तो वो उसका नाम हो गया then अगर आप यहां पर देखोगे so एक second यह वाला जो part आपको दिख रहा है यह क्या कैस यह है आपका cloud cloudy कैसा है वहां पर basically अगर cloud है तो cloud का icon sun है तो sun का icon तो भी icon वाला part है और कहीं ने कहीं यह जो तीन पार्ट आपको दिख रहा है यह जो तीन पार्ट है यह भी एक group है तो कहीं ने कहीं यह एक पार्ट आपको दिख रहा होगा कि यह हमारा main container जिसमें एक search box आ गया ठीक है so this is one, this is your two यह पूरा का पूरा एक three आप एक div बना के रख सकते हो और वहीं अगर मैं यहां पे आपको ले चलू है न तो फिर से यह वापस यह जो पार्ट आपको दिख रहा है यह तो basically हमारा outer container है वाठ हाँ कहीं न कहीं यह वाला जो एक पार्ट आपको दिख रहा होगा इदर यू can use grid इदर यू can use float या relative position absolute जो भी है वो सब करके आप यह design बहुत इजली create कर सकते मेरा बस कहने का मतलब यह है कि यह होगा आपका fourth container main container जिसके अंदर यह 4 side by side आ जाएंगे तो यह मेरा html file बस इतना ही है ठीक है one more time देख लिए ध्यान से में बस इतना चाहता हूँ कि आपको कहीं कोई problem ना हो समझने में कि क्या हो रहा है एक main container होगा then we have our this search वा एक container then we will have this one container and at the end we will have this one container तो कहींने के अब बहुत किलेली picture out कर सकते हो कि यह आपका पहला यह आपका दूसरा यह आपका तीसरा यह आपका चौथा तो total मुझे main चार container लगेंगे and then उसके अंदर सब container आते रहेंगे तो यही फाइदा है आपका CSS का अगर आप CSS करते तो आपको बहुत इजीली पाता चल जाता है यह तो कितिना simple layout है just इस तरह के साथ खेला हुआ and world best CSS course आप देख सकते हो don't worry source code already है आप देख लीजेगा मैं just one by one step आपको बता दूंगा ठीक है तो आप देख सकते हो यहां पर इसमें गया body पे ठीक है तो मैंने आपको अल्रीडी बता दी हमें क्या लगने वाल है तो सबसे पहले we need one main हमारा container तो class and then we have this container ठीक है and guys CSS ना बताने का major reason यह की बहुत आइम जाता हो इसमें एक एक चीज बताना वो थोड़ा मुस्किल है वो इसलिए भी है ना बट बाकी easy इतना कुछ नहीं main JavaScript का कोर से हम जावस्क्रिट पर focus करते है सब्सक्राइब तो we have this container या perfect तो container के अंदर जो हमारा first था वो था हमारा search what we have we have like this part हमें इसको create करना है ठीक है container तो बन गए अब मुझे search को create करना है search के अंदर भी अगर आप ध्यान से देखोगे तो यह तो एक search है ही है उसके अंदर एक icon है and then we have one text field ठीक है तो इस तरगी से उसके अंदर जा रहा है वो तो यहां पर चलता हूँ let's go with one div मैंने यहां पर एक class दे रहा है इसको इन क्या दे रहा है मैंने वेदर वाव अच्छा वाज इस तरगी से मुझे आ रहा है जो कि बहुत अच्छी बात है weather header and then we have form form में action की मुझे कोई need नहीं है इसको भी हमने class दे रहा है वेदर search करके पॉफेक्ट तो इसके अंदर दो चीज़े सबसे पहले आपको एक आइकन लगेगा ठीक है एंड फॉर दी आइकन मेरे पास अल्रेड़ी एक लिंक है तो गाइस simple font awesome पर चलते है and by the way font awesome का cdn वाला जो है वो बेस्ट रहेगा हैना क्योंकि content delivery network यहां से आप बहुत आइकन लगने वाला है वह जो आइकन अब आपको सर्च करना होगा तो आप बहुत इजली कर सकते हो अगेन इट्स लाइक font awesome पर आपको चलना होगा यहां पर आपको आइकन पर चलना होगा और यहां पर आपको सर्च करना है magnifying ऐसे magnifying लिख देता हूं मैं खाली अगर मैं इतना करता हूं तो मुझे इस तरगी से आगया ठीक है इसको क्लिक करना है यहां पर आईए यहां पर आईए और पेस्ट आपको इस इसको भी मैंने class दे रखा है और यह एक प्लेस होल्डर देने का फाइदा यह होता है कि अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहां पर यह सर्च यूर सीटी जो दिखाई दे रहा है उसको हम प्लेस होलों बोलते है इंदा मोमेंट मेंने कुछ भी टाइप किया वो चला जाता है वहां से तो यहां पर लिख सकते हूं जो अभी हमने देखा वहां पर तो सर्च यूर सीटी इस तरिक है ठीक है एंड स्पलिंग बस आपको सही लिख देना है या पॉफेक्ट सो मेरा जो पार्ट वान था वह कंप्लिट हो गया ठीक है अगर इसको में कॉपी करता हूं है ना इस तरिके से एंड यहां पर लेकर चलता हूं आप लोगों को तो कुछ आपको बस इतना दिखाई दे रहा है देखो एक तो style.css मैंने यहां पर link कर दी है तो अब अगर मैं यहां पर refresh करता हूं तो वह आपको कुछ उस्तिर्गी से दिखाई दे रहा है इट्स वाल विकॉस आपको कुछ उस्तिर्गी से दिखाई दे रहा है एंड अगर आप css को भी देखोगे तो यह भी कुई हाइफाई नह इसके अंदर भी color मैंने इस्तिर्गी से कर रखा पैडिंग वेट बिसिकली जो कंटेनर है न यही आपका में कंटेनर है एंड फिर यह वेदर का है आपका हैडर हो गया दोनों को side by side करने के लिए एंड जो हमारा input field था आप देख सकते हो यहां पर किस तरगी से मेने border को नन इदर सर्च को हमने इस्तिर्गी से सेट कर रखा है कि बराबर लेट साइड पर मुझे इस्तिर्गी से दिखाई दे दो वह अगर यह code अगर मैं ना भी लिखता अगर मैं सेप करता हूं और इसको रिफ्रेस करता हूं तो देखो बहार आ जाता है वह देखो क्या और है वह मैंनिफाइंग ग्लास चाहिए था सब्सक्राइब हमने यह code लिखा है ठीक है अब यह पूजिस्टन क्यूंकि अगर मैं आग भी पूजिस्टन एप्सलूट लेट इतना इतना करता तो कहीं ना कहेंगा इस वह बहुत लंबा चला जाता है और वो CSS वाला पाट हो जाता जो अगर आप देखोगे so here we have what now यह वाला जो एक पाट इसको मुझे करना है जहां पर आगर आप देखोगे तो यह तो हमारे में कंटेनर था उसके अंदर बस आपको यह हैडिंग चाहिए यह डेटा चीए यह डेटा चीए यह डेटा चीए यह डेटा चीए बाकी यह मुझे दो डेटा चीए उसके अंदर तो यह मेरा सेकेंड पार्ट है एस्टेमल के अंदर ठीक है तो मैं यहां पर चलता हूं मैं यहां पर जब गया तो यह जो मेरा पार्ट वान था इसको मैं हटा जयता हूं यहां पर लिख सकते हो like input field search यह city search कुछ आप इस तिर किसे लिख सकते यहां पर लिख सकते वीड डेका away the main data कर सकते क्यां मेन टेटा सब हमें यहां मिलना है & यह एक्स्ट्रा डेटा यह एक्स्ट्रा इंफु आप यहांपे लिख सकते तिश्तर कि ठिकर तो यहां पर अब हमारा में डिव आने वाला है तो यहां पर मैं चलता हूं तो सबसे पहले लेस्टू इसमें we have a class जो की है आपका वेदर का सीटी दैन गाइस उसी तरह के से वी हैब वान मोर क्लास अब उसी की नीचे जो हमारा डेट टाइम था अब इसको रख रहा हूं दैन वी है वाला जो डीव है वह वह विगोज अब इस पाट एक की नीचे मुझे वह चाहिए दो हम डिरेक्ली करते तो भी एक की नीचे आई जाता कोई बड़ी बात नहीं थी वह बट यहां पर मैं चलता हूं वेदर डेटा पाफेक्ट अब इसके अंदर वह जो डेटा आता है तो वह we have a class with a forecast थीक है अंद तो इसके अंदर वह वन मोर वुट वी है वाड़ी विदर हमारा आइकन आएगा तो इस थालिए यह पार्ट भी होने वाला है अउल्मोस्ट एंड खाली बचा एक चीज एंड ड़ाट कर तेंपरेचर तो इसके नीचे में चलता हूं here we have a weather temperature वेदर का टैंपरेचर एंड उसके अंदर आप वह दो डेटा बाकि जो साइड बाई साइड अब जो साइड बाई साइड चाहिए तो इसके लिए वी एक लाइब क्लास कॉल वेड़ अंप इससे किसे लिख सकते हो मीन मैक्स एंटेट करोगे तो बाइड दिफ़ल्ट वह आ जाता है तैन वी एफ लाइब क्लास एक और जहां पर आपका जाएगा वह वेड़ मेन करके है इसी को यह कोई कर लेता हूं इसको यह कर देता हूं इसक क्या प्रेट करना होगा मुझे बस इसको क्रेट करना है जो कि मैरा मेन कंटेनर होगा जिसके नदर पहला या आपका दूसरा या आपका थीसरा यह आपका चौथा तो इस तरिक से चार वाक्स हो आप आएँगे तो हम step by step जा रहे step by step यह समझ रहे कि कैसे हम अपना जो ले आउट है उसको हम टैकल कर सकते and styling then हम CSS के तुर and main जो JavaScript होगा उसको हम समझेंगे ठीक है so now we have our weather info ठीक है so it's weather underscore info तो इस तरह किसे हमारा main d बन जाएगा weather info लगे तो आप इसको भी एक section बना सकते थे हैं लगे तो यह भी एक section की तरह आपका काम करेगा या perfect and by the way यह अगर section है आपका तो यह भी आपका section होना पड़ेगा ठीक है this is the rule and all right perfect तो इस से किसे मेरा काम हो चुका है जिसमें से मैं एक करता हूं हमारा जो पहला होगा वेदा अंडिसको कार्ड या इस पॉपक्ट भी जो वेदा अंडिसको कार्ड यह पता है मैंने क्यों ली यह मैंने इसलिए उसके अभी को एक icon है दूसरा यह मेरा data one by one है एक की नीचे के तो यह हमारा main पार्ट होने वाला पहला कार्ड ही में डिजाइन कर रहा हूं जिसके अंदर वी है फर्स्ट आवर आइकन तो दिस्टेम आइकन को तो कल लेता हूं कॉपी ठीक है क्योंकि उसको आपको बतानी की नीच नहीं है हमने यह कैसे गेट कि सिंपल फॉन और सम में जाना है हमें उसको चेक करना है एक डिब लूंगा जिसपे एक वी हब पैराग्राफ जिसपे लिखा होगा फिल्स लाइक क्योंकि यह तो नॉर्मल इस्टेटिक वेल्यू बर्थ हां यहां पर अब हमारा जो डेटा है वह हमें अब एक्च्वल में मिलने वाला है डाटीज वेदर सो हेर वी हाव फिल्स ल और मैं रिफ्रेस करता हूं तो आप देख सकते हो कि मुझे कुछ उस्तिर किसी दिखाई दे रहा है फिल्स लाइक 15 डिग्री एंड यह जो रीजन है यहां पर यह जो मैंने लिखा तो 15 तो 15 हो गया बट यह जो एक यूनी कोड लिखा है यह आपका डिगरी का साइन है मैंन लेता हुँ एक कॉपी ठीक है यहां पर मैं आता हूं यह मेरा दूस्रा काड झीव कई ओम इस काड जो की की mucho humidity दैन वी है वान्व मुट एकाई आप काम्राइज नि exam किसके लिए for 00Dadow होगा इसको मैं double code के अंदर double code तो यहां पर कुछ ऐसा होता भी नहीं है बर्थिया जो भी हो यह मेरा काम हो गया है तो आप खाली मुझे body की ऊपर चलना होगा यहां पर गाइस मुझे मेरा script लिखना है क्योंकि मुझे आप सिस बेसिकली मेरे जो javascript उसको add करना है so here we have a source and then we have a index.js file this is it तो यह मेरे HTML का काम complete CSS में already add कर चुका हूं and मैंने javascript just अभी add कर दी ठीक है तो मैं आप यहां पर चल रहा हूं here we have a index.js file तो अब हम हमारे style को मारो गोली इसको भी मारो गोली यहां पर आप चलिए देख से पहले we need to select the dome elements मुझे अब उनका reference लगेगा मैंने आपको object में बताया था what is your call by value and then what is your call by reference तो call by reference अब हम करते तो उसका original data हमें मिल रहा होता जिसको बहुत इजली चेंज कर सकते है ठीक है so now मुझे अब जितने भी data यहां लगने वाले उनका मुझे reference लगेगा basically मुझे उनको get करना है and यहां पर चलता है we have index.html जिसमें अगर आप ध्यान से देखते हो so this is not the index.html जो मुझे चाहिए यहां पर यह है वो तो यहां पर आप देखोगे तो सबसे पहले मुझे क्या लगने वाला है मुझे लगने वाले यह सारी चीजे यह मुझे जो second section में जो basically हमारा part है second वाला this one इसके अंदर यह जैसे weather का city क्या है weather city या date and time उसका like forecast उसका icon temperature क्या है यह वाला जो पार्ट है यह अब मुझे लगने वाला है ठीक है so मैं कैसे कर सकता हूं मैं यहां पर चलता हूं so here we have city का नाम and that is your document.queryselector simple. क्या option आता है नहीं option नहीं आता है so it's a weather underscore city ठीक है तो अब यह मैंने कहां से लिखा यह मैंने लिखा यहां से h1 में here we have a weather underscore city copy यह आप चाओ तो ऐसे भी paste कर सकते हो तो इससे अब क्या होगा कि जो मेरा h1 ने उसका access मेरे पास आ चुका है अब मैं city name dot inner html या dot inner text या text content equal to कुछ भी लिख दूँगा तो मुझे वो जगे का नाम मिल जाएगा ठीक है जो भी आप लिख सकते हो एंड इस तरह करता बूंग ऐसी देख लीजे मुझे पूने इंडिया पूने इंडिया तो मैंने html में नहीं लिखा राइट यह तो मैंने नहीं लिखा इस जस्ट मैंने क्या कि जावस्क्रिप्ट की मैं मैंने विदी हेल्प ऑप डॉम मैंने उ इस तरीके से मेरे पास डेटा है तो मैं उनको कॉपी कर दे रहा हूं प्लीज अब आप यह मत बूलिएगा मैंने क्यों कॉपी किया क्यूंकि इसमें ऐसा कुछ है नहीं जो मैं आपको टाइप करके बताऊंगा या मैंने कॉपी करके बताऊंगा तो डिफ्रेंस आ जाएग हमारा आइकन है और आइगेस आइकन को उपर रखना बैटर रहेगा दैन वेदर का जो मिन मैक्स है और वेदर का जो बिसेकली मैक्सिमम है तो इन सब को मैंने एक एक वेरियाबल में स्टोर करके रख दी इस इस ठीक है पॉफेक्ट तो दिस आउर स्टेप वान नाव लेट जो कि यह बोलता है फैच वेदर डेटा अब हमें वेदर का जो डेटा उसको फैच करना है ठीक है एंड हमने अल्रेडी पढ़ा था हमारा एडवांज आउसकिट में की कॉल बैक हैल से बचने के लिए हम यूज करते किसका प्रॉमिसेस का और प्रॉमिसेस को भी और सिंपल अब यूज करना ही पड़ेगा अब यूज करने की जोथ नहीं है तो ओपन वेदर में आपको आना है है सिंपल साइन इन कीजिए और यह कुई स्पॉंसर भी नहीं है आप लाइक करना ही पड़ेगा डेट अगर आपको कोई पर रख लीजे एंड में फिर से बता रहो गाइस प्लीज आप मेरा प्लीज आप मेरा प्लीज की मत किजिए गा क्योंकि लिमिट है इसमें कुछ तो भी आई गाइस है तो फिर फिर खत्म हो जागा इन कल की दिन अगर मुझे इसका यूज पढ़ा तो मैं यूज नहीं कर पा यहां पर आपको दिखाए देता है कि इसको करने की कौन-कौन से तरीके है क्या-क्या देटा आपको चाहिए इस एक थभूब so here we have this current weather data hourly forecast data daily forecast data ऐसा वैसा है ना तो ये current weather data आप API docs पे click कर दीजिए तो जब आप इस पे click करोगे तो आपको इस तरीके का पूरा देखो data आजाता कि क्या है कैसा है किस तरीके से आपको करना है तो आप यहाँ पे सब कुछ पढ़ सकते हो जब आप इसको heat करते हो तो आपको किस तरीके का data दिखाई देता है देख रहो यहाँ पे कुछ इस तरीके का data आपको दिखाई दे रहा है तो यह सब के साथ आप खेल सकते हो ठीक है तो यह आपका बेसिकली मेरा मेन फंडा यह था कि आपको API की चाहिए यहाँ पे बसर कुछ नहीं बाकि तो URL मेरे पास पड़ा वाथ तो आपको टेंशन नहीं लेना है तो अब बस वही करना है और उस एक्स्ट्राक्ट रेलेवेंट डेटा और कुछ डेटा को मुझे एक्स्ट्राक्ट करना होगा लेट से टेंप्रेचर इमिडेटिव एंड यह सब वह सब आप पेज लोड करें यह आप उस पर्टिकुलर युर्ल पर विजित करें तो बाइड फंक्सन कॉल हो जा रहा है इसमें लोड करना है इसमें गेट वेड़ डेटा इस इट खत्म यहां पर बेस पार यह कि दा मोमेंट पेज लोड होगा यह चल जाएगा ठीक है अब मुझे इसको डिफाइन करना होगा सो कॉंस्ट गेट वेड़ डेटा में फैट अरो फंक्सन यहां पर यूस कर रहा हूं और जब भी आप फैच एप्या के साथ खेलोगे आपको उसको एसिंग फंक्सन बनाना पड़ेगा तो वी नीट तो राइट एसिंग वी नीट तो गो वी ट्राइं देन कैच यहां पर क अब यहां पर मुझे लगने वाला है मेरा API तो मैं क्या करता हूं यहां पर मेरे पास अलड़ी API है तो उसको मैं कर लेता हूं कृपी जो इस तरीके से है न नें कोभी कर रहाँ और इतली दूर जो मैं ने वी की यस्त गेनरेट की थी उसको अपको कॉपी करना है यहां पर इस त्रीकी सेट करना है यहां पर एक बैक टीग शुंस किजी margin यहां पर backtrick पता है में की यूज कर रहा हूं just because of this part यहां पर आप देख सकते हो after this question mark this is your query parameter जहां पर मैंने क्या की Q equal to Q means your query equal to यह आपको CT में यहां पर पास कर रहा हूं and यह बहुत ही ज्यादा जरूरी है ठीक है यह जो है इसको आप इस तरकी से ना करके आप इस तरकी से भी कर सकते थे अगर आप यह जो URL जानुए मैंने रॉंग लिखा क्योंकि एबरी टाइम हीट होगा तो मेरा एक-एक माइनस होता जाएगा जितना total credit हमें मिलता है इसलिए मैंने जानुए इसके URL में रॉंग करके रखता हूं ताकि मैं कुछ भी चेंजस करूँ तो वह हीट ना हो ठीक है तो फिलाल अभी एकदम उसी तेरे से कर और नीची हम चलते हैं तो जो तैंपरेचर मिलता यह देन फो तेंपरेचर यह आपका मैक्सिमम तैंपरेचर यहां पर प्रेस हमें सबाई है वेट की स्पीड अभी हां से देख सकते हो टाइम आप यहा पर देख सकते Kerry कर में हो फिलागा है यह हैॉट taş and here we have our name Pune तो जो भी data हमें चाहिए यहां पर आप देख सकते हो ठीक है तो आप मुझे इन सभी data को get करना है तो हम कैसे कर सकते देख लीजे तो यह तो आपका API है लेकिन सबसे पहले आपको API call करना पड़ेगा here we have a response आपको await लिखना पड़ेगा and then you need to go with the fetch method ठीक है तो यह fetch method में यूज कर रहा हूँ and यहां पर यह जो मेरा weather URL उसको मैंने पास कर दी this is it यह जो response मुझे मिलता ही है string format में basically json format में I need it in original format object के form में यह भी आपको promise return करता है तो हम wait करेंगी future में जो भी data आएग यहां पर मेरा जो भी response में json so you need to write dot and then json function जो इसको मैं call कर दूँगा यह क्या करेगा जो भी string data है उसको यह convert कर देगा किसमें हमारा जो original object में अब मैं इस data के साथ खेल सकता हूं and by the way guys ऐसा कोई भी problem हो मैंने markdown में अगर आप नीचे आओगे तो यहां पर मैंने कुछ वो भी करके रखा हुए चीजे कि अगर कुछ चीज है तो हम क्यों यूज कर रहे है न तो यहां पर सारी चीज आपको मिल जाएगी जो भी मैं यूज कर रहा हूं या जो बेसिकली सब यहां पर है अल्रेडी ठीक है अल्राइट तो इस तरीकी से यह डेटा मुझे मिल गया है यहां पर हम अब एक काम कर सकते है न इस डेटा में मुझे कौन कौन सा डेटा मिल रहा है क्यों न मैं आपको वो दिखा दो console.log and then data ठीक है at least इतना मैं आपको दिखा सकता हूं मैं यहां पर चल रहा सेव करता हूं यहां पर यह जो पार्ट है इनको अभी हटाओ यहां इस इस आवर्स तो इसकी फिर क्या नीड है यहां पर मैं चलता हूं इसके तो guys I hope आप आपको बताने की बार बार जौत नहीं की source code कैसे get कर सकते हो तो इसको मैं अटा देता हूं तो यहां पर है inspect console object and आप बहुत clearly देख सकते हो कि मुझे मेरा data आगी है ठीक है तो यहां पर आप देखो कि here we have a dt और basically तो आपका time है name में आपको पुने दिख रहा है time zone है weather यहां पर आजाएगा जो भी data country यहां पर आपको इंडिया मिल रहा है तो कुछ data है जो मुझे चाहिए अब मुझे extract करना है याद है हमारा जो यह step 2 है हमारी step 2 में यही बोला गया है extract the relevant data from the API तो data तो मुझे मिल चुक है करना है ठीक है सो इसको आप मैं हटाता हूं ठीक हटाने की नीड नहीं है रखते है यहां पर मैं चलना हूं और हम बहुत इजली नब इस्ट्रक्टर कर सकते जो हम अलड़ी पढ़ चुक है सब्सक्राइब जो भी data होगा from our data ठीक है जो मुझे चाहिए we have a main, the name, weather, wind, system and dt यह मुझे क्यों चाहिए क्योंकि main में अगर आप देखोगे तो मेरा temperature, pressure, humidity सब इसके अंदर आ गया मैंने पुरा यह main container है उसको मैंने get कर लिए तब main.humidity, main.pressure, main.temperature बहुत इजली मैं कर सकता हूं then मैंने क्या use की? name जिससे मुझे पूना मिल जाएगा फिर मैंने system use की क्योंकि system के अंदर अगर आप चलते हो तो system के अंदर अगर मैं तूप पे इता मैं फिर से बताता हूं यह क्या हूँ आप अगर मैं चलता हूं system पे then system.country लिखूंगा तो मुझे तो IN किसको रिप्रेजेंट कर रहा है इस इंडिया, इस नेपाल, पकिस्तान US, स्रिलंका, बांगलादेश क्या यह IN? नहीं मालूम बढ़ हाँ वह एक API है अगर जहां पे आप इस तरके से code देतो तो उसका original जो country का full name में वह हमें return कर देगा same अगर आप देखते हो, यहां पे we have this DT यह जो DT है यह आपको time दे रहा है in milliseconds तो इसको भी मुझे मिलिसेकंड में convert करके फिर यहां पे भी में को यही internationalization API हम use करेंगे same वो फिर उस country का जो date and then time वाला format है उसमें convert कर देता है तो यह API बहुत काम आते है तो एक API के अंदर भी मैं आपको दो और extra API बताने जा रहा हूँ and इससे पहले वाले में भी मैंने आपको दिखाया था हम कैसे वो एक API उसकर सकते थे navigator वाला याद है तो यह हो गया then we have this weather तो आप यह देख लिजे कि weather का या here we have a weather and यह weather का भी बहुत important हाथ है क्यों क्योंकि इस weather के अंदर ही तो आपका description है आपका icon है आपका main text वो क्या clear है या cloudy है या rainy है जो आता है न टॉप पे नाम यह वाला नाम basically यह दिख रहा है यह clouds यह आपका main हो गया यह तो आपका city हो गया यह system.in India वाला फिलाल तो यह पे आपको कुछ और आएगा बट यह है इसलिए मैंने उसको get करके रखा ठीक है yeah this is it अब इतना मेरा काम हो गया है अब हम चलते हमारे third step पे जो की है we need to review the I mean review the API data जो की हम already अभी कर चुके so third step it's also done then we have our fourth step जहां पे आपको display the city name आपको city का नाम को display करना है जो की बहुत दीजिए बट हाँ आपको साथ में उसका country name जो इसको भी display करना होगा and country name में display नहीं कर सकते as it is क्यूंकि हमें जो data मिलता है वो मिलता कि किस form में country के code के form में जो की एक IN है but in reality मुझे आयन नीच यह मुझे चाहिए कुछ वो इस तरीके से जहां पे वो लिखा होगा इंडिया इस तरीके से ठीक है मुझे पूने कॉमा आयन को इंडिया में convert करना है तो यह हमारा fourth step है यह हम कैसे कर सकते हैं तो उससे पहले में करता है इसको मैं हटाता हूं अब इसकी भी मुझे नहीं है इसकी भी मुझे नहीं है फिलाल यह तो आपको पता चली चुका है तो हम जितना हो सकता है उतना कम रखते हैं चीजों को है ना ओल्राइट यहां पर मैं चलता हूं internationalization API in JavaScript यहां पर आपके देख सकते हो यहां पर आप देख सकते हो इतने सारे देखो date time format है we have display करके भी होगा यहां पर static properties here we have this internationalization basically intl.displayname तो इसका क्या काम होता है यह एक ऐसा object है it enables the consistent translations of language region यहां पत्चे से नहीं बता इन्होंने बट कोई नहीं मैं आप लोगों को बताता हूं here we have, ठिक इसी के नीचे अगर आप आते हो तो यहां पर बहुत किलियली देख सकते हो यह एक ऐसा object है and it's a part of your internationalization API in JavaScript it provides language sensitive string comparison number format कर सकते हो and date and time format आप कर सकते हो and वहीं पर तो वहीं पर जो second part basically हमारा function का नाम है जो अभी हम call करने जारे जहां पर अगर हम country का code pass करते है हमारे इस API को then as an input तो वह क्या करता है वह उसका corresponding full name होगा country का वह हमें in English return कर देगा simple simple एक जो code आप देते हो country का code उसका actual full name है वह हमें return करके देता है तो बस इतने ही इसका काम है code को proper तरीके से हमें format करके देना किसे यहां पर आते हैं city name dot we have inner html अगर मैं यहां पर simple already we have a name अगर मैं सरी पितना भी लिख देता हूं तो भी मेरा अगर आप देखोगे यहां पर इस जेगे पर here we have this अगर मैं refresh करता हूं तो मुझे देखो पूने आगया मैं जो पूने मैंने खुछ से हाड कोड़ नहीं की है यह वो डेट है जो मैंने API से गेट की but the problem is कि अगर मैं पूना and then comma वो मैं if you remember we have a system dot we have a country country है न तो यह मैं इस तरह किसे कर नी सकता फिर इहां पर उसके लिए मुझे अब इन दोनों को क्या करना पड़ेगा guys back tick के अंदर रखना पड़ेगा and here we have template literals comma and then again here we have a template literals इस तरह किसे ठीक है so problem यहां पर क्या आने वाला है कि अगर इसको फिर से मैं refresh करूंगा तो मुझे पूना comma and then मुझे इस तरह किसे so if you are okay with this simple country का code then it's fine but कहीं नहीं यह उतना मजा नहीं आ रहा है तो मुझे कास यह पूरा इंडिया बोल देता खली code ना देके तो हां उसके लिए हम इसका यूज करते है and by the way इसका यूज कैसे करना है अलड़ी इहां पर आप देख सकते हो कि आपको यह एक अलड़ी नहीं पर देख सकते है यह इन टील डॉट डिस्प्ले नेम्स आपको लिखना होगा ब्रैकेट के अंदर यह जो है ना यह जो इन दिख रहा है यह आपका कंटर का कोड है हमारे केस में वह आई एन होगा आपको यह टाइप में यह लिखना ही पड़ेगा तो यह जो एक पार्ट है इसको मुझे मिक करना सिर्प यह एक पार्ट उसको मुझे मिक करना है अधैंडे एध्यां मिद्म में देखला यह और hè जोभी डेटा वो रिटन करता है उसको मुझे यह OFF method है उस पर यूज करना है and then again वो data मुझे वहाँ पर पास करना होगा and यह बहुत जाद इंपोर्टेंट है क्यों क्यों कि यह जो OFF method है यही वो एक ऐसा method है जो country code को convert कर रहा है actual full length में तो इसकी मदद से तो आपको पता return कर देगा कि हाँ यह कौन सा data है बट उसको actual में चाहिए तो आपको OFF method यूज करना है तो मैं क्या करता हूँ इसी कोई अप में copy करूँगा लेकिन उससे पहले so guess मैं क्या करूँगा यहां पर यह जो मेरा part है ना इसको मैं as an argument एक function को पास करने जा रहा हूँ let's get here we have a country and then name ठीक है yeah this is it तो यह एक function है जिसको मैंने पास कर दिए I mean मैं आप create करने वाला हूँ तो यह जो हमारा weather app है इसके बाहर में जाता हूँ to get the actual country name ठीक है तो इस तरह किसे मैंने गया comment इसको मैं कर देता हूँ yeah and यहां पर सो कॉंस it's a fat arrow function ठीक है यहां पर आपको वो क्या करना है fat arrow function होगा and यहां पर आपको वो country का code मिल रहा होता तो आप यहां पर code लिख सकते हो इस तरह किसे ठीक है yeah this is it तो बहुत ही जाता simple है it's just मुझे यह लाइन को कॉपी करना है इसको मैं कॉपी करता हूं and मैंने यह सब को एक ही लाइन में करूंगा मैं फालतु का एंट्रेटेंड नहीं करने वाला इस code को इस तरह किसे and यहां पर dot फिलाला में चलो as it is रखता हूं यह सभी को मैं हटाता हूं return कर रहा हूं ठीक है यह तो इसमें मुझे क्या डेटा मिल रहा है वो देखते है है न जो कि मज़ा आ जाएगा and by the way यह जो इन लिखा है न यहां पर मुझे मेरा जो कोड़े वो चाहिए होगा इस तरह किसे तो यह मेरा कोड़ मैंने यहां पर पास कर दी चाहिए अब वह इन हो चाहिए वह आई एन ओ यह जी बियारो great Britain basically United Kingdom आ जाएगा तो मैंने पास कर दी तो अब इससे होगा यह जो भी कोड़े उसका डेटा आ जाएगा है ना जाने मैंने कितनी बार बोल दिया होगा यह बट मैं चाहता हूं कि आपको एक दिया मच्छे से समझे और मैं यहां पर रिफ्रेस्ट करता हूं यह देखो मुझे आपको मैंने क्या पता है यह जो आपको वहां पर पास कर देना इस यह वह फाइनल मैथट जो अब वह अब यह क्या कर देगा काईस अच्छल जो नाम है उसमें और कर देगा अब यहां पर कुछ और कंट्री का कोड होगा अब जो भी अगर बार देश से देख रहे हो तैन आपको टेंसे नहीं करने क्योंकि मैंने इहां पर आइन नहीं लिखा मैं जो भी जगा है उसका जो भी मुझे अपर कंट्री कोड दे रहा है उसको मैंने कर दिया ठीक है यह अब मैं इसको हटा रहा हूं ठीक है मैं जान मुझक कि API जो मैं गलत कर रहा हूं ताकि बार बार यह हीट ना हो कि इसका क्रेडिट खत्म ना हो जाए यह दिस इजिए तो यह मेरा पहला यह मेरा दूस्रा काम हो गया तो आपको एक new API सिखने मिला यहां पर जो कि बहुत जालते हैं and that that is of fifth one now we need to format our date and then time हम already date and time के साथ खेल चुके हैं तो यहां पर भी आपको बहुत ज्यादा मज आएगा तो जो data मुझे यहां पर मिलता है अगर आपको मैं दिखा हूं है ना तो here we have our data यहां पर अगर मैं लेके चलता हूं इंस्पेक्ट पागर मैं चलता हूं console पर तो कोई data फिलल है नहीं यहां पर है क्या data and यहां पर data आएगा भी नहीं क्योंकि मैंने जस्ट अभी उसको close कर रखा हुआ है फिर and यह data को मुझे एक बार इस से करना पड़ेगा ताकि मुझे console पर data आ जाए चलो ठीक है अब मैं यह particular जो seconds वाला है इसको मुझे कुछ इस तरीके से convert करना है तो यह भी बहुत awesome opportunity है आपके लिए कि आप वीडियो को करो pause and आप सोचो कि अगर आपको कोई सिर्फ एक ऐसा time दे जिसमें आपको seconds वाली जो data है वो मिल रहा है तो उसको आप कैसे इस तरीके से पूरा एक complete date, date and time में convert कर सकते हो, it's a challenge, interview वाले भी पूछ सकते है कि एक seconds को आप किस तरीके से इस तरीके से format कर सकते हो, तो वो करने के बहुत सारे तरीके हैं जिसमें से एक आपका ये भी है, यहाँ पे भी अगर आप देखते हो, I mean देखते हो तो we have our international.date time format, यहाँ पे भी आप डिर्क्ली इसकी मदस इसको change कर सकते हो, same हो ये फंडा है, new, intl, just उससा में display names था, अब आपको खाली date time format करना है, किस region या किस language में करना है, and आपको format जब आप करते हो, तो यहाँ पे आपको basically एक option तो पास करना पड़ता ही है, but वो option यहाँ पे इन्होंने दिखाए नहीं, I guess, but कोई मैं आपको बता दूँगा, है न, हाँ एक चीज़ या दखना, यहाँ पे जैसे थुई देर पहले, इससे पहले हमने off method यूश की थी, यहाँ पे आपको लगने वाला है dot format, ठीक है, यह आपको या दखना है, and आप चाहो थी, इसको थोड़ा सा पढ़ सकते हो, ठीक है, इस यह DT है, इसको मैं copy कर लेता हूँ, all right, मैंने paste कर दी, वो DT यहाँ पे, ठीक है, तो मैंने उसको, देखो, new date, यह constructor जो मैंने आपको बता था, जो हमें पूरा time दे रहा होता है, तो मैंने into 1000 कर दी ताकि उसको मैं millisecond में convert कर सकूँ, अब अगर मैं इस से current date को अगर मैं log करन चाहूँ, तो अब आप देख सकते हो, कि एक second मैं clean कर देता हूँ, तो मुझे कुछ हो इस तरके से date आ रहा है, यह देखो, 2024, मतलब आ गया ने, at least इतना तो आ गया, जो भी मुझे DT दिया गया था, उसकी मदद से मुझे पता चल रहा है, इस तारी के February का, 2024, टाइम मुझ देखो, फ्राइडे, 2024, टेश, खत्म, आ गया टाइम तो देखो, यहाँ पर कितनी इजली मेरा टाइम तो आई चुका यह है न, बट फिर भी हम इसको और बेटर तरखी से करेंगे, जहां पर we need to have one options, ठीक है, एक options करके एक variable बनाए, basically यह एक object है आपका, जिसके अंदर we have a week key and then value जिसमें weekday, year, month, day, hour, minute and then seconds and यह उसका type है, यह long, numeric, long, numeric, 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 यह एक option है, option हमने इसलिए create कि क्यों कि जब हम इस तरह की से यह internationalization API यूज करेंगे for our date time format, तो यह तो आपको पास करना ही है, जो मैं थोए दिर पहले दिखाया था and आपको option पास करना है, जिसमें पाता है कि आप जब इस को कॉल कर रहे हो, तब आपको in return क्या क्या चाहिए, तो आपको एक weekday लगेगा, year, month, day, hour, minute, seconds, कहने का मतलब है, कि weekday यह आपका हो गया, month, day, year, hour, minutes and then seconds, दो मैंने इहां पर seconds add की हुई है, बट मैं actual में इसको comment कर दूँगा, क्योंकि seconds नहीं अच्छा नहीं लगेगा वो, ठीक है, and मैंने एक और चीज़ कहा था, if you remember, कि अगर आप यह करते हो, no matter what, at the end में आपको एक extra method पास करना पड़ेगा, that is format, ठीक है, तो यहां पर भी बस होई है, अभी हमने जो बनाया, यह जो code होगा, यहां पर आपको format यह जो written है, उसमें format method जो है, उसको call करना है, now यहां पर यह जो DTT दिखाई दे रहा है, basically वो पहले का होगा, यहां पर आप हमें current date लगने वाला है, तो यह वाला जो date है, वो फिर से आपको यहां पर भी पास करना पड़ेगा, and यह जो आपका formatted date है, उसको हम कर देंगे, return, इस तरीके से आपको पता चल गया, यहां पर पूरा data मुझे मिल रहा होता है, इसको मैं run करूंगा, तो मुझे मेरा data आ जाएगा, इसको यह जो चेक ही कर लेते, क्या होता है, console, यहां पर हम नहीं कर सकते फिलाल, बट जो भी हो आपको पता चल जाएगा, ठीक है, so index.js file पर हम चलते है, ओ भही हो, तो city का नाम तो मुझे मिल गया, उसी तरी के से date and time भी है, तो date time को भी मैं copy कर लेता हूँ, यहां पर आते है, dot we have inner HTML, will be equal to, अब यहां पर मुझे वो पूरा data लगने वाला है, तो हम यहां पर कर सकते, get time करके एक function बना लेते है, get date and time आप कर सकते हैं, आपको dt pass क इतने ही करना है, simple सा, थोड़ा सा उपर आईए, ठीक, इसी की नीचे, to get the date, data नहीं, date and time है न, इस तरी के साईए, cons get date time, यहां पर हम एक dt pass कर रहे हैं, इसके अंदर, ठीक है, and यह जो code इसको copy कीजिए, यहां पर paste कर दीजिए, ठीक है, तो इसकी आप need नहीं है, console.lock formatter, ठ ठीक है, मैं जानवाच की दिखाता हूँ, आपको formatter क्या है, and you can do one thing की, इसकी भी आपकी need नहीं है, आप directly इसको ही return कर सकते हो, मैंने का नहीं, जितना code आप sort कर सकते हो, उतना better है अपने लिए, ठीक है, यह तो बहुत ही ज़्याद एजी था है, इसमें कुछ ऐसा तीर था रहा है, यह कुछ options है, जो मैंने हमारा basically API जब हम call करना है, यह date time format उसमें हमें options pass करने रहते है, अगर आप यह pass नहीं करते हैं, तो आपको फिर वो date time नहीं मिलने, basically यह day hour and then minute नहीं मिलने वाला, उसके बाद जो भी data आपको आया, वो इसने accept कर ली, मतलब store कर लिया, तो मैं वो data आपको दिखाना चाहता हूं कि क्या है वो data, and then उसी main data में आपको dot format method को call करके, वो जो data हमें मिल रहा है, original वाला, उसको हमें pass करना रहता है, बस खत्म, इतना काने से आपको आपका data आजाता है, यहां पे, है ना, तो मैं एक बार यह देखना है कि मैंने API ठीक कर लेता है, so here we have a dt, here we have, oh my god, yeah, so यह dt मुझे यहां पे नीदी नी हो, तो मैंने जान मुझ कि वहां पे आपको दिखाया था दिखाने के लिए, तो first line तो by default dt तुमें get करी रहा हूं, ठीक है, so मैं फिर से इसको refresh करता हूं, yeah, see, so this is what आपको यह मिल रहा हो, यह जो date time format आपको दिख होगे, and इसके अंदर guys, अगर आप ध्यान से देखोगे, तो we have this format method, and the moment आप उस format method को call कर दोगे, आपको आपका जो data वो मिल जाएगा, simple सा, ठीक है, बस यह यही था आपका guys, date and time वाला जिस तरी किसे आप format कर सकते, तो हमने एक API देखे, जिसके अंदर हम दो चीज को कंट्री, full name, convert कर दे रहे, and जो एक seconds मिला था, उसको अब हम complete एक पुरा date, time जो भी उसमें, convert कर पा रहे, and I guess data भी मुझे मिल रहे, देखो, मुझे data आगया, अब वो तो बच्चो वाला काम था, यहाँ पर फिलाला भी, sky कैसा है, weather, clear है, cloudy है, या उसका icon वो तो बहुत easy, क् कि वो तो by default हमें मिली रहे, if you remember, by default हम मुझे मिल रहे, उसका तो कोई tension ही नहीं है, system हो गया, या system में नहीं, temperature, weather, weather में by default clear मिल रहे, तो weather.main लिख दूँगा, यहाँ पर मुझे clear आजाएगा, weather.icon पास कर दूँगा, मुझे उसका data आजाएगा, basically icon आजाएगा, वो जो भी ह है, and icon आपका Unicode में, and by default ये आपका Unicode तो मैंने दिखा है, कैसे हम ये degree दिखा रहे थे, तो वही degree वहाँ पर आपको दिखाना होगा, ठीक है, तो यहाँ पर चलते है, markdown, so now the display additional weather details, simple, जैसे temperature, minimum, humidity, and all यह सब वो सब, so guys, उसके लिए तो आप कुछ ज्यादा है ही नहीं, we have underscore, we have a temperature, dot we have a inner text, भी आप यहाँ पर कर सकते हो, by the way, ठीक है, जहाँ पर आपको लगने वाला है, main dot, we have a main, and then अगर आप जाओगे यहाँ पर, so main dot we have a temp, okay, so see, we have a main dot temp, this is it, अगर आप इतना भी करते हो, आपका गाम हो जाता है, ठीक है, तो मैं यहाँ पर दिखाता हूँ इसको रन करके, यह देखो, 298.23 मुझे डेटा आगया, तो कितनी इजली हमें डेटा आगया, लेकिन कहीं नहीं कि यहाँ पर डिगरी सेल से सवाला एक आइकन मुझे लगेगा, तो उसके लिए guys, we have, यहाँ पर मैं चलता हूँ, 176, basically उसका, प्रॉब्लम अब यहाँ यहा किसे करना पड़ेगा, ठीक है, यह कर देते हो, यहाँ पर अगर आप आते हो, तो ध्यान से देखना, यहाँ पर इस जगे पर, कुछ दिख रहे हैं यहाँ पर, नहीं है न, but the moment मैं refresh करता हूँ, अब आप सोच रहोंगी कि यह क्या हो गया, यह भई ऐसा कैसे हो गया, मैं आ text content लिखते हो, तो क्या आता है, let's do one more thing, let's go with text content, क्या हो, अगर मैं text content लिखूं, फिर भी नहीं कर रहा है, ठीक है, फिर भी नहीं चल रहा है, लेकिन अगर आप मैं inner HTML लिखता हूँ, and इसको refresh करता हो, तो boom guys, see, अब आप देखो, यह आप आपको यहाँ पर, एक degree वाला जो अगर आपको 23 नहीं दिखाना है, it's fine, but हाँ, अब जो बाकी की जो दो है, वो मुझे जरूर यहाँ पर दिखाना है, that is, अब यह temperature minimum, जहां से देखना, मैं यहाँ पर चलता हूँ, dollar, and it's again a main dot, here we have a temp underscore mean, I think it's a temp underscore mean, है न, तो आप coordinates पर जाओगे, here we have a main, and here we have a temp underscore mean, ठीक है, यहाँ पर देख सकते हो, it's a temp underscore mean, so temp underscore mean, आपको लिखना होगा, इसे कोई copy करना होगा, यहाँ पर paste करना होगा, ठीक है, यह जो भी है, चलो ठीक है, temperature minimum and maximum है, guys, मुझे वो decimal के बाद कुछ भी data नहीं दिखाना है, so only for that reason में क्या करने जा रहा हूँ, हमारा जो भी यह data होगा उसको dot to fixed, if you remember हमने यह already पढ़ा है, ठीक है, उसमें मैं convert कर रहा हूँ, convert करके basically मैं इसके अंदर कोई भी extra parameter पास नहीं की, इसका मदलब की decimal के बाद कोई data मुझे नहीं देगा, yeah, this is it, अगर मैं से बितना करता हूँ, इसको hit करता हूँ, तो कही न कहीं मुझे यहाँ पर data म नहीं मिला, इस जगे पर, so it's a weather mean max and then weather mean, so weather mean हमने get ही नहीं किया गया, यहाँ पर चलते है, weather mean max, it's a weather underscore mean and then weather underscore max, तो यहाँ पर हमने क्या की है, एक बार देख लेते हैं, weather underscore mean, weather underscore max, so w underscore mean temperature, so what we have done like weather underscore mean temperature dot inner text, oh sorry, it's a main dot temp underscore, you have a mean, वो है एक्चल कोड तो, sorry, तो अब मैं अगर यहाँ चलता हूँ, रिफ्रेस करता हूँ, तो मुझे मेरा data आ गया, 298 and ध्यान से देख सकते हूँ, same था data, but after decimal 23 अब यहाँ पर नहीं है, ठीक है, so एक और चीज है, यहाँ पर गाईस मुझे न वो इस तरह किसी दिखाना, जिसके में मुझे आगे mean and then दो colon भी मुझे चाहिए, अब आप सोचो हम हो कैसे कर सकते हैं, वो simple है, just mean and then colon, खत्म, अब वसी तरह किसे आपको यह maximum के लिए भी करना है, यहाँ पर paste कर देना है, this is it, तो इस तरह किसे अगर आप करते हैं, आपका mean max temperature आपका आगे, यह है कि यह जो जहाँ 275 है, जहाँ पर 89 यह जो value है, उसमें मुझे यह जो API के थुरू जो data मिलता है, बस मुझे उसको add करना है, ठीक है, यहाँ पर आप देख सकती हो न, actual में फिलाला भी क्या देख रहा है, 15, 15, 15, 15, 15 देख रहा है, खाली उसको मुझे अब change करने है, ठ पर्टिकुलर जो भी फिल्ड है, उनका मुझे element उसका मुझे reference लगेगा, कहने का मतलब यह, कि यहाँ तक तो मेरा काम हो गया, part 2 में जो hook कर सकते थे वो हमने किया, part 3 basically हमारा जो third section था, उसमें आप देखो कि here we have weather underscore fields like, weather underscore humidity, then we have this wind and then pressure, मुझे यह जो element से paragraph वाले, इनका मुझे data मिलाता है, मैं यहाँ पर put कर दूँगा, इतना simple right, so मैं यहाँ पर चलता हूं index.js file पे, तो यह जो 4 part है, जो मुझे अब extra लगने वाला है, उसको मैं यहाँ पर इस तरह किसे paste कर देता हूं, so यह fields like, humidity, wind and then we have a pressure, अब देख सकते इस तरह किसे मैंने उसको get की, simple, अ अब मुझे कुछ नहीं करना, इसी कोई मुझे copy करना है, यहाँ पर आना है, इस तरह किसे dot we have a inner estimer, then यहाँ पर चलना है, इस तरह किसे फिर से आपको यह लगने वाला है dollar, यहाँ पर आप देख लिजे कि यह जो part आता, आपको कहाँ पर आता है, ठीक है, मैं यहाँ पर अ लिखते हो, आपका यह काम चल जाता है, बट हाँ यह क्या एक degree है, अगेन यह, तो अगेन आपको यह part लगेगा extra, तो copy and then paste, यहाँ पर आप लगे तो two fixed का use कर सकते हो, ताकि after decimal आपको data ना दिखा ही दे, बट इस फाइन, चलता है उतना है न, एंड हाँ एक काम करते है, कि चलो data दिखना है, बट ज्यादा से ज्यादा दो ही दिखा हो, मुझे उससे ज्यादा मत दिखाना, and guys, same अभी बाकी जो तीन है, उनकी लिए भी मैं copy कर लेता हूँ, क्योंकि ऐसा extra कुछ ही नी इसमे, जो एकदम मैं type करूंगा, तो over हो जाएगा, मतलब एकदम अच्छा हो then wind.speed, अगर मैं करता हूँ, तो मुझे data आता है, you can go with the august, you can go with degree, visibility भी इवन आप जा सकते हो, and then finally we have a pressure, and then for pressure, we have this main.pressure, which was simple ही था फिर तो, main, अगर आप देखोगे, and then we have this pressure, so main.humidity, pressure, temperature, main, and then max, to basically main वाला बहुत फाइदे बनता ही है, right, so yeah, इतना अगर मैं करता हूँ, boom guys, see, यह देख लिजे, हमारा काम हो गया, मुझे जो data चीट हो, मुझे मिल चुक है, but हाँ, मैंने एक चीज़ रिलाइस की, कि यहाँ पर अभी तक मैंने, basically city का नाम, and then जो icon है, वो अभी तक addy नहीं किया, मैंने, ठीक है, so वो हम यहाँ पर चलते है, so जो city का नाम है, उस same, आपको वही चीज़ फंडा अपनाना यहाँ पर, कि वो जो पार्ट है, आपको कहां मिल रहा है, so अब आपको यहाँ पर देखना है, कि इसका data कहां से मुझे मिलेगा, ठीक है, so here we have inspect, console, objects, here we have main, जो की काम नहीं है, so weather, okay, weather के अंदर है, so we have a weather, and then we have this main, so weather.main में नहीं कार सकता, क्यों, क्योंकि यह एक array के अंदर है, अगर ध्यान से देखोगे, it's an array, and 0th index number पे वो data है, जिसके अंदर we have a main, and वहीं पर ही, we have this icon also, so अब एक कैसे का सकते है, so it's a weather, 0th index वाले की value को अगर हमें access करना हो, तो हम क्या करेंगे, तो अब simple, जो हमने array पढ़ा तो वो काम आने वाला है, कि जो 1st index number है, या जो 0th index number पे, उनको हम कैसे access कर सकते है, and साथी साथ उसके अंदर जो element है, उसको हम कैसे get कर सकते है, so it's a weather, 0 index number, dot your main, so it's a 0 index number, square brackets, dot आपका main, this is it, यह आपको करना होग and for the same, we have, I guess, icon, it's a w underscore icon, is it, yeah, it's a w underscore icon, जहाँ पर हम आइकन लगने वाला है, तो अब यहाँ पर देखूगा, icon के लिए भी same, वही फंडा है, right, like मैं directly इस्तर की से लिख सकता हूँ, एक second, इसको मैं copy कर लेता हूँ, मैं directly इहाँ पर वही same, जो आपको बताई थी, या इस ज अगर मैं करता हूँ, control s, save करता हूँ, and यहाँ पर चल का अगर मैं refresh करता हूँ, ध्यान से देखना कि यह वाला जो पार्टे फिलाल empty है, बाकि कुछ नहीं, बठ हाँ आप the moment इसको मैं refresh करता हूँ, अब आप देख सकते हो, कि मुझे वहाँ पर data तो आगे है, कि पुने में मैं आपको एक URL share करना चाहूँगा, यहाँ पर, that is कि अगर आप यह एक line लिखते हो, ठीक है, don't worry, यह बिसिकली आप थोड़ा सा सर्च करते हो, open weather API पर, आपको मिल जाता है, जहाँ पर आपको HWTP, open weather, उसमें, they have image folder, उसके अंदर आपको फिर यह WN के अंदर जाना है, फि तो यहाँ पर आप एक काम कर सकते थे, इधर आप directly यह as a part, as a source, वहाँ पर पास कर सकते थे, inner as basically image के अंदर, क्योंकि यह तो image का एक URL है, तो मुझे यहाँ पर मैं as it is पास नहीं कर सकते एक deep को, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर best part है कि मैं directly आप एक image element क्रेट करने जा रहा ह तो इतना अगर आप कर देते हो, तो finally जो मुझे चाहिए ant बोंगा इस से, मुझे यहाँ पर, एक सेकिंडी का हो गया, so data आया नहीं मुझे, it's a weather zero dot icon, oh sorry, आपको यह जो data यह भी तो इस तरह किसे करना पड़ेगा, मतलब source के अंदर जो URL आप पास करते हो, आपको URL में पास करना रहता है, ठीक है, तो मैं यहाँ पर चलता हूँ, and यहाँ मेरा काम हो गया, तो आप देख से, तो कितना ज्यादा awesome मुझे दिखाई दे रहा है, now बस मुझे करना होगा यह, कि जब भी कोई यहाँ पर कुछ भी data fill करे, उसके base पर यह search होना चाहिए, तो ध्यान से लिखना, here we have our API, यहाँ पर by default मैंने पूने रखा है, अब मैं इस पूने, यह मेरा CT का नाम है, मैं यह चाहता हूँ, user वहाँ पर जो भी search करे, वो यहाँ पर reflect हो, तो मुझे सबसे पहले, इस hard code को मुझे dynamic करना पड़ेगा, and मैं यहाँ पर CT लिख देता हूँ, and for the time being, मैं जब first time page reload करता हूँ, तो मुझे एक data मिलना ही, I mean दिखाना ही दिखाना है, अब इसको अगर मैंने dynamic बना दी, तो यह CT का data मुझे कहां से आ रहा होगा फिर, तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, let CT is equal to by default फिलाल में एक पूने रख देता हूँ, by default एक मैंने पूने करके functionality रख देता हूँ मैं इस तरह किसे, ठीक है, जिसमें अब कोई भी उस particular search bar पर कोई भी search करे, तो उसमें मुझे बस एक चीज करना है, and that is user ने जो भी type क्या होगा, उस value को get करके, यह जो CT वाली जो variable उसमें मुझे put करना है, the moment वो मैंने कर दी, फिर automatic CT की value उससे update हो जाएग यहां पे handle city search, even markdown में भी बोला है, CSS जो ओप्शनल था यहां पे, ठीक है, क्योंकि main तो functionality थी, फिलाल जावस्क्रिप्ट के part में, तो implement the functionality to allow users to search for weather informations for different cities, add event listener to handle city search input, and trigger the weather data fetching functions accordingly, तो यहां पे मैं आपको बताता हूँ, सबसे पहले तो user क्या, basically type कर रहा, वो data मुझे get करने, चलो at least उतना हम कर लेते हैं, and वो हम कैसे कर सकते हैं, अकर आप ध्यान से देखोगे, this is a part one, basically layout का, जहां पे यह हमारा form है, तो इसको करने के दो तरीके, either आप जो यह form है, उस पे कोई भी submit करता है, तो data fetch करो, and data get कर ल मैं यहां पे चलता हूँ, let city search will be called to, we have a document.we have a query selector, and then we have dot, and then this is it, ठीक है, तो city search पे मुझे उसका reference आगिया है, अब जब भी कोई इस form पे करेगा submit, जब भी कोई इस form पे करेगा submit, तो मुझे वो function को call करने है, ठीक है, तो वो जो मेरा city search था, अब उस पे में वो submit, जब भी कोई form submit करे, अब आपके माइन में आ रहा होगा भई, जब भी कोई form submit करे, वो मैं कैसे पता लगाओ, कि किसने form submit किये, simple rule यह है, जब भी आप कोई form fill करते हो, and then जब आप enter hit करते हो, या out of focus चले जाए, तो by default submit हो जाता है, form के अंदर जितना भी button हो, कोई भी button में अगर ही काम करता है, ठीक है, यह functionality है already, तो वो हमें इतना कोई सोच नहीं नहीं है, तो मैंने क्या कि directly यह जो आप parent था, इसका form, उसके अंदर ही यह icon and input field है, parent मैंने get कि, if you remember we have a event delegation जो हमने पड़ा था, तो मैं parent को ही मैं submit कर दूँगा, तो आप कोई यहाँ पर कुछ भी लिख कर हीट करे, by default to submit हो जाता है, तो इस तरी किसे छोटी छोटी बातों को आपको ध्यान में रखना होता है, अब मुझे यहाँ पर वो submit करे कोई भी form को, ठीक है, मुझे उसका reference मिल चुका है, add event listener, खत्म बात उधरी, उधरी खत्म, submit, यहाँ पर मैं directly यहाँ पर चला दूँगा मैं यह बोलूँगा, कि सबसे पहले तो भाई कोई भी अगर form आता है, आख बंद करो, इस तरी किसे prevent default लिख दो, क्योंकि by default वो form submit हो जाता, मुझे वो default behavior नहीं चाहिए, that's why we are preventing that default behavior, with the help of this event object, ठीक है, इतना मेरा काम होगे, अब बहुत easy है, बहुत जादे easy है, क्योंकि हम input उसको एक नाम दे रहा है, मैंने city name करके, तो मैं क्या कर सकता हूँ, let city name will be directly इस तरी किसे नहीं, इस तरी किसे कर देते है, city name will be equal to document.we have a query selector.city है na, this is it, and console.log, here we have city name, dot and then we have a value, खत्म, बस इतना ही, फिलाल अभी मैं इतना करके दिखाता हूँ आपको, and मैं इहां पे चलता हूँ, inspect पे click करता हूँ, console पे चलता हूँ, इसको मैं ठीक रहने देता हूँ, this is ours, right, मैं यहां पे लिख देता हूँ, मैं पोखारा में बॉन हुआ था नेपाल, तो पोखारा, कॉमा, नेपाल, and enter hit करता हूँ, and अब आप देखो, एक problem हुआ कि form submit हो गया, यहां पे form submit हो ग अब देता हूँ, refresh, all right, ठीक है, मैं फिर से यहां पे लिखता हूँ, पोखारा, कॉमा, we have a Nepal, enter hit करो, and boom, guys, see, this is it, मैंने उससे में चंट्रोल सेप नहीं किया था, but आप बहुत कि लिए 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 देख सकते हूँ कि पोखारा नेपाल मुझे आ गया, मतलब आप समझ रह मैं बस यह जो मेरा data है, उसको मैं अब, basically यह जो city है, वो यहां पे add हो रहा था, तो मेरा यह जो city है, will be equal to my city name dot value खत्म, बस हो गया, अब आप by default है सब चुगे, the moment कोई भी उस form पे कोई भी data लिखता है, उसको मैं get कर रहा हूँ, and उसको मैं यह जो city के बदले में, basically city वाले variable मैं उसको update कर दे रहा हूँ, उसकी value को, तो अब यह जो city वाला जो variable है, instead of pune, user ने जो भी लिखा होगा, उसको यह hold कर रहा है, store कर रहा है, and वो data अब यहां पे चला जाएगा, इस URL के अंदर, and इस URL में check होगा कि यह वाला जो भी city का नाम है, क्या वो है या नि, अगर है आप directly main div में भी दिखा सकते हो, कि there is something wrong with the API or the city name not found, ऐसे करके भी कुछ आप दिखा सकते हो, ठीक है, but यह इतना मेरा काम होगा, अब सिर्फ इतना लिखने से काम नहीं होगा, बोलो क्यों, क्योंकि इस से होगा, यह कि API का यह जो data है city, वो तो change हो जाएगा, लेकिन क्या फा कि ठीक है, जब भी page first time load होगा, तो मुझे इस API को load करना है, data दिखाना है, but जब हम search करते है, मुझे तब भी तो इसको load करना पड़ेगा, इस function को, जब तक इस function को मैं callee नहीं करूँगा, तो यह वाला जो city, updated city जो है, उसके साथ इस URL को हम कभी callee नहीं कर पाएंगे, वो क updated value के साथ यह वापस एक और बार search करेगा, तो मुझे उस city का सारा data यहाँ पे add हो जाएगा, तो मेरा search हो गया, लेकिन एक और चीज यह भी करना है, कि जब हम search करेंगे, तो उपर का input field जो हम उसको clear करना है, वही data वहाँ पे दिखा के नहीं रखना है, तो उसके लिए बस एक और काम हम बस अब यह करेंगे, कि मेरा यह जो city name है, city name dot value है, will be equal to null, खत्म, this is it, यह clean करने के लिए, यह वापस function को call करने के लिए, यह जो पाटे value को update करने के लिए, city की, खत्म, बस इतने ही था हमारा यह project, and I hope आपको बहुत ही मज़ा आओगा, मैं इसको एक बार यहाँ पर मैं चलता हूँ, responsive भी है, by the way, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, पोखरा, and boom guys, see, यह देखिए, by default मुझे नेपाल आ गया, पोखरा, नेपाल यह है, and वहाँ पर फिलाल कुछ इस तरिक एक आइकन दिखाई दे रहा है, आपको, तो आसा जूम कर देता हूँ, आ हमने यूज किया था, obviously, इसका पाता नहीं हमें क्या आया होगा, मुझे एक बार देखना है, GKB यह कुछ तो भी आया होगा, इसका, basically, ध्यान से देखना, so, we have a time zone, country क्या है, sorry, यह तो पुराना है, यहाँ पर हम चलते, यह वाला अभी का है, यह भी नहीं, yeah, here we have, and अगर अगर ध्यान से देखोगे, तो name यहाँ पर लंडन है, name तो लंडन है, and see, this is your country code, यह देखो, GB, देखा आपने, इसलिए हमने वो यूज किया था, क्योंकि आयन तो इंडिया आप बोल देते, लेकिन GB से आप सोच चरे होते, यह जी वी किया है, GB तो जब हम कोई भी पैंड में जब करने, तो कितना वाई, दो जी वी का फाइल है, तीन जी वी का फाइल है, वो सोचते, इवेन आपको अगर UK लिखते तो साथ आप उतराखंड या तो United Kingdom बोलते, but in reality, though it's a United Kingdom, but वो इसका जो country code है, वो GB है, देखो न, which is like Great Britain, लेकिन country का नाम फिर United Kingdom है, तो confusion ही, confusion है, तो कुछ वैसा सी नहीं यहां पर, तो इसलिए वो API का उसका ना बहुत जरूरी था, date and time हमें यहां पर मिल रहा है, and by the way, यह जो date and time मुझे मिल रहा है, वो मेरा खुद का current date and time मिल रहा है, क्योंकि मैं तो, though it's United Kingdom, but still, जो भी हो, मैंने अपना वाला time यहां पर कर रहा जो फिल हो रहा है कि इतना है, wind इस्तिर की से चल रहा pressure यह है, and आप चाहो तो इसको time zone भी हमें यहां पर मिलता है, ठीक है, फिलाल तो जिरो दिखा रहा time zone जो भी हो, आप time zone की मदद से भी time को set कर सकते हो, so yeah guys, यह था आपका part 2 का final project, hope आपको बहुत ही ज्यादा मजा होग आपको पूरा CSS नहीं बरता है, इसकले हम रहली सुरी, but I know आप बहुत इजली कर सकते हो, it's just आपको इस CSS world best CSS course एक बार देख लीजे, मजा आ जाएगा, ठीक है, and source code तो आपके लिए free है ही, all right guys, this is it, यह था हमारा world best JavaScript complete course part 2, जना पे हमने हमारा जितना भी advanced JavaScript है, उसको में न cover की, right, तो I hope आपको बहुत ही ज्यादा पसंद आगा, and now सिर्फ बचा है, तो एक चीज़ डैटी जाओ, e-commerce website, जिसको मैं बहुत जल्दी ना आप part 3, upload करने वाला हूँ, so guys, अभी तक अगर आपने like, share and subscribe नहीं के, तो please कर दीजेगा, so guys, हमारा इस वीडियो का like, टागेट सिर्फ 5000, तो अगर आपको कर देते हूँ, मैं within 10 days, हमारा e-commerce website, इसको पर video upload जरू करूँगा, अगर आप नहीं भी करते हूँ, तो भी मैं upload जरू करूँगा, लेकि फोड़ा सा समय लग सकता है, लेकिन जल्दी चाहे तो like जरू कीजेगा, and subscribe भी बिल्कुल करना माद बुल कीजेगा, साथे साथे इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों को सेर कीजेए, सारे social platform पे, even आप Instagram पे इसको सेर कर सकते हूँ, आप मुझे टैक कर सकते हूँ, मैं भी वहाँ पे जरूर सेर कर दूँगा, मैं तो बस यह चाहता हूँ कि जो effort नहीं कर पाते courses बग एर प्लीज जोन तकी वीडियो जरूर पहुचे, तो या गईस दिस इस वीडियो के लेते नहीं, मिलता हूँ मैं आपको पार्ट 3 में, तिल दरन गईस, तेंकी सो मुच, टेक लिए,